की जीयस की महा स्रिंखला जो आपकी आज से स्टार्ट हो रही है सारे लोग फुल कंसंटेशन से आ जाएं और क्वेस्टन्स को देखते भी हम आगे बढ़ने जा रहे हैं जिते भी लोग आ चुके हैं उन सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और मैं अब सीरीज आपकी स्टार करने जा रहा हूं एक बार चलिए पूरी तरीके से जुड़ जाएं और सीरीज को स्टार्ट करते हुए मैं क्वेस्टन्स दीरे-दीरे आपके सामने लेकर आ रहा हूं सबसे पहला प्रशन आपके सामने है पहला प्रशन जो आपको दिख रहा है ज्वाला मुखी परबद म माउंड पूपा कहां परिस्थित है प्रशन आपके सामने है question number one चलिए विकल पी इसके इस प्रगार दिया है पहला दिया है अमेरिका दूसरा दिया है म्यामार तीसरा दिया है एकवाडूर चौथा दिया है आइसलेंड question फिर से सुन लीजिए जो आला मुखी जो परबद इसका नाम है माउंड पूपा ये कहां परिस्तित है अमेरिका, म्याममार, इकवाड़ुर या आइसलेंड चारों में से जवाब आपको कमेंड करने है चलिए फटा-फट जवाब करिए माउन पूपाजवाला मुखी परवत कहां परिस्ति थे इसके जवाब कुछ लोगों के जवाब आ रहे हैं बहुत बड़ी है और लोग भी कमेंट करके बताएं इसका जवाब क्या सही है पहले प्रश्न का कमेंट के मादिम से हमें बताते रहे हैं कमेंट आ रहे हैं सही अरे लोगों के बहुत सही जी जी कुछ लोग सी आप्शन बोल ले हैं और लोग भी कमेंट करते रहे हैं तो कमेंट करना है यार आए नहीं आ रहे हैं सही होगा वो तुम में बताऊंगा ही बताऊंगा ठीक है लेकिन कमेंट का मादम ही होता है जिसे हैं तो यह माउंड पूपा जो जौला मुखी परवत है ठीक है यह आप जब जाएंगे मियामार शेत्र में ठीक है और मध्यमार में पहुंचेंगे तो वहां पर यह परवत इस्तित है तो जिनों इसको बोल सकते हैं मृत जौला मुखी ठीक है यह परवत किसका है यह मृत जौला मुखी या सांत जौला मुखी का उदाहरण है समझ गए पहला क्वेशन इस तरीके से रहा दूसरे प्रशन पर बढ़ते हैं दूसरा प्रशन इस प्रकार है कांटो मैदान निम्न में से किस द जा पानरूज चलिये अब कमेंट के माध्यम से बताएं दूसरे प्रस्वन का जबाब क्या सही है लिए तो के प्रस्वन का जबाब क्या सही है कौने आ रहा है आप लोगों के बहुत बड़ियां चलिए दूसरा प्रश्ण पर चलिए फटा-फटा आजाईए वाई सारे लोग इसका जबाब क्या होना चाहिए सिकेंड आफ्शन कांटो माइदान आपका बहुत ही ज़्यादा इस लिए बनता है क्योंकि UPPCS prelims में जैसा भी देखने को मैचिंग में मिला इसलिए मैंने इसको वन लाइनर के तौर पर भी लिया है और इसका जो सही जबाब है ठीक है कांटो मैदान आपका जापान में पढ़ता है जापान का जो एक दिवफ है होन्सू ठीक है होंसू दिवफ से इस बार जापान के दिवफों से मैचिंग ITVP PCS prelims में होंसू दिवफ में यह पढ़ता है ठीक है होंसू का मलव अगर जापानी लेंगोज में आप समझो तो होन का मलव होता है आपका मुख्य ठीक है और महित्ष हैं तो यह आपकेस प्रंबहेते हैं जो आबादी है जापन की वह इसी मैदान पर रहती है अगले प्रश्ण की युर बढ़ते यह प्रश्ण मरुस्थल मोजावे, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्ण है आपको, मरुस्थल मोजावे किस देश में इस्तित है, अमेरिका, चीन, इरान, सौधी अरब, फिर से सुन ली जी एक्वेशन, मरुस्थल मोजावे किस देश में इस्तित है, अमेरिका, चीन, इरान, सौधी लें अरुन गौतम जी भी डी बोल लें चलिए फड़ाफट जबाब दीजिए जो आपका मोजावेर एगिस्तान है ये कहां पर है सोनिय जी ये बोल लें हैं रायल सुनील भी बोल लें हैं सत्यम जी ये शे बता रहें सिंटु जी सी बोल लें चलिए फड़ाफट और लोग जी बोल लें हैं राहुल जी ए बोल लें चलिए फड़ाफट बताते रहें इसका जबाब क्या हो सकता है अब रार जी डी आप्शन दे रहे हैं तो चलिए इसका अगर मरुस्तल मोजावे की मैं बात करूँ आपसे ठीक है तो कुछ लोग बहुत सही आप्शन जो लगातार अभी ए के तोर पर चूच कर रहे थे अमेरिका, उनाटेड इस्टेट साफ अमेरिका ये एक डम बिलकुल सही है ठीक है इसको मोजावे या मोजावे दोनों नाम से प्रनेंसियेट किया जाता है उच्चारित किया जाता है तो इस शीच को ध्यान रखें कि मान लीजिए वर प्रशना आपने सुन लिया है अब चलिए इनका जबाब दीजिए फटाफट चुनिए इसमें देखिए जैसे ये अस्थानिये ये देश के नाम है ये अस्थानिये पाउने हैं वहाँ पर कही जगों की गर्म हवाओं को मैंने लिया है कही जगों की ठंडी हवाओं को चलिए इसका जब आप फटाफट कमेंट करें जब आप इसका कमेंट कर प्रति है और उसका जो बिकल्प है वो सुम्यलित नहीं है ठीक है चलिए फड़ाफड कमेंड करें पीजिन जितन जी एक कमेंड कर बहुत बढ़िया है इसमें जो आपकी ये पाउने दी गई है सबसे पहले पाउनों के नाम लिखा है फिर देश के नाम लिखा है तो इसमें जो आपका विकल्प एक तरीके से डी दिया है ठीक है विकल्प डी आपका उचित नहीं है ठीक है क्योंकि इसमें कोसावा पाउन को बोला है कि ये चीन में चलती है जबकि कोसावा जो है ये चीन में ना चलकर ये सार्विया की अस्थानिय पावन है किस देश की ये सार्विया की अस्थानिय पावन है तो विकल्ब D को छोड़ कर और सब सही है बाकी जो दिये हैं ये जो खाजरी आपका C में दिया नहीं है य वहाँ पर जो ठंडी हवाय चलती हैं, उसको खाजरी बोलते हैं अजरबैजान में। अगर इसकी बात करें, जो है इसकी जुंडा की, तो जुंडा गर्म अस्थानिये पवन है। ठीक है वहाँ पर जो गर्म हवाई जैसे अपने यहां लू नाम दिया जाता है तो अरिजंटीना में जो गर्म हवाई चलती हैं उनको जुंदा भोलते हैं अगले प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्ण पांच नंबर आपके सामने है, आईनू जन्जाती, निम्नमे से किस छेतर में पाई जाती है, आईनू एक जन्जाती है, उत्री अफरीका, अमेरिका, जापान, केन्या, इन चारों में से आपको विकल चुनना है कि आ इनका जी ये बता रही है, सत्यम जी, जापान, राउल सिंग जी सी, अरुन जी सी बोल ले हैं, चलिए और लोग भी कमेंट करते रहें, कमेंट करते रहें, आईनू जन्जात कहां पर है, अबरार जी सी बोल ले हैं, चलिए फटा-फट कमेंट करें, हिमान सु माथुर जी एक दम सही है, साथ ही साथ जापान के और अगर मैं बात करूँ, यह सिर्फ जापान में ही सिमित नहीं है, ठीक है, यह चर्चा में क्यों आई थी? क्योंकि इसके जापान जो आईनु जनजाती है, यह जापानियों से ऐसे मिक्स हो गए है, साधी वगरा करके, कि अब आईनु जनजाती की सारी सब्धता को छोड़ चूड़ चुके है, आईनु की अपनी जो भासा है, उसको बोलने वाले वाले बिश्व में केवल 100 लोग ना तंजाती के कुछ अंस मिलते हैं पूरी भागों में भी जहां पर आपके प्रधान मंत्री जी कुछ दिन पहले रूस के दोरे पर गये थे ठीक है तो यह प्रशन दूसरे तरीके से भी घुमा के पूछ सकता है रूस के परिपेच में भी छटा नंबर प्रशन आपके सामने द दे रहा है स्वैद निल का उद्गम विक्टूरिया जील से जबकि ब्ल्यू निल का उद्गम इथोपिया के पूरा प्रशन में दिखा रहा हूं इथोपिया के पठार से होता है अगले अगर तीसरे कथन की ओर बढ़ें तो तीसरा कथन आपका इस प्रकार बोला है कि ब्ल्यू नील उत्तरी सुडान की राजधानी खार्तून के समीब स्वेट नील से मिलने के बाद नील नदी कहलाती है आप इसमें बताना है तीनों कथनों को ध्यान से पढ़िए दिख रहा होगा आपको उपरोक्त कत्रों में से कौन सा सही है या सही है केवल एक, दो और तीन, केवल तीन, एक, दो और तीन चलिए जवाब आप आप लोग कमेंड करें कि नील नदी के बारे में जो प्रश्न इसमें बोल ला है इसमें कौन सा सही है सत्यम्यादो जी एक दो तीन बोल लहाए रोहित कुमार जी डी बोल लहाए रॉयल सुनील भी बोल लहाए जीतेन जी डी बोल लहां फनी टीवी सेकेंड और थर्ड आप्शन जवाब दे रहे हैं चलिए बताइए नील लदी के बारे में अगर आपने देगे ये विश्व गुगोल से प्रशन है बहुत अच्छी स्रेंखला है इसमें सभी से आपको प्रशन मिलेंगे जितने भी सब्जेक्ट हैं 50 आपके प्र प्रशनों की questions series मांग रहे हैं मैं इस रिपार्टी जी हिंदी की PDF आपकी जो मैंने वीडियो भी इससे पहले डाले हैं उनको देख लीजिए बहुत फाइदेमंद रहेगा आरगे सिंग जी डी चले जब आप पराते हैं नील लदी के बारे में ये जो तीनों कथन कहे गए हैं अभी आपके प्रशन में आपको साफ तोर पर दिख रहा है ये सारे के सारे विकल्प आपके सही हैं एक दो और तीन तो जिन जिन लोगों ने पहला दूसरा और तीसरा कथन चुना है वो एकदम सही है तो छटा प्रशन जिन लोगों ने डी विकल्प चुना था वो एकदम सही है साथवे प्रशन की ओर बढ़ते हैं बहुत बढ़ियां प्रशन फिर से आपके सामने है बिस्वत रेखा से मैंने उठाया है बिस्वत रेखा निम्न में से किनकिन देशों से होकर गुजरती है पहला है युगांडा, दूसरा है गैवन, तीसरा है जैरे, चोथा है किरिवाती, पांचवा है एकवडोर उप्रोक्त में से सही कथन को आपको चुनना है एक, दो, तीन और चार दूसरा विकल बोलना है दो, तीन, चार, पांच तीसरा बोल लाए एक तीन चार पांच और चौथा बोल लाए एक दो तीन चार और पांच यानि सभी चलिए बताइए बिस्वत रेखा निम्न में से किन किन देशों से होकर गुजरती है युगांडा, गैवन, जायरे, किरिवाती, एकवाडोर चलिए अब जबाब आप लोग कमेंट करें, बिस्वत रेखा के बारे में बिस्वत रेखा के बारे में सारे लोग कमेंट करें इसमें कौन सा विकल्ब साएं, सूनिय अजीज, पैतालिस सो क्वेशन्स अभी के अभी होंगे क्या ये लगातार पूरी सीरीज चलनी है, तीन महीने तक, चार महीने तक मैं लगातार क्लासे लूँगा, हर दिन सामको 8 बजे, आज भी आपको सामको 8 बजे फिर से इसकी आज वाली सीरीज मिलेगी, ठीक है, ये कल वाली सीरीज थी जो आज मैं लेकर चल लाओ, कल कुछ ब्योध देशों की बात करूँ, तो विस्वत रेखा, ये जो 5 देशों के बारे में जिक्र है, ये 5 देशों से होकर गुजरती है, बेकल्ब डी जिन लोगों ने चुना है, बेलकुल सही जवाब उनके हैं, विस्वत रेखा को अगर आप देखेंगे, तो 14 देशों से गुजरती है ठीक है, इसलिए ये थोड़ा सा आपके लिए important हो जाता है, क्योंकि प्रशन इस तरीके से भी बनते हैं, क्योंकि अभी सूरिया तब वगयरा से question नए बनाये जाएं, तब भी इसमें बढ़ी हाँ प्रशन आजाएंगे, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशन आपके सामने है, डान सोसाइटी की अस्थापना सतीश्चन मुखरजी द्वारा किस प्रिष्ट भूमी में की गई थी, मतलब वो देश क्या था, पहला विकल बोला है, मुश्लिम लीग द्वारा दी गई सीधी करवाही का आउवान, बी बोला है, भारतिय बेश्विद्द आयोग की रिपोर्ड, सी बोला है, बंगाल के विभाजन की गोश्रा, और डी बोला है, भागत सिंग, सुकदेव और राजगुरु की फासी, तो सतीश्चन मुखरजी ने डान सोसाइटी की अस्थापना किस प्रिष्ट भूमी के लिए की थी, चारों में से आपको विकल स सुनाई दिया, दिखाई दिया, अब जबाब आप कमेंट करें, डान सोसाइटी किस लिए आई थी, चलिए डान सोसाइटी, C विकल भी आ रहे हैं, जबाब आर्के सिंग, अर्पिज जी, सोनिय जी के C जबाब हैं, हिमांसु माथूर, C, चलिए और लोग भी कमेंट करके बताएं कि Dan Society जो आई थी आपकी, ये किसके परिपेच में थी, प्रदीब जी ये बोल ले हैं, जितें साहु जी सी बोल ले हैं, चलिए फटा-फट बताएं भई, Dan Society आने के पीछे, क्या इसके पीछे एहम रोल था, आखिर इसको लाने के पीछे क्या मकसद था, आठवे प्र प्रिश्ट भूम पर ये पूरी तरीके से आधारित थी तो समझ गए भारती विस्विद्याले आयो की रिपूर्ट पर पूरी की पूरी डान सोसाइटी के अस्थापना की गई थी इसकी रिपूर्ड में जो बिंदू चले थे उन सारी चीजों पर कुछ ना कुछ इस पर फो इन चारों में से आपको जवाब बताना है कि बास खेड़ा जो अभलेक आपका मिलता है इस पर किसके हस्ता अच्छा रंकित है कृष्ण देवराय, अमोग वर्स, मिहिर्स भोज, हर्स चलिए जवाब फटाफट कमेंड करें बास खेड़ा वाई कौन सा है चलिए फटाफट करते रहें आरके सिंग जी डी बोल लें सत्यम जी हर्स बोल लें रेनु यादो जी सी बोल लें चलिए और लोग आरके सिंग जी हर्स और लोग भी जवाब बताएं अरुन सिंग जी डी बोल लें क्या जवाब होगा इसका बहुत बढ़ियां प्रश्ण है बास खेड़ा अभिलेक जो आपका है इस पर किसके हत्ता शरंकित है जितें साउजी सी बोल ले है चलिए भई फड़ाफट बोलिए फड़ाफट जबाब दीजिए कि इसका कौन सा आपका विकल्ब सही है बास खेड़ा अभिलेक ये जिनोंने जवाब हर्स दिया है वो एकदम सही है ठीक है इस पर हर्स के हस्ताचर है ठीक ये हर्सवरधन का एक तरीके सही इसका संबंध हर्सवरधन से है ये 628 से 624 ad के बीच का मामला है ठीक है और ये जो था हर्स के सासन के 22 वर्श के दोरान हर्स का सासंकाल था तो इसने अपने सासंकाल में कि बैसावे वर्स के दोरान जो है वर्धमान कोटी नामक जगे है अगर यह पूछ ले आपसे कहां पर इस्तित है तो वर्धमान कोटी नामक यह जगे है जहां पर यह आपका इस्तित है कौन सा बास खेड़ा वले चलिए अग प्रश्न आपके सामने है, बहुत बढ़ी हैं प्रश्न आपको दिखाई दे रहा होगा, प्रश्न बोल ला है 1881 का जो फैक्टरी अधनियम है, ठीक है प्रश्न पूरा दिख रहा है, मैं बोल वही रहा हूँ, 1881 का फैक्टरी अधनियम कार खानों में किस आयू से कम के 11 वर्स, चलिए, जवाब अब आप इनके कमेंट करते रहें कि कार खाना अधनियम जो आया था आपका 1881, ये कितने वर्सों से कम उम्र की बच्चों के नियोजन पर प्रदिबन लगाता है, जितन जी डी बोल ले, आरके सिंग जी 7 वर्स बोल ले, सत्यम जी 7 वर्स बोल ले हैं, चलिए, फड़ाफट भाई, बोल दे रहे, चलिए, और लोग जवाब दीजे, कार खाना अधनियम से संब्दित है, ये कितने से कम उम्र के बच्चों की नियोजन पर प्रदिबन लगाता है, चलिए, फड़ाफट कमेंट करें, माधवेन परताब जी 11 वर्स बोल ले, हैं, और लोग भी बताएं, रेनु यादो जी डी बोल लहीं है, चलिए, फड़ाफट कमेंट करें, फिर इसके जबाब को हम देखते हैं, फणी टीवी, टेंसी, सोनिया जी, 11 बोल लहीं है, चलिए, इसका जो जबाब होगा, 10 नंबर प्रश्न का, ठिक, 1881 का फैक्ट्री उट्य अनियम जो आया था, इसने किया किया था, कि 7 वर्श से कम आयु के बच्चों के कारखनों में नियोजन को लेकर प्रदिबंद लगाया था, इसलिए, बी कर्थन जो चुन नहें, वो एकदम सही हैं, ठिक, और दूसरी चीज, अगर इस चीज को घुमा दे, तो 7 वर् बच्चे होंगे अगर कार खाने में इनको नियोजित किया जा रहा है तो इनकी जो नियोगती होगी वो सिर्फ आठ घंटे के लिए होगी यानि इनकी जो काम करने की यवद होगी यह सिर्फ आठ घंटे होगी तो दो चीजें आपको यहां से मिल गई अगला प्रशन बहुत पढ़िया, अगला प्रश्न आपसे बोल ला है, या त्री 12 बोशा, 12 भी बोलते हैं, ठीक, किस सासक के काल में भारत आया था, विजिट किया था, चलिए, पहला option बोल ला है कृष्ण देवराय, बी बोल ला है देवराय प्रथम, C बोल ला है सा जहां, D बोल ला है अच्चित इन चारों में से आपको जवाब देना है कौन सा विकल्प आपका एकदम सही है चले कमेंट के माध्यम से बताएं बार बोशा प्रियंका राय जी भी बोल ले हैं पूर्णिमा गुत्ता जी डी बोल ले हैं चले फड़ा फट कमेंट करें कि ये भाई जो क्वेश्चन आपके स सामने दिख रहा है ये बार बोशा यात्री 11 नंबर प्रशने तीक है ये किसके दरबार में आया था फटा फट इसका जवाब कमेंट करते रहें अरुन सिंग जी बोल ले हैं जीतेन साहु जी भी बोल ले हैं और लोग भी आपना जवाब देखो कमेंट करोगे तो दिल से जुड़ोगे और उससे प्रशन आपके दिमाग में बैठ जाएगा पीडियाफ जाएगी तब तो आपको पता ही चलना है मैं बता रहा हूं तब तो पता ही चलना है एचेस सिंग जी ये बोल ले हैं माधवेन पृताप सिंग जी ये बोल ले हैं और लोग भी कमेंट के अच्छी बात है कमेंट करते रहें आठ बजे याद रखने पौन सिंग जी बोल ले हैं ए होगा आई थिंग चलिए देख लेते हैं कि यात्री जो ये बारा बोशा था ठीक है यात्री बारा बोशा ये कृष्न देवराय के दरबार में आया था ए आपका सही है आपने तिं भाई कुछ सासकों के नाम लिखें तो इनके जो है सासनकाल में कौन को नाया यह जो देवराय प्रथम लिखा है विकल भी इसके सासनकाल में आपको ध्यान रखना है निकोलो कोंटी निकोलो कोटी यह व्यक्ति आया था यहां पर निकोलो कोटी नाम का जो एक विदेशी था यह आया था देवराय प्थम के दर्वार में, ठीक है इसके सासंकाल में, अगर मैं बात करूँ इनकी अच्चितराय की, तो एक विदेशी यात्री था जिसका नाम था नूनिज, नूनिज आया था अच्चितराय के इसमें, अच्चितराय के जो है सासंकाल के दोरान, अगर सा जहां कि सासनकाल के दोरान आया था अगला प्रश्ण 12 नंबर है बहुत बढ़िया प्रश्ण है प्रश्ण ये कह रहा है भक्ति अंदोलनों से मैंने उठाया है प्रश्ण निम्ने में से किसे धरकरी संप्रदाय का प्रमुक्षंत माना जाता है तुकाराम रामदास संकर देऊ धरकरी संप्रदाय ये भक्ति अंदोलन से संबंधित प्रश्ण है भक्ति ये जो है धरकरी संप्रदाय का प्रमुक्षंत कौन है तुकाराम रामदास नामदेव संकर देऊ चलिए अब मैं आपके जवाब जानना चाहता हूं कमेंट माधिन से बताएं संकराचा संकराशारी दे रहे हैं जब आप इसमें संकराशारी आप्षन मैंने दिया है क्या संक्राशारी आप्षन भी तो नहीं है नहीं है विकल ध्यान से पढ़िए अरुन सिंग जी भी बोलनें सरद यादो जी ये बोलनें चलि यह और लोग करें कि भाई यह जो धरकरी लें नरेन तीवारी जी भी बोल लें चलिए और लोग भी अपना कमेंड देते रहें जरूर बताएं मांद बेंद प्रताब जी सी बोल लें बहुत बड़ियां और लोग जबाब देते रहें कि आखिर इसका जबाब है क्या ये भक्ति यांदोलन आपने पढ़ाओगा उससे संबंधित प्रश्ने प्रश्नों की ये सिंखला अगर आप लगातार मेरे साथ बने रहते हैं रोज 8 अधBooks दिदम सही हैं ठीक है देखो अब थोड़ी सी जनकरिया और जान लो कि भक्ति यांदोलन जो चल ला था भक्तियांदोलन में जो है महराष्ट में उस दोरान महराष्ट में ये अंदोलन दो भागों में बढ़ गया था एक तो धरकरी था दूसरा वरकरी था एक संपरदाय वरकरी कहलाता था और दूसरा संपरदाय धरकरी कहलाता था धरकरी संपरदाय का जो प्रमुक्संत माना जाता है और धरकरी संपरदाय का प्रमुक्सन रामदास को माना जाता है अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं अगला प्रशन आपके सामने हैं बहुत बढ़ी हाँ प्रशन है फिर से अकबर से संबंधियत मैंने एक प्रशन उठाया है प्रशन का रहा है निमलिखित कतनों पर बिचार करिए पहला कतन बोला है अगबर ने 1562 में युद्धबंदियों को दास बनाये जाने पर रोक लगाई दूसरा कतन बोला है 1563 में तीर से यात्रा करकी समाप्ती हो गई तीसरा कतन बोला है 1564 में जजिया कर पर रोक तो इन चारों तीनों कतनों को आपको ध्यान से पढ़ना है नीचे कुछ कूट दिये गए हैं उनके माध्यम से आपको विकल चुनना है सही विकल पहला बोल ला है एक और दो, दूसरा बोल ला है दो और तीन, तीसरा बिकल बोल ला है एक और तीन, चोथा बिकल बोल ला है एक दो और तीन चलिए तेरा नमबर प्रशन का जबाब दीजिए कि अकबर से सम्मंदित है इसने पंद्रा सो बासट में इं दुबंदियों को दास बनाये जाने पर रोग लगाई थी तेरसट में इसने क्या तीर से यात्रा करकी समाप्ति की थी 64 में क्या इसने जजिया कर पर रोग लगाई थी ओप्शन्स आपके सामने हैं चलिए फटाफट कमेंट करें जितिन साहू जी डी बोल ले हैं आरके सिंग जी डी बोल ले हैं सुर्परताब जी ए बोल ले हैं चलिए भाई फटाफट कमेंट करते हैं चलिए इसमें कौन सा विकल्ब सही होगा सोनिय जी 123 बोल ले हैं डी हैदर अबास जी डी बोल ले हैं अरुन सिंग जी भी बोल ले हैं रेनो जी डी बोल ले हैं चलिए फड़ा फट कमेंट करते रहें भाई फड़ा फट आप कमेंट करते रहें कमेंट के मादम से बताते रहें मानवेद परताब जी 3 option को बोल ले हैं नरेन तीवारी जी D बोल ले हैं और लोग भी कमेंट करें कि आखिर अकबर से संबन्देत ये है ठीक है इसमें 13 नंबर प्रशन का जवाब क्या उचित होगा तीरा नंबर प्रशन का जवाब चलिए इसका जवाब देखते हैं जिनोंने विकल्ब D चुना है वो एकदम सही है ठीक है विकल्ब D अगर आपने चुना है तो एकदम सही है है क्योंकि अकबर ने 1562 में युद्धबंदियों को दास बनाय जाने पर इसने रोक लगाई थी 63 में तीर्थ यात्रा कर भी समाप्ति की और 64 में इसने जजिया कर भी रोक लगाई थी तो जिन लोगों ने तीनों विकल्ब चुना है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी हैं प्रशन फिर से आपके सामने दिमाग तरो ताजा कर लीजिए निम्न घडनाओं का सही कालानुक्रम क्या है विकल्ब ये बोल ला है सिपाही विद्रो, संथाल विद्रो, नील विद्रो, दक्कन दंगे बी बोल ला है सिपाही विद्रो, संथाल विद्रो, दक्कन दंगे, नील विद्रो यानि ये किन किन सन में हुए हैं तो सबसे पहले कौन सा हुआ उसके बाद कौन सा हुआ उसके बाद कौन सा हुआ इन चारों को एकदम सिरीज में आपको लगाना है फिर सही विकलब का आपको चुनाव करना है और फिर जबाब देना है चलो बताओ भाई इसमें कौन सा सही है 14 नंबर प्रश्नक का जबाब कौन सा विकल्ब सही लग रहा है चलिए फटा-फट आपके सामने देख रहा है 14 का B बता रहे हैं सूरिप्रताब जी बहुत बड़ियां आप थोड़ा लेट से आए हैं कल से आज साम से 8 वजे आपको पहुँचना है चलिए और लोग भी कमेंट करें भाई सत्यम्यदो जी 14 डी चलिए देख रहे हैं पवान सिंग जी A बोल ले हैं हैदर अबबास जी मिकल्ब बोल ले है चलिए इसमें से देखते हैं कौन सा अनि लोग ही मादविन्द्परताब जी C आपका जबाब है और लोग भी कमेंट के बाद देम से बताएं क्योंकि ये सब देखो मैचिंग बगारा इस बार भी आप देख लीजिए प्रशन आये हैं सिंखला ठीक है विद्रोहों से उठा कर पूछा था तो इसलिए मैंने ये प्रशन डाला है आरके सिंख जी बी विकल बोल ले है अरुन सिंख जी डी विकल बोल ले है सोनिय सिंख जी सी बोल ले है अन्य लोग भी कमेंट करें अखिल परशाई सी विकल ठीक है चलिए अप्शन इसका देखते हैं कौन सा विकल सही है चौदा नंबर का विकल्ब, अगर आपने चुना है D विकल्ब तो एकदम सही है, ठीक है, संथाल विद्रो, इसके बाद सिपाही विद्रो हुआ, फिर नील विद्रो हुआ, फिर दककन दंगे हुए, ये चार आपके जो है, इन चारों में से आपको चुनना है, कौन-कौन सा है, देखो सबसे पहले संथाल विद्रो, इसको जो माना जाता है, ये 1855 से लेकर लगभग जो है, 56 तक चला, 1855 से 56 तक, 57 की क्रांती आपको याद है, सिपाही विद्रो की, नील विद्रो इसके बाद करमाना जाता है, क्योंकि ये 1860 की बात है, तो 60 अधिकतर आपको लिखा मिलेगा, और उसके बाद दक्कन के दंगे आते हैं, ये बात है 1874 और 75 की, जब दक्कन में दंगे विये थे, ठीक है, तो ये सिसाब से इसका जो क्रम रहा, ये डीप इकल्प एकदम उचित है, अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रशन आपके विज्ञान से है, विज्ञान प्रशनों की सिंखला, सारे सब्जेक को मैंने इंकल्यूट किया है, कि सब कुछ रिवाई जो, निमलिखित में से कौन सातत्तु सबसे पहले कृतिम रूप से उत्पादित किया गया था, आपका पहला विकल बोल ला है, निप्टिवनियम, बी बोल ला है, प्ल चलिए, चारों में से 15 नंबर का जवाब दीजिए, फटा-फट, कमेंट के मादियम से बताएं, नरेन तीवारी जी भी बोल ले हैं, प्लुटोनियम, सत्यमयादो जी बोल ले हैं, मादविंत प्रताप सिंख जी भी बोल ले हैं, चलिए, इनमें से कौन सा जवाब होता है, प्लुटोनियम बोल ले हैं, रेनु यादो जी, बी विकल्ब को बोल ले हैं, फरीन खान, बी विकल्ब को, अखिल परशाई जी, बी विकल्ब को, चलिए, और लोग भी कमेंट करें बाई, विज्ञान आपके जगत का प्रशन है, तो विज्ञान जगत के प्रशनों का अब तो अधिकता लोगों के दिली इच्छा होती है कि दिया जाये, चलिए, इसका विकल्ब, पंदरा नंबर का विकल्ब, जिन्होंने विकल्ब आपका चुन लिया है, ठीक, वो एकदम सही होते हैं, क्योंकि इसमें जो टेकनीसियम है आपका पदार्थ, ठीक, टेकनीसिय एक ऐसा पदार्थ है, जिसको सबसे पहले आपका जो है, किर्तिम रूप से 1937 की बात है, 1937 की बात है, जब इसको प्रियोक साला में बनाया गया था, 1937 में सबसे पहले बनाया जाने वाला यही है, इसका अगर मैं प्रमाण कुर्बांग आपसे बात करूँ, ठीक है, एटा कौन सा सुमेलिद नहीं है, पहला बोला है, पाइरीन, अगनी सामक है, सल्फर डाय अक्साइड, अमल वर्षा में आती, फ्रेयान, प्रसीतक के तोर पर यूज होती है, फुल दीन, फ्लोररीन, इक्त बहुलक है, चलो इन चारू में से बताओ, कौन सा सही नहीं है, ठीक है, कुछ मैंने एक तरीके से तत्तो को लिखा है, फिर वो किनमे किनमे सामिल होते हैं, कैसे कैसे उनका प्रियोग होता है, उनके दिये हैं, क्या पाइरीन का इस्तेमाल अगनी सामक के रूप में होता है, सल्फर डाय का इस्तेमाल अबने वर्षा में होता है, फ्रेयान का इस्त तो यह समझ गए न क्योंकि यह जो फुल्रीन है जब आप पढ़ोगे कार्बन के अपर रूप तो यह कार्बन का एक अपर रूप है समझ गए ना तो डी विकल जिनों ने चुना है वो एकदम सही है अगला बढ़ते हैं अगला प्रश्ण आपको दिखाई दे रहा है 17 नंबर निश्कोपीन किस से प्राप्थ होता है पोस्ता यानि पॉपी से तुलसी से गंध सपेदा यानि एकलिप्टिस से या इफेड़रा से चारों में से सही विकल्प आप चुनिए और जबाब दीजिए डी विकल्प सारद यादो जी सी बोल ले है अनि लोग भी कमेंट करें भाई फटा फट बोले निश्कोपीन किस से प्राप्थ होता है सर सारे आप्शन न मार करें कन्फ्यूज हो जा रहा हूँ ठीक है पाउन जी अब मैं अध्यान रुकूंगा सारे आप्शन मैं नहीं जो है सिर्फ एक तिक के माद्यम से बोलूँगा चलिए इसमें से कौन सा है चलो बताओ भाई कौन सा है निश्कोपीन होता है निश्कोपीन ये कहां से प्राप्थ होता है सत्यम यादो जी डी बोल ले है चलिए और लोग भी जबाब दीजिए हैदर अबबास जी ये बोल ले है और लोग भी इसका जबाब दे भाई निश्कोपीन ये तत्तु कहां से प्राप्थ होता है किस से हमें मिलता है क्या तुलसी से फेड़रा से या अनि जूबिकल मैं आपसे बोलना हूँ कौन सा चलिए इनके जबाब अगर मैं देखूँ मादवियन पृताब जी भी बोल ले है इसका अगर जबाब देखा जाए जो ये निश्कोपीन पदार्थ है तत्तु है फिक है ये आपका पोस्ता यानि पॉपी से प्राप्थ होता है इसलिए इस प्रश्ण को मैंने उठाया है क्योंकि मैं जो है दवाओं अगरा से भी प्रश्ण विग्यान जगत में आपसे पूस्ता है 18 नंबर प्रश्ण आपके सामने है 18 नंबर प्रश्ण कहे रहा है विटामिन B3 की कमी से क्या होता है जनन छम्ता में कमी आती है तंतर की गड़बडिया होती है पेलागरा रोग होता है बालों का जढ़ना होता है चारों में से आप विगल बताएं इनमें से कौन सा सही है 18 नंबर का विटामिन B3 की कमी से कौन सा रोग होता है चलिए इसका जबाब तो फड़ा फड़ा आने चाहिए 18C, मादबेंजी, C बोल ले सरजी, C बोल ले हैं चलिए विटामिन B की कमी से B3 की कमी से क्या क्या होता है बताओ भई फड़ा फड़ 18C, सत्यम जी, जीदिन, साहु जी, C बोल ले चलिए इसका जबाब हम देखते हैं जो 18 विकल्प है जीनोंने C विकल्प चुना है एकदम सही है पेलागरा जो है आपकी ये विटामिन B3 की कमी से होने वाला रोग है 18 के बाद 19 नंबर प्रशन पर बढ़ते हैं इंसुलिन किस से प्राप्त होता है इंसुलिन किस से प्राप्त होता है अधरक के प्रकंद से डहेलिया की जडो से बाल संपुस्प से आलू के कंद से इंसुलिन जो होता है ये किस से प्राप्त होता है अधरक के प्रकंद से डहेलिया की जडो से बाल संपुस्प से आलू के कंद से चलो भई इनमें से बताईए कौन सा इसमें से सही है चारों में से आपको बिकल दिख रहे हैं इन चारों में से चलिए फढ़ाफट बताईए कि इनसेलिन किसमें से प्राप्त होता है पहला कह jogar आए अदरक के प्रकंद से B बोल लाए आपका डेहलिया की जडो से C बोल लाए बालसम पुस्प से D बोल लाए आलो के कन से चलिए भाई फटाफट जबाब दीजे इसका जबाब क्या होगा इंसुलिन किससे प्राप्त होता है मादवेन जी B बोल लाए है फरीन खान का जबाब 19 का B है अनि लोग भी कमेंट करें फटाफट कमेंट करते रहे बाई अनि लोग भी कमेंट करें कि किस से आखिरी ये प्राप्त होता है चलिए फटाफट कमेंट करें अनि लोग भी कमेंट करके बताएं कि आखिर यह किस से प्राप्त होता है. इंसुलिन किस से प्राप्त होता है? 19 भी हैदर जी भी बोले हैं, अन् plaisir भी कमेट करते रहे हैं. इसका जवाब क्या है? इंसुलिन का कौन से जवाब सही है? इसमें से आपको बताना है. 19 का जवाब. देखे, 19 का जवाब जो चुनने हैं, बीविकल्प वो एकदम सही है, डहलिया की जडो से मिलता है, और दूसरी चीज ये कहां से मिलता है, ये उसके साथ ही साथ बीटा कोशिकाओं से भी मिलता है, डहलिया की जडो से मिलता है, और अगनासे की जो आपकी बीटा सेल्स होती है अगनासे में जो beta cells पाई जाती हैं इनसे भी insulin का निर्माड होता है तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर अगला प्रशन 20 नंबर आपके सामने है 20 नंबर इस तरीके से बोल ला है सबसे छोटा जीव जो स्वयम विकास यूम प्रजिनन करने में समर्थ है बिशाड है की जीवाण है की mycoplasma है की bacteria है फिर से सुनिए विकल सबसे छोटा जीव जो स्वयम विकास यूम प्रजिनन करने में समर्थ है बिशाड है जीवाण है, mycoplasma है या bacteria है चलिए चारू में से जवाब फड़ाफर्ड कमेंट करिए आपको जबाब क्या है इन चारों में से बताओ भई फटाफट बताओ D.W. विकल पा रहे हैं जबाब मांसु मातुर जी बोल ले सुनिया जी भी बोल ले हैं सरद जी डी बोल ले हैं चले भई फटाफट बताओ 20 नंबर का जबाब क्या होगा सबसे छोटा कौन सा ऐसा जीव है जो स्वयम विकास यम प्रजनन करने में समर्थ है सरद यादो जी डी विकल चुनने है और लोग भी कमेंट करें कौन सा ऐसा जीव आपको आखिर देखने को नहीं लेकिन पढ़ने में मिल गया कि वो आपका सबसे छोटा जीव जो स्वयम विकास यम प्रजनन करने में समक्ष है समर्थ है वो माईको प्लाजमा होता है समझ गए ना? यह माईको प्लाजमा होता है जो इन सारे मामलों में आपका एकदम बेस्ट है यानि सी जबाब जिनों ने चुना है वो एकदम सही है अगले प्रशन 21 नंबर एकोनमी से संब्धित प्रशन आपके सामने निर्धनता का दुष्चक्र की ओधारना किस से संब्धित है आखिर किसी वेक्टिन ने दिया होगा कॉलमांक्स ने दिया नक्से ने दिया एडम स्मित ने दिया या उपिप्द में से कोई ऐसा नहीं है आपका आर्थसास्त्री जिसका ये जो है ओधारना नहीं है जिसका एक तरीके से ये कॉंसेप्ट नहीं रहा बताओ निर्धनता का दुष्चक्र किसकी ओधारना है प्रश्णों बहुत अच्छे है लगातार अगर आप जुड़े रहेगे सोनिय जी का जवाब C आ चुका है जितेन साहू जी का B आ चुका है सुर्परताब जी 21 नमर का जवाब C दे रहे है आरके सिंग जी B बोल ले है और लोग भी जवाब देते रहे है सरद यादो जी B बी कल नरें तीवारी जी C बी कल बोल ले है चले और लोग भी इसका जवाब देते रहे इसका जवाब क्या सही है उस चीज को देखते है उपाशना जी C बोल ले है सत्यम यादो जी C बी कल बोल ले है और लोग भी आ जवाब दे है सत्यम जी का जवब 20 का सी है देखे निर्धन्ता का दुष्चक्र ये अर्थ सास्त्र के छेत्र में नर्ख्षे के द्वारा दी गई एक अउधार्णा थी ठीक है नर्ख्षे कौन थे इनका पूरा नाम देखें तो रैगनर नर्ख्षे था नर्ख्षे ठीक है पूरा नाम इनका रैगनर नर्ख्षे था और इन्हों ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम जनते हैं क्या है उसका नाम है प्राब्लम आफ कैपिटल फार्मेशन इन अंडर डेवलप कंट्रीज इनकी किस पुस्तक का नाम सुनिए प्राब्लम आफ कैपिटल फार्मेशन इन अंडर डेवलप कंट्रीज उसमें इनों ने इस कॉंसेप्ट को रखा था किसने रैगनर नर्ख्षे ने तो जब आप सुन लिए हैं अगले प्रश्ण पी और बढ़ते हैं फिर से आपका एकोनमी से सम्मध्यत पर उनके माद्यम से बताओ पहला बोला है भारत के पास परियाद खाद भंडार है लेकिन सभी घरों में पहुंसे बाहर है बी बोला है गरीवी रेखा से नीचे के लोगों की संख्या बढ़ रहा है बढ़ रही है होना चाहिए सी बोला है खाद उत्पादन में ब्रधी हुई है लेकिन प्रतिव्यक्ति उपलबधता घट गई है डी बोला है उप्रोक्त में से कोई भी इस अर्थ को संदर्वित नहीं कर रहा है बाइस का जबाब चलिए बताइए भाई क्या जबाब सही होगा अर्के सिंग जी ए विकल बोल ले है ठीक है चलिए बाइस नंबर का जबाब आप लोग फटाफट दीजिए कौन सा विकल्ब सही है उपासना यादो जी बी विकल्ब को बोल ले है उसके बाद अगर हम अगले प्रशन की ओर बढ़े है मादबेन परताब जी सी विकल्ब को बोल ले है जितेन साहु जी ए विकल्ब को बोल ले है अर्पित सिंग जी ए विकल्ब को बोल ले है चलिए इसका जबाब फटाफट कमेंट करें इसका जबाब क्या होगा शुर प्रताप जी क्वेशन बहुत अच्छे हैं लाए है शराप ने हाँ ये सभी में फाइदा देगा कोई दिक्कर नहीं है, पढ़ते रही है सभी में फाइदा देगा नेरेन टिवारी जी C दोल ले है सरज जी C दोल ले है 22 का बी बोल ले है फरीन खान जी का जवाब C है कुंदन विश्व कर्मा जी का जवाब C है सत्यम जी का 22 का B है चलिए इसका जवाब देखते हैं देखो ये 22 नंबर का जो जवाब दिया है आपका ठीक है इसमें अगर ये देखा जाए कि भारत ने लेकिन घरेलू खादी सुरच्छा का आर्थ है कि सभी घरों में अनाज हो कोई भी भूखा ना मरे तो ये भीकल्ब जीनों ने चुना है वो एकदम सही है राष्टिये खादी सुरच्छा का आर्स यही था इसको लाने का मतलब यही था कि अनाज की पहुँच हर वेक्ति तक होनी चाहिए अगला नंबर 23 नंबर प्रश्ण पर हम बढ़ते हैं 23 नंबर प्रश्ण आपके सामने है और 23 नंबर प्रश्ण आपसे यह कह रहा है सामाजिक नया है योम समानता के साथ विकास किस पंच परश्ण यह योजना का लक्ष्ण था आठवी, नवी, दस्वी या साथ्वी इन चारों में से आपको जवाब चुलना है कि सामाजिक नयाए के साथ विकास किस पंच परश्ण यह योजना का आपका लक्ष्ण था इसका जवाब फटापट बताएं भाई कौन सा जवाब इसका सही है किस पंच परश्ण यह योजना में हुआ था चलिए बताइए उपाशना जी का कमेंट C है जितिन साहु जी B विकल बोल ले राजकुमार पटेल जी का जवाब C है अनि लोग भी बताएं भाई ये किसमें ऐसी बात कही गई थी कौन सी आखित पंच परश्ण यह योजना है जिसमें हम लोग यह लेकर चले थे कि अब जो हमारा फूकस होगा नियाय और समानता के साथ विकास पर सत्यमियादो जी का जवाब B आ रहा है आरके सिंग का जवाब आठमा आ रहा है हैदर अरबास जी का जवाब B आ रहा है अनि लोग भी कमेंट के माधन से बताएं कि भाई किस पंच परश्ण यह योजना का लच्छी रहा कुंदन विश्व कर्मा जी ए जवाब दे रहे हैं अनि लोग भी फटाफट कमेंट करें और पित सिंग जी भी विकल चुनना है चलिए इसके जवाब को देते हैं देखें नवई पंच परश्ण यह योजना जवाब किया आई थी नवई पंच परश्ण यह योजना में जिसका कारिकाल 1997 से लेकर 2002 तक रहा इस पंच परश्ण यह योजना का लच्ष यह रखा गया था कि सामाजिक न्याय के साथ समानता ठीक है न्याय और समानता के साथ विकास ये 1997 यहां देख रहे हो ना ये अपनी आजादी के पचासमें साल आई थी आजादी के पचासमें वर्स आई थी तो वो समय न्याय के साथ जो है समाजिक समानता के साथ ऐसा लच्छी हमने रखा था हलाकि ये भी अपने जो है लच्छी को प्राप्ति नहीं हुई थी अगला प्रश्ण बहुत बढ़िया है प्रश्ण कही रहा है ग्लोबल जेंडर गयप रिपोर्ट कौन जारी करता है क्या बेश्व बैंग जारी करता है क्या आई एम एफ क्या वर्ड एकोनामिक फोरम या अंकटाड इन में से कौन सा जवाब आपका सही है चलिए बताइए कि Global Gender Index जो रिपोर्ट होती है इसको कौन सा देश आपका जारी करता है कौन सी संस्था जारी करती है स्वारी देश बोल दिया 24 नमबर का जबाब चलिए फटाफट बोले बेश वेंग सत्यम जी डवलू इअब बोल ले राजकुमार परतेल जी डी बोल ले है मादवेंद पृताब जी डी बोल ले है सत्यम जी डवलू इअब बोल ले है सोनिय जी का जबाब डी है अन्नी लोग भी कमेंट करें बाई Global Index जो report आती है Rp. जी का जबाब C है RK. सिंग का जबाब E है फरीन जी का जबाब D. विकल्ब के तोर पर आ रहा है नारेन जी का जबाब D आ रहा है आरदी का टारिया जी का जबाब C आ रहा है सर जी का जबाब D आ रहा है चलिए इसमें देखते हैं कि इसका पुचित जो है बिकल्ब कौन सा है कि आफिर जो ये Global Gender Gap Report होती है इसको जारी करने वाली संसा क्या है तो अगर बिकल्ब आपने कौन सा चुना है बिकल्ब आपने चुन लिया है W.E.F. World Economic Forum तो एकदम सही है ठीक है World Economic Forum के द्वारा ये Report आपकी जारी की जाती है और ये Report की सुरवाद 2006 से हुई है 2006 में इसका सबसे पहला First जो है Edition जारी किया गया था इसके द्वारा अगले प्रशन की और बढ़ते हैं अगला प्रशन 17-18 के आयात अस्थल से मैंने उठाया है थोड़ा सा अब आपको प्रशन पूरा देख रहा होगा प्रशन ये बोला है ध्यान से सुनिएगा 2017-18 में भारत के सीर्स पांच आयात अस्थल कौन-कौन से हैं ये बोला है चीन अमेरिका इवेई, सौधी अरब स्रीजर्लेंग चलो भाई कमेंड के मादम से अब बताओ कि भारत के आयातक देशों में कौन से देशों की जो सीरीज इसमें लिखी है उसका जबाब एकदम सही है चलिए फटा-फट कमेंड के मादम से बताएं कि इसमें कौन सा विकल्ब सही हो सकता पचीस कड़ी सत्यम जी बोल ले है अरे दिने सिंग जी नाराज नहीं होना है भाई आपका भी नाम हम ले लिए चलिए इसका जबाब बताईए फटा-फट नरें तीवारी जी भी बोल ले है नीरेस जी भी बोल ले है चलिए राजकुमार बिकल बी चुना है ठीक है बी जी बिकल जिनोंने चुना है देखो चीन सबसे पहले आएगा भाई क्योंकि हमारा जो है इससे व्यापारी घाटा बहुत जादे चलता है फिर अमेरिका फिर सौधी अरब फिर फिर शुट जलने है ठीक है अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं अगला प्रशन 26 नंबर है फाकीम वन जीव अभ्यारण किस राजी में इस्तित है बहुत ध्यान से क्वेशन पढ़िएगा तभी इसका जबाब आप सही से दीजिए सुनिए पहले प्रशन फाकीम वन जीव अभ्यारण किस राजी में इस्तित है क्या आसं में है क्या नाग किस में है भाई, फाकीम किस में है, चलिए फटा-फट बताएं, फाकीम जो वन्य जी वभ्यारण है, ये किस राजी में है, भारत में ही है, भारत के किस राजी में पढ़ता है, राजकुमार जी सी संदीप यादो जी का, सी विकल बहुत बढ़ियां देर से आया है, लेकिन द चलिए फटाफट बोलते रहें फाकीम बनीजीव गुड़ मॉर्निंग बाई संदीब जी चलिए फटाफट जवाब दीजिए इसका और लोग भी कमेंट के मादम से बताएं कि इसका जवाब कौन सा है देखो 26 नंबर का जवाब अगर आप विकल्ब कौन सा चुनोगे तो मै सही मानूंगा बिगल चुन लिया है आपने नागा लेंड तो एकदम सही है दिल खोल के नंबर ले जो ठीक है नागा लेंड अगर आपने चुना है और नागा लेंड का जब आप एक जिला है उसका नाम पड़ता है किफिर किफिर जिला है नागा लेंड में इस किफिर जि पूछा था, इसलिए मैंने सोचा चलो कुछ अलग पूछ लें, लाल पंडा परियोजना किस वर्स प्रारम की गई, 1995, 1997, 1996, 1994, चलिए, चारो में से जबाब बताईए, लाल पंडा परियोजना किस वर्स शुरू की गई, ये करेंट में आया था भी चर्शा में, इसलिए मैंने किस वर्स प्रारम की गई, चलिए भाई, क्योंकि परियोजनाओं से समलित करने को एक प्रशन दिया आता, जीतिन जी, सी, फरीम खान, सर इस क्लास की टाइमिंग बता दीजे, देखें, ये कल वाली क्लास है, ठीक है, तो कल नहीं हो पाई थी, कुछ तकनी की व्योधान के क है इसलिए ऊज ले रहा हूँ, आज की क्लास साम आठ बजे होगी, आपको साम को 8 बजे ही क्लासेज मिलना ही है, इसी इस को आप ध्यान रखिये, डेली 8 बजे साम को आपको प्रताब जी बोल लें चलिए फटाप पट करिए राजकुमार पटेल जी डी बोल लें चलिए इसके जब आपको देखते हैं यह जो लाल पांडा परियोजना है न यह अभी करेंट में आया था लाल पांडा परियोजना से सम्बंधित कुछ चीज है इसलिए मैंने सोचा कि इस भिकल्ब को एक बार जो है आपके सामने रखा जाया उनीस सो च्हानवे की बात थे जब लाल पांडा परियोजना शुरू की गई थी ठीक है और लाल पांडू परियोजना यह जो है न यह अगर मानलों कहीं ऐसा पूछले कि कि किसके मदद से शुरू की गई थी तो ला लाल पंडा मिलते हैं पूरवी हिमाले छेत्रों में आपको लाल पंडा मिलेंगे तो बिस्व प्रकेद नहीं के संयोग से परियोजना शुरूप की गई दूसरी चीज कौन शुरूप किया तो इसको शुरूप करने वाला जो था यह था आपका उसका नाम है पदमजा आइडू हिमालेन जन्तु पार्क ने इस परियोजना को शुरू किया था किसकी मदद से बिसुबैंग की मदद से समझ गए ना तो चली अगले प्रश्न की और बढ़ते हैं अगला प्रश्न आपके सामने है 28 नंबर प्रश्न है 28 नंबर कह रहा है भारतिय पसु कल्यान बो फट इसका जबाब दीजिए 28 नंबर प्रश्न का जबाब दीजिए 28 नंबर प्रश्न का जबाब क्या होगा इसका जबाब क्या होगा चली कई लोगों के जबाब आ रहे हैं चली इसका जबाब बताईए भाई फटाफट फटाफट बताईए जब आप बताईए इसका 28 इसका B बोल ले है सत्यमयादो जी B बोल ले है राजकुमार पटेल जी C बोल ले है नीरेश कुमार जी B बोल ले है चलिए इसका बताईए फड़ाफड माधबेल पृताब जी D आर्थी कटारिया बी राजकुमार पटेल जी वफरिंग बाई नेटवर की प्रॉलम हो सकती है ठेक सरद यादो जी डी चलिए बोलते रहे बाई जबाब देते रहे देखे भारतिये पसु कल्यांट जो बोर्ड है इसका मुख्याल है चन्नेई में स्थित था इसमें जो बिकल दिया है इसके अनुसार चन्नेई सही है लेकिन ये भी जान लो 2018 की बात है ये करेंट से रिलेटेड थोड़ा पॉइंट है इस शीज को आपको 100% ध्यान रखना है कि करेंट से रिलेटेड ये पॉइंट है भारतिय पसुकल्यान बोर्ड का जो मुख्याल है ये राजि सभा में जो उस समय एक तरीके से राजि मंतरी थे जो केंद्रिय परियावरान वन और जलवाई परिवर्तन मंतरी उस समय थे महे सरमा जी ठीक है? इन्होंने राजि सभा में जानकारी दी थी कि भारतिय पसु कल्यान बोर्ड का मुख्याले चन्नेई से हटा करके हर्याणा लाया गया है हर्याणा का सीकरी जिला जो है हर्याणा का सीकरी और सीकरी के कहां बल्लबगड में सीकरी के बल्लबगड में अब इसका मुख्याले आ चुका है और बल्लबगड मेरे हिसाब से ठीक ये फरीदाबाद में पढ़ता है तो कहीं भी आपको ये चीजे ध्यान रखना है कि कहीं भी आपका अगर विकल्ब अब आपको मिलता है कि भारती पस्कल्याण बोर्ड का मुख्याले कहा है तो आपको क्या ध्यान रखना है अब आपको टिक करना है बल्लबगड या केवल हरियाणा दिया है तो हरियाणा को अब आपको टिक करना है समझ गए ना अगर मालीजे केवल हरियाणा दे दिया है तो आपको हरियाणा को टिक करना है चलिए अगरे प्रशन की ओर बढ़ते हैं अगला 29 नंबर प्रश्ण है, किस राज जी ने ग्रीन बचाओ स्वच्छरो नामक एक जागरुकता अवियान शुरू किया है, ओप्शन ये बोला है, हिमाचल प्रदेश, B बोला है, औराचल प्रदेश, C बोला है, पश्विम बंगाल, D बोला है, जारकन, हम करेंट के प्रश्णों पर आ चुके हैं, सारे प्रश्ण देखने को मिलेंगे, 29 का C, नेरेश कुमार जी, C, चलिए और लोग भी जवाब दीजे, सत्यमयादो जी का जवाब C आ रहा है, अनि लोग भी बोलिए वाई, इसका जवाब क्या है, जितेन साहु जी का जवाब A प्रश्णों की स्रिंखला है, मलब हर 50 में सब कुछ मिलेगा आपको, चलिए इसका देख रहे है, ग्रीन बचाओ, सच रहो, ये परियोजना पश्रिम बंगाल दीदी जी के द्वारा सुरु किया गया था, मम्ता बनर जी के द्वारा, ठीक है, और ये ये परियोजना अभी जो है उसमें आई थी कब एक अगस्त की हाँ एक अगस्त की बात है एक अगस्त 19 की बात है 2019 की जब ममतावरनर जी ठीक पशिम बंगाल की मुख्यमंतरी के द्वारा ये चीज जो है शुरू की गई थी 29 के बाद अगला प्रश्ण 30 नंबर आपके सामने दिख रहा है 30 नंबर को मैं पूरा दिखा रहा हूँ बहुत बड़ी हाँ प्रश्ण है करेंट से है 30 नंबर कह रहा है हाली में सुमत्राण अमूर्शाइवेरियन मलियान अमाय इंडो चैनीज यानि दश्णी चीन खबरों म में जंजातिय समूह जो पाया जाता है वो हैं आखिर कौन सी ये खबर चलती रही अगर आप जुड़े रहे होंगे पीवी से चैनलों से करेंट से तो आपका जबाब आएगा सत्यम्यादू जी ये भी कल राजकुमार पटेल जी ये भी कल चुन कह रहे हैं अनि लोग भी ये सब जो घड़ना है सुनने को मिली आखिर के सी जो मैं निरज कुमार जी भी बोल ले है सरज जी डी बोल ले है जितने जी का जबाब ए आ रहा है चले देखें ये सब के सब जो आपके सुनने को मिलने है सुमात्नाड या अमूर या साइवेरियन बोला जाता या मलयान य ये जितने भी हैं, ये बाग की उप्रजातिया है, 30 नंबर का जबाब, ठीक, यहाली में सुनी गया जिती, इसलिए मैंने इसको रख दिया, 31 नंबर का जबाब उत्तर प्रदेश में आ जाईए, निमलिखित में से असत्ति कत्नों पर विचार करो, पहला बोला है, राजी पक नेशनल पैरा सूट ट्रेनिंग कॉलेजी स्तित है, डी बोल ला है, उत्तर प्रदेश में प्रथम रेल गाडी, 1869 में, इलहाबास से कानपूर तक चलाई गई थी, चलिए, चारो का जबाब, चारो में से कौन सा असत्ति है, इस कतन पर आपको विचार करना है, चलिए फट गैटारिया जी भी बोल लही है, अरपिसीन जी का जबाब A आ रहा है, अनि लोग भी जबाब दें, भाई इसका, जीते हैं, साहु जी का D आ रहा है, सरज जी का जबाब D आ रहा है, असत्ति कतन है, ध्यान रखीए गार, अजश कुमार पटेल जी का C विकल पा रहा है, चल तो आपका सत्ति है भाई, ठीक है, सारस हमारा जो है क्या है, यह अपना जो है सही है, अगला C जो पिकल बोला यह सत्ति है, क्योंकि बोला है वाराटसी में नेशनल पैरासू ट्रेनिंग का कॉलेज इस्थित है, नहीं, नेशनल पैरासू ट्रेनिंग का जो कॉलेज है यह वारांटसी में नहीं ये आगरा में स्थित है ठीक है और चोथा एकदम सही है उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाडी 1869 में इलाहबाद से कानपूर तक चलाई गई थी अगला प्रशन आपके सामने दिख रहा होगा 32 नंबर प्रशन है 32 नंबर प्रशन आप से ऐसा कुछ बोला है रामलीला किसका सुप्रसिद्द चित्र है रामलीला एक चित्र है बहुत फेमस ये किसका है भवानी चरण ग्यूग के द्वारा है या अब्दुल समत के द्वारा या ललिद मोहन सेन के द्वारा या इन में से कोई ऐसा चित्रकार आपको नहीं समझ में आ रहा है या नहीं है कौन सा विकल्प होगा चलिए इसका जवाब दीजिए इसका जवाब दीजिए कौन सा सही है चलिए फटाफट इसका जवाब दीजिए भाई कौन सा सही है इसमें राम लीला किसका सूप्रसित चित्र है चलिए फटाफट बोलिए निरज कुमार जी ए बोल ले है अन्य लोग भी जवाब दीजिए सत्यम आदू जी का जवाब A आ रहा है फरीन जी का जवाब विकल B आ रहा है सत्यम जी का जवाब A है राजकुमार पटेल जी का जवाब B विकल पा रहा है चलिए इसमें कौन से जवाब सही है वही बड़ाफट देते रहे इसका जबाब जो A चुनने है बिलकुल सही है भगवानी शरण ग्यू का प्रशिद चित्र है 33 नंबर प्रशन आपके सामने है थोड़ा ऐसा प्रशनों को धीरे पड़ रहा हूं क्योंकि प्रशन बहुत उच्छे लेवल के हैं इसलिए ऐसा नहीं है कि मैं करहर कला में 10 मेगावाट छंता का सोलर पावर प्लान लगाया गया है कलहर कला, दूसरा बोला है, सिचाई के सरपर्थम वर्स 1830 में पूर्वी यमना नहर का निर्माड हुआ था, सी बोला है, वर्स 1930 में सरपर्थम सोन भदर से नलकूप का निर्माड हुआ है, और चोथा बोला है, प्रदेस का पहला मेगावार्ट छंता का पावर प्लांट बार दूसरा तीसरा और चौथा विकल सही है चलिए फटा फट जबाब दीजिए इसमें से फरेंजी का जबाब ए आ रहा है 32 का भाई 33 नंबर का जबाब देना है अब आपको 33 नंबर प्रशन का जबाब कौन सा है चलिए सारे लोग कमेंट करें आनन जी सी बोल ले जितेंजी ए बोल ले हैं चलिए इसमें से कौन सा आपका कूट सही हो सकता है फटा फट बताइए अनि लोग भी कमेंट के माध्यम से बताएं कि ये चीज उत्तर प्रदेश के बारे में हैं क्या ये आपको समझ में आई तो जबाब आपको देना है अगर इसका जबाब आप पहला दूस नलकूप का निर्माण सबसे पहले अगर देखें तो सोनभद्र नहीं मेरट जिलिस में प्रारंब हुआ था तो विकल्ब C आपका जो है गलत है बाकी आपके जीतने हैं वो सबके सब सही है 34 नमबर बहुत बढ़ यहां प्रशन है वन महोत्सव कब प्रारंब हुआ था और इसका नारा क्या था उनिस सो बासट ब्रिक्च बचाओ, उनिस सो बावान ब्रिक्च का आर्थ जल है और जल ही जीवन है, सी बिकल बोला उनिस सो बावन पर्यावरण है तो जीवन है, डी बोला है, उनिस सो बावन ब्रिक्च का आर्थ जल है, जल का आर्थ रोटी हो रोटी ही जीवन है, चलो बत दोच जी दी बोल लए जितेन साहु जी भी विकल्ड बोल ले हैं अनी लोग भी जबाब देते रहें वाई इसका कौन सा विकल्प आपका एकदम सही है चलिए फटा-फट बताईये राज-कुमार पटेल जी का जबाब A आ रहा है अन्य लोग भी कमेंट करें वही अन्य लोग भी कमेंट करें कि जो आपका चला था ये वन महोत्सा हो कब शुरूर हुआ और इसका नारा क्या रहा है आरती कटारिय जी का जबाब B विकल पा रहा है ठीक है 34 का A सत्यम्यादो जी A मात्मेंट पृताव जी का जबाब C आ रहा है अन्य लोग भी भाई देखो गलत सही कुछ भी कमेंट करो क्योंकि जब आप कमेंट करोगे ना तो क्वेस्चन दिमाग में बैठ जाएगा और मैं सही बताओंगा मानली जी गलत है तो वो चीज इ वो एकदम सही है ये 1952 में प्रारंब हुआ था और इसका नारा था ब्रिच का आर्थ जल है जल का आर्थ रोटी है और रोटी ही जीवन है समझ गए ना चलिए अगले प्रशन की और बढ़ते हैं अगला प्रशन 35 नमबर आपके सामने है बहुत बढ़ियां ये भी प्रशन नहीं से संबंदित मैंने पूछा है उत्तर परदेश में बहनेवाली नदियों से संबंदित एक तरीके से निम्न में से कौन सी नदी नेपाल के रुखकम कोड नामका स्थान से निकलती है बेतवा राप्ती केन टोन ठीक है टोनस होना चाहिए कौन सी नदी है अब यह आप यह नहीं बोट सकते कि वर्डेक्स से संबंदित कोश्चन है यह उत्तरप्रदेस से संबंदित कोश्चन है चलिए बताईए फटाफट कमेंट करिए इसका जवाब कौन सा है इसका जवाब आपको प्सक्राइõ 1.00 A जवाब दे रहे हैं अने लोग भी बताएं वही राजकुमार पतेल जी का जवाब B विकल्व है जितें साहु जी का जवाब B है सत्तेम्यादो जी का जवाब B है के Rs. पार्ति काटारिया जी का जवाब B है राप्ति चले इसका जवाब देखते हैं बहुन लोग कमेंट कर रहे हैं चले इसका विकल्ब देखते हैं कौन सा सही है देखो 32 नमबर का जवाब अगर विकल्ब B जिनोंने दिया राप्ति एकदम सही है ये नेपाल के रुकम को डामक जगे से निकलती है ठीक है और इसकी अगर मैं सहायग नदियों के बात करना तो रोहेडी इसकी सहायग नदी है कौन सी रोहेडी इसकी सहायग नदी है किसकी राप्ति की ठीक और इसलिए ये उत्तर परदेश के अगर मैं बात करूं कि किन-किन जिलों से बैती है तो आपका बहुत ध्यान रखेगा। प्रशासन की सुर्वात कब की गई क्या 1908-1916-1937-1918-16 चलिए इनमें से जवाब बताएं कि उत्तर प्रदेश में कब सुर्वात हुई चलिए फटाफट बताएए बाई उत्तर प्रदेश में नगर सुआयद प्रशासन चतिस के जवाब आने लगे हैं रवी प्रताफ सिंग जी का जवाब 1937 है देर से आयल कल से जो है साम से जल्दी आना है फटाफट बताएं सत्यम जी 36 का सी है राजकुमार पटेल जी का जवाब सी है ठीक है और लोग भी बताएं भाई सरज जी का जवाब सी विकल्ब के तौर पर आ रहा है जितेन साम जी का जवाब B आ रहा है चलिए अनि लोग भी कमेंट करें भाई कौन सा इसमें से सही है 36 नमबर का जवाब 36 नमबर का जवाब कौन सा सही है B राजकुमार पटेल जी का C जवाब आ रहा है चलिए इसका जवाब देखते हैं 36 नमबर का जबाब जिन्होंने चुना है विकल भी होते हैं एक दम सही या नंबर मिल गए तुमको ठीक है 1916 में क्या हुआ था कि उस समय एक परियोजना शुरू हुई थी जिसका नाम था संयुक्त और क्या नाम है प्रांथ ठीक 1916-1937 के बाद सब कुछ हुआ संयुक्त प्रांथ टाउन एरिया एक अधिनियम आया था अंग्रेज लेकर आया थे टाउन एरिया अधिनियम इस अधिनियम के माध्यम से जो है सायत प्रशासन की सुरुवार उत्तर प्रदेस में देखने को मिली 1916 से आप बहुत ध्यान से पढ़िएगा जंगर्णा से मैंने उठाया है और यह उठाया इसलिए है कि आप लोग जंगर्णा मनलब किस हिसाब से पढ़ रहे हैं वी 22 तक तो हमें यहीं पढ़ना है भाई कैराई जंगर्णा 2011 के अंति माकडों के अनसार उत्तर प्रदेस से संबंधिर निम्न कतनों पर विचार करिए जिस सही उत्तर का चैन आप जो है दिये गए कूट के मादन से करना है चलो कैराई छेतरफल में या भारत का चोथा बड़ा राजी है दूसरा कतन कैराई देश की जनसंख्या में इसका 16.5 परचसत योगदान है C बोलाई इसका योन अनुपात या लिंगा अनुपात या सेक्स रेशियो राष्टिये औसत से अधिक है D बोलाई इसकी सचर्था दर राष्टिये औसत से अधिक है चलो इन में से बताओ कौन सा है पहला दूसरा सही दूसरा तीसरा सही दूसरा चोथा सही या तीसरा और चोथा सही चलिए इन चारों में से जबाब दीजिए फड़ा फड़ चलिए वाई 2011 जन्गर्णा से है 37 नंबर का जबाब जो है ए आरा है और लोग भी नीरेज कुमार जी का जबाब ए आरा है जितिन साहु जी का जबाब ए आ रहा है, सत्यम्यादो जी का जबाब ए आ रहा है, चलिए फड़ा फड़ बताईए वाई, कौन सा विकल्प इसमें सही है, आरती कटारिया जी का जबाब ए आ रहा है, रभी पृताब जी ए, राजकुमार पटेल जी भी बता रहा है, सरज जी का जवाब A है ठीक है देखते हैं देखो छेतरफल में या भारत का चोथा बड़ा राज बिल्कुल सही है देश की जनसंख्या में इसका 16.5 पर्षेंट का योगदान बिल्कुल सही है 16.51 पर्षेंट इसका योगदान है अगला बोला इसका योन अनपात या सेक्स रेशियो राष्टिया उसत से अधिक है क्या यह सही है क्या यह सही है बताइए यह सही नहीं है तीसरा और चोथा जवाब सही नहीं है पहला और दूसरा सही है यह जिन्होंने विकल पर चुना था एकड़म सही है देखो उत्तर प्रदेश का अगर मैं लिंगान पात देखूं तो उ भारत का देख लो 947 तो ये विकल्स गलत हो गया ना अगला अगर कहरा है राष्टी दर साठ्षर्था दर राष्टी आऊसर से अधेक है उत्तर प्रदेश की अगर साठ्षर्था दर देख होगे आप तो उत्तर परदेश की साठ्षर्था-адर 67.68% है और वहीं भारत की देख लो तो यह आपको मिल जाएगी 74.04% ठीक, तो यह विकल दो और चार सही नहीं विए बाकी आपके सही वे 38 नमबर प्रशन पर बढ़ते हैं निमलेखित कत्नों पर विचार करें उत्तर प्रद्यस की जलवाईव से संब्धित प्रशन है पहला बोला है सीत रित्यु में राज जमें सबसे कम वर्शा देवरिया तथा फैजाबाद जिले में होती है बी बोला है राज में सीत रित्यु में ताबमान उत्तर से दच्छन की और कम रहता है उपरोगत में से कौन सा कथन या कौन से कथन सत्ति हैं या सत्ति हैं बताओ एक दो एक और दो दोनों या इन में से कोई नहीं चलिए 38 नमबर का जबाब बताईए चलिए 38 नमबर का जबाब बताईए वही फटाफट कमेंट करते रहे चलिए रभी प्रताब जी दे रहे हैं अनि लोग भी बताते रहे वही 38 नमबर का जबाब आपका क्या होगा राजकुमार परटेल जी भी बोल ले है सत्यम जी का जबाब डी आ रहा है नीरेश कुमार जी का भी आ रहा है अरुन जी का जो है 14A यहाँ पर आईए वहाई 38 नमबर जवाब दीजिए आनन जी A दे रहे ओने शक्रवर्ती B विकल बोल ले चलिए देखते हैं इसका जवाब कौन सा सही है देखिए इसमें जो है 38 नमबर का जो जवाब होगा आपका ठीक है इसमें कोई आपका विकल्ब सही नहीं है क्योंकि यह सीत रित्में अगर देखा जाए तो सीत रित्में हाँ यह विकल्ब सही है कि उत्तर परदेश में वर्सा होती है लेकिन उत्तर परदेश में अगर देखो पूरे भारत में देखें तो 10 cm से कम वर्षा सीत रित्म में होती है तो इसलिए देवरिया और फैजाबाद जीलों में सबसे कम वर्षा होती है ऐसा सीत रित्म के संदर में सही नहीं है दूसरा बोला है, राज में सीत रित्म में तापमान उत्तर से दच्छन की ओर कम रहता है, नहीं, उत्तर से दच्छन की ओर बढ़ोगे तो बढ़ता है, समझ गए? इसलिए कोई सब विकल्प इसमें सही नहीं है 49 नंबर एकोनमी से संबंधित एक तरीके से प्रशने कह रहा है धाड़ी ये विकास जिसको sustainable development बोलते हैं किसके उपियोग के संदर में अंतर पीडिगत संबेदल सीलता का विशय है भहतिक संसाधन के कि प्राकिरतिक संसाधन के की ओदोगिक संसाधन के की सामाजिक संसाधन के चलिए बताएए sustainable development जो फेरी आती है इसका उपियोग अंतर पीडिगत संबेदल सीलता का विशय है किसकी विशय है वीं मताओं तैक्ति किसके अंतरगत ये आता है सस्टेंडब्ल डिबलम्मेंट को चली बताईए वाई कौन सा है फटा-फट बताईए यह जीतेन साहु जी का जवाब रउयर यह रहा है रपिजी का जवाब चले वह अई जी कपसिस का जवाब और बुब विकल पता रहे हैं अनी लोग भी कमेंट करके माध्यम से बताएं भाई सस्टेंवर्ड डेवल्मेंट थेरी दी जाती है आनंग गुपता जी बट भाई क्या हो गया नीरज गुपता जी यह बूल ले हैं चलिए अरुन कुमार सिंग जी 16D भाई थोड़ा सा आगे बढ़िये यह लाइब सेशन चल ला है चलिए इसमें देखे उन्टालिस नंबर का जबाब जो आपका होगा विकल एकदम उचित जो विकल्प होगा सस्टेंबल डेवल्मेंट जो सस्टेंवल डेवल्मेंट की थेरी यह प प्रकेट के द्वाराज मनुस्तियों को जो संसाधन उपलब्द कराए गए हैं उनका इस्तेमाल किसलिए होना चाहिए ठीक किस तरीके से मनुस्य को करना चाहिए इस थेरी को हम सस्टेंवल डेवल्मेंट थेरी बोलते हैं चलिए अगले प्रशन को देखते हैं 40 नंबर प् अस्तर कौन सा है साकाहारी अस्तर है मांसाहारी है सरवाहारी है या अब घटक कौन सा अस्तर है जिसको उच्चेतम पोश्र प्राप्त होता है पारिस्तिकी एकोलोजी मैंने बताए सभी सब्जेक्स से प्रशन मिलने हैं तो आपका पूरा का पूरा रिवीजन यहां होता र बताइए सत्यम जी का जवाब C है अनि लोग भी बोलें मादबिन प्रताब जी D बोलें और उने शक्रवर्ती जी का जवाब विकल्ब D के तौर पर है अनि लोग भी बताएं वही आरती कटारिया जी विकल्पसी को उचित बता रही है अनि लोग भी बोले इसका जवाब क्या है देखे पारिस्तिकी तन्त जवाब एकोलोजी सिस्टम पढ़ते हैं तो इसमें जो उच्चतम पूशड प्राप्त होने वाला जो आपका एक तरीके से अस्तर है ये सर्वाहारी जगत का होता है सर्वाहारी जगत के जो पाई जाते हैं इनके लिए ये उच्चतम पूशड अस्तर है चलिए अगले प्रशन की और बढ़ते हैं फिर से ecology से ही प्रस्ण मेंने डाला है, कहरा है खादर सिंखला में मानो है, क्या, एक निर्माता है, केवल प्राथमिक उभगता है, केवल दोतियक उभगता है, प्राथमिक यों दोतियक उभगता दोनो है, फिर से प्रस्ण सुनिए, खादर सिंखला में मानो है, एक निर्मात यहांनी प्रोडीशर या केवल प्रात्मेक उभ्भोकता या केवल दुतियक उभ्भोकता दोनों चलिए बताईये सत्यमं जी का जबाब आ चूका है सी और पिजी जबाब विकल्ब दे रहे हैं आनन जी जबाब डी विकल्ब दे रहे हैं अनि लोग भी कमेंट करिए भाई मनुष्य को अगर देखा जाए तो खादर शिंखला में मनुष्य कहां रखा गया है चलिए बताईए फड़ा फड़ जबाब दीजिए सभी से संबंधित ये सिंखला होगी तो इसमें एक तो है आपके सारे सब्जेक का रिवीजन होना है जै कुमार जी डी विकल्ब बोल ले हैं फरीन जी का जबाब A आ रहा है मादमिन परताब जी का विकल्ब D के तोर पर जबाब आ रहा है चलिए देखते हैं इसका विकल्ब क्या सही है 41 नंबर का जो जबाब सही है एक दम ठीक है 41 नंबर का जबाब विकल्ब D आप चुने तो एक दम सही है क्योंकि मनुष से प्रात्मी की उन दुतियव उभोगता दोनों में आता है ठीक है चलिए अगले प्रस्ट की और बढ़ते हैं 42 नंबर 42 नंबर प्रस्ट भी आपका एकोलाजी और बहुत ही महत्पूर्ड है क्योंकि ये दो चीज़ों को रिलेट करके बना है पारिस्तित की अस्थाई मित्वेता है या अंदोलन जो है ये किस अंदोलन का नारा है चलो चिपको का है या नर्मदा बचाओ अभियान का है या इन में से वह अंदोलन नहीं है चलिए 42 नंबर बताईए पारिस्तिकी अस्थाई मित्वेता है ये किस में बताया गया किस अंदोलन में नारा दिया गया चलिए बताईए 42 नंबर का जबाब आने सुर्वे हो चुके है आर्ती जी का जबाब बी विकल पा रहा है जै कुमार जी का जबाब बी विकल पा रहा है जितिन साहु जी बी विकल के तोर पर बता रहे है आनन गुत्ता जी अ बोल ले है आर्पित सिंग जी ट्रिपल सी बोल ले है चलिए अरपित सिंग जी, सरजी का जवाब B आ रहा है, सत्तमी आदो जी का A आ रहा है, चलिए इसका जवाब देखते हैं, पारिस्तगी अस्थाई मित्वेता है, यह है अगर मैं बात करूँ, तो चिपको अंदोलन जब प्रारम हुआ था, यह उसका एक तरीके से थीम थीन आ रहा था, समझ गए ना, चिपको अंदोलन 26 मार्श की बात है, ठीक, 26 मार्श, 19 आपका 76, तब इसकी सुरवात हुई थी, तो दो आपको जवाब एक साथ पता चल गए, अगला प्रशन, मैंग्रोब 1 पर, अगला प्रशन आपको पूरा मैं पहले दिखा दूँ, अब दि साल छेत्र जलमगन हो जाएंगे, कारवन 6 के रूप में उनकी भूम का अधिक महत्मोर हो जाएगी, डी विकल्ब कहरा, बी और सी दोनों, चलिए बताईए, मैंग्रोब 1 पर, जो बैस्विक तापन है, ग्लोबलाइजेशन है, इसका आपको पड़ेगा भाई, बताईए, क 42 नंबर का जवाब, 41D, RPG A, जैकुमार जी D बोल ले, सत्यम जी B विकल्ब बोल ले हैं, अनि लोग भी, RT जी का जवाब D है, आनन जी का जवाब B विकल्ब के तोर पर है, वहीं मातविन पृताप जी B विकल्ब को चुनने हैं, अनि लोग भी कमेंट करें, जो समझ में आ र जलमग न हो जाएंगे, समझ गए ना, अगला प्रश्न बहुत बढ़िया है, देखिए ध्यान से सुनिए, केंद्रिय बृत के सिध्धान्त, ये एक सिध्धान्त है, पर नगर कहां पाये जाते हैं, स्विट्जन लेंड में मिलता है, या अमेरिका में मिलता है, या आस्ट सिध्धान्त पर नगर कहां पर, किस देश में आपको मिलते हैं, ये चीज आपको बताना है, चलिए फड़ा-फट कमेंट करते रहिए, बताते रहिए, आखिर जबाब क्या है, जय कुमार जी का जबाब A, R, सर जी का जबाब D, R, नीरज कुमार जी A, विकल को चूच कर र अमेरिका राज जी में आपको देखने को मिलेंगे, यह आप देश भी बोल सकते हैं, देश ही बोला जाता लेकिन राज भी इस परपेच्श में सही होता है, ठीक, अअमेरिके देश में आपको किंद्रे बितस इधानत पर आधारِद नगर मिलेंगे 45 नमबर प्रशनाब के स्क्रीन पर एक बार फिर से है 45 नमबर प्रशनाब से ये बोला है कि कच्छी बस्तियों को कैंसर किस बिक्तिने बोला पार्ग तथा वर्गेस ने, डेविड हंटर ने, होमर हाइड ने या जी टेलर ने कच्ची बस्तियों को कैंसर किसने बोला है बाई चलो बताओ चारों में से कौन सा विकल्फ उचित है चलिए फटा फट जबाब दीजिए 45 नंबर का जबाब आपका आना चाहिए 45 नंबर का सत्यम जी कोई परेशान नहीं होना है कमेंट करना है इसको मैं बता ही रहा हूँ वो समझ में आएगा फिर पीडिया भी मिलेगी ठीक है बहुत बड़िया बी विकल्फ सत्यम जी इसका जबाब दे रहे है 45 चलिए अनि लोग भी बताएं अनि लोग भी कमेंट करें कि आखिर कौन सा विक्तिराज इतने कच्छी वस्तियों को कैंसर कहा तो कच्छी वस्तियों को कैंसर कहने वाला विक्ति कौन था डेविड हंटर बहुत बड़िया जिनोंने भी विकल्फ चुना है बहुत अच्छे से जो है चीजे उन्हें पता है अगला प्रशन अब अगला सेशन आपका पॉलिटी का सुरुवात हो जाता है देखे 46 नमबर से किसने कहा राष्टपत का आपात का अलीन अधिकार संभिधान के साथ धोका है बी आरम बेटकर महत्मा गांधी केम नाम बी आर या हिर्दे इनात कुंजरू इनमें से कौन सा वावेक्ती है जिसने यह बोला कि राष्टपत का आपात का अलीन अधिकार संभिधान के साथ दोका है चलो बताओ 46 नमबर का जबाब पॉलिटी आ चुकी है चलिए फटा-फट बताईए 46 नमबर का जबाब आप फटा-फट दीजिए कौन सा विकल्प इसमें उचित है सत्यम जी का जबाब A-R-I जी तिन जी का जबाब C आ रहा है ठीक है 46 का A बुल है मादबिन सत्यम जी मादबिन जी का जबाब D है नीरज जी का C है आनन गुपता जी डी बुल है जै जी का जबाब C है अने शक्रबरती जी A जबाब को चुन नहीं है आरती कटारिया जी D विकल्प को चुन नहीं है चलिए बताइए भई देखे इसका जो सही जबाब है राश्पत का आपात का अलीन अधिकार संभिधान के साथ धोखा है इसको कहने वाला बैक्ति केयम नाम बियार था इन्होंने जो है संभिधान सभाब में जो है इस बात का उलेक करते हुए बोला था कि जो राश्पत का आपात का अलीन अधिकार है यह संभिधान के साथ भोखा है अगला प्रश्न बहुत ही आसान है भाई जवाब सही आने चाहिए किस संभिधान संसोधान अधिनियम द्वारा संपत्ति का मूल अरिकार हटा दिया गया चौली शाह में, बैली शाह में, तैतिरी शाह में, फिर अडिति जो है 48 जो आपका एमेंडमेंड हुआ उससे, चलो बताओ फड़ा फड़ जबाब दो, कौन सा हुआ इसमें ये तो जवाब आने ही आने चाहिए, निशा वर्मा जी, A विकल्ब चुनने ही सरज जी, B विकल्ब चुनने है, सत्यम यादो जी, 47 का A विकल्ब चुनने है अनि लोग भी फड़फड जवाब देते रहें, कि आखिर 47 का आरती कटारिया जी जी, A है, हाँ बिल्कुल देख रहें, भाई अभी, क्या जवाब इसका आपका उचित है ठीक, चलिए, जवाब देखते हैं, A विकल्ब आप लोग इतने confidence से बोल ले हैं एकदम सहिए, 44 शामे संभिधान संसुधन के द्वारा इसको जो हटा दिया गया था और जो है, ये पहले आपका कहा था, अनुचेद जो है, 31 में पढ़ता था, लेकिन इसको हटा के आप 301 के तहट, पहले ये fundamental right था, लेकिन अब ये 301 के तहट आपका legal right है ठीक, right to property पहले fundamental right था, लेकिन अब इसको legal right बनाया गया है, 44 शामे संभिधान संसुधन के द्वारा अगला कहरा है, प्रशन राश्पत से संबंदित है, और प्रशन ये बोला है आपसे भारत के राश्पती, कि उम्मीदवार के प्रस्ताओं का अनुमोधन कम से कम कितने निर्वाचकों द्वारा किया जाना चाहिए, क्या 15, क्या 10, क्या 20, क्या 50 चलो चालो में से जबाब चुनिये, राश्पत का निर्वाचन होना है, कौन सा जबाब होगा चलिए फटाफट बोलिए भाई, 48 निर्वार का जबाब राश्पत पत के लिए प्रस्ताओं का अनुमोधन कितने लोग देंगे चलिए बताई भाई, 50 प्रस्तावक, 50 अनुमोधन के उम्मो इद्वार के लिए 49 नंबर प्रस्थन आपकी स्क्रीन पर सामने है 49 नंबर प्रश्ण आपसे ये बोल ला है ठीक कि संभिधान सभा का गठन किया गया था किसके अंतरगत किया गया था ये जबाब चुनना है माउंट बेटन योजना के अंतरगत काइबनेट विशन योजना के अंतरगत क्रिप्श प्रस्ताओं के अंतरगत या भारती स्वतंता अधियम के अंतरगत बताईए इनमें से कौन सा सही है फड़ाफट बोलिए वाई कौन सा विकल्ब इसमें से सही है आपका जवाब आना चाहिए कि इसमें से आपका कौन सा विकल्ब सही है चलिए बताईए फड़ाफट कौन सा जवाब 49 नंबर का कुंदन बिश्कर्मा जी 49 पर आए ठीक है कौन सा विकल्ब इसमें सही है 49 फनी टीवी 49 वी वेरी गुड जैकुमार जी ए बोल ले मादविन पृताब जी सी विकल्ब को चुनने हैं चलिए बाई बताईए फड़ाफट बताईए और शक्रवरती जी का जबाब भी है जीतिन जी आरहा है अजयम स्रा जी का जबाब डी आरहा है चलिए फटा फट जबाब दीजे भाई और लोग सरत یदो जी का जवाब डी WILL आ रहा है अंहीं लोग भी कमेंट करें काजल श्क्राइजिका जवाब ए विकल्ब के तौर पर आ रहा है चलिए कमें सारे लोग जो अभी aument से पहुंच रहे हैं आठ बजे याद रखेंगे कि आठ पीम पर मैं फिर से लाइब आऊंगा ठीक है तो आठ पीम पर आपको जो है जवाब देना ही देना है आठ पीम पर सभी को फिर से जोड़ना है मोनु पाल साहब भी विकल्ब चुनने है सत्यम जी कैबिनेट मिशन बता जाता है तो संभीधान सभा का गठन इसी के तोर पर किया गया था समझ गए ना ठीक अब इसको कैबिनेट मिशन क्यों बोलते हैं कि ब्रेटिस मंत्री मंदिलों के इसमें तीन सदस यह आया थी इसलिए इसको कैबिनेट मिशन नाम दिया गया था 26 मार्च 1946 को ये पहुंचा अपने भारत में अंतिम प्रश्णी स्रिस्रिंखला का आपके सामने हाजिर है प्रश्णी यह है भारतिय संभिधान के अनुच्छे 330 से 342 तक किससे संबंदित है अखिल भारतिय सेमाओं से निरवाचन आयोग से ग्राम पंचायतों से यह आपका चौथा विकल बोला है लो जवाब अ है आरती कटारिया जी जवाब डी बोल लें बिराट पंडे जी डी फरीम जी का जवाब डी है नीसा जी का जवाब डी विकल के तोर पर है फनी टीवी डी चली अजे मिस्रा जी रिशेंडली गोर्मेंट एक्स्टेंडड जी बिल्कुल सही है ठीक है आरक्षान का प्राउधान बढ़ा दिया गया था जो है खतम होने को था तो उसको फिर से बढ़ाया गया है कुंदन विसकर्मा जी वही पचास का भी जवाब दीजिए परीन जी 342 ये पार्ट 16 का पार्ट आपका हिस्सा है अंग है जो भाग 16 के अंतर गताता है इसमें जो है कुछ वर्गों से संबंधित विसेश उपबंद किये गये थे इसलिए जो विकल्व डी के तोर पर चुन है वो एकदम सही है ठीक है 330 से लेकर 342 तक ये कुछ वर्गों से संब अनुछेद आपको इसमें मिलते इसमें बात करें टीम के द्वारा भी जो है कई प्रोग्राम चलाएगे उसमें इस समय सबसे सफल प्रोग्राम के तोर पर बीयों के कोर्स को हम लोग लांच किये हैं बीयों का जो ये आपका कोर्स है इसमें 12 टेस्ट हैं और साथी साथ एक बुकलेट आपको हम प्रोवाइट कराएंगे पीडियाफ पूरी की पूरी ताकि आप प्रिंट करा के पड़ सको साथी साथ जो ये स्रिंखला आपकी चल लगी है जी एस वाली ठीक है इन सभी की पीडियाफ हम आपको उपलब्द कराएंगे 4500 प्लस क्वेशन इसमें आप ठीक है उस ग्रूब में आपके डाउट सेशन कोई क्वेशन है टेसरी से रिलेटेड है या अधर मटेरियल है उसके लिए आप पूल सकते हैं रेजिस्टेशन इस समय ओपन है अभी लिंक ओपन है ठीक है और ये रेजिस्टेशन मातर 399 में टीम की और से चलाया जा रहा है आप इस से अनिजानकारी के लिए आप इस नंबर पर 945000-6007 पर या 815-87955 या 739867-6291 पर वाटसप करके या इस नंबर पर कॉल करके भी आप पूछ सकते हैं टेसरी से रिलेटेड कोई भी इंफोगेशन चलिए देर ना करते विए मैं प्रशनों की स्रिंखला एक बार फिर से और questions की सीरीज चलिए पूरे तन्बन से आजाएए वाई आज की सीरीज बहुत ही अच्छी है इसमें जो questions मैं include किया हूँ ये आपको काफी अच्छे मिलेंगे सबसे पहला प्रशन आपकी स्क्रीन पर है प्रशनी स्पगार है इसराइली स्पाइब येर जि इन चारों में से बताइए वहाँ इसराइली साफ्ग्वेर जिसके जरिए भारत सहित बैस्विक अस्तर पर जासूसी की घड़ना हागी के दिनों में रही वो चर्चा में भी रहा आपने यहां कुछ पत्रकारों की और आनी लोगों की राजनेतिक विक्तियों की जो है जास जी ए अरपित सिंग जी ए चलिए खुसबु जी आरो का एग्जाम है लगातार लगी रही है इस सीरीज में महिमत रुवेदी जी बोल लाई है चलिए फटाफट जबाब देते रहे है कुसबु जी का जबाब ए है आस्तूस जी का जबाब ए आ रहा है मादमेन जी भी बोल लें हैं चलिए फड़ा फट जवाब दीजिए अनि लोग भी जो देख रह Cinnamon को Watch सीरीज को तो कि Canरी दीए और यह क्रीजी जवाब करेंगे तो सवरभadow जी एजवार दे रहे हैं आप कमेंट करेंगे तो गश्म परिइदा होता है कि आप पूरी तरीके से वह當然 आयदा जगा अलका जी आपका जवाब C है चलिए इस प्रशन के जवाब को हम देखते हैं कि आखिर वह इसराइली स्पाइबियर जिसके जरी भारत साहिद बैस्विक अस्तर पर जासूसी की गई उसका नाम पेगासस है ठीक है उसका नाम पेगासस है तो जिन लोगों ने ए विकल च जाएगा चुप-चाफ अपने आप जिससे की आपकी खूफिया जनकारी को यह है जहां से भेजा गया है उसको सारी जनकारिया यह भेजता रहता है कि आप मोबाइल पर क्या-क्या चीज़ें कर रहे हैं वो सारी चीज़ें ठीक है कंप्यूटर और इन सब पर आता है प्रश्न फिर से सुनिये ध्यान से, हिंदी के प्रशिद्र कभी लीलाधर जगोडी को उनके किस क्रित के लिए 28 में ब्यास सम्मान से नवाजा गया, उनकी रचना कौन सी है जिसके लिए उन्हें ब्यास सम्मान मिला, चलिए फड़ापट जवाब बताईए इसमें दूसरे प अविनाश उपद्या जी बी जवाब दे रहे हैं, मातवें जी जवाब दे रहे हैं, चलिए फड़ापट लोग बताते रहे हैं, रोमित 546 जवाब आप सी दे रहे हैं अन्हें लोग भी कमेंट करें, आसुतोष जी दूसरे का जवाब सी दे रहे हैं, और्पित जी भी हो जाएगी, ठीक है, sound slow है, कोई दिक्कर नहीं है, sound अभी सही हो जाएगी, ठीक है, मैं थोड़ा धीमे बोल भी रहा था, चलिए महिमा जी का जवाब सी है, चलिए इसका देखते हैं, कौन सा देखे, ये जो 28 मा ब्यास सम्मान दिया गया, ये लीला धर जगूरी को दिया गय एक तो ये आपका क्लियर हो गया, दूसरी इनकी जो क्रिती है, जितने लोग उतने प्रेम, तो समझ गये ना, विकल्प ये सही है, C नमबर विकल्प आपका सही है, तो दो चीजें ध्यान में आपको रखना है, कि 28 मा ब्यास सम्मान ये लीला धर जगूरी को दिया गया और इनकी जो क्रिती थी, जितने लोग उतने प्रेम के लिए दिया गया, तीसरा प्रशन आपके सामने है, तीसरा प्रशन कह रहा है, नई दिल्ली में हाल ही में आयोजित पांच वी दुईवारसिक अंतर सरकारी परामर्स बैठक की अध्यचता किसने की, विकल्प इस प्रकार हैं, पहला है एमोनियल मैक्रो, वी बोला है स्टीवन मेंचिन, सी बोला है सुस्री एंजला मारकेल, डी बोला है बीरिश जौनसन, चलिए इसका जबाब बताइए, कि दिल्ली में अभी नई दिल्ली में जो पांच वी दुईवारसिक अंतर सरकारी परामर्स बैठक कोई, इसकी अध्यचता किस ने की, चलिए अब फटा-फट जबाब दीजे भाई, इनके जबाब आने चाहिए तीसरे नंबर के, तीसरा जो प्रशन है, जबाब आप लोगों के कमेंट आने चाहिए अब, कौन सा है इसका जबाब, चलिए रोमिज जी जबाब C दे रहे हैं, अन चलिए इसका जबाब क्या होगा, अने लोग भी कमेंट करें, कि अभी जो ये सब करेंट के प्रशना भी चले हैं, खुस्बो जी का जबाब C आ रहा है, थर्ड का, मार्भिन पृताब जी का A जबाब आ रहा है, अलका जी C जबाब दे रही है, चलिए इसका अगर जबाब देखा जाए तीसरे प्रशन का, तो तीसरे प्रशन का जबाब जो लोग C चुनना हैं, वो एकदम करेक्ट हैं, क्योंकि एंजला मर्केल ने ही सरकारी परामर्स बैठक, जो पांचवी द्विवार्सिक बैठक रही, जिसका आयोजन नहीं दिल्ले में किया गया, इसकी अध प्रशन की और बढ़ते हैं, अगला प्रशन आपका इस प्रकार है, प्रशन का रहा है, भारत और उजबेकिस्तान ने हाल ही में सैनी, चिकेट सक और सिच्छा के छेतर में तीन समझवत आग्यापन पर हस्ताचर किये, इस समझवता वारता में भारत का प्रतिनेद्रित किस ने किया था, बिकल पीस प्रकार हैं, बित्तमंत्री निर्मला सीता रमण, दच्छा मंत्री राजनात सिंग, सी बोला यंबेंके अनाइडू, बिकल बोला जनरल विपिन रावत, चलिए इन चारों में से जबाब दीजिए, कौन सा जबाब आपका सही है, फटा-फट आपक जबाब दे रहे हैं, अविनास जी, ए जबाब दे रहे हैं, आसुतोस जी, सी बोल ले हैं, रोमित जी, ए जबाब दे रहे हैं, अन्नी लोग भी कमेंट करें, चोथे का जबाब आपका क्या है, चोथे प्रशन का, ये करेंट के हैं, जैसे मैंने बताया, कि सभी से, जितने मैं विसे हैं सभी से संबंदित मैं लगभग चार-पाच क्वेश्चन सभी से डाल रहा हूं इसमें मनो जी A जबाब दे रहे हैं महिमा जी का जबाब C आ रहा है फनी टीवी 4C बहुत सई बहुत बढ़ी हां जीतेन जी जबाब A दे रहे हैं सरज जी का जबाब A आ रहा है अनी लोग भी कमेंट के माध्यम से बताएं जबाब इसका खुस्बू जी का जबाब C आ चुका है और पिच सिंग जी A B बोल ले है अलका जी का जबाब A है चलिए फटा-फट कमेंट करते रहे हैं चलिए आंसर देखते हैं यह जो चोथी भारत और उजबेकिस्तान के बीच में समझोता ग्यापन हुआ जिसको आप एक तरीके से M.O.U. बोलते हैं मुमेरेंडम आप अंडाश्टेंडिंग ठीक है समझोता ग्यापन इस पर हस्ताचर हुआ तो भारत की ओर से प्रतिनित करता इसमें कौन थे और जिन्होंने जबाब आपका चुना है B. वो एकदम सही होते हैं भारत के रच्छा मंतरी राजनाच सिंग ने तीन समझोता ग्यापन किया था और आपको याद होगा राजनाच सिंग अभी उजबेकिस्तान के दोरे पर इसी के लिए गये थे अगले प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं पांचवा नंबर प्रश्ण पांचवा नंबर प्रश्ण आप उससे कह रहा है कि भारत ने निम्न में से किस देश के साथ डश्ट लिग दो हजार उननीस नाम से हाल ही में एक सैन्य अभाज का आयूजन किया था A विकल बोला थाइलेंड, B बोला है म्यामार, C बोला है इंडोनेसिया, D बोला है उजबेकिस्तान चलिए इसमें से जवाब दीजिए कौन सा विकल सही है जो डश्ट लिग 2019 आपका जो है शाइन अभ्यास रहा ये किस के साथ रहा पांच का जवाब डैविड जी ये बोल पांच्वे नमबर प्रस्ण मयामा जी का जवाब D विकल के तौर पर है चलिए फड़ा फड़ब बताईए वाई सर जी का जबाब सी है अलगा जी का जबाब भी आ रहा मादविन जी सी जबाब दे रहे है अनी लोग भी कमेंट करें डश्ट लिक 2019 ये जो सैनी अभ्यास रहा किसके साथ है अगर इसका हम जबाब देखते हैं तो जिनोंने विकल्ब D चुना है वो एकदम सही है उजबेकिस्तान के साथ ये सैनी अभ्यास डश्ट लिक 2019 का आयोजन हुआ था और ये आप क्यूं मैंने इसको चुना क्योंकि ये भारत और उजबेकिस्तान के साथ पहला सैनी सहयूगत अभ्यास है ठीक है इसलिए इसको जो है मैंने रखा है और ये चार से तेरा नौंबर चार से तेरा नौंबर तक उजबेकिस्तान के आपके ठीक है चार से तेरा नौंबर तक ये हुआ है कहाँ पर ये हुआ है उजबेकिस्तान के तासकंद में ठीक है तासकंद में हुआ है वहाँ पर ये आपके चले हैं इसलिए दो तीन चीजे ध्यान रखनी है अगले प्रशन में बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश में परेटन निगन की अस्थापना कब होई थी चलिए फड़ा फड़ जबाब बताईए बिकल करें 1972, B बोला 1974, C बोला 2001, D बिकल बोला 1989 चलिए अब आप लोगों के जबाब देखते हैं फड़ा फड़ जबाब दीजिए भाई छे नंबर प्रशन का जबाब क्या होगा छे नंबर प्रशन का जबाब आप सभी से आना है जितेन साहु जी B बोल ले है रोमिज जी B बोल ले है कैलास जी C बोल ले है चलिए फड़ा फड़ जबाब दीजिए आनी लोगों के भी जबाब की मैं अप एक्षा रखता हूँ फरीन जी का जबाब फिप्त का D है अनी लोग भी बताएं भाई उत्तर प्रदेश में परेटन निगम की इस्थापना कप की गई थी चलिए फड़ा फड़ बोलिए फड़ा फड़ बोलिए इसमें क्या जबाब है मादबेन जी जबाब आपने A दिया है आसतूर जी जबाब D दे रहे हैं अविनाज जी का जबाब D के तोर पर आ रहा है अनी लोग भी देखें इसका जो जबाब एकदम उचित है ये जबाब है 1974 विकल B जिनों ने चुना है आप इसपे कंफ्यूज के होते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश में 1972 की ये घटना है जब उत्तर प्रदेश निदे साले का गठन किया गया था किसका उत्तर प्रदेश निदे साले का गठन हुआ था तो ये 1972 की घटना है बाद में उत्तर प्रदेश परेटन निगम की इस्थापना 1974 में की गई है तो दो चीजें क्लियर हो गई साथवे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथवा प्रश्न आपसे कह रहा है प्रश्न पूरा इस प्रकार है उत्तर प्रदेश की एतिहासिक यूम पूरा तात्विग निधी ठीक है एतिहासिक यूम पूरा तात्विग निधी से देखरेक करने के लिए अस्थापित संस्कृत विभाग के कारियों में कौन सा कारी समलित नहीं है जो संस्कृत विभाग है ठीक ये आयतिहासी पुरा जो ताद्विग निधी है उस निधी में देखरेक करने का कारी होता तो इसमें से कौन सा कारी नहीं है उसका संदच्छन तथा प्रदर्शन, उसका प्रकाशन, उसका अभिलेखी करण, उसकी बिक्री, इन में से कौन सा कारी, जो है संस्कृत विभाग की अंतरगर नहीं आता है, चलिए बताइए भई, जबाब दीजिए, साथवे नंबर का जबाब, अभी सभी से आप इच्छे थे, रोमे जी का जबाब D के तोर पर आ रहा, माधवेन जी, B विकल को चुनने है, अविनास उपद्या जी, D विकल चुनने है, रिचा जी का जबाब D है, अशोक प्रजापती जी, D विकल चुनने है, माधवेन जी, B विकल चुनने है, चलिए इसका जबाब देखते हैं, देगे उत्तरप उसका प्रकासन करवाईए, किताब छपवाईए, हर एक चीजे करिए, उसका अभिलेखी करण करिए, यानि रिकार्ड के तोर पर उसको रखिए, लेकिन उसकी बिक्री से संबंधी जिम्मा इसका नहीं है, तो सात्मे का जबाब बहुत लोगों ने डी दिया है, वो एकदम सह आठमा नंबर प्रश्न, बहुत अच्छा प्रश्न है, पिएस्सी बिद्रोह के समय उत्तर परदेश के मुख्यमंतरी कौन थे, कमला पती तरपाथी, चौधरी चरण सिंग, बनारसी दाज, एच एन बहुगुडा, चलिए बताइए इनमें से जबाब कौन सा है, फड़ा- पढ़ते हैं, लेकिन इसका जबाब, सोनिय सिंग जी का जबाब B के तोर पर आ रहा है, चलिए इसका जबाब बताइए वाई, पिएसी विद्रोह कब हुआ, अविनास उपद्या जी, D विकल्ब को आप चुनना है, सुनिल चौधरी जी, A विकल्ब को लेकर चलना है, ठीक सुभाम सिंग, सुभाम सिंग, B विकल्ब बता रहे हैं आप, मादविन जी जब आप A दे रहे हैं, यह बहुत अच्छा प्रस्ण है, रोमेज जी जब आप A का A दे रहे हैं, अनि लोग भी वाई, जबाब दीजिए, गलत है तो क्या, वो तुम्हें बताऊंगा ही ना, ज इतें साहु जी विकल्ब C आप चुनने हैं, चली एनि लोग भी बताइए, कि उत्तर प्रदेश में जो PSC विद्रोह आप पढ़ते हैं इसके बारे में, लेकिन आज थोड़ी सी डीटेल मैं बताऊंगा, प्रभाज जी, D विकल्ब चुनने, सरज जी, C, चली इसके बारे म वज़े से किया हुआ कि इनको अपनी मुख्यमंत्री की कुरसी गमानी पढ़ गई, और यह विद्रोह 1973 की घड़ना है, 1973 की घड़ना है, PSC विद्रोह की, ठीक है, उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, यह कांग्रेस पारटी के थे, कमलापती तिरपार्ठी जी, ल दोनों तरफ से गोली बारी हुई है, PSC के भी कई जवान मरे हैं, सेना के भी कई जवान मरे हैं, इसमें, ठीक है, तो यह जो चीज हुई थी, सेना पर जो है, गोली चलाने के आरोब में बहुत सारे, लगवग 500 जो है, PSC के सिपाहियों को सस्पेंट भी किया गया था, Q9 आपके स्क्रीन पर, उत्तर प्रदेश में परापरागत भूमी मापवा निकाई क्या है, कनाल, माला, बीघा या धूर, चारों में से जबाब बताईए, कि उत्तर प्रदेश में हम भूमी किस में मापते हैं, उत्तर प्रदेश में भूमी कैसे मापते हैं, चलिए बताई जबाब दीजिए, हिंदी के questions आएंगे कि आज, अलका जी हिंदी की series 800 प्रशनों की मैंने ही कराई है, वो आप जाईए 1000 हिंदी के questions चैनल पर पड़े हैं, वहाँ से देखिए, प्रभाद जी का जबाब A है, जितिन साहु जी ये दे रहे है, सतीज जी का जबाब A है, अनि ल के questions देखते रहेंगे कोई दिक्कर नहीं है, गोपी किशन जी, ठीक है, महिमा जी का जबाब C है, अंगित बर्मा जी A जबाब दे रहे है, शुभाद दे रहे है, महदबेन पृताप जी C वीकल चुनने हैं, नाइंध का C बोल ले हैं, रोमे जी फारीन जी भी आप चलता है और बीगा से छोटी काई विश्वा होती है ठीक है विश्वा और विश्वा से छोटी विश्वांसी होती है तो आप से मालो ऐसा ना पूछा पूछले एक विश्वा होता है तो एक विश्वा होता है ठीक है और विश्वा से नीचे फिर विश्वांसी होता है और इ प्रियाग राज में, लख्णवू में, नोईडा में, चलिए इसका जवाब बताईए विज्ञान नगरी किस में अवस्थित है, चलिए इसका जवाब फटाफट कमेंट करिए, विज्ञान नगरी जो है किस में है, प्रभाजी सब कुछ होगा, नेवी भी सारी चीज़े मर् यह पेच्छा है कुलदीब कुमार जी डी विकल चुनने प्रकाथ, रोमी जी विकल आप डी चुनने हैं 10 का, अंकित बर्मा जी C, सोनिय जी का जवाब C आ रहा है, प्रभात कुमार जी D बोल ले, महमा जी C बोल ले है, रिजा पांडे जी आपका जवाब भी C आ रहा है, चल ने दिख रहा है, 11 नंबर प्रशन आप से कह रहा है, जनगर्ना 2011 के अनुसार, किस संग सासित प्रदेश की जनसंख्या घनतु सबसे अधिक है, क्या दिल्ली है वो, क्या चंदीगड है, क्या लक्षरिव है, या अंडमानी अनिकुबार है, चलिए चारो में से जबाब सरद यादो जी का जबाब A आ रहा है, चलिए फटा फट बताइए भाई, ये जनसंख्या से प्रशना आ गए हैं अब आपके, 11 का जबाब A दे रहे हैं, अविनाज जी, रिचार जी जबाब A दे रही है, सोनिया जी का जबाब D आ रहा है, आसुतोस बर्मा जी C विकल को सियादो जी ये, अंकित बर्मा जी, महिमा जी का भी जबाब A है, तो बिल्गुल सही, जो जबाब A चुनना है ना, दिल्ली एकदम सही है, कि दिल्ली का जो जनसंख्या घनत्यु की अगर मैं बात करूँ, तो ये आपकी समय 11320 व्यक्ति पर वर्ग किलो मीटर है, यानि ए एक किलो मीटर में 11300 व्यक्ति रहते हैं, तो इसलिए ए विकल्प आपका बिल्गो सही है, जिन्होंने चुना है, वो एकदम सही है, चलिए अगले प्रशन को और बढ़ते हैं, अगला प्रशन आपसे कह रहा है, जनसंख्या घनत्मा आपने की इकाई है, क्या, व्यक्ति प भी बताएं, आसुतोस जी 12th का C बोल ले हैं, अरुनेश जैक्शन जी D बोल ले हैं, मुकेश जी C, सोनिय जी का जवाब D है, फणी टीवी 12th B बोल ले हैं, आप अलका जी जवाब B दे रही हैं, रोमी जी का जवाब B और आ रहा है, चलियानी लोग भी मादबिन जी जवा बाचुका है, भी महिमा जी, आसुतोस बर्मा जी, सारे लोग भी दे रहे हैं, मतलब B सही है क्या, विल्कुल सही है, जो लोग B भी बी कल चुन है, एक दम सही है, जन संख्या घन तुम आपने की काई, ब्यक्ति पर किलो मीटर होता है, चलो अगला बताओ, भारत की अधिक है, कौन गोन से, अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राजील, पाकिस्तान और बांगला देस, नेपाल, स्रीलेंका, नाइजीरिया, फ्रांस, ट्यूनेशिया, मंगोलिया, उपरोक्त में से कोई नहीं, चलिए 30 नंबर का जबाब बताईए, कि भारत की राजधानी कितनी है, इन देशों को मिला ले, 30 नंबर का जबाब, आप सभी से चाहिए, 13 नंबर का जबाब, आप लोग बताएं, फटाफट, कि कौन सा इसमें से विकल्प सही है, चलिए फटाफट जबाब दीजिए, भाई, 30 नंबर का जबाब, फटाफट दीजिए, जबाब आ रहे हैं, सुनिल जी, D विकल्प बोल ले हैं, सती जी का जबाब B है, रोमिज जी, 13 का A विकल्प बोल ले हैं, अनि लोग भी जबाब देते रहें, जनसंक्या से संबंदित है, आसुतोस जी, B विकल्प चुन्ने, सोनिय जी का भी जबाब B है, अरपिज जी, 13 का A आप बोल ले हैं, महिमा जी जवाब A दे रही है अनी लोग भी कमेंट करें देखे जो जवाब आपका 13 नमबर का जवाब आप चुन दे हैं अगर A तो एकदम सही है अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राजील, पाकिस्तान और बागिंगला देश की संयुक्त आबादी से भी भारत की आबादी अधिक है अगला प्रशन सर्बोच लिंगा अनुपाद वाला सीर सराजी कौन सा है भारत में बताओ, पुद्दुचेरी है, तमिलनाडू है, आन प्रदेश है या 36 गड़ है इन चारों में से 14 नंबर प्रशन का आप से जबाब आना चाहिए भाई चलिए बताइए कौन सा विकल्ब सही है सर्बोच लिंगा अनुपाद किस के जो वाला सीर सराजी कौन सा है चलिए जबाब दीजिए अंकित वर्मा जी ए दे रहे है अलगा जी जबाब आप आप ए दे रही है राज़कुमार पटेल जी बी विकल्ब को आप चुनने है अनि लोग भी जबाब दीजिए मोना सिंग जी भी विकल चुन नहीं आप जितिन साहु जी भी विकल को चुन नहीं है चले फटा-फट बताई ये कौन साराज जी है मादबिन पृताब जी डी कुल्दीब जी आप A विकल को चुने है रूमिज जी 14 का B सुभम सिंग जी A बता रहे अनी लोग भी बताएं सुनील चौधरी सर डेली क्लास का शुरूती भाई रात के आठ बजे आपको आना है हर दिन ठीक है आठ बजे हर दिन ये चलती है आपकी लाइफ क्लासे राजकुमार पटेले बोले अंकित बर्मा जी ये बोले हैं चलिए इसका जबाब देख लेते हैं सरबोच लिंगानपात वाला सीरस राजी इन चारो में से देखें तो पुद्दुचेरी है बिल्कुल सही जबाब जिनोंने A दिया है क्योंकि पुद्दुचेरी का अगर हम सेक्स रेशियो देखें ये 1037 है वहीं तमिलनाड की अगर मैं बात करूँ तो ये 996 है 996 है अगर आन परदेश की बात करूँ तो ये 993 है 993 है और अगर मैं 36 गड़ की बात करूँ तो ये 991 है समझ गए ना चारो के लिंगानपात पुद्दुचेरी का 1037 तमिल नाडु का 996, आन्थ प्रदेश का 993, 36 गड़क का 991, प्रश्ट नमबर 15 आपकी स्क्रीन पर जनसंख्या दीवस कब मनाया जाता है, क्या 11 जून को या 11 जुलाई, या 8 नॉम्बर या 10 दिसंबर, जनसंख्या दीवस, जवाब आप सभी से पेच्छित, चलिए फटा- आप बोल ले, वो भारत के परिवेच में बोल ले हैं, अनी चीजे भी उन पर ध्यान दीजिए, केला में बहुत सारी हैं, सोनिय जी का जवाब B आ रहा, अनुरेश जी जवाब आप B दे रहे, कुलदीब जी का जवाब A है, अलका जी का जवाब B है, आसुतोस जवाब जनसंख्या दीवस, जिनों ने जवाब B विकल चुना है, 11 जुलाई, एकदम सही हैं, क्योंकि जनसंख्या दीवस 11 जुलाई को मनाया जाता है, याद करना है 1989 को, ठीक है, 1989 में संयुक्त राष्ट विकास कारिकरम की गवर्निंग काउंसिल ने इसको सुरू किया था, जो EVN है, इसकी जो गवर्निंग काउंसिल है, उसने 1989 में इसको सुरू किया था, ठीक है, 11 जुलाई 1987, आप ये मानके चलो, कि ऐसा क्यों माना गया, क्योंकि 11 जुलाई 1987 को ये माना गया, कि 20 सुकी जनसंख्या 500 करोड पहुँच गई, ठीक है, 20 सुकी जनसंख्या ये माना गया, क कि 500 करोड पहुच गई है, तवी से जनसंख्या दिवस, 11 जुलाई को माना प्रारंभ हुआ, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशना आपका है, 16 नंबर, इतिहास से सम्मधित, बहुत अच्छे प्रशना, एक ही कब्र से 3 मानों कंकाल निकले हैं, कहां से भईया, सारा वाइनाहर राय से, दमदमा से, महदा से, या लंगनास से, 16 नंबर का जबाब सभी से पेच्छित है, जबाद दिए, अरुनेज जी आपने A जबाब चुना, मोना जी आप भी बोल लए हैं, फणी टीवी 16 का भी बता रहे हैं, राजकुमार जी आपने C जबाब चुना है, रोमिज जी C जबाब दे रहे हैं, 16 नंबर का जबाब अनी लोग भी दे, आसुतोस जी C विकल, रिचा जी आपने विकल वे चुना है, मादवेन जी A, रोमिज जी C विकल को आप चुनने हैं, अनी लोग भी बताएं भाई, ये कौन सा अस्तल है, अलका जी ने जबाब A द देखे, ये जो 16 नंबर है, ये एक कबर आपकी वहाँ पर मिली है, जहां पर 3 मानों कंकाल एक साथ मिले हैं, ये जबाब है आपका दमधमा, दम सुरू हुई थी खुदाई, 1982 से लेकर और 1987 तक खुदाई हुई थी, तब जाकर इस जगे पर हमें 3 ये जो कंकाल मिले हैं, ठ साथ ही साथ, 35, ये जो 41 मिले हैं ना, इनमें 35 कबरा ऐसी मिली हैं जिसमें एकल वेक्ति है, 35 कबरों में एक को दफनाया गया, लेकिन 5 जो बाकी बस्ती हैं, 40 में उन कबरों में 2-2 लोग हैं, पांच जो कबर हैं, वो 2-3 लोगों की हैं, और बाकी जो आपकी एक मिला है, ए एक जो 41 में से बस्ती है उसमें एक साथ तीन व्यक्तियों को दफनाया गया है समझ गये ना दमदमा नामकस्थान उत्तरप्रदेश के प्रताबगड़ में इस्तित है यहां से जो 41 मानुसमाधान मिले जिसमें 35 कबर एक व्यक्तियों से संबंदित हैं पांच कबरों में दो- गरिया बगही खोर लेखरिया यह चारों के चारों आप्षन आपको बड़े आश्र शकित लग रहे होंगे चलिए जिन लोगों ने पढ़ा है वो जबाब इनका बताएं भाई की 17 नंबर का जबाब कौन सा है अविलाज सोनी पिंटु जी का जबाब सी आ रहा है मोना जी जबाब D दे रही हैं अनी लोग भी बाई बताएं कौन सा इसका जबाब सही है सरवाधिक मानो कंगाल बिंद छेतर में किस सिलासरे से मिले हैं अनी लोग के भी कमेंटार हैं तो देखें जो लोग विकल बीचुन रहे है ना लेखरिया यह एकदम सही चुनना है लेखर तक है किसका यह संकेत देता है बेदों के पुराणों के उपनिसों के सुत्रों के चलिए बताइए चलिए अगले प्रश्न का जबाब बताइए चलिए बाई फटापट 18 नंबर प्रश्न के जबाब आप सभी इसके आने लगे मोना जी आप C बोल लहीं है सरज जी भी अपने विकल्ब D चुना है, A-C-R-O की स्टेट जी, वीडियो भाई पड़ा हुआ है, आलोक सर ने पूरी स्टेट जी बताई है, चैनल पर आप डिस्क्रिशन में जाईए, ठीक है, चैनल पर आप वीडियो सेक्शन में जाईए, वहाँ आलोक सर ने बेस्ट इस्टर जी दी है, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं, उन्होंने सारी चीज़े बताई है, अर्श्तोस बर्मा जी 18 का C दे रहे हैं, विकास जी विकल्ब D दे रहे हैं, मादवेंद परताब सिंग जी C विकल्ब चुनना हैं, ठीक है, आनि लोग भी जवाब दें, RPG 18 का B बोलना है, चलिए देखते हैं, ये जो सर्ग है, प्रति सर्ग है, वन्स है, मनविंतर है और वन्सान चरित है, ये सब पुरानों के संके तक हैं, ठीक है, ये सब के सब आपके पुरानों के संके तक हैं, चलिए अगला प्रश्णा आपका इस तरीके से है, प्राचीन 16 महा जनपद हैं, उनकी राजधानियों से मैच कराना है, कूट के तोर पर है, पहला दे रहा है पांचाल, दूसरा दे रहा है वत्स, तीसरा दे रहा है चेदी या चेदी, डी बोलना है असमक, उनको मैंने रखा है, आराम से देख लीजिए, फिर इसका जबाब कमेंट करिए, कि कौन साथ विकल्ब इसमें सही है, चलिए आराम से देखकर फिर जबाब दीजिए, अब महा जनपद पढ़ते हैं, लगातार, लगातार, हर एक चीज़ें, अविलास सोनी जी, इसमें विडियो कमेंट कर दी गई है, आप इसको जाकर देख सकते हैं, अलका जी ने जबाब C दे दिया है, विकास जी भी जबाब C दे चुके हैं, जितेन जी विकल्ब वी जबाब चुनने हैं, अनि लोग भी बताएं भाई, जितेन साहु जी ने विकल्ब वी चुनना है, अलका जी का जबाब C है, अनि लोग मैच करा लें, 19 का C, रिशा पांडे जी, कोई दिक्कर नहीं है, अभी मैं बताऊंगा तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है, इससे नहीं घबराना है, हमें नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर C जबाब आपने दिया, बहुत अच्छा है, सरज जी C जबाब दे रहे है, राजकुमार पटेल जी C जबाब दे रहे है, चलिए अनि लोग, देखते हैं भाई, इसका क्या जबाब सही है, 19 का जबाब जीनोंने विकल B चुना है, वो एकदम सही है, ठीक है, क्योंकि पांचाल जो यह आपकी है, इसकी अगर राजधानी की बात करें, तो यह अही छत्र थी, वत्स की राजधानी की अगर मैं बात करूँ, तो वत्स की राजधानी कोसांबी थी, चेदी या चेदी की बात करूँ, तो इसकी राजधानी सुक्ति मती थी, और अस्मक की राजधानी पोतना या पोटली थी, तो विकल जीनोंने चुना है, वो एकदम सही होते हैं, 20 नंबर का प्रश्णी स्क्रेन पर, अंतिम मौर शमराठ कौन था, 20 नंबर का जबाब आप लोग फटाफट दीजिए, कि इसमें से कौन सा विकल सही है, ठीक है, यह जबाब रोमिट जी दे रहे हैं, राजधुमार जी जीते हैं, साहु जी का जबाब यह आ चुका है, विल्कुल जो भी आया है था, जो लोग अंतिम मौर शमराठ के तौर पर ब्रहधर को चुन नहीं, एकदम सही हैं वो लोग, अंतिम मौर शमराठ आपका ब्रहधर था, जिसको उसके सेनापती, क्या नाम था उसका, पोशे मेत्र सुंग, इस पोशे मेत्र सुंग ने इसकी हत्या कर दी थी, और सुंग वंस की निव डाली थी, ठीक है, तो यह चीज सही हो गई है, जिनोंने B चुना था, 21 नमबर प्रशन बोला है, भारत की धार्मित प्रथाओं के संदर्व में, अस्थानक वासी संपरदाई का संबंद किस से है, क्या भाई बौध मत से है, या जैन मत से, या बैशनो मत से, या सायो मत से, अस्थानक वासी संपरदाई, इसका संबंद किस से है, चलिए जबाब बताईए फटा फटा आप लोग, महिमा जी जबाब B आपने दे दिया है, अनि लोग भी 21 नमबर का जबाब बहो लिए भाई, 21 नमबर का जबाब आप लोग और बताए, अस्थानक वासी संपरदाई किस से संबंदित है, चलिए फटा फट जबाब अनि लोगों के भी आ रहे है, मोना जी ने भी जबाब B के तौर पर चुना है, मादविन जी जबाब आपका D है, रोमी जी का जबाब D आ रहा, रिचा जी ने B जबाब दिया है, कोल्दीव जी बिकल C को चुनना है, महिमा जी बिकल B को चुनना है आप, सतीज जी B को चुनना है, जी तेन जी का भी जबाब B, चलिए देखते हैं, अस्थानक वासी ये जो संपरदाई है, ये जैनमत का संपरदाई है, ठीक है, समझ गए ना, इसका वो बिभाग है, ठीक है कौन? अस्थानक वाजी, अगले प्रस्ट की ओर बढ़ते हैं, 22 नंबर प्रस्ट आप से कहरा, सत्पत ब्रामःड और तैतरिये ब्रामःड किसके ब्रामःड ग्रंथ हैं? रिग बेद के, साम बेद के, यजुर बेद के, या थर बेद के, जी जवाब B दे रहे हैं, अनि लोग भी बताएं, कि ये जो दोनों ब्रामःड के बारे में मैंने बात किया, सत्पत ब्रामःड और तैतरिये ब्रामःड ये किसके ब्रामःड ग्रंथ हैं? कौन सा बेद है आखिर? कुल्दीव जी जवाब A, अलका जी जवाब C दे रही मादबिन जी का जवाब B, सती जी का जवाब A के तोर पर आ रहा है, अनि लोग भी कमेंट करें, चले इसका जवाब देखते हैं, 22 नमबर का जवाब आपका ये जुर बेद, यानि एक तरीके से कौन सा बिकल्प अगर आपने C चुना है, तो एकदम सही है, सत्पत ये ये जुर बेद के आपके क्या है, ब्रामः ग्रंथ है, अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं, 22 के बाद आपका प्रशन अगला है, 23 नमबर, 23 नमबर प्रशन ये कह रहा है, निमलिखित में से कौन सा ये सुमेलित नहीं है, गरजात पहाडियां, ओडिशा, मांडो आगते भाई आचुके हैं, एक बार आपका नाम मैंने ले लिया है, C आंसर है, बहुत बढ़ी हैं, आईए, अब इसका जवाब दीजिए, महिमा जी जवाब A दे रही है, रोमिट जी C दे रहे है, मोना जी का जवाब A के तोर पर आ रहा है, चलिए बताईए, कौन सा इसम आप देखा जाए, कि इसमें कौन सी पहाड़ी आपकी सुमेलित नहीं है, तो इसमें जो एक पहाड़ी मांडो पहाड़ी है, यह महाराष्ट में नहीं, यह गुजरात में इस्धित है, तो जो लोग B.B. कल को चुन दे थे, वो एकदम सही है, अनि जितने कि जितने युग हैं वो सब के सब सुमेलित हैं तेज के बाद 24 नंबर प्रश्ण बहुत बढ़ियां है परवतों से हैं निमलिखित समूहों में से कौन सा पूर्व से पशिंग की और परवत सिख्रों का सही क्रम है यानि आपको इस साइड से इस साइड बढ़ना है सबसे पहले कौन फिर कौन साय फिर कौन साय फिर कौन साय चलो चारो सोच के जबाब बताओ आरहम से में मौका दे रहा हूं C जवाब आप बोलने है कुल्दीप कुमार जी जितेन साहु जी का जवाब A के तोर पर आ चुका है राजकुमार पटेल जी आप D विकल को चुनने हैं अनि लोग भी बताएं भाई पूर से पश्चिम की ओर राजकुमार पटेल जी D चुनने हैं सतीज जी C विकल को चुनने हैं मोना जी और रोहिज जी दोनोंने A विकल को चुना है अनि लोग भी भाई ध्यान से देख लें फिर इसका जवाब कमेंट करें ठीक है सर जी का जवाब D है रिचा जी A जवाब दे रहें चलिए इसका जवाब देखते हैं 24 नंबर का 24 नंबर का जवाब जीनोंने विकल B के तोर पर चुना है वो एकदम सही है क्योंकि जवाब पूरु से पश्चिम बढ़ोगे ठीक तो सबसे पहले कंचन जंगा मिलेगी आपको फिर एयोरेस्ट मिल जाता है फिर आपका मिल जाता है नपूड़ा और फिर आपका लास्ट में मिल जाता है धोलागिरी तो इस हिसाब से ये पूरी की पूरी ये चोटिया है सिखर आपके एक तरीके से ऐसे पढ़ते हैं पूर से पश्चिम की ओर उपर बढ़ते हैं 25 नंबर प्रश्ण पर 25 नंबर प्रश्ण बोलना है निमलिखित हिमनदों में से कौन सा उत्राखंड के कुमाउच छेतर में है हिसपार, जेमू, मिलम या रूपल इन चारों में से बताओ कौन सा हिमनद या ग्लेसियर उत्राखंड के कुमाओ छेतर में इस्तित है 25 का जवाब बताईए फड़ाफट चलिए 24 का जवाब अब 25 का देना है 25 का जवाब आप लोग बताईए कि 25 का जवाब कौन सा है 25 का जवाब आपका कौन सा विकल्ब है फड़ाफट आप लोग बताईए कि इसका जवाब कौन सा है 25 नंबर का चलिए फड़ाफट बोलिए मादबेन जी विकल्ब A चुन्न है आप अनि लोग भी बताएं 25 नमबर का कि उत्राखंड के कुमाउ छेतर में अलका जी का जवाब D है मोना जी ने C चुना है अरपिज जी B चुनने शंग मित्रा शागर A चुनने महिमा जी का जवाब A है कोलदीव जी B विकल को आप चुनने हैं अनि लोग भी कमेंट करके बताएं भाई आसुतोस जी 25 का A जवाब आप दे रहे हैं जितिन जी ने जवाब A को चुनना है अनि देखिए इसका देखते हैं 25 का जवाब 25 नमबर का जवाब ये जो मिलम पढ़ता है ना गलेसिया ये मिलम उत्राखंड के कुमाउ छेतर में इस्थित है तो सी चुना है वो एकदम सही है 26 नमबर प्रशनाव की स्क्रीन पर है भारत के दक्कन के पठार पर बैसाल्ट निर्वित लावा सैलो का निर्मार का निर्मार को हुआ ठीक है क्या क्रिस्टेसियस कॉल में हुआ या प्लिस्टोसीन युग में हुआ या कार्बोनी फेरस युग में हुआ या मायोसीन युग में हुआ ठीक है इन चारों में से बताएं कि दक्कन के पठार पर जो बैसाल्ट निर्वित लावा सैले हैं उनका निर्मार किस यूग में हुआ, क्या क्रिटेसियस यूग में हुआ, या प्लेश्टोसीन यूग में हुआ, या कार्बोनी फेरस यूग में हुआ, या मायोसीन यूग में हुआ, चलिए बताईए फटाफट जबाब दीजिए, इसका जबाब सारे लोग दें, 26 नमबर क सबसे उचित हैं चली शबिस नंबर का जबाब जिन्होंने छुना है कृस्टेशियस यूग। ठीक है यह एकदम क्या सही हो सकते हैं यह नहीं इसके बारे में अगर हम देखे तो जो इसमें क्रिश्टेशियस है, या कार्बोनी फेरस यूग है, इन चारों से सम्बंधित क्या हुआ हुआ था, उस दोरान इनकी सभी की सभी जो है बेसिनों में कोयले का निर्माड हुआ था, ठीक है, तो दक्कन के पठार में अगर बात किया जाये, तो क्रिश्टेशियस यूग ही या मुंबई बंदरगा, बताइए, किस बंदरगा, गाह को अरब सागर की रानी की उपमा दी जाती है, जबाब 27 नंबर का बताइए, अरुनेश जैक्सन जी, विकलब D आप चुनने हैं, अनि लोग भी बताएं, 27 का जबाब क्या है, अनि लोग भी फटाफट कमेंट करें, जी, B विकलब को चुनने हैं, अनि लोग भी बोलते रहें, इसका जबाब क्या है, अरब सागर की रानी कौन सा बंदरगा है, अलका जी ने जबाब B चुना, जितेन साहु जी, D विकलब को चुनने हैं, अनि लोग भी बोलते रहें भई, सरच जी ने विकलब B को चुना है अनि लोग भी बताते रहे दीपग जी ने विकल्ब D को चुना है अनि लोग भी बोलते रहे वही इसका जबाब क्या है फटाफट जबाब देते रहे इसका महिमा जी ने जबाब C के तौर पर चुना कुलदीप कुमार जी आपका जबाब C है मोना जी का जबाब D के कोचीव अंदरगाह कहां पर इस्तित है तो केरल के बैंबनात कायल में इस्तित है तो यह सीच को आपको ध्यान रखना है चलिए 28 नंबर प्रश्ण स्क्रीन पर अंडमान और निकोबार दीव समूंग की सर्वोच सिखर जिसको पल्यान सिखर या सैंडल पीक बोला जाता है कह इस्तित है ब्रिहर निकोबार मध्य अंडमान में लगव अंडमान में उत्तरी अंडमान में इन चारों में से जबाब चुनिए फटा-फट जबाब दीजे भाई चलिए अगला बताई 28 नंबर का जबाब क्या है 28 नंबर का जबाब आपको चुननना है 28 नंबर का जबाब कौन सा है जितन जी ने जवाब D दिया है अनि लोग भी बताएं भई कौन सा जवाब इसका है जो आपकी सैंडल पीक है ये कहां पर है मोना जी ने जवाब C दिया है अनि लोग भी इसका विकल बताएं अरुनेस जैक्सन जी विकल B को आप चुनने हैं अनि लोग भी बताएं इसका जब आप सेंडल पीक important है, रागवेन पृताब जी विकल्ब B को आप चुनने है, महिमा जी ने विकल्ब D को चुनना है, अनिलोग भी आरपेज सिंग जी विकल्ब D को चुननने है दीपक दावास विकल्ब D कुल्बीब जी ने विकल B को चुनना है अनिलोग B सरज जी D, चलिए इसका देखते है अंडमान और निकोबार दीव समू का जो सर्वोश सिखा रहे है सबसे पहले ये तो जान लो सेंडल पीक है दूसरी चीज, ये इस्थित कहा है तो ये इस्थित है आपका उत्तरी अंडमान में समझ गए ना उत्तरी अंडमान में ये इस्थित है ठीक है और उत्तरी अंडमान में एक जगे पढ़ती है जिसका नाम है दिगलीपूर उत्तरी अंडमान में दिगलीपूर एक जगे है जहां पर ये इस्थित है, 20 नंबर प्रश्ण हो गया, 29 नंबर प्रश्ण बताओ, चलो, भारत का सरवाधिक आबादी वाला दीव कौन सा है, बहुत बड़ी हम प्रश्ण, माजुली, अंडमान, लक्षी दीव, साल सेट, इन चारों में से जबाओ, जबाब दीजिए फड़ सा है, चलिए फटा-फट जबाब दीजिए, जितेन जी विकल्ब आप D को चुने हैं, अनि लोग भी कमेंट करें, वह कौन सा दीव है, जो भारत की सरवाधिक आबादी वाला है, मोना जी का जबाब C, आरपिस जी ने जबाब D दिया, महिमा जी ने जबाब D दिया है, अन अगवेंद पृताब जी आप C चुनने हैं, शियुकुमार जी आप C को चुनने हैं, चलिए देखते हैं इसका जबाब क्या है, भारत की सरवाधिक आबादी वाला दियूप सालसेट है, सालसेट दियूप ही है, जिस पर मुंबई सहर बसा हुआ है, समझ गए ना, इन चारों में से बताओ, यह यंत्र दिये गए, इधर उनका कारी दिया गया, कौन सा यंत्र किस कारी को करता है और कौन नहीं करता है, इस चीज में बताइए, चलिए जबाब दीजे भाई, तीस नंबर का जबाब सभी से अफिक्षित, जबाब आने सुरू हो चुके हैं, ठीक है, अनि लोग भी बोलते रहें, जितेन जी ने जबाब सी दिया है, अनि लोग भी इसका जबाब बताते रहें, फणी जी, तीस का भी आप बोल ले हैं, अनि लोग भी तीस का सी, रोमित जी, सौरव उपध्याय जी आप सी विकल को चुन नहीं हैं, मोना सिंग जी बता है, यह सही, टेकियोमेटर C, जबाब जीनों ने चुना, वो एकदम सही है, टेकियोमेटर दाबांतर का नहीं है भी या, ठीक है, यह टेकियोमेटर एक प्रकार का सर्वेच्छन उपकरण है, ठीक है, इससे सर्वेवय गयरा किया जाता है, यह सर्वेच्छन उपकरण है ठीक है तो यह जबाब आपका सही नहीं था नाव गुइंग टू नेक्स क्वेस्टन नमबर थर्टीवन थर्टीवन आपसे बोल लाए कि साबुन के बुलबले के अंदर का दाब ज्यान से बोलिएगा वाई मंडिलिये दाब से अधिक होता है वाई मंडिलिये दाब से कम ह होता है वाई मंडिली दाब के बराबर होता है वाई मंड servir नोग का आधा होता है जहां ऐसे प्रशा मित हैं वहां हम जान कर ए दे रहे हैं, सौरव उपध्या जी, C को चुनना हैं, रोमी जी, C, फनी टीवी, 31C, पेरी गोड़, अनि लोग भी कमेंट करें वई, सरज जी, विकल्ब B चुनना है, सतीज जी ने विकल्ब C को चुनना है, बहुत बड़ी हैं, बहुत अच्छे आप लोग, अधिकतर आप कौन सा उत्तर होना चाहिए, देखे, साबुन के बिलबुले के भीतर जो होता है, इसका दाब वाईमंडिले दाब से हमेशा अधिक होता है, यानि ए विकल्ब आपका सही है, ठीक है, क्यों? क्योंकि साबुन के घोल के बिलबुले बड़े होते हैं, साबुन का जो घो बहुत कम हो जाता है, इस वज़े से बुलबुले के अंदर का दाब सदेव बाहर के भाईमंडिले दाब से अधिक होता है, ठीक कम हो जाएगा तो जाहिर सी बात है फट जाएगा भई जब आप सभी से पेक्षित है, मोना सिंग जी ने जब आप एक कमेंट किया, फनी टीवी 32B, बेरी गुड, निहाल सिंग, बी विकल को आप चुनने, शिव कुमार सीज को, सतीस कुमार जी, सतीस यादो जी सी बोल ले, निहाल जी ने बी विकल, रश्मी वाला जी, आप बी विकल को चुननने, कुनाल, हैंबराम, तीन को बता रहे है, अनामिका बर्मा जी विकल पाप बी को चुननने है, चलिए, इसका देखते हैं, 32 नमबर का जबाब, जिन्नोंने विकल चुना है, वो बिल्गुल सही होते है, क्योंकि इसका रांगे की या तीन की परत 33 नमबर प्रशने, बहुत ध्यान से सुनिएगा, निमलिखिन में से कौन सा रसायन फल पकाने में साहिता करता है, क्या वो इथेफान है, या एट्रोजिन है, या आईशो प्रोटान है, या लेशियान है, इन्चारों में से 33 नमबर का जबाब फड़ाफट आप लोग कमें आ रही है, मादवेन जी ने विकल B चुना है, निहाल जी A चुनने आप, चलि अनि लोग भी बताईए भाई, महिमा जी का जवाब B के तोर पर आया है, अनि लोग भी जवाब बताएं, 33 नमबर प्रशन का जवाब क्या होगा, जितेन साहु जी ने जवाब A चुना है, अन पर थे फॉन भी एक होता है, रसायन, जो जो है, फलों को पकाने में सहाइक होता है, जल में इसको घोल कर जो है, पकाते हैं, अगला 34 नमबर प्राशना आपके सामने हैं, विज्ञान जगत सही, विटामिन C के Zन में कौन मदद करता है, विटामिन C किसके आउशो में मदद करता है जबाब दीजिए भाई फटा फट जबाब दीजिए 34 नंबर का जबाब सभी से अपेच्छित बहुत अच्छा आप लोग जो है जबाब भी बहुत बढ़ी हां दे रहे हैं इसलिए मुझे और भी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है 33 ए फटनी टीवी 34 भी बेरी गुड निहाल सिंग जी वी विगल जितिन जी का जबाब ए के तौर पर है 34 रूमिजी ने विगल पे चुना निहाल जी वी विगल को चुनना है रूमिजी 34 ए हाँ आपका दिग गया है बहुत बढ़ी हां अनी लोग भी बताएं भाई बिटामिन सी किसके औसोशन में कारी करता है मुखिरूप से चलिए बताइए शूरिमनी पांडे जी ए विकल मोना जी का जबाब ए है रिचा जी ने भी जबाब ए दिया चलिए देखते है भाई इसका जबाब क्या है देखिए 34 नमबर जो प्रशन है जिसमें मैंने आपसे पूछा है बिटामिन सी किसके औसोशन में ये लोह तत्यू के औसोशन में मदद करता है ठीक है समझ गए ना क्योंकि जब आप कैलसियम के साथ मैंगनीसियम लेते हैं दोनों को ग्रहन करते हैं तो बिटामिन दी ठीक है इन दोनों के साथ माली जी आपने बिटामिन दी भी ग्रेहन किया एक साथ तो यह जो विटामिन C होगा यह क्या करता है यह कैलसियम मैगनीसियम यह अनिक जो के आउसोशन की दर में ब्रिधि कर देता है जब कैलसियम मैगनीसियम विटामिन D के साल लिया तो विटामिन C का कारी है कि कैलसियम मैगनीसियम के साथ अनितत्तो का जो दिख रहा है 35 प्रशन आप से कह रहा है कि मानों के मस्तिक्स में अस्मरण शम्ता कहां होती है मेडिला अबलागाटा सेरिब्लम ब्रेन केविटी या फिर सेरिब्लम होना चाहिए चलिए इसका जबाब बताईए कौन सा सही है चलिए फटा-फट बताईए 35 नमबर का जबाब जितेन जी ने ए दिया स्यू जी आप सी विकल्ब को चुनने अनामिका जी डी विकल्ब को निहाल जी डी बता रहे है सोरिमनी पांडी जी का जबाब ब के तोर पर है माजबेन जी भी विकल्ब ब को चुनने अलका जी मोना जी बी और डी को चुनने निहाल जी डी विकल्ब को रोमिज जी आपका जवाब D आ रहा है अरुनेश जैक्शन जी विकल B को कुनाल जी मेडिला अबलाव गाटा को बुल है अनि लोग भी बताएं निहाल सिंग जी डी विकल को चलिए देखते हैं 35 नंबर का जवाब जीनों ने विकल B को चुना है मानु मस्तिक्स में आस्मर स्क्रीन पर एक बार और स्क्रीन पर आने से पहले थोड़ा सा मैं प्रश्ण पूरा देख रहा है 36 नंबर का चलिए जब आप प्रश्ण पढ़ते हैं बिश्व निवेस रिपोर्ट एक वार्षिक प्रकासन है जो निमलिखित में से किसके द्वारा प्रकासित किया जाता है या बिश्व बैंक के द्वारा या अंतरराष्ट के मुद्रा कोस या ACI जो है विकास बैंक या फिर अंकटाट के द्वारा चलिए चारो में से विकल्प चुनिए क्योंकि अभी रिपोर्ट से सम्मध्यत प्रश्ण प्रश्ण पीवेस ने पूछा था इसलिए मैंने सोचा कि चलो पूछते हैं भाई आप लोगों से चलो बताओ भाई 36 नंबर का जवाब ए विकल्प के चौर पर अर्नेज जी बोल ले आप मादवेन जी ने डी दिया है चंसेखर यादो जी आप विकल्प A चुनना है अनि लोग भी बताएं भाई बिस निवेस रिपोर्ट रोमे जी बिकल्प A चुनना है रोमे जी बिकल्प B को बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है सोरे मनी जी बी को चुनना है जितिन जी का जवाब D है और रोनेज जैक्शन जी ये देख रहे हैं चलिए 36 नंबर का जवाब देखते हैं देखे ये जो बिस निवेस रिपोर्ट है न ठीक अगर इसको आगर देखा जाए कि प्रकाशन कोन करता है तो इसका प्रकाशन अंकटाड के द्वारा किया जाता है ठीक है इवियंसी टीएडी अंकटाड 37 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर 37 नंबर प्रशन बूल ला है आपसे किसी पूजी वादी अर्थ वस्था है तो वस्थू की कीमत किसके द्वारा निरधारित होगी बाजार के विक्रेताओं द्वारा या बाजार में खरीद्वार जो मौजूद है या सरकारी अधिकारियों द्वारा या मांग और आपूर्थ पर एकॉनमी शुरू हो चुकी है जबाब आने चाहिए चलि देखते हैं भाई कौन सा विकल्ब सही है आप लोग डी पर बहुत ज़्यादा फोकस हैं तो क्या ये सही है हाँ बिल्कुद ये सही है आप इस विकल्ब को चुने हैं तो कहीं न कहीं एकदम सही चुनना है आप लोग जो गलत कर रहे हैं उनके लिए चिंता की बात नहीं इ इसका एम क्या है? चलिए अब आपके जबाब मैं देखना चाहता हूँ, चलिए महिमा जी विकल्ब D को आप चुन नहीं है, अनि लोग भी बताएं भाई, देखो करेंट का प्रशन है, एकॉनमी से सम्बंद ही ते इसलिए मैंने रख दिया, बता रहा हूँ कि यहाँ पर को चुन नहीं, महिमा द्रिवेदी जी D, अन्यांद का बर्मा जी, CRD, कोई दिक्कर नहीं, कन्फीजन दो में हो, तो वहाँ पर हम तुक्का तुक्का भी मार सकते हैं, सिसिर मौरिया जी, A विकल्ब को चुन नहीं, रिचा जी विकल्ब D चुन नहीं, राजकुमार पटेल थोड़ा सा, पीडियाब मिल जाएगी कुछ देर में, टेलग्राम चैनल वगेरा जुएन कर लीजिए वाई, तहां आसानी रहे हमें भी, टीम को भी, भारस सरकार पूण गरीबी रेखा को निमन में से किस आधार पर निट्देश्ट करती है, घरेलू बचत के आधार पर, घरेलू भोग के आधार पर, घरेलू निवेस के आधार या घरेलू आय के आधार पर, 39 अंसर, चलिए कमेंट करिए, भाई इसका जवाब क्या है, क्लास कब तक होगी सर, भाई 50 क्वेशन है तो इसमें मैं फिक्स नहीं कर सकता, क्वेशन बहुत अच्छे हैं, ठीक है, इस सरकार किसके द्वारा, जितेन साहु जी, बीविकल, अलका यदवंसी जी, बीविकल, बेरी गुड, बहुत बढ़ी हां कुछ लोग लगातार जो है, बहुत अच्छे तरीके से जुड़े हुए हैं, ये 50 की सीरीज में लगातार आपको, जब तक मैं हूँ, यहाँ पर भोग पर देखती है, कि एक माली जे परिवार है, सही तो परिवार है, उसमें 20 सदसी हैं, तो कितना कितना हर सदस्यों पर आ रहा है, भोग आ रहा है, इस हिसाब से क्यों कि अपने भारत में तो सभी को तो नोकरी है, नहीं, तो एक बेक्ति कमा रहा, तो उसी का आकलन कर ल नहीं किया, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, एर टेल पेमेंट बैंक, जीओ पेमेंट बैंक, या पेटियम पेमेंट बैंक, नाओ, आपके आंसर, कमेंट यूरो आंसर प्लीज, फड़ा फड़ जवाब दीजे, चलिए वाई, 40 नंबर का जवाब सभी से अपक्षित है, मै अगला प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है, अगला प्रश्ण बोला, कॉंड इन ले, 1 जिओ अभ्यारन की सराज्य में स्थित्थ रे तं नाट का, राजकमार पतेल जी वाई, कर दे नहीं लोग भी कमेंट कर जवाब, कॉंडेन जो यह आपका वनी जीव एक तरीके से अभ्यारण है किस राजी में कुल्दीव जी वी विकल को एक बार भी लिखेंगे भाई तब भी हम देखेंगे सरद यादो जी डी विकल को चुनने हैं रोमि जी ए विकल को चुनने हैं अनिलोग भी भाई देखें इसका जो कॉंडेन है ना यह आपका यहां आनप्रदेश में पढ़ता है सी विकल जीनों ने चुना है वो एकदम सही है ठीक है आनप्रदेश में यह पढ़ता है अभ्यारण 42 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है संसाधन दक्षता समवाद जो आउसिष्ट प्रवंधन से संबंदित है किस सिखर सम्मेलन का एक हिस्सा है चलिए देखते हैं कौन-कौन जवाब 42 नंबर के दे रहा चलिए वई 42 नंबर के जवाब कौन-कौन दे रहे है चंसिखर यादो जी विकल्ब A को चुनना है आपने अनि लोग भी जबाब बताएं कुलदीब जी आपका जबाब A के तौर पर आ रहा है अनि लोग भी बताते रहे हैं फटा-फट सरज जी ने जबाब A चुनना है वन्दना मोरय जी विकल्ब D को आप चुनन नहीं है अनि लोग भी कमेंट करते रहें भाई चली अनि लोग भी कमेंट करते रहें कमेंट के मादम से हमें बताते रहें कुनाल जी, G20, अनिलोग वी, अनामिका बर्मा जी, विकल डी को चुन नहीं, चलिए देखते हैं, 42 नमबर का जबाब, 42 नमबर का जबाब जी नोंने G20, ए विकल चुना, वो होते हैं, एकदम सही, बहुत बढ़ियां, 43 नमबर प्रशन आपके सामने स्क्रीन पर, 43 नमबर प अन्दोलन या चिप को अन्दोलन, चले कमेंट यो राइट अंसर, फड़ा फट बोलिए भाई, चले इसका विकल चुनिए भाई, 43 नमबर का, चनसेखर यादो जी विकल डी को, एश्वर या उपध्या जी, विकल डी को चुन नहीं, आप अनिलोग भी बताईए भाई, बुलदीब जी विकल ची को, चले देखते हैं, देखें ये जो जैविक खेती और जैविवित्ता के संद्चन हे अंदोलन जो चला, ये नोधान्या अंदोलन था, और इसको चलाने वाली जो थी, उनका नाम वंदना सीवा है, क्या नाम है? वंदना सीवा, दिमाग में रख पर है, प्रश्न इस पकार है, राष्टिय वनिकरन और परियावरन विकास बोड की अस्थापना किस वर्स की गई? 1991 और 1992 और 1980 और 1948, नाओ कमेंट यूर आंसर, चले फटा फट, आंसर कमेंट करिए भाई, राहुल यादो जी, हेलो, थोड़ा सा देर आए, आठ बजे से कल स परियावरन विकास बोड है, इसकी अस्थापना 1992 में, बी विकल्प वाले होते हैं एक दम राइट, ठीक है, नाओ क्वेशन नमबर 44, 45 स्क्रीन पर, मगरमच प्रजने नियूमसन रच्छन प्रयोजना किस वर्स शुरू की गई? 1972, 1974 या 1975 या 1980, मगरमच प्रजने नियूमसन रच्छन प्रयोजना, अब आपकी बारी कमेंट करो भाई, चलिए फटा फट, जीतेन साओ जी वि विकल्फ को चुननना है, निहाल सिंख जी D विकल्फ को चुननना है अनलोग भाई, बताईए, कमेंट करेए, चलिए इसको देखते हैं, 45 नमबर कोशन, 45 नमबर कोशन का राइट आंसर है 1975, जिन्होंने C विकल्फ चुना है, एकदम सही होते हैं, ठीक है, ये हुआ क्या ठ साथर 1975 में भारत सरकार ने देखा कि घडियाल जो है इनकी लगातार क्या हो रही है संख्या गिरती जा रहे है तो सहीवक्तराष्ट विकास जो आपका कारिकरम है ठीक ए उनाइटेट नेचन का जो आपका डिवलमेंट एक तरीके से चलता है कारिकरम उसके सहीवक से भारत सरक प्रश्ण आचुके जबाब दीजिए रश्मी बाला जी जबाब C, निहाल जी जबाब C, चलिए अनी लोग भी जबाब दीजिए भाई, ये किसका जबाब है, फटाफट बताईए, एश्वरिया उपध्या जी C, दे रही है, निहाल जी C, सर नोट्स नहीं बने हैं मेरे, कोई दिक्कर नहीं है राहूल जी, नोट्स सब बनते रहेंगे, ठीक है, निहाल जी, अलका जी जबाब C, बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं, क्या सही है, बिल्कुल सही है, जिनोंने C वि उसता है, कि भारत में अस्थानिय स्वासासन का जनक कोन है, निश्ड्म को माना जाता है, लाड रिपन को माना जाता है, समझ गए ना, चले अगले प्रेश्ट की ओर बढ़ते हैं, प्रेश्ट नंबर 47 आपकी स्क्रीन पर, 47 नंबर और Bennett, आपसे ऐसा कुछ भूल आए, कि भारती सम्विधान के किस अनुछेद के अंतरगत राष्टपत पर महावियोग यानि इंपीजमेंट चलाया जा सकता आटगिल 31 या आटगिल 41 या आटगिल 51 या आटगिल 61 जवाब दीजिए फटाफट आप सभी के जवाब इस पर आने चाहिए भाई पॉलिटी का प्रशन ह है चलिए फटाफट जवाब दीजिए फटाफट जवाब दीजिए फटाफट जवाब दीजिए सर आवाज कमारा एक कोई दिक्कर नहीं है भाई मैं थोड़ा धीमे भी बोलना हूँ ठीक है आटगिल 61 अनूब जी निहाल जी डीविकल्प पूजा कुमारी डीविकल्प अनि लोग भी जबाब दें भाई 47, 61, अलका जी डीविकल्प, सरज जी डीविकल्प, क्या सही है भाई डीविकल्प आप लोग बोल ले है बिल्कुल सही है अनुच्छेद 61 में जो है ये राश्पत पर महाभियोग चलाने की पूरी की पूरी प्रक्रिया का वर्डन किया गया है चलिए अगले विकल्प की और बढ़ते हैं 48 नंबर की प्रशन जो सिंखला है आपकी इस प्रकार है संबिधान की नवी अन्सूची में रखे गए एक्ट को किस अनुच्छेदने बनाया बचाया है ठीक है क्या वो 30A है क्या वो 30B है 31B है क्या वो 31C है 32C है क्या वो गया दो जी B विकल्प को आपने चुना है अनि लोग भी भाई कमेंट करिए कौन सा है भाई 49 का जबाब अन्यामिका बर्मा जी B कुनाल जी 31B बेरी गोड़ जीतें साहू विकल्प D को आपने चुना है C को निहाल जी विकल्प B को रुमिज जी विकल्प B को आखिर देख देखा जाए एक तरीके से कि कुछ ऐसे ला होते हैं जो fundamental right के अगेश्ट होते हैं या constitution के अगेश्ट होते हैं तो वो article 13 उनके लिए प्राउधन करता है तो इन सबसे बचाने के लिए 13B आपका यहां पर इन सभी को रोगता है नौई अन्सूची में रखे गए सारे चलिए फड़ा फड़ जबाब दीजिए इसका कौन सा इसका जबाब बताओ भई चलो मैं तो बताओंगा नहीं 49 49 जबाब बताईए 49 का जबाब बताईए भई निहाल जी जबाब C दे रहे सरज जी A बोल ले रूमिज जी A बोल ले 358 निहाल जी चलिए देखते हैं इसका देखे जब मौलिक अधिकारों के अस्तगन की बात आएगी तो वहाँ पर राष्ट्रपद को जो आपका देता है सबसे ज़्यादा पावर मौलिक अधिकारों के अस्तगन की ये अनुचे 369 देता है ध्यान रखिएगा ठीक है बीस इकीस इसमें भी इंकल्यूड नहीं होते बीस इकीस तो मालो वैसे तो हम जो है वो कर सकते हैं ठीक है अस्तगन लगा दें लेकिन इसके पूर्ण नियंतर क्या आपके राइट टू लाइफ या राइट टू लिप को सरकार चीन सकती है कभी नहीं भारतिय संविधान आपके मरने पर पाबंदी लगाता है अगर आपने आप हत्या कर ली तो अगर बच गए तो भारति सरकार उठा ले जाएगी कूटेगी पुलिस और उसके बाद वो छोड़ेगी तो घर वाले ठीक है भारति सरकार आपको मरने नहीं देगी क्योंकि अपने यहां राइट टू लिप है जीने का अधिकार है मरने क अधिकार नहीं है पचास नंबर प्रश्ण पर बढ़िए सरकार सरपंज को कैसे हटा सकती है यदि तीन बटे चार पंज सरपंज के बिरुद आविश्वास का प्रस्ताव कर दे बी विकल बोला एक बटे तीन पंज सरपंज के बिरुद आविश्वास का प्रस्ताव पारि आपकी स्क्रेन पर प्रेशन बोल ला है भारती प्रिश्भूम पर बनी निम्न में से किस फिल्म को बिटिस अकादमी आप फिल्ड एंड टेलिवीजिन अवार्ड ठिक यानि बाप्ता पुरसकार 2019 से नवाजा गया इनमें से जबाब आपका कौन सा सही है फड़ा फड़ कमेंट करें फर्स्ट का फरीन जी टेसरी लेनी आप 945-0006-007 पर कॉल कर सकती है वहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी नीचे किसी भी डेस्क्रिप्शन में आपको अभी लिंक मिल जाएगी चलिए पहले का जबाब देखते हैं पहला फिल्ब जो आपका ये क्वेशन यानि बाफ्टा 2019 किसको मिला निम्लू में से किसको दिया गया तो इसका जबाब सी सही है रियल कास्मीर फूटवाल जो है कलब को बाफ्टा कुरसकार से नमाजा गया है 2019 क्वेशन नमबर दो आपकी स्क्रीन पर है बेश्व चुनामी जागरुपता दीवसी यानि वर्ड चुनामी अवेरेंड़ेंडस डें कब मनाया जाता है 5 नमबर 6 नमबर 9 नमबर 8 नमबर इन में से कौन सा जबाब सही है फटाफट सारे लोग जबाब दें दूसरे नंबर का जबाब कौन सा सही है सारे लोग फड़ा फड़ दें अर्विंद जी ये बुल ले लोग भी जवाब दीजिए दूसरे नंबर क्वेस्टन का जवाब क्या है आपका फरें जी हाम इसका जबाब second नंबर क्वेस्टन का 5 नॉउमबर जाहुल जी का जवाब है सुभ़म जी का जवाब सी है इसका जवाब देखते हैं वेशो सुनामी जागुरुकता दीवसकी अगर बात की जाए तो यह आप का 5 नौवंबर को मनाया जाता है यहानी प्रतेक 5 नौवंबर को पूरी दुनिया में ठेक वर्ड सुनामी पुरसकार दिया गया कि लेखक कौन है मादुरी विजय जैसमंडेज सहनाज हवीव जुमपा लहरी दी पार फील्ड जिसे साहित में जैसी भी पुरसकार दिया गया जबाब बताए इसका फटाफट कमेंट करिए इसका जबाब क्या है हरविंदर जी सी दे ले रहे है सुभम जो प्रशन है इसका जबाब आपका A है मादुरी विजय जी को यह मिला है जैसी भी पुरसकार ठीक है इनका यह पहला उपन्याज था दी पार फील्ड इसको 2019 का साहित जैसी भी पुरसकार दिया गया नेक्स्ट क्वेशन क्वेशन नमबर 4 आपकी स्क्रीन पर वाभारती एक खिलाडी जिसे वर्ड ओलम्पियंस एसोसियेशन याणि डवलू ए डवलू ओ ए ने हाली में ओली की उपाज से सम्मानित किया पीटी उसा मेरीकौम मिलखा सिंग हीमादाज इन में से बताएं कि ड पड़ाफट जबाब दीजी आप लोग क्वेशन नमबर 4 अरविदनर जी का जबाब B है ने लोग भी जबाब बताएं मादवें जी B जबाब दे रहे हैं अने लोग भी बताएं इसका जबाब क्या है महिमा जी B जबाब दे रही अलका जी का जबाब A है गरिमाराओ B से जानते ही यह पुरसकार उन वेक्तियों को उन खिलाडियों को दिया जाता है जिन्नोंने Olympic में पदक जीता हो और साथ ही समाज में Olympic मुल्यों को बढ़ावा देने का काम किया हो समझ गए Oli Award उन्हें दिया जाता है यह मेरी काम को दिया गया question number 5 आपके screen पर टी एन सेशन जिनका हाली में निधन हुआ वह थे पूर्व चुनावाई, पूर्व मुखिनेयाधिस, पूर्व शेना प्रमुख, पूर्व इसरु अध्याच चलिए फड़ाफट पांच नंबर प्रशन का जबाब देजे टी एन सेशन जिनका हाल ही में मृत्व विए यह पूर्व में मुखिन चुनावाई, पूर्व में यह मुखिनेयाधिट थे छे नंबर प्रश्ण उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश में किस अस्थल को रामसर अस्थल के रूप में नामित किया गया है। छे नंबर का जबाब देखते हैं। कब पारित किया गया? 1992, 1994, 1995, 1996 जबाब बताईए क्वेशन नंबर 7 का जबाब बताईए। एसोरिया उपध्या जी नेटवर्क दिक्कत दे रहा है। भाई कहां पर दिक्कत है? आप लोगों के फोन में कोई समस्चा है क्योंकि आन्नी लोगों का जबाब लगातार आ रहा है। राजकुमार जी C महिमा जी B विकल्प चूच कर रही है। अभी सही है राजकुमार जी चलिए। अन्नी लोग भी वाई कमेंट करें। सात्वे का जबाब जो आपका है। ये सात्वे का जबाब आपका B विकल्प है। 1994 में उत्तर प्रदेश पंचायत राज संसोधा नधरियम पारित हुआ था। आप लोग प्रश नंबर आठ का। प्रश नंबर आठ राजकुमार प्रटेल जी A महिमा जी का जबाब A सरज जी का जबाब C आ रहा है। बताईए भाई फटाफट आठ नंबर का जबाब क्या है। अलका जी A का C जबाब दे रही। हाथ रस रभी प्रताब जी क्या सही नहीं चल ला भाई। चली सारी चीजे सही हैं नेटवर्क इशू कोई नहीं रह गया है। चली इसमें देखते हैं आठ नंबर का अगर जबाब देखें हम तो आठ नंबर का जबाब सबसे बेस्ट है आपका भी। क्योंकि अपने यहां सोच में यंत्र बनाने का प्रमुक और दोगे केंद्र लखनव है उत्तर प्रदेश में। नौ नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर गंगा की सहाइग नदियों में से कौनसी बाई और से नहीं मिलती है। गंड़क, कोसी, गोम्ती, सोन इन चारों में से जवाब आप बताईए फड़ाफट। गंगा की सहाइग नदियों में से कौनसी बाई और से नहीं मिलती है। इसका जवाब क्या होगा। सही विकल बताएं। इसका जवाब क्या होगा। अगर नवर प्रशन का जवाब देखा जाए तो इसका विकल आपका D होगा। सोन नदी होगी। क्योंकि सोन ही नदी आपकी ऐसी नदी है जो गंगा के दाहिने तट पर आकर के मिलती है। ये गंगा के एक तरीके से राइट साइट से मिलती है अनी जो आपकी होती है ये बाकी जो इसमें दिये है सोन के अलावा गंड़क कोसी गोंती ये सब आपके बाएं और से आकर मिलती है उत्तर प्रदेश के वर्तमान राजिपाल कौन है राम नाइक आनंदी बेन पटेल लाल जी टेंडन कमल नाथ इन चारों में से जबाब बताईए दसमें नंबर प्रश्ण का जबाब दीजी आप लोग दस नंबर प्रश्ण का जबाब क्या होगा चलिए फटाफट जबाब आप लोग चूज करिए दस नंबर प्रश्ण का जबाब क्या होगा उत्तर प्रदेश के जब जो है बी जबाब सारे लोग दे रहे है स्वर्या जी टेंथ भी राजगुमा पटेल जी भी गरिमा जी का जवाब भी है चलिए इसका जो जबाब है या अनंदी बेन पटेल है इन में से कौन रही चलिए फड़ा पट जबाब दीजिए ग्यारा नंबर का जबाब जो सही है यह 17.72% रही यानी सी विकलपाप का राइट है जनगर्णा 2011 के अनुसार आगे बढ़ते हैं बारा नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है जनगर्णा 2011 के अनुसार कि संग सासित प्रदेश की जनसंग क्या ब्रिदि सबसे अधिक है ब्रिदिदर पूछा है दमेन यूम द्यूब पुड्डू चेरी दादर यूम नागर हवेली दिल्ली इन चारों में से फड़ा फट जबाब बताईए वाई बारा नंबर प्रिशन का जबाब दिजीए आप लोग 12 का D जबाब आ रहा है अनु लोग भी जबाब देते रहें वही फड़ा फट किसकी सबसे ज़यादा जी तेन जी का जबाब C है अनु लोग भी कमेंड करें सरजी जवाब भी दे रहा है, चलिए देखते हैं बारा नंबर प्रशन का आपका जवाब क्या है, बारा नंबर प्रशन का जवाब दादरियुन नागरहवेली, C. विकलप आपका होता है, next question की और बढ़ते हैं, प्रशन संख्या 13 आपकी स्क्रीन पर, भारत की कुल जनसंख क्या का चलिए वताईए फड़ाफट जबाब दीजिए जितेन जी भी राहुल जी सी जबाब दे रहे हैं अनि लोग भी कमेंट करें भाई तेरा नंबर प्रशन का उत्तर क्या है सरज जी का जबाब A है अर्विंदर जी भी दे रहे हैं चले इसका देखते हैं तेरा नंबर प्रशन का जो सही जबाब होगा तेरा नंबर प्रशन का सही जबाब B विकल्प है क्योंकि भारत की कुल जन्सका क्या 16.6 प्रशत उत्तर प्रदेश में निवास करता है यह जनगर्णा से आपके क्वेस्टन्स हैं इसलिए ध्यान रखना है प्रशन नंबर 14 इस्क्रीन पर 2011 के अनुसार भारत में सिस्वों की संख्या कितनी है 16.8 करूण 15.87 करूण 14.6 करूण 17.6 करूण चलिए जबाब बताईए भारत में सिस्वों की संख्या कितनी according to 2011 census गरिमाजी A जबाब दे रही महिमाजी का जबाब D है अने लोग भी जबाब दे अने लोगों के भी जबा इसका अगर सही जब आप देखा जाए कि 2011 के अंसार सिस्वों की जनसंख्या के बारे में बात करूँ तो इसका विकल बिल्कुल भी सही है जो लोग भी चुलने है 15.87 करोर जो जनसंख्या थी ये सिस्वों की थी according to 2011 question number 15 screen पर आपके है बोला अंतर राष्टी है महिला दीवस का मनाय जाता आठ मार्च आठ परवरी दस मार्च आठ अफरेल चलिए जबाब दीजिए जो है महिला दीवस का मनाय जा रहा है 15 नंबर का जबाब A आ रहा है सत्यम जी का अनिलोग B हरविंदर जी का जबाब A है श्वरया जी का जबाब A है राहुल जी जबाब 8 दे रहे महिमा जी जबाब A दे रहे है बिल्गुल सही जो लोग A चुन रहे है आठ मार्च वो एकदम सही है आठ मार्च को ही महिला दीवस अंतराष्टी मनाय जाता Q. 16 इतिहास पर हम पहुंच चुके हैं असोग का कौण सा सिलालेक सबसे लंबा है दूस्रा सिलालेक पांचवा तेरावा बरहभवा चले बताईए असोग का कौन सा सिलालेक सबसे जबादा लंबा है 16 का जबाब C आ रहा है अनि लोग भी जबाब दे हर्विंदर जी C जबाब दे रहे राजकुमार पटेल जी C, सत्यम जी का C, राम निवाज जी का चले इसका बिकल्ब देखते हैं 16 नंबर का जबाब 13 शिलालेक जो है ये सबसे बड़ा शिलालेक अपने आप में असोक का माना जाता है 13 शिलालेक में ही कलिंग युद्ध का वर्डन है कलिंग विजे का वर्डन है तो आपको ये भी ध्यान रखना है मानलिजे कभी आपसे पूछ ले कलिंग विजे का वर्डन असोक के किस सिलालेक में है वो सिलालेक आपका तेरहमा है अगर मानलों कभी पूछ ले कि ढम की बात किस सिलालेक में की गई 17 नंबर आपकी स्क्रीण पर मनूष्य के सरीर में मनुष्य के सरीर के दातों का प्रथम उसेश कहां से प्राप्त हुआ है मनुष्य के सरीर के दातों का प्रथम उसेश कहां से प्राप्त हुआ मेहरगड, सोहन घाटी, आदमगड, मालवा चलिए जबाब दीजिए 17 नमबर प्रेश्ण का सत्रा नंबर का सर साउंड थोड़ी बढ़ा दीजिए फ्लीज बहुत स्लो है फरीन जी अब इससे तेज तो मेरी आवाज नहीं हो सकती है लेकिन मैं कोसिस करूँगा कि हाँ साउंड थोड़ी बढ़ जाए कल भी आप बोल लई थी ए जबाब आ रहा है सत्रा का अलका जी का अनिलोगों का भी जबाब देखते हैं भी जबाब आ रहा है तो सत्रा नंबर प्रश्ण का जबाब जिनोंने एव चुना है वो एकदम सही है मेहरगड में ही आपके मनुष्य के सरीर के दातों के प्रथम उसेस के तौर पर मिले हैं इन चारों में से आपको सही जबाब देना है अंग्रेजों ने दच्छन में अपना पहला कार खाना कहां पर खोला है चलिए इसका जबाब दीजिए अंग्रेजों ने सबसे पहले जो है अंग्रेजों ना अपना कार खाना खोला लेकिन इन बाद में क्या हुआ इन्होंने मसुली पढ़नम से बाद में अपने गदविदियों का केंदर कहां पर अस्थापित किया मद्रास में फिर मद्रास में ही ये सारी चीजे करने लगे वहीं से सब कुछ इनका चालू हुआ भारत के ऊपर हर एक चीजे नजर और हर एक किसके लिए जानी जाती है 19 का विकलब C आ रहा है अनि लोग भी बताइए वई 19 एश्वरय जी का जबाब A है जितेंजी का जबाब C है राजकुमार जी जबाब C बोल ले अनि लोगों के भी जबाब आ रहे चलिए देखते हैं अरुडा आशप अली यह मुखिरूप से भारत छोड़ो आंदोलन से जूड़ी रही इसकी प्रमुख महिला संगठक के तोर पर जानी जाती है तो विकलब C आ आपका एकदम उचित जबाब है प्रशन नमबर 20 आपकी स्क्रीन पर थोक मूल सुचकांग में निमलिखित में इसे किस वस्तो का बेट़े सबसे यदिख होता है हम एकउनमी के प्रशनों पर आ चुके हैं प्राथमिग लेख विनिर्वित मल इधन और विजली सेवाये ठोक मूल सुचकांग जवाब का होता है इसमें किस वस्तो का बेटे सबसे अधिक होता है जबाब फटा फट दीजे एकानमी का प्रशन है C. राहुल जी जबाब दे रहे है पीस नमबर का जबाब अनि लोग भी कमेंट करें अनि लोग भी कमेंट करें जो है शादिका सुमन भारत द्वा जी का जबाब D है अनि लोग भी जबाब दे रहे हैं चलिए इसका जबाब देखते हैं बीस नंबर प्रश्ण का सही जबाब आपका विकल्प भी होगा बी निर्मित माल इसके अंतरगत आता है यानि थोक मूली शोचकान जो होता है इसमें इस्तेमयाल की जाने वाली जो एक तरीके से टोकरी ह होती है वो तीन समों को लगाया जाता है उनसे मिल कर २िर्माढ होता है और इसमें कौन-कौन सी पहली चीज आपकी निर्मित उत्पाद होता है यानि जिससे कोई बनता है कोई चीज बनती है फिक पेग प्रात्मिक लेक जैसे मानलो भोजन बोजन ये लगब बिजली की यानि इसमें से अगर आप घटा दें तो बिजली जो है लगभग कितना होती है यह 14.9 परशन के प्राक्स आती है ठीक है इन सभी से मिला कर बनता है अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं अगला प्रशन आपकी स्क्रीन पर 21 नंबर प्रशन आप से पूछ रहा है वर प्रशन की ओर आप सी नीर्वाचित शंभधान सभा का गठन होगा जो युद्धो प्रांत शंभधान का निर्माड करेगी। क्वालिटी के प्रश्णी स्क्रीन पर A विकल बोल ला है, गोल में संबेलन, B बोल ला है, क्रिप्समिशन, C बोल ला है, संबिधान, निरमात्री, सभाडी बोल ला है, इनमें से कोई नहीं, चलिए बताइए, 1942 में कौन सी ऐसी बात हुई, विकल B, अनि लोग भी बताएं, B, जी, राजकुमार पटेल जी, B, विकल चुन है, सारे लोग विकल भी भाई चुन है, कौन सा आखिर सही है, सादिका, सुमनजी, विकल, एश्वारिया भी, महिमा जी का भी, बिलकुल सही है, विकल पाव लोग चुन है, एकदम सही है, 1942 में, क्रिप्समिशन जो आए था, उ इसलिए अंग्रेजों ने कहा था कि दुतिये विश्चित समाप्त होगा, इसके बाद इस चीज को हम लागू करेंगे. 22 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर प्रशन इस प्रकार, राजसभा के लिए नामित प्रथम फिल अबनेत्री, कौन थी? 22 नंबर आपकी स्क्रीन पर, पहली बार राश्ट पर सासं कब लागू किया गया? सबसे पहले प्रेसिडेंट रूल कब लागू किया गया? 22 जुलाई 1951, 22 जुलाई 1964, 18 जुलाई 1955, डी विकल कहरा 20 जुलाई 1969, चलिए इसका जबाब बताईए, 23 नंबर प्रशन का जबाब क्या होगा? बी विकल्ब सुभाम जी बोल रहे, अनि लोग भी जबाब दीजिए, पहली बार राश्ट पर सासं कब लागू हुआ? एस्वरया जी 23 का जबाब A दे रहे हैं आप, अनि लोग भी बताएं भाई, महिमा जी जबाब A है आपका, राजकुमार जी जबाब D दे रहे है, चलिए इसका विकल्ब देखते हैं, 23 नंबर का जो सही जबाब है, जिन लोगों ने विकल्ब A को चुना है, 20 जुलाई 1951, वो एक दम सही होते हैं, पहली बार राश्परसासन 20 जुलाई 1951 को लगाया गया था, 24 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, 24 नंबर प्रशन का है राज, सात्वी अनसूची का संबंद किस्से है, चलिए फड़ा फड़ बताएं, सात्वी अनसूची का संबंद अनि लोग भी बताएं, फड़ा फड़ बताएं भाई, चलिए बताएं, वी विकल्प रामनिमास जी अनि लोग भी कमेंट करें, इसका, सात्वी अनसूची का संबंद किस्से है, अलका जी विकल्प, शुमन जी विकल्प दे रही हैं, हर्विंदर जी भी, बिल्कुल सही ह मत दिसकती हूं कि विभाजन से सात्वी अनसूची का संबंद है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगली चीज, पचीस नंबर प्रश्न, बहुत बढ़ियां प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा, भारत में संबिधान संसूधन कितने तरीकों से किया जा सकता, दो तरीके से, त तरीके से संबिधान संसूधन कितने तरीके से तो जबाब हमेशा तीन देना, 26 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बोल लाए जोगर्फी हम आ चुके देश के सबसे ज़्यादा तर छेत फल पर किस तरह के बन पाए जाते हैं यह अपने यहां जितनी एरिया है उसमें सबसे ज़्यादा किस टाइप के फौरेश्ट पाए जाते हैं परवतिय बन उस्रार् आईए भाई फड़ाफट जबाब दीजे चलिए जबाब दीजे भाई 24 का भी जबाब फरीन जी दे रही अनि लोग भी अभी यहां आईए 26 नमबर प्रशन का जबाब दीजे एस्वारय जी वी विकल्प बिजय लक्ष्मी जी वी विकल्प राजकुमार जी डी विकल्प अनि लोग भी चुनन है जब आप आ रहे हैं सभी के 26 नमबर का प्रशन अगर देखा जाए भारत में सबसे ज़्यादा छेतरफल पर किस तरीके के वन है तो ये उस्टार्द पजड़ बन अपने यहां पाए जाते हैं अपने यहां पजड़ी बन ज़्यादा पाए जाते ह अगला प्रशन कह रहा है 27 नमबर प्रशन भाख्रा नागल जो बांध है आपका कौन से राज्यों की सैंत परियोजना है हरियाणा पंजाब राजस्थान की हरियाणा पंजाब दिल्ली की हिमाचल प्रदेश हरियाणा पंजाब की या पंजाब दिल्ली राजस्थान की चल स्वर्या उपद्या जी सीज विकल्ब चुन नहीं है चलिए अनी लोग भी बताएं येश्पी यार हरियाणा बहुत सही मैमा जी ये विकल्ब चलिए देखते हैं इसका जवाब क्या है 27 नंबर प्रसंट जो है भाकला नागल ये आपका विकल पे जो लोग चूच किये एकदम 100 परसंट राइट है क्योंकि भाकला नागल जो परियोजना है ये कहाँ पर सतलज नदी पर है कहाँ पर सतलज नदी पर है सबसे पहली बात तो ये याद रखनी है दूसरी बात ये बहुई देशी नदी घाटी परियोजना है तीसरी बात क्या है ये राजस्तान पंजाब और हरियाणा ठीक राजस्तान पंजाब और हरियाणा इन तीनों की सईट परियोजना है समझ गए ना इसमें राजस्तान की क्योंकि PCS में पूछा था इसकी हिस्सेदारी को तो राजस्थान की हिस्सेदारी के गर मैं बात करूँ तो राजस्थान की हिस्सेदारी 15.2% है अन्य दूसरे स्टेट की मैं बात करूँ ठीक है जो अन्य दूसरे हैं जैसे एक आपका हर्याणा हो गया ठीक और राजस्थान ह तो इसका राजस्थान को लेकर पूछा था पिछली बार आया था कि राजस्थान की हिस्सेदारी किर्णी है तो 15.2% है आगे हम बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 27 के बाद 28 नमबर कुशाडों ने किसके सिक्के जारी करवाए सोने के चांदी के तामबे के उपेक सभी कुशा प्चास क्वेश्चन है अरविंदर जी 50 प्रशन हर दिन 8 विजे मैं लाइब लेता हूँ चलिए आगे बताईए भाई इसका जवाब दीजिए 28 नमबर का जवाब एसोरे जी ए जवाब रामनिवाज जी ए जवाब राहुल जी का जवाब ए अलका जी का जवाब ए चलिए देखते हैं भाई कुशाडों ने किसके सिक्के चलाए कुशाडों ने जो है सोने चांदी और तामबे सभी के सिक्के चलवाए थे तो बिकल्ब डी जिनों ने चु ब्रिहत कथा की रचना किसने की है, बताईए 29 नमबर प्रश्ण बोल ला है, ब्रिहत कथा की रचना किसने, गुडादी ने की, सरवर्मन ने की, पड़िनी ने की, राधा गुप्त ने की, चलिए बताईए फड़ा फड़ भाई, ब्रिहत कथा का वर्णन, मल्लब रचना किसन इन्हों ने ब्रहत कता नामक ग्रंद की रचना की थी तो आगे से ये ध्यान रखना है ठीक है ये अगर मानलो कभी प्रशन पूछ ले गुड़ाद दिके बारे में कि ये किस के कभी थे तो एक राजा थे जिनका नाम था हाल राजा हाल के ये कभी थे ठीक है समझ गए आगे वड़ते हैं अगले प्रशन पर उन तीस नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बुल ला है अमोग वर्स किस वन से संबंदित है राश्ट कूट चोल चेर पांडी चलिए बताइए अमोग वर्स किस वन से संबंदित है जबाब दीजिए भाई पड़ा पर जबाब दीजिए आप लोग, D विकल्ब, सुम्भम जी, C, जितने जी, A विकल्ब चुन रहे, चली आनी लोग भी बताईए, रामनिवास जी, D विकल्ब, अजे, मिश्रा जी, A, A विकल्ब जादातर लोगों के आ रहे हैं, क्या ये सही है, देखते हैं, इसका जो जब आप एकदम करेक्ट है, वो राइट आप्शन, A है, बहुत सही, जी लोगों ने ये चुना, अमोग वर्स राश्ट कूट वंस का ही संस्थापक है, समझ गये ना, ये राश्ट कूट वंस का संस्थापक है, इसलिए A विकल्ब आपका एकदम 101% राइट, चलिए 31 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन प D बोला है, इन में से कोई नहीं, 1896 का अधिवेशन किसका कांग्रेस का, चलो बताओ किसके लिए मसूर है, 28 का विकल्ब A फरीन जी, आगे आईए थोड़ा सा बढ़िए, 31 नंबर प्रशन पर हम लोग हैं, चलिए आगे बढ़िए, भई फड़ा पर जबाब दीजिए, C ज 96 की बात है, ठीक, और राष्टेगीत उस समय आपका वंदे मातरम था, इसको सबसे पहले गाया गया था, तो इस चीच को आपको याद रखना है, ठीक, वंदे मातरम पहली बार कहां गया गया था, 2896 की बात है, उस समय क्या हुआ था, बंकिमचन, वंदे मातरम किसके, जो ह अपना राष्टेगीत था, वो यहीं से लिया गया था, चलिए आगे बढ़ते हैं, 32 नमबर प्रशन, गदर जनरल, सबसे पहले किस भासा में प्रकासित हुई, बहुत मसूर जनरल है, सबसे पहले किस भासा में ये लिखी गई, उर्दू, अंग्रेजी, पंजाबी, पस्त चलिए, सी विकल्प, अलकाजी, ये विकल्प, अनि लोगों के भी जबाबार है, गदर जनरल देखे, सबसे पहले उर्दू में लिखी गई थी भाईया, ठीक है, ये जबाब एकदम सही है, इसका अगर प्रकासित मानलो कभी पूछ ले तो ये 1913 की बात है, 1913 की बात है, जब कदर पत्रिका का प्रकासिन किया गया था, समझ गये ना, चलिए, आब बाद में इसकी जितनी भासाय दी हैं, इन सभी में बाद में हुआ था, लेकिन सबसे पहले उर्दू में हुआ था, 33 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, 33 नमबर प्रशन आपके जीयों से है, प चलिए आगे बढ़िए नीरज बर्मा जी ए बोले है अजे जी जम्बू एंड कास्मीर जबाब दे रहे हैं अनि लोग भी जबाब दीजे भाई चलिए इसका जबाब देखते हैं पीर बंजल जो परवस्रेड़ी एक तरीके से परवस्रेड़ी है इसका जबाब जिनोंने बी विकल जम्बू कास्मीर दिया है 100% राइट है बहुत बढ़ियां आगे बढ़ते हैं 34 नमबर प्रशन पर 34 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर ह प्रशन कहरा है निमलिखित में से किसे भारत के निमलिखित में से भारत के किस राजी की सीमा म्यामार राजी से नहीं लगती है चलो बताओ और नाचल प्रदेश मडिपूर नागा लैंड अशम कौन सा ऐसा राजी है जिसकी सीमा म्यामार से नहीं लगती है सही जबाब का जवाब होगा आशाम बोल ले अजय मिश्रा जी, सोनिय सिंग जी, बीज बिकल चुन नहीं है, अनी लोग भी बताएं, 34 नमबर प्रशन मैं पूछ रहा हो, 33 नहीं, 34 पर आईए हरविंदर जी, डी बिकल महिमा जी का जवाब C है, चलिए देखते हैं, 34 नमबर का जवाब, 34 जवाब, डी बिकल पाप ने चुना है, आसम तो एकदम सही होते हैं, आसम की सीमा जो है, मैं अमार से नहीं लगती है, बाकी अनी जुदिये हैं, ये सब कहीं ना कहीं, कनेक्टेट हैं, 35 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, 35 नमबर प्रशन आप से बोला, तुलबुल पर करें भाई, डी विकल पा रहा है, डी विकल भी सभी से आ रहा है, तुलबुल पर यूजना आखिर कहां पर है, 35 का सी भुपेन जी, अलका जी, बी विकल, बीजे लक्षमी जी, डी, उलर लेक, जहिलम, चलिए देखते हैं, इसका जवाब क्या है, 35 का सी विकल जो लोग या ब्रह्मपुत्रा, जबाब दीजे, मानस किसकी सहाइग नदी है, बी विकल जबाब आ रहा है, अन्य लोगों भी जबाब बताएं, 36 नंबर परशन का जबाब क्या है, मानस भुपेन जी, डी विकल चुनने, आरके, डी विकल, और लोग भी बताएं, भाई, फटा फट क्या जबाब है, ए विकल पार आए, डी विकल पार आए, चलिए देखते हैं, 36 नंबर परशन का जो सही जबाब है, यह ब्रह्मपुत्रा है, ठीक, मानस ब्रह्मपुत्रा की सहाइग नदी है, समझ गए, अगले परशन की ओर बढ़ते हैं, अगला परशन आपकी स्क्रीन पर है 37 नमबर डाची गाम राश्टी उध्यान कहा पर है दाची गाम भाई राश्टी उध्यान जंबू अएंड कास्मीर हिमाचल पुरदेस उतरा खंड पंजाब चलिए चारों में से जवाब चुनिये दाची गाम आपका जो राश्टी उध्यान है ड. विकल विजय विकल चुना है ठीक है अगले ये जो है 12 सिंगा के लिए मसूर है जो आपका दाची गम है ये 12 सिंगा के लिए मसूर है 38 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है कहरा है ओजोन परत के छरण में फ्लोरो कारबन ठीक है CFC कामों की स्रोत क्या है ब्रिक्ष है रफ्रीजरेटर है दूसी जल है केरोसीन है बताइए ओजोन परत का जो आपका छरण होता है इसमें में कोन है 34 का विकल डी मैं इस समय 38 नमबर प्रशन पर आपके हूँ 38 नमबर का मैं जवाब आपसे चाहता हूँ 38 का भी महिमा जी विकल भी चुन नहीं जितेन जी भी विजे लक्षमी जी भ नहीं है चलो बताओ तीन पांच छे और आठ कौन सा जबाब सही है क्योटो प्रोटोकाल के अंतरगर ग्रीन हाउस गैस कौन सी बहुत इंप्रेंट क्वेस्टन है यह बी विकल पारके जी छे बोल ले है नीरज बर्मा जी यह बोल ले है चलिए बही बताओ किते हैं 38 का भी फरीन जी चलिए अनी लोग भी बोलते रही है जे मिसरा जी छे बोल ले है हर्विंदर जी ए बोल ले है चलिए देखते हैं 49 नंबर 49 नंबर का जबाब बिलकुल सही जो विकल सी को चुन नहीं है वो एकदम सही है ग्रीन हाउस गैस है भाई 6 है कभी-कभी आपसे दे देता 2 होती है ठीक है carbon dioxide TH3 आपकी जो गैस होती है CH4 मेथेन होती है चौती जो आपकी गैस इसके अंतरगत आती है यह hydrofluorocarbon होती है कौनसी hydrofluorocarbon ध्यान रखना है क्योंकि आपसे अधिकतर यह questions पूछने लगा है नेमलिखित में से कौनसी आपकी greenhouse गैस है पांचवा जो प्रशना पांचवी प्रकार की गैस होती है यह CFC होती है chlorofluorocarbon होती है और छटी प्रकार की जो होती है यह आपकी O3 योजे उन होती है तो आगे बढ़ते हैं 49 के बाद 40 नंबर प्रशन पर 40 नंबर प्रशन कहे रहा है प्रत्वी सम्मेलन 1949 में तैं हुआ agenda 21 किस से सम्मधित है greenhouse गैस यह जलबाई परिवर्तन यह भी प्रशन पूछा भी गया है बहुत जलब चलिए बताइए भाई 40 नंबर प्रशन का जवाब D विकल पा रहा है अनि लोग भी बताए भाई इसका विकल क्या उचित है 40 का जो समझ में आ रहा है आखिर agenda 21 यह भी आया था question गर्माज राओ ज जी डी विजे लक्षमी जी डी देखते हैं इसका जवाब क्या है ग्रीन जो प्रद्वी संबेलन हुआ है ना प्रद्वी संबेलन के लिए यह जो agenda 21 था यह इस्थिरता के लिए आया था stability के लिए हुआ था ठीक है 1992 की बात है जब रियो जनेरियों में क्या हुआ था ठीक ह जब प्रद्वी संबेलन हुआ था इसमें agenda 21 जो है संबलेत किया गया था अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं 41 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है 41 नंबर बोला global 200 क्या है फोर्स द्वारा जारी की गई 200 बड़ी कंपनियों की लिष्ट इन इसको द्वारा जारी 200 धरोरो की लिष्ट सी बोला है बेश्चो के 200 महत्पूर्ण सहर डी विकल बोला है डबलु डबलु यफ द्वारा संब्रशन के लिए तैंक किये गए 200 इको रीजन की लिष्ट चलिए इसका जबाब दीजिए फड़ा फट बताईए बाई चलिए बताईए 41 का जबाब आ रहा है व डबलु यफ द्वारा संब्रशन के लिए तैंक किये गए 200 इकोरी जन की लिष्ट है ठीक है तो डी विकल चुना 41 का वो लोग एकदम सही होते हैं 42 नंबर प्रशन पर बढ़ते हैं 42 नंबर प्रशन आपका ये बोला है कि जो रंजक हिंता होती है ठीक है रंजक हिंता जन् होती या फरक्तो काइनेज की वजह से होती या कजेंथीन आक्सिडो यर्ज की वजह से होती है किस engine की कमी से होती है जबा बता ये विज्ञान पर आ Čचुके है हम लोग ठीक है d विकल चुनना है डी विकल्प चुनना है आप लोग मैमा जी सी विकल भरविंदर जी विकल जो ये रंजक हींता होती है ना ठिक ये रंजक हींता आपकी टाइरू सिने सेव होती है तो जिनोंने वी विकल चुना है वो एकदम सही है अगले प्रश्ण की और बढ़ते हैं 43 नमबर प्रश्ण बोला टाइफाइड तथा कालरा बिसिष्ट उदाहरन किसका है जबाब दीजिए फटाफट जबाब दीजिए भाई 49 नंबर का जबाब बताईए फरीन जी सी विकल चुन नहीं आजे मिसरा जी सी चुन नहीं महिमा जी सी चलिए 43 का सी भुपेंदर जी सी जबाब इसका देखते हैं 43 जो आपका आयोडिन 131, सोडियम 24, फास्फोरस 32, कोबाब 60 नाओ कमेंट यूर आंसर क्या जबाब आप सभी के हैं भाई बताईए 44 नंबर का जबाब सभी से अपक्षित है C 60, C करेक्ट अनि लोग भी जबाब दें भाई A जबाब आरा फरीन जी का मादवेन जी, D, गरिमा जी, D देखते हैं इसका जबाब 44 नंबर का जो सही जबाब है ये विकलप आपका C F फास्फोरस 32 का इस्तेमाल किया जाता है ठीक है, फास्फोरस 32 का इस्तेमाल इसमें होता है अगले क्वेशन की और बढ़ते हैं 45 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है 45 नंबर प्रशन आपसे बोला इरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने में किस कंड की जरूरत होती इलेक्टरान की होती है या प्रोटान की होती है या निट्रान की होती है इनमें से कोई नहीं इरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखना है अगर लगातार चलाना है तो क्या कराएंगे आप उसमें किसका इस्तेमाल करेंगे दी विकल्प, ए विकल्प, थर्टी टू, भाई बताईए पैतालिस नमबर का जबाब बताईए च्या-लिस नमबर आपसे प्रश्ण पूछ रहा सूखी वर्फ क्या है बाई, बीना पानी की ठोस वर्फ को सूखी बोलते है या बेंजोईक एसिड को बोलते या गलेसियल एसिटिक एसिड को या ठोस कारबन डाई आकसाइड को सूखी बर्ब किसको बोलते हैं बताओ भाई गरिमाराव जी वी विकल नीरजी सीयोटू को बता रहे हैं आनी लोग भी बताएं भाई बुबेन सिंग जी 46 का डी बीजे लक्षमी जी डी फरीन जी डी महिमा जी डी बोल लें सूखी बर्ब जो होती है ये ठोस कारवन डी आकसाइड होती है मुवी ओगएरा दिखते हैं फिल्म ओगएरा तो फिल्म में जो दिखाय जाता कि ये से बादल ऊड़ रहे हैं सब ना ये सब सूखी बर्ब से किया जाता है इसको जो है उड़ा कर फिर सारी चीज़े दिखाई जाती है 47 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर बोल लाइक कृतिम वर्सा या मेक वीजन के लिए प्राया प्रियोग किये जाना वाला रासाइनिक द्रब भी कौन सा है सिल्वर आयोडाइड, सोडियम क्लोराइड, सुखी बर्ब या उपीक तुमें से सभी क्या सभी का इस्तेमाल होता या इन में से कोई एक है बताओ कृतिम वर्सा कराना है नेट वेकार चल ला है सर जी इधर तू नहीं है सुमजी नेट इधर सही है निखिल जी 47 का जवाब D दे रहे है भुपेण जी 47 का जवाब A दे रहे है क्वेस्चन नहीं दिख रहे है हमें आवाज भी रुख रुख क्यारी सुमज जी आपके उधर नेट वर्क की इशू है कही ना कहीं ठीक है अलका जी डी वेकलब 47 का जवाब जो है ये एकदम डी जो है आपका उप्शन ये सही है सभी का इसमें इस्तेमाल किया जाता है कृतिम वर्साई या मेग वीजन के लिए अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं 48 नमबर प्रशन आपका दूतिये बुद्ध किसे कहा जाता है चलिए जवाब दीजी दूतिये बुद्ध किसे कहा जाता है पदम संभो को मेत्रे को अवलो की तेशर को या शुगोस को दूतिये बुद्ध किसे बोलते हैं भाई चलो बताओ दूतिय बुद्ध किसे बोलते हैं फटाफट अन्तालीस नंबर प्रश्ण का जवाब दीजिए ए विकल पारा, राउल यादो जी डी विकल हरविंदर सिंग जी डी विकल निखल जी डी विकल चुन नहीं अलका जी वी विकल चुन नहीं है देखें, दूतिय बुद्ध जो बोला जाता है ठीक, ये पद्म संभो को बोला जाता ए विकल जो लोग चुन नहीं हैं वो एकदम सही है, पद्म संभो को ही दूतिय बुद्ध कहा जाता है आगे से धान रखना है, 49 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है ब्लेक पैगोडा किस प्रदेश में है ठीक है, उडिशा में, आन प्रदेश में, केरल में, तमिलनाड में चलो बताओ, ब्लेक पैगोडा किस प्रदेश में इसकित है ये विकल पार आए, अन्नी लोग भी बताएं भाई ब्लेक पैगोडा, नीरजबर्मा जी ये विकल, सर हमें भूल गए थे क्या, अरे राहुल जी नहीं, ऐसी कोई बाद नहीं है, भूले नहीं है भाई, सवी का नाम याद है, कमेंट बहुत तेजी से आ रहे हैं, तो नाम उपर चला जाता है, बीजे लक्षमी जी ये विकल को चुनने हैं, बिल्कुल सही है, आप लोग ये विकल चूज कर रहे हैं, उडिशा ही है, ब्लेक पैगोडा जो है, ये उडिशा ही आपका है, ठीक है, चलिए अगले प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं, और आज की क्लास का अंतिम प्रश्णाव की स्क्रीन पर है, 50 नंबर भारत में खादी सुरच्चा और मानक अधिनियम कप परित हुआ, इसका जबाब बताईए भाई, जल्दी से बताईए, इसका जबाब 50 का ये आ रहा है, ठीक है, हाँ बीजे कुमार जी आप भी है भाई, मैं देख रहा हूँ, ठीक है, 2005 प्रवली महिमा जी ये विकल दे र ठीक है, और लेकिन अगर मानलो कभी पूछले लागू कब हुआ, तो लागू 2011 में हुआ है, ध्यान रखिएगा, पता चले कि सब गड़बड हो जाए, ठीक, तो 50 कोश्चन की ये सीरीज पूरी हो चुकी है, चलिए सुरुवात कर रहे हैं, देर ना करते भी है, फटा- पशनाप से ये कह रहा है, कि संयुक्त राष्ट महासभा, ठीक, जिसको सौट फॉर्म में आप बोलते हैं, इवियन जी ये, कि 74 में अधिवेशन में पाकिस्तान द्वारा भारत पर लगाएगे, मित्थे आरोपो, जूटे आरोप लगाएगे, क्या जबाब किस ने दिया, बिदिशा मुईते ने, सयद अकबर दीन ने, पॉलोमी त्रिपाली ने, इमाम गंभीर ने, किसने जबाब दिया है इसका, ये उवियन जी ये का मामला रहा, चलिए फटा-फट, जो है सारे लोग इसका जबाब दीजिए, उवियन जी ये का जो ये 74 मा सेशन रहा, इसमें बी विकल पार आये, जी तेन जी का अनिलोग भी जबाब दे रहे, से विकल, ए विकल, चलिए देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है, जो सही जबाब क्या है, उसका 74 अधिवेशन जो हुआ था, इसमें पाकिस्तान ने भारत पर कुछ आरोप लगाये थे, तो इसका जबा जबाब देने के लिए सेयुत राष्ट में भारत की ओर से विदिसा मोहित्ता ने इसका जबाब दिया था, विदिसा मोहित्ता, चलिए आगे बड़, देखो, यहां confusion क्या होगी, आप गलत क्या करेंगे, सैयद अक्वर उर्दीन, आप लोग सुनते हैं बार बार, यह भार पुरस्कार आपका दिया गया, प्रदान किया गया, इसके लिए दो चीज़ें आपको जानना जरूरी है कि कलर साकिर किस के लिए दिया जाता, बैरहाल इससे आपका confirm हो जाएगा, वायर अच्छा वायनी को, आर्टिलरी रेजिमेंट को, इसका जबाब सही क्या होगा, चल आप ए है, वायर अच्छा वायनी को, रामनात कोविन ने हाली में कलर्स पुरसकार दिया है, ये जो पुरसकार होता है आपका कलर्स, ठीक है, ये किसी भी जो है ससस्त्र बल संगठन के लिए सर्वोच पुरसकार है, और वो भी सैननी पुरसकार में, ठीक है, अब सेना से ज प्रश्ण पर अगला प्रश्ण आपसे यह कह रहा है भारत की तीनों सेनाओं ने सहीक तुरूप से पहला इद्धाभ्यास जो है इसमेलिंग फिल्ड बहुत ही बड़िया प्रश्ण है पहला इद्धाभ्यास इसमेलिंग फिल्ड हाल ही में पुरा किया यह इद्धाभ्यास क पाई बिश्वाजन 5, begin, कि ना खोरने हैं, जो लोग चुंआ है, वो एकदम सही है, आगे बढ़ते हैं, प्रस्ट नमबर 4 है, चीन ने किस तीथी को अपना सत्तरमा ठीक एंतर राश्टिये करेंट से है, किस तीथी को अपना सत्तरमा राश्टिये दिवस मनाया है, 30 नवंबर 1 अक्टूबर 2 अक्टूबर 3 अक्टूबर, चीन ने अपना सत्तरमा राश्टिये दिवस किस दिन मनाया है, जैसे भारत बना चुना है चीन ने क्या हुआ था इसकी अगर जो है सुरुवात देखें समारो की तो 30 आपकी नौवम्बर को हुई 30 नौवम्बर को हुई बाद में क्या था इसकी अगर सुरुवात पूछ ले तो C. जिन पिंग ने किया था जो चीन कि आपके क्या है कुछ राश्प्रित वगारा है ध्यान है ना चलिए बाकी कुछ चीजे अनी चीजे डेटेल पूरी आपके पीडियाप में होती है तो पीडियाप जरूर प्राप्त कर लिया करिए आप लोग भारत की भावानी देवी निम्नमेसे किस से खेल से संबंदित है जिन्नोंने हाल ही में एक बिस्वस्तर प्रतियुक्ता में रजत पदक जीता है फिक के भावानी देवी तल्वार बाजी से भाला फेंक से हैमर थ्रो से डिस्कस थ्रो से किस से संबंदित है भावानी देवी A. विकल्प, B. विकल्प, बहुत बढ़ियां, B. विकल्प, उस्पेंजी, चलिए इसका सही जबाब जो होगा भवानी देवी का, पांचवे नंबर प्रश्ण का, पांचवे नंबर प्रश्ण का सही जबाब आपका A है, तलवार बाजी में इन्होंने जो है यह रज़त सामाजिक संगठन के रूब में पाई जाती है, राजपूत, गुजजर, जाट, जाटो, कौन सा है पश्मी उत्तर प्रदेश में, जहां पर यह चलता है, वफरिंग कर रहा है, पुछपेंजी, थोड़ा नेट आपके उधर शलो होगा, जाट, बहुत बढ़ियां, C, C, सात्वा नंबर प्रशन कहे रहा है, निम्न में से उत्तर प्रदेश में सबसे कम बोली जाने वाली भासा कौन सी है, संस्कृत है, या उर्दू है, भोजपूरी है, हिंदी है, चारो में से सही जबाब इसका, उत्तर प्रदेश में बोली जाने वाली, C जबाब, A जबाब, मादबेंजी, C जवाब बहुत बढ़िया जो उत्तर प्रदेश में वैसे तो उत्तर प्रदेश हिंदी की जननी है ठीक, लेकिन उत्तर प्रदेश में सबसे कम बोले जाने वाली भासा संस्कृत है ठीक है, जब हिंदी की जननी हो गई लगबग आप देखेंगे 90% से एबब लोग 94% के करीब तक लोग हिंदी ही बोलते हैं अपने अहां तो इसलिए उत्तर प्रदेश जो है सबसे कम बोली जाने में संस्कृत है वैसे अभी भासाओं का सरवेचन हुआ था जिसमें संस्कृत सबसे बेस्ट में सबसे कम बोली जाने वाली लेंगवज के तोर पर उबरी आठवा नमबर प्रशन है उत्तर प्रदेश में किस धर्म के अन्वियाई सबसे कम है इसलाम धर्म के हिंदू धर्म के बौट धर्म के या पार्सी धर्म के किस धर्म के अन्वियाई सबसे जादा कम है देविकल्प पार्सी बहुत बड़ी हाँ देविकल्प देखते है इसका जो सही जबाब है आपका वो देविकल्प ही है पार्सी धर्म के अनवियाई उत्तर प्रदेस में सबसे कम संख्या में है प्रेश नंबर 9 आपकी स्क्रीन पर अभी ये मामला जो है अभी चर्शा में भी है उत्तर प्रदेस में रच्छा गलियारा का केंद्री छेतर क्या होगा एक तरीके से ये कहां पर सेंट्रलाइज किया जाएगा पूर्वांचल में मध्ध में पश्चमी आपके भाग में या बुंदेल खंड में कहां पर ये आपका पूरा भाग आएगा वी विकल्ब बुंदेल खंड चली बहुत बढ़ी या अनिलोग भी जवाब दे रहे हैं वी विकल्ब सी विकल्ब देखिए ये जो आपका पश्मी एक तरीके से रच्छा गलियारा है ये पूरी तरीके से बुंदेल खंड पर फोकस रहेगा ठीक है तो वी विकल्ब जो लोग भी चुनने वो बहुत अच्छा है करेंट विया बहुत ध्यान से पढ़ते रहेगा आगे आप बढ़ते हैं अगले प्राशन पर किस राजी की पुलिस का आदर्स वाक की है सुरच्छा आपकी शंकल्ब हमारा ओडिशा पुलिस, राजस्थान पुलिस, गुजरात पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस चलिए बताइए फटाफट 90 बहुत बढ़ी हाँ आनी लोगों भी जवाब आ रहे हैं 10 बहुत अच्छा देखें सुरच्छा आपकी शंकल्ब हमारा ये जो आपका एक तरीके से धेव आदर्स वाक की है ये उत्तर प्रदेश पुलिस की है और यूपी पुलिस आप जनते हैं ना भारत में तो सबसे बड़ी पुलिस हाई है बेस्टु की भी सबसे बड़ी पुलिस इंग वेवस्ता उत्तर प्रदेश की है आपकी आगे बढ़ते हैं 11 नमबर प्रश्ण है भारत में सबसे कम लिंगा अनुपाद किस राजी में है या किस राजी का है हरियाणा, जंबू और कास्मीर पंजाब, असम अब आपके जनसंख्या से प्रश्ण सुरू हो चुके हैं भारत में लिंगा अनुपाद सबसे कम ए विकल्प, ए विकल्प, ए विकल्प बहुत बढ़ी हैं, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं आप लोग 11 नमबर का सही जवाब जो है यह आपका ए विकल्प ही उचित है हरियाणा में ही अप खाप पंचायते हैं जहाँ पर क्या आप देखते हैं अजीव अजीव तरीके के वहाँ के फरमान जारी होते हैं और वहाँ पर लड़कियों से संबंदित बहुत सारी चीज़े पावंदिया है 8-7-9 सेक्स रेशियो है आपके हरियाणा का, ठीक है सेक्स रेशियो जो है हरियाणा का, ये 8-7-9 है बहुत सारी प्रोग्राम लड़कियों से संबंदित वहाँ चलाए जा रहे है जागरुकता पहला ही जा रही है अगला प्रशन है स्वतंत भारत की पहली जणगर्णा कब हुई 1950 मे, 1951 मे, 1952 मे, 1954 मे स्वतंत भारत की पहली जणगर्णा अन्यामिका जी, 1950, अबरार जी, C, बारा भी, C, यूम जी भी बहुत बढ़ियाँ स्वतंत भारत की जो पहली जणगर्णा हुई थी ये जो है, 1950 में हुई थी जिसको लग विभाजन काल भी कहा जाता है 1951 चलिये, आगे बढ़ते हैं तेरा नमबर प्रेशन पर, तेरा नमबर प्रेशन कहे रहा है जंगर्णा 2011 का सुभंकर क्या था? अभी 2022-2023 तक तो पढ़ना ही पढ़ना है 11 वाली न सबसे अब बताना है 2011 का सुभंकर क्या था? मिसरा जी जब किसी के लिए आपका कोई खेल का आयोजन होता है तो उसके लिए एक बिसेश चिन बनाया जाता है चलिए तेरा नमबर प्रश्ण का जो सही जबाब है आपका ये आपका बी बिकल उचित है प्रगड़क सिछिका फिक है 2011 की जनगर्णा का ये है सुभंकर था अगला चोदा नमबर प्रश्ण का रहा है जनगर्णा 2011 के अनुसार भारत की कुल साचर्टा दर कित्ती थी 70 प्रिचसत, 80 प्रिचसत, 72 प्रिचसत, 73 प्रिचसत चलिए बताईए फड़ा फड़ सी जबाब सी जबाब बहुत बढ़ी हैं ए जबाब भी आ रहे हैं 2011 की अनुसार अगर हम बात करें कि भारत की कुल साचर्टा दर तो कुल साचर्टा दर आपकी एक तरीके से कितनी हो जाएगी ये 73 प्रिचसत रही जिसमें पुरुस की करीब माना जाता है आगे भी बहुत सारी चीजे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन में अगला प्रशनी इसमें 15 नंबर प्रशन है 15 नंबर प्रशन आप से बोला वर्स 2011 की अनुसार भारत में पुरुसों की जनसंख्या कितनी है 58.75 करोण 62.32 करोण C विकल कहरा 79.8 करोण चलिए इसका सही जबाब A आ रहा है B आ रहा है बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं चलिए इसका सही जबाब जो आपका है ये बेकल B ही सही है 62.32 करोण 32 करोण ठीक है ज्यादा उचित तो आपका 3-2 करोण यह बोलना ठीक है यह रही पर हम लोग आ चुके हैं किसे भारतिये पुरा तत्तु का जनक कहा जाता है अलेकजेंडर कनिंगम, जॉन मार्शल, मार्टिमर विलर, जेम्स प्रिंसेप किसे बोला जाता है बहुत सही B, A बहुत बढ़ियां A चलिए सभी के जबाब आ रहे हैं 16 नंबर का सही जबाब A भ जो ही भारत में भारतिये पुरा तत्तु का जनक कहा जाता है 17 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बोल लाए निमलेखित में से कौन सा स्थल घगर और उसकी सहाइग नदियों की घाटी में इस्थित है ठीक है घगर और उसकी सहाइग नदियों की घाटी में इस्थित है अ 17 नंबर जो प्रश्ण है इसका सही जबाब अगर देखें तो बनावली वह प्रदेश पढ़ता है जो घगर और सहाइग नदियों के बीच में पढ़ता है। गोपत ब्रामठ का संब्ध बहुत बढ़ी हाँ, C विकल्प बहुत बढ़ी हाँ, बहुत अच्छा जबाब सभी कहा रहा है। पेज पर कहीं पर भी जोड़के मलब ग्रूप में, इसकी पीडियों पूरी कठा करते रहना, पचास पचास की हर दिन पीडियों डाली जा रही है। अंत में तो हम देंगे ही 5000 की बना के, लेकिन अभी हर दिन पढ़ते रहोगे तो बहुत फाइदे मन रहेगा। अठारे नंबर प्रशन आपसे कह रहा है कि बुद्ध के उपदेश किस से संबंदित हैं। अचनर की सुधता वा पवितरता कैसे हो उन्होंने अपने उपदेशों में इसका जिक्र बहुत किया। अगला प्रशन आपकी स्क्रीन पर स्याद वाद किस से संबंदित हैं। उन्नीस नंबर का अगर सही हम जब आप देखें तो विकल बी है। जैन से स्याद वाद आपका संबंदित है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 20 नंबर आपका प्रशन है। आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है आपको। भागवत संब्रदाय में भक्ति के रूपों की कितनी संख्या है कितनी। 7, 8, 9, 10 जो भागवत संब्रदाय है इसमें भक्ति के कितने रूपों की चर्शा की गई है। अगर इसमें देखें भागवत जो आपका संब्रदाय है इसमें सारे लोग जानते हैं नौ रूपों की भक्ति के नौ रूपों की चर्शा की गई है। तो भागवत संब्रदाय आपको ध्यान रखना है ठीक 21 नंबर प्रशन आपसे कह रहा है कि अभिलेखिये साची से यह साबित होता है या प्रूफ होता है प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी अब कहां खोदी गई थी ये बताओ अंग में बंग में कलिंग में मगद में कौन सा जवाब इसका सही है कि अंग राजा के आदेश से बी बिकल्प बहुत अच्छा बहुत बढ़ी है आरती कटारिया जी बी बिकल्प बहुत अच्छा आमित जी रामनिवास जी डी बिकल्प देखिए 21 रंबर का जो सही जवाब है अग जो है नहर खोदी गई थी तो ये आपको ध्यान रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ट महापदनन्द याद रखिएगा ये नंदराजा कौन था महापदनन्द आगे बढ़ते हैं 22 नंबर जो है निमलेखित प्रमुक भारतिये नगरों में से कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर इस्ट में आपको देखना है हैदराबाद है भोपाल है लखनौ है या बैंगलोरू है अब ये मैपिंग वगएरा आपके दिमाग में बनी होगी तो जवाब देंगे बहुत बढ़ियां बी विकल बहुत अच्छे बहुत बढ़ियां बहुत सही है आगे बढ़ते हैं अगले प्राष्न की ओर अगला प्राष्न 23 आपकि उस्क्रीन पर सिवालिक स्रेणी का निरमाड रौ किससे सिवालिक स्रेणी का निरमाड रौ रौ किसी यूग में एक तरीके से यह यूग के नाम है योजोईक paleojoic, mesojoic, senojoic किस युग में सिवालिक स्रेणियों का निर्माड हुआ है B. विकल्ब, C. विकल्ब, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया A. विकल्ब, बहुत बढ़िया D. विकल्ब, चलिए इसका सही जबाब देखते हैं जो सिवालिक आपकी स्रेणिया है इन स्रेणियों का अगर हम जो है वो पूछें निर्माड देखें तो इनका निर्माड आपका Senojoic युग में हुआ है ठीक है और ये लगबग 5 से ले करके आपका 1.7 मिलियन वर्स पूर्ब का माना जाता है जो युग रहा ठीक है ये पूरा जबाप प्रितवी की उत्पतियों जो है विकास पढ़ना शुरू करेंगे ठीक है सबसे पहला जोगरफी का चैप्टर तो उनमें ये सारे युगों के बारे में बताया गया है 24 नंबर प्रशन आपके स्क्रीन पर है 24 नंबर प्रशन कहरा है धूबगड चोटी इस्थित है सत्पुड़ा रेंज में मैकाल रेंज में बिंध रेंज में इनमें से कोई ने UPPCS इस बार SM मैचिंग दिया था ना 4-5 अलग करके उसका जो है मैचिंग कराना था तो इसलिए उसी आधार पर थोड़ा question मैं सेलेक कर रहा हूँ ठीक है D vehicle बहुत बढ़ी हाँ B vehicle सभी के आ रहे है बहुत अच्छा बहुत बढ़ी हाँ सारे लोग जबाब दे रहे है देखे जो धूबगड़ा आपकी चोटी है न ये अगर देखा जाए कि कहां पर इस्थित है तो ये आपकी यहाँ पर सत्पूडा की सबसे उची चोटी है भी है ध्यान नखो सत्पूडा range की में ये है इस्थित और सत्पूडा की सबसे उची चोटी कौन सी है धूबगड़ है और इसकी अगर मैं जो है उचाई की बात करू तो इसकी उचाई लगभग तेरा सो पचास सेंटी मीटर के जो है वो सॉरी सेंटी मीटर नहीं मीटर के आसपास है समझ गए ना चलिए आगे बढ़ते हैं पचीस नंबर इस समय जोगरफी पर हम लोग चल ले हैं कुल्लू घाटी जिन परबत स्रेणी के बीच में आवस्तित A जबाब C जबाब बहुत बढ़ियां बहुत अच्छा A जबाब चलिए देखते हैं भाई कि कुल्लू घाटी बहुत मसूर घाटी है तो पचीस नंबर का सही जबाब जो है ये धोलाधर और पीर पंजाल की घाटी के बीच में इस्तित है ठीक है दोनों के मध्य में इस्त कह रहा है दीपो का समूह लक्ष दिउफ है अब क्या है विकल्ब से देखिए प्रवाल उत्पत्ति जो है प्रवाल भीति की उत्पत्ति है या जोला मुखिय उत्पत्ति है या मिर्दा नीचे पड़ है या फिर इनमें से कोई नहीं दीपो का समूह जो लक्ष दिउफ है यह किसका पेड़ाम है क्या प्रवाल भित्ती की उत्पत्ती है या फिर जोला मुखी उत्पत्ती है या मिर्दा नीचे पड़ है या इनमें से कोई विकल्ब महीं बहुत अच्छा सभी के जवाब आ रहे 26 नंबर का राइट आपसन आपका ए विकल्ब ही है ये प्रवाल उत्पत्ती का उधारन है एक तरीके से आगे बढ़ते हैं लक्षी दिवप में ठीक है बहुत सारे दिवप हैं आपके अलग-अलग पूरा का पूरा डिवाइड है तो बहुत अच्छा तो भारत की सबसे अगर पूरानी जवाब अगर देखें तो इसका बिकल्ब बी है आपका जारबा जो जवाधिक आदि जवाधिक आती है अब गोंड वगेरा हम लोग पढ़ते रहते हैं लेपचा गोंड ये सब लेकिन वास्तों में जारबा जवाधिक आपकी भारत की सरवाधिक आदि जवाधिक आती है अगला प्रशना 28 नंबर इसक्रीम पर बोला है कपिली जिसकी सहायक नदी है वह कौन सी है गंडक की है कि कोसी की की गंगा की की ब्रह्मपुत्र की चले बहुत बढ़िया जवाब आ रहे हैं डेवी कल्ब एवी कल्ब बह कौन सा एक नगर है मैं लिक राओ बताओ कामरूप एक नगर है वो इसी परिस्थिता बता दो कामरूप किसका पूराना नाम था यह से पहले उपीपीसियस में आभी चुका है ठीक है कामरूप नगर को ले करके प्रशन आये हैं आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन आपका 29 प्रशन आपकी स्क्रीन पर कह रहा है जब किसी जील की तली से उठकर वायू बुल बुला उपरी सते तक आएगा तो उसका आकार ठीक है क्या परिवर्तन बिज्ञान जगत में घुश चुके हम लोग बढ़ जाएगा घट जाएगा यह थावत बना रहेगा चप्टा होकर तस्तरी नुमा हो जाएगा प्रशन आ चुका है ठीक है ए विकल ठीक है आसाम बहुत अच्छा अमिज जी ए विकल पार आए जबाब सीम जी यह जबाब ए बहुत अच्छा देखते हैं जब किसी जील की तली से अगर बुल बुला उपर उठकर जो है उसकी सते तक आएगा ठीक है तो क्या होगा जैसे ही तली से नीचे की ओर क्या होने लगेगा दवाओ घटने लगेगा तो बुलबुले का जो आयतन है यह बढ़ जाएगा तो जो लोग ए विकल बता रहेते हैं बहुत अच्छा बिसुस्वाब स्चंगठन के अनुसार एक नगर के लिए सुरच डी नंबर बहुत बढ़ियां से हों जी चलिए इसका सही जबाब देखें जो आपका डवलु येचो है उसके मानक के नुसार एक नगर के लिए सुरचित ध्वन प्रदूशन का अस्तर जो है ठीक यह दूसरी तरीके से पूचा अच्छा एक तरीके से एक्जाम में आया थ दूसरे रूप में थोड़ा सा कन्वर्ट होके 45 डेस्विल है अगर मानलो कभी पूच ले कि एक स्वस्त मनुस के लिए कितनी डेस्वल आपकी सुरचित ध्वनी मानी जाती है तो 45 डेस्वल वहां तब भी जो है टिक करिएगा आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन आपका प जिस से ए वेकल बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं बहुत बढ़ियां 31 का जबाब देखते हैं इसका सही जबाब 31 का जो सही जबाब है ना इसमें जो ये स्याही छपाई में आती है मीथेन से मिलती ही वहिया मीथेन का आप घटन कराके इस स्याही को बन ठक है, ठीक है, यानि लॉंग के तेल में मेंली क्या होता है, मेंथाल, यूजे नाल, मिथे नाल, बेंजेल डी हाइड, चलिए बताइए इसका सही जबाब, C जबाब आ रहा है, बहुत बढ़ियां, रिचा जी, C जबाब, सोनु जी, C जबाब, B जबाब, अमिद जी, C अम प्रशन है, कहाँ पर आपके सहवाल का इस्तेमाल होता है, नील हरित, अभी इससे सम्बंदित, एक सवाल, UPPCS में था भी, ठीक है, C विकल, बहुत बढ़ियां, A विकल, चलिए, इसका सही जबाब, जो आपका होता है, धान की फसल में, ठीक है, नील हरित, सहवाल का इस्ते सहवाल किया जाता है, क्योंकि वहाँ पर नतरजन की आपूर्ती के लिए सबसे बेस्ट विकल्प आपका यही है, नतरजन की अगर आपूर्ती के लिए देखा जाए, तो जो यह नील हरित, सहवाल होती है, यह सबसे बेस्ट चीज है, ठीक है, देखो, खेतों में, धान के तो में पानी भरा जाता है, तो पूरी की पूरी काई जम जाती है, यहीं नील हरिक से एवाल होती है, आगे बढ़ते हैं, तो यह हमारी लिए फाइदे मन्द भी है, नुक्षान के अलामा, 34 नंबर है, 34 नंबर प्रश्ण कहे रहा है, निमलेखित में से कौन सा एक बिटामिन अगर मैं स्रोत की बात करूँ, तो इनमें से जो विकल दिया गया है, 34 नंबर में, यह 34 नंबर में सबसे बेस्ट विकलप आपका D है, आम में सबसे ज़्यादा बिटामिन पाया जाता है, साथ ही साथ, आम में बिटामिन, एक एलामा कौन सा बिटामिन होता है, एक तो 35 रंवर प्रसन है आपका ठीक है एकलोजी से एक तरीके से है पारितंतरों की घर्टी उत्पादक्त्त की क्रम्बें उनका निमलेखित में से कौन सा अंक्रम सही है सबसे ज़्यादा पारितंत की उत्पादक्त कहाँ महासागरों में फिर जील फिर घासस्थल फिर मैंगरोब फिर B विकल्ब कहा रहा है, मैंग्रोब, महासागर, घासस्तल, जील, C बोला मैंग्रोब, घासस्तल, जील, महासागर, D बोला महासागर, मैंग्रोब, जील, घासस्तल, कौन सा विकल्ब सही है, C विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ, प्रोड़क्टिविटी रहेगी फिर घास अस्तलों में होगी फिर जीलों में होती है फिर महासागरों में तो पाइर्ट एकोलोजी सिस्टम जो है होता है बहुत अच्छे तरीके से लेकिन उत्पादकता अगर देखी जाए तो वहाँ पर कहीं ना कहीं आपका जो है कम होता चला जाता है सबसे ज़्यादा जो मैंगरो फायरेश्ट पाई जाते है उनमें होता है ठीक एकोलोजी के अलग से मैं सेशन कराऊंगा ये मैं बता रहा हूँ कि अगर 2020 आप मिसन लेकर चले हो ना अगर प्रिलिम्स आपको क्वालिफाई करना है इस बार देख लीजिए एकोलोजी सेक्षन आपका बहुत महत्पूंड होता है ठीक है हमारी टीम के द्वारा जो लोग अभी परशेश की है ना टेस्ट बीयो वाला तो उसमें एकोलोजी का आपको एक बेस्ट माटेरियल दिया जाएगा साथ ही साथ मैं एकोलोजी के अलग से आपको क्वेशन आउंगा ठीक तो एकोलोजी बहुत ध्यान रखिएगा 36 नंबर प्रशन आपके स्क्रीन पर है 36 नंबर बोल ला है कार्बन क्रेडिट का द्रिष्ट कोंड इनमें से किस से सुरू हुआ ठीक है क्या वो क्योटो प्रोटोकाल के बाद आया या आर्थ सिखर संभेलन के बाद या मौन्ट्रियल प्रोटोकाल के बाद या फिर जी एट सिखर संभेलन के बाद किस के बाद आया था ठीक है ट्रिपल असी जूनियर असिस्टेंट वेकेंसी वही फरवरी के बाद मिल जाएगी आपको ठीक है सी बहुत अच्छा स्यूम जी सी जी टेंजी ये चलिए देखा जाए इसमें से ठीक तो क्वेटो प्रोटोकाल के बाद ही इसमें पूरा का पूरा दृष्टिकोंट सभी देशों का इस ओर आया था तो ए विकल्प वाले बेलकुल सही होते हैं बहुत अच्छा 37 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है 37 नंबर प्रश्ण आप से प्रश्ण राजि में है ए विकल्प सी विकल्प बहुत अच्छा ए विकल्प चलिए इसका सही जबाब देखते हैं ठीक है कौन सा है तो मावलिंग जो नेशनल पार्क आपका बना है ठीक यह आपका वहाँ पर अवडाचल प्रदेश में पढ़ता है तो मावलिंग नेशन का सरवाधिक महत्पूर्ण जो प्रदूसक होता है यह कौन सा होता है ठीक है यानि इंडोर मनलब घरों के अंदर भी आपका वाई प्रदूसन जो जाएगा वो इसके लिए सलफर डैक्साइड जिम्मेदाल या कार्बन डैक्साइड या नैट्रस जो है नैट्रोजन डैक् चलो बताओ भई फड़ाफट भी जवाब भी जवाब भी जवाब बहुत अच्छे आगर लोग तो जो है तुरंट जवाब दे रहे हैं 38 नमबर का जो सही जवाब इसमें है ठीक है अगर देखें इंडोर वाई प्रदूसन के लिए सबसे खतरनाक एक तरीके से महत्पूर प्रदूसक गैस देखें तो रेडान गैस होती है इस चीज को ध्यान रखेगा ठीक है इंडोर के लिए आउट्डूर नहीं ठीक आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण है 49 नमबर प्रश्ण है 49 नमबर प्रश्ण आपसे कह रहा है जल प्रदूसन निवारन तथा नियंतरन अधिनियम किस वर से लागू किया गया 1980 में 1974 में 1981 में या इन में से कोई नहीं ठीक है जल प्रदूसन जो है से संबंदित आपका अधिनियम जो आया था निवारन तथा नियंतरन अधिनियम ये कब आया A जबाब B जबाब बहुत बढ़िया चले इसका सही जबाब देखते इससे है केसर उत्पादन से अंडा उत्पादन से बास उत्पादन से या जूट उत्पादन से जो हरित सोना क्रांती रही B विकल्ब C विकल्ब बहुत अच्छा बहुत बढ़िया ठीक है C विकल्ब बहुत बढ़िया आमिजी C विकल्ब देखे इसका जो हरित सोना क्रांत का संबंध है न ये बास उत्पादन से इससे पहले ये दूसरी फॉम्बें बल्लब कन्वर्ट करके पूछा जा चुका है ये प्रशन आ चुका है आगे बढ़ते हैं 41 नंबर प्रशन है राष्टिये केला अनुसंधान केंद्र कहां पर इस्थित है चित्री कोयमबटूर चि जबाब जो है ये बिकल्फ है चित्री में अब जो है इस्थित है ये चित्री कहां पढ़ता है जानते निया वहाँ तमिलनाडू में चित्री जो है ये तमिलनाडू में पढ़ता है तमिलनाड का कहीं पर कोई जिला है साइद तो वहाँ पर राष्टिये केला अनुसंधान केंदर आपका इस्तित है अगला प्रशन एकॉनमी में हम लोग कूच चुके हैं ठीक है प्रशन पूरा दिख जाए उसके लिए मैं आपका जो माउट थोड़ा कर रहा हूं प्रशन बापका दिख रहा है कह रहा है मुद्रा इस्फिती की दर कम हो रही इसका ताजपर क्या है अगर मुद्रा इस्फिती घट रही है तो उसका मलब क्या है वस्तूओं की कीमतों में गिरावट हो रही या वस्तूओं की कीमतों के बढ़ने की गती कम हो रही है या वस्तूओं की कीमतों में यथावत ब्रिदी हो रही है कौन सा जवाब है मुद्रा इस्फिती बी विकल जो है ये कम हो रही है तो C विकल्ब जो लोग चुनने हैं वो एकदम सही हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं 43 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है और 43 नंबर प्रशन आप से कह रहा है भारत सरकार के द्वारा बी निवेस प्रक्रिया से अरजिधन कहा जाता है जो बी निवेस ए विकल्ब, C विकल्ब बहुत बढ़ियां चली A विकल्ब इसका सही जबाब देखते हैं 43 नंबर प्रशन का सही जबाब आपका C विकल्प है लोग लेखा में सारी की सारी जो सरकार के द्वारा बी निवेश से अरजित धन राष्टी होती है यह राष्टी निवेश कोस में पूरा का पूरा जो है जमा हो जाता है ठीक है और यह राष्टी निवेश कोस जो होता है इसकी गर्णा लोग लेखा में की जाती ह 44 नमबर प्रश्णाप की स्क्रीन पर ठीक है अगला प्रश्णाप से बोल ला है निमलिखित में से कौन सा एक मुद्रा इस्पीती तथा बेरोजगारी के बीच संबंध को दर्शाता है आपका लोफर वक्र फिलिप्स वक्र लारेंज वक्र मांग वक्र इस बार मुद्रा इस्पीत से उपीपीस से प्रेलिम साब लोगों ने दिया होगा ऐसे ही वक्र से संबंधित एक सवाल बहुत बढ़ी हाँ पूचा था ठीक है बी विकल, सी विकल बहुत अच्छा ए विकल, सी विकल, दी विकल बहुत बढ़ी हाँ इसका सही जवाब अगर 44 नंबर प्रश्ण का हम देखें तो 44 नंबर प्रश्ण का मुद्रा इस फिती ठीक है और बेरोजगारी के बीच जो संबंधर साता ही या फिलिप का वक्र है उन्होंने यह संबंध दिया था 45 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर बोल ला है डंकल मसौदा किस से संबंधित है आखिरी यह नाम जो है आया तो यह किस से रिलेटेड विश्व व्यापार संगठन से संबंधित है देशों के बीच परवाण संद करने से संबंधित है सुपर 301 से संबंधित है यह नसीली दुवाओं के व्यापार की जांस से संबंधित है तो आखिरी यह कब आया उस चीज के अगर बारे में देखें डंकल मसौदा A विकल, D विकल, बहुत अच्छा, बहुत बढ़ी हाँ C विकल, B विकल पा रहा है इसका सही जबाब अगर देखें डंकल मसौदा का तो यह डंकल मसौदा WTO से संबंधित है बेश्चो ब्यापार, शंगठन से संबंधित है समझ गे? क्योंकि WTO की जब अस्थापना होई थी तो आठ जो है इसके जो सदसी जितने जितने थे उनके बीच में आठ ब्यापार वस्तों को लेकर बातचीच चली थी ठीक? और वस दोरान जो है गैट के एक तरीके से महानी दे सकते ठीक? जिनका नाम था आर्थर डंकल आर्थर डंकल नाम था तो वो एक मसवधा या प्रस्ताव लेकर आए या बिल लेकर आए तो उसी बिल के नाम पर इस चीज को जो है डंकल मसवधा के नाम से जाना जाता है अगला प्रशन संबिधान से आपके प्रारंब हो चुका है संबिधान का पहला प्रशन आपके स्क्रीन पर भारत का संभिधान भारत के सुप्रेम कोड को केंदर और राजियों के बीच बिवादों का नेड़े किस छेतर के तहद लेने का अधिकार देता है अपीलिय ने अधिकार, वास्तविग ने अधिकार, शलाहकार ने अधिकार या रिट ने अधिकार बताईए सही जबाब कुन सा है डी बिकल्प है, बी बिकल्प है बहुत अच्छा, बहुत बड़ी हाँ, बहुत सुन्दर सभी के जबाब आ रहे हैं चली, अगर देखें, जो सुप्रेम कोर्ड का आखिर देखो, बहुत सारे अधिकार है सुप्रेम कोर्ड के अलग-अलग उसमें डिवाइड़ है पूरा का पूरा, जो केंदरोर राज के बीच में मान लीजे कोई विवाद है ठीक, तो इससे संबन्दित जो है, अगर फैसला लेगा उसके सुप्रेम कोर्ड में यह मामला जाएगा तो भारतिय संबिधान यह सुप्रेम कोर्ड को उसके जो है क्या कहते हैं, वास्तविक नय अधिकार के अंतरगत जो है यह एक तरीके से पावर देता है भारतिय संबिधान सुप्रेम कोर्ड को वास्तविक नय अधिकार की सक्ति के अंतरगत ये पावर देता कि वो केंदोर राजियों के बीच भीवात का नेड़ाय करें आगे बढ़ते हैं 47 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है 47 नंबर प्रश्ण कहे रहा कि लोग सभा की सरवाधिक अनुसूची जन्जादी को किस प्रदेश में आरफ्षित हैं यस्टी यानि सेडिल ट्राईज मद्रदेश में, राज़स्थान में, आंध प्रदेश में या गुझरात में सबसे जादा यस्टी की सीटे कहा पर हैं ए विकल पे विकल बहुत अच्छा बहुत बढ़ियां ए विकल पा रहा है जवाब देखते हैं भाई 47 नंबर प्रश्ण का जो सही जवाब है ये मध्य प्रदेश राजी है क्योंकि यहां पर यश्टी की जनसंक्या भी सबसे जादा है चलिए आगे बढ़ते हैं 48 नंबर प् अच्छा बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जवाब आ रहे हैं इसका अगर सही जवाब देखें अनुचेद 123 ठीक है तो अनुचेद 123 का जो सही जवाब है ये विकलप है राश्ट्पत के अध्यादेश ठीक है ये मैचिंग आई थे ना UPCS prelims में 19 वाले में मैचिंग में ये सवाल भी आपका सामिल था तो ये सब बहुत जरूरी है 48 के बाद 49 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है 49 नंबर प्रशन कहे रहा है कि सिच्छा का अधिकार जो अधिनियम था अब प्रशन आपको पूरा दिख रहा होगा सिच्छा का अधिकार अधिनियम 2009 में गरीबों को 25% मुफ्त सीटों का आदेश दिया गया है जिसमें भारत के निमलिखित इस्कूल है किसमें किसमें गरीबों के लिए 25% यानि एक 24 सीटे जो है गरीबों के लिए वहाँ पर कि किन आपके उसमें जो है एक तरीके से आरच्छित की गई है केवल सरकारी स्कूल में केवल प्राइबेटी स्कूल में सरकारी और प्राइबेटी स्कूल दोनों में सरकारी स्कूल अनुदानित स्कूल प्राइबेटी स्कूल या बिना अनुदानित प्राइबेटी स्कूल ज में मरीपुर में असम में त्रिपुरा में जो मतदान निगरानी प्रणाली थी यह सबसे पहले किस राजी में आई चली फड़ा फट जबाब दीजिए डी हो सकता चली कोई रही अभी सही जबाब तुम्हें बताऊंगा ही डी विकल्ब सरज जी सी विकल्ब हरविंदर सिंग जी विकल्ब बहुत बड़ी हैं चली आनी लोगों के भी देखते हैं चली बहुत अच्छा इसका सही अगर हम जब आप देखें मदान निगराली प्रणाली जो है ठीक है यह सबसे पहले आपका जो है यहां गोवा में लागू की गई थी तो जो लोग ए विकल्ब को चुन ने यह एकदम सही है तो आज के डेली प्रणा आपके 50 समाप्त हो रहे हैं प्राप्त कर सकते हैं देर ना करते हुए मैं सुरवात कर रहा हूँ आपके प्रशनों की आज की जो आपकी स्रिंकला है डेली 50 questions की ठीक है थोड़ा सा मैं जूम कर रहा हूँ ताकि आपको दिखने लगे उसके बाद मैं प्रशन सुरुवात कर रहा हूँ प्रशन बहुत अच्छे हैं आज वाले भी आपके पूरे के पूरे प्लास 6 है इस चीज़ को ध्यान रखेगा थोड़ा सा उन लोगों के लिए जो लोग अभी नए हमसे जुड़े हैं पहली बार आज हैं आज़ी चीज टेलीग्राम का हमारा चैनल जोइन कर लीजिए जो पीडिया फगेरा मिलती है या आपको डिसकसन कुछ और करना है तो आप यहां आ करके हम लोगों उसे बात कर सकते हैं हम लोग भी इसमें आपको मिलते रहेंगे अगली चीज यूटूब चैनल भाई सब्स मांचित्र जारी किया है आपके आप्शन इस प्रकार है नीती आयोग सुप्रेम कोड सिछा मंत्राले केन सरकार किसने अभी जारी किया फटाफट बहुत-बहुत स्वागत है चलिए वही गोड़ इबनिंग गोड़ इबनिंग अरती जी इसका सही जबाब फरस्ट नंबर कि जम्बू कास्मीर राजी के पुनर गठन के बाद भारत का नया मांचित्र जारी किया है आपके केन सरकार बिकल्ब डी सही है इसमें थोड़ा सा आपको यह जानकारी मनलब चाहिए नया मांचित्र में मानलो अगर UPPCS घुमा के पूछ रहा तो कहां से पूछेगा वो यह होगा कि जैसे जम्बू और कास्मीर में कुछ नए जिले सामिल हुए है इस चीज को ध्यान रखना है जम्बू और कास्मीर में यह जो आपके कुछ डेस्टिक सामिल हुए है उन चीजों को ध्यान रखना है क्यों क्योंकि अभी तीन जिले इससे पहले अलग-अलग होते थ उनमें खासकर आपका P.O.K. ठीक पाक आकूपाइट कास्मीर जो है दूसरी चीज आपका मीरपूर एक जिला है इसको भी जम्बू कास्मीर के एंग में और एक तीसरा आपका जिला है जिसको मुझाफराबाद के नाम से जानते हैं ठीक है मुझाफराबाद को भी इसमें साम मिल कर लिया गया है अगला प्रशन है प्रश सक्ख्या 2 प्रेंच सक्ख्या 2 आप से बोल लई है हाली में किसने MTNL और BSNL ठीक है MTNL और BSNL के बिले की सैध्धान्तिक मंजूरी दे दी है रामनात कोबिन ने या किंद्रिय मंत्री मंदल ने या सुप्रिम कोड ने या फिर मिलन को लेकर A विकल B विकल बहुत बढ़ियां सारी लोगों के जवाब आ रहे हैं चलिए इसका अगर राइट आप्सन देखें कि दो नंबर प्रशन का सही जवाब क्या है तो केंद्रिय मंत्री मंदल ने या चीज की थी यानि जो कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं या हमारी जो कैबिनेट है उसने इस चीज को बिलेको सैध्धान्तिंग बंजूरी दी थी बिएसनल घाटे में चल ला है तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है कि बिएसनल और एमटीनल अब एक चीजे होने को बाकी हैं मलब कुछी दिन में हो जाएंगी अगला प्रशन आपके सा चर्चित है जेन्यू या अजीज प्रेंजी इनवस्टी या फिर इग्नुव इनवस्टी किस इनवस्टी ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की है तीसरे नंबर प्रशन का सही जबाब बीविकल पार आए ठीक है बीविकल सी विकल पार आए देवराज जी बहुत-बहुत स् ठीक है इसमें ठोड़ा सा ध्यान क्या रखना है आपको कि जो अपना क्रिसी सेक्टर है ना भारत का अगर भारत के क्रिसी सेक्टर को देखें 2011-2012 से ले करके ठीक है और 2017-18 तक आप चले आओ तो इसमें भी कही ना कहीं आपको अंतर मिलेगा 2011-12 से ले करके 2017-18 तक हम आ जाएं तो इस दोरान भी क्रिसी में जो एक तरीके से रोजगार होता है वो भी घट गया है और भारत में तो 90 लाख नोकरिया घटी ही घटी है वो इन्वस्टी कौन है? ये इन्वस्टी है अजीज प्रेमजी इन्वस्टी और इसने जो है वो है मलब एक तरीके से साखा है उसका नाम था Center Up Sustainable Development एक तरीके से उसने ये रिपोर्ट दी है प्रश्ट संख्याचार आपकी स्क्रीन पर बहुत बढ़ियां प्रश्ट है ठीक है अंतरराष्ट ये है करेंट अफेर से समयम चल लें अमेरिका के ग्रेह मंत्राले ने अपने बेडे में सामिल ठीक है किस देश के नेरमें ड्रोन की उडान पर रोग लगा दी है IT से एक तरीके से है इन्फोर्मेशन जो टेक्नालोजी से प्रश्ण होते हैं उससे संबंदित है चाइना, जर्मनी, जापान, अमेरिका तो अमेरिका ने रोक लगा ये ग्रेह मंत्राले ने ठीक है ये भी हो सकता क्योंकि अमेरिका में क्या हो बहुत सारी कंपनिया है कौन सा इसका सही जबाब है ए जबाब ए जबाब बहुत बढ़ी है चाइना, सारे लोगों के ये जबाब आ रहा है देखते हैं इसका सही जबाब क्या है बिल्कुल सही जो लोग ये जबाब दे रहे है चाइना में आप इये समझाओ की चाइना की जो ये सक्टर है एक तरीक方面 से IT सक्टर चौछे नंबर प्रशन में एक चीज और जानना है कि पूरी दुनिया की अगर मैं बात करू तो 70% जो ये आपके ड्रोन बनते हैं ये आपके चाइना बे बनते हैं 70% ड्रोन चाइना बनाता है इसलिए पूरे बेस्ट में चाइना के ड्रोन इस्तेमाल होते हैं अमेरिका ने इस पर जो है ये कारोप लगाया था कि ये खुफिया जानकारी सारी वहाँ पर सेयर करता है इसलिए अमेरिका के ग्रे मंत्राले ने अपने बेडे में ये पहले सामिल था भी इसको निकाल दिया अगला प्रशन पांच नंबर स्क्रीन पर पांच नंबर प्रशन आपसे कह रहा है कि भारत और जर्मनी ने मिलकर कितने M.O.U. और संयुक्त गोश्रा पत्रों पर हस्ता चरकिये हैं आठ M.O.U. तेरा M.O.U. सत्रा M.O.U. पचीस M.O.U. भारत और जापान के बीच ये गोश्रा पत्र कुछ जारी हुए थे A. विकल्ब, B. विकल्ब, रिचार जी, A. विकल्ब, बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जबाब, B. आ रहे देवराज जी इसका अगर मैं सही बात करूँ आपसे कि भारत जर्मनी के बीच आपके कितने M.O.U. यानि मिमोरेंडम आप अंडेस्टेंडिंग के बीच में गोरकपुर के सम्भी पिस्तित 4-4 कंड कब हुआ? 4 फरवरी 1922, 10 अप्रेल 1922, 5 फरवरी 1921, 27 फरवरी 1922. सही जबाब 4-4 कौन सा है भाई? B. जबाब है, C. जबाब है, 4-4 B. विकल्ब, बहुत बढ़ियां, 17 C. विकल्ब, देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है आपका? चौरा कंड हुआ, इसमें एक पुलिस स्टेशन को जलाया गया था और लगभग 22-25 के बीच में पुलिस कर्मियों की संख्या रही, ठीक है, वो जिन्दा उसी थाने में जल गये था, इसके बाद गांधी जी ने अपना अंदोलन भी वापस ले लिया था, इस जो है कंड से है, वाराणशी में है, या फिर ब्रिंदावन में है, जो सतनता संग्राम 1857 का चला, महारानी लक्षमी वाई का योगदान बहुत बढ़ा रहा, तो C जबाब, B जबाब बहुत बढ़ी है, ए जबाब भी है, देखते हैं, सुनिल पांडे जी स्वागत है, साथ नंबर प्र 19 नंबर की बात है, और संथा आपका उस समय जो है, 1835, ठीक है, 19 नंबर 1835 की बात है, जब बेरांगना महारानी लक्षमी वाई का जन्म हुआ, बनारस में, आठ नंबर प्रश्ण, आपकी स्क्रीन पर, अखिल भारतिय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन कहा हुआ, ये अगर आठ नंबर प्रश्ण की मैं बात करूँ आपसे, कि आठ नंबर प्रश्ण का सही जबाब क्या है, अखिल भारतिय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन, तो आपको हमेशा दिमाग में ये बनाए रखना है, कि अखिल भारतिय किसान सभा का जो प्रथम अधिवेशन लखनोग की राजदानी उत्तर प्रदेस में हुआ था ठीक है लखनोग की राजदानी उत्तर प्रदेस में हुआ था ये प्रशन आ चुका है आगे बढ़ते हैं कांग्रेस के भीतर स्वाराज पार्टी का गठन किस स्थान पर किया गया था ठीक है स्वाराज पार्टी से समं अधिकतर आया करते हैं, ये pet questions होते हैं, आगरा में, इलाहबाद में, मेरट में, या फिर गोरकपुर में, कहां पर गठन हुआ स्वाराज पार्टी का, बी विकल बहुत बढ़ी हां, ठीक है, 8 का D, B, B, बहुत बढ़ी हां, 9 नमबर प्रशन का अगर हम सही जबाब देखें, ठीक है, कुछ लोग D, B, बहुत बढ़ी हां है, इसका सही जबाब जो है आपका, इलाहबाद, ठीक है, स्वाराज पार्टी का गठन, इलाहबाद में, अब आप क्या बोलोगे, बाबाजी ने नाम बदल दिया भाई, तो प्रयागराज, ठीक है, आब इसका नाम प्रयाग पुर में, उत्तर प्रदेश का प्रथम, जो है, मुक्त बिद्याले, कहां पर है, C जबाब, C जबाब बहुत बढ़ी हां, सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं, C जबाब, C, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, C जबाब, दस नंबर प्रशन का अगर सही जबाब देखें तो जो लोग, C जबाब चुनना है, एकदम सही है, उत्तर प्रदेश का प्रथम, मुक्त बिद्याले, यह आपके इलाहाबाद में इस्तित है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रशन की ओर, प्रशनक्या 11, जनसंक्या से संबंदित प्रशन, अब आपको मिलने लगे पहला प्रशन आप से कह रहा है, वर्श 2011 की अंटमि जनगर्णा की अंसार उत्तर प्रदेश में सबसे कम, जनसंक्या वाला जिला कौन सा? महोबा, बांदा, जहांसी, स्रावस्ती, जो जनगर्णा हुई, उसकी अंसार उत्तर प्रदेश का सबसे कम, राजी सियादो जी, ग संक्यावाला आपका जो जिला है यह महोबा जिला है यानि एब इकल्प चुनने वाले एक्दम सही है इसके बाद अगर देखें तो इसके बाद आपका आजाता है चितरकूٹ दूसरा नमबर आपका चितरकूट होगा चितरकूट के बाद मानलीजे देखिये पढ़ता है ललितपूर तो इसको आप ऐसे जो है क्रम में अरेंज कर सकते हैं यहाँ पल लिक दें अगर महोबा तो यह आपके पूरा का पूरा एक सीरीज बन जाएगी चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रेशन पर प्रेस्ट संख्या 12 आपके स्क्रीन पर 2011 के अनुसार उ 15 चलिए फड़ा फड़ जवाब दीजिए भाई डी विकल पा रहा है डी विकल पा रहा है कोई दिक्कर नहीं है देवराज जी बी विकल चलिए बहुत बढ़ियां अगर इसकी बात करें उत्तर प्रेशन में बाल जो है जन संख्या इसका अगर मैं प्रत्सत बात करूँ त ठीक है दस बरसों की एक दसक उसमें पूछ रहा है आवधी में सबसे अधिक जन संख्या ब्रिद्धिदर वाला कौन सा जिला है इलाहाबाद है गाजियाबाद है गौतम बुद्धनगर है या कानपुर है कौन सा इसमें से जिला है फड़ाफट जवाब नसीम एमद जी स् डेवी कलफ है इसमें देखिए तेरा नंबर का जो सही जवाब होगा न ये सही जवाब अगर देखें दसकी ब्रिद्धिदर जहां आपसे पूछी जाए दसकी ब्रिद्धिदर यानि आपका जो है दस वरसों के बीच में तो इसमें गौतम बुद्धनगर का अस्थान आत है महोबा का ललितपूर का शोन भद्र का चित्रकूड का जनसंख्या गर्नत तो यानि पॉपलेशन डेंसिटी कहां पर सबसे ज़्यादा कम है सी विकल्प डी विकल्प बी विकल्प बहुत बढ़ियां बहुत अच्छे सारे लोग चोदा नंबर का जो सही जवाब है ये बिकल्प बी जो लोग चुनने हैं ललितपूर वो एकदम सही होते हैं यहाँ पॉपलेशन डेंसिटी से सवाल है उपर कुछ और था ठीक है तो दोनों में अंतर होता है काफी ज़्यादा फार्क होता है ललितपूर है अच्छा इसका अगर मालीजे कि वो पूछले क्रम त सोनभदर के बाद पढ़ जाता है हमीरपूर और हमीरपूर के बाद यहाँ पर पढ़ता है महोबा किसमें जब हम बात करते हैं पापुलेशन डेंसिटी की जन संक्या घनत्तु की अगला प्रशन 15 नंबर स्क्रीन पर ठीक है अच्छा प्रशन है चलिए इसको देखे किसे जन संक्य की अध्यन का पिता कहा जाता है ठीक जन संक्य की अध्यन का पिता कौन है चलिए बताए वही काल मार्क्स नील एडगर टिम क्रेलवेल या फिर आरे भट कौन सा है चलिए कौन सा इसका जबाब है C विकल्प है चलिए बहुत अच्छा A जबाब बहुत बढ़िया सही जबाब 15 नंबर प्रश्ण का अगर हम सही जबाब देखें तो इसका सही जबाब जन सांकी की अध्यन का पिता काल मार्क्स को कहा जाता है अगले प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं प्रश्ण सक्ख्या 16 बहुत अच्छा प्रश्ण है ठीक है चलिए बताईए पॉलिटी आप लोगों का फेबरेट सब्जेक्ट होता है पॉलिटी की प्रश्णी स्टार्ट हो रहे संथानम समित की सिफारिशों पर निमलिखित कार्यालेओं में से कौन सा भारत में स्थापित किया गया केंद्रिय सतकर्ता आयोग केंद्रिय आर्थिक खोफिया वियूरो विदेश सी निवे समवर्धन बोर्ड खादी और ग्रामो दोग आयोग इनमें से कौन सा है ठीक है संथानम आयोग सी जबाब ए जबाब फरीन जी स्वागत है ए जबाब रोचक जी सी जबाब बहुत बढ़ी हाँ जो लोग सी विकल भी चुनने अनिलोगों के भी जबाब आ रहे हैं अगर इसका सही जबाब देखें संथानम समित ने जो रेकमेंडेशन दी सिफारिशें दी उन पर भारत में किंद्रिय सतकरता आयोग जो की अस्थापना की गई थी समझ गये और ये था सन मालीजे सन पूछले किंद्रिय सतकरता आयोग की अस्थापना कब होई तो 1964 की बात है जब जो है संथानम समित की जो है उस पर रेकमेंडेशन पर भारत में केंद्रिय सत्करता आयोग का गठन किया गया प्रशंख्या सत्रा आपकी स्क्रीन पर बोला है भारत में पांच छेत्रिये परिशदों की अस्थापना किस के तहत हुई भारत के संविधान अनुछे 263 क के तहट छेत्रिये परिशद अधिनियम के तहट राजी पुनर गठन अधिनियम 1956 के तहट या इन में से कोई नहीं कौन सा भीकल्ब सबसे राइट है सी सी बी भीकल्ब बहुत अच्छा बहुत बढ़ियां कोई दिक्कर नहीं सियोम जी जो है ध्यान रखी आठ वजे से अल इसके जो है अध्यचे से सवाल पूसता है तो इसका अध्यच हमेशा जो है ग्रह मंतरी आपका होता है ध्यान रखीएगा 18 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है कह रहा है भारत के संविधान के निमलिखित अनुछेदों में से शार्ब भावमिक बेयस्क मतादिकार जिसक सारे शल्ले इसे पहले वीडियोज पड़े हैं आप जाकर देख सकतें सीमजी ये जबाब बहुत बड़ी हैं ए जबाब इसका सही जबाब अगर देखें तो इसका जो सही जबाब आपका होगा प्रशन शक्या आपका एक तरीके से 18 ठीक ये अनुछेद आपका जो अगला बतो ये प्रशनी से पहले आ चुका यूपी त्पल असी का फेवरेट है ड़ैट किस देख की संसत का नाम है जापान की की फ्रांस का की स्पenh की जो है इतली की ड़ैट किस संसत का नाम है थारा ये जबाब बड़ी हैं जबाब वा भाई सबी को आ रहा है उनैस पर्मादेश है बंदी प्रत्यक्षिकरण है या निसेध है या अधिकार प्रिच्छा है कौन से रिट जारी होती है ए जबाब बढ़ी हाँ बी विकल पारा है देखे 20 नंबर का जो सही जबाब है अगर आपको गलत तरीके से हिरासत में लिया गया तो उसके लिए बंदी प् स्क्रीन पर प्रश्ण बोला निमलेखित मैसिक कि सस्थल से हड़ी के उपकरण इतिहास के प्रश्णों पर हम आ चुके हैं हड़ी के उपकरण कहां मिले भाई चोपनी मांडो से काकोरिया से मैदाहा से या फिर आपका सराय नाहर राय से हड़ी के उपकरण कहां से मिले हैं बहुत बढ़ियां, फरिंजी वी विकल्ब, सियोंगी सी, सी, बहुत बढ़ियां, सभी के जवाब आ रहें, 21 नंबर प्रश्ण का सही जवाब आपका, 21 ही है, वो, सी ही है, स्वारी, ठीक है, यहां से जो है, अब चुकि यह प्रश्ण इसलिए जरूरी होता है, यह जो आपक बोलते हैं इसको, अगर इसकी लोकेशन देखते हैं, मालो कहीं लोकेशन से आ गया, तो यह आपका यहां पढ़ता है, अपने यूपी का, जो एक जिला है, प्रताबगड, ज्याने न सभी को, तो प्रताबगड जिले में इस्थित है, तो उत्तर प्रदेश से भी है, और इ जबाब आ रहा है, चलिए इसका 22 नंबर का सही जबाब जो आपका होगा, बिकल्ब C होगा, भोपाल में यह इस्थित है, समझ गए ना, यह भोपाल में है, और अगर मालो यह भारत, पूछले भारत सरकार के किस मंत्राले के अधीन है, ठीक है, तो यह भारत सरकार के संस्क इन पर है, 23 नंबर आपसे बोल ला है, सिंदुगाटी के नियाशियों की सभेता को जानने का मूल स्रूत, वहाँ पाई गई क्या, मोहरे हैं, बरतन जेवार हतियार कताओजार हैं, वहाँ मिलने वाले मंदिर हैं, या उनकी लिपिया जो हमें मिली वो है, C विकल्प, C विक अगर देखें, सिंदुगाटी जिसको इंडस बैली सिवलाइजेशन ठीक है, बोलते हैं, अगर यहां के निवासियों की सभेता को जानना है, तो इसका जो मूल स्रूत है तरीके से, तो वहाँ पर जो मैं बरतन मिले, जेवर मिले, हतियार मिले, और जार मिले, इन सब से हम पता कर सकते हैं, कि हाँ ये कितने पहले की थी, इनकी एक तरीके से, जैसे बरतन मिला, तो इनकी कल्चर के बारे में पता चलने लगता है, जेवर मिला, ये भी कल्चर से जुड़ा है, हतियार मिला, तो कही न कही इनका सामाजी खंताना बना जानने लगते, खाने पीने से स अजार मिलने लगे तो उनका इस्तेमाल कहां का होता था ठीक है सुई धागा मिल गया या मोहरे बनाने वाले मिली ये सब चीजे 24 नंबर प्रशना आपके सामने समुद्री ब्यापार के शंदर्ब में कारताज बेवस था ठीक है जिसको कार्टेज भी बोलते हैं काउपियों क इसके द्वारा किया जाता था डचों के द्वारा फ्रांसीसियों के द्वारा अंग्रेजों के द्वारा या पुर्तगालियों के द्वारा ठीक है 23 जवाब A बहुत बढ़ियां सुनेल जी बहुत अच्छा B विकल पा रहा है UP का छोरा A विकल बहुत अच्छा इसका सही ज पूर्टगालियों ने एक तरीके से क्या? क्या है? लाइसइंस इसको बोल सकते हैं. पूर्टगाली एक लाइसेंस जारी करते थे. उस लाइसेंस को इन्होंने कारताज बेहस्था नाम दी थी. अगर मानलो की जब अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने क्या शुरू किया? ठ ठीक है नेवी सर्ट इनोंने चलाया यह ब्यापारी के एक तरीके से लाइसंस का नाम है चाहे करताज वे उस्ता है चाहे नेवी सर्ट आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर क्योंकि समुद्र पूरी पूरी तरीके से पहले फ्रांसीसियों के साब उसमें था हात में फिर अंग्रेजों से हार ने लगे आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की ओर निम्न में से किस हडपा काली नस्तल से हल का टेरो कोटा प्राप्त हुआ है धौला वीरा से बनावली से काली बंगा से लोथल से वा कौन सा अस्तल है जहां से हमें मिला है चलिए फटा-फट इसका जबाब दीजे हां क्वेशन हमेसा अच्छे रहते हैं रोचक जी हर दिन आईए ये लगातार सीरी चलेगी वीजे जी ए विकल्ब सी विकल्ब बहुत बढ़ियां इसका सही जबाब अगर देखें 25 नंबर प्रश्ण का 25 नंबर प्रश्ण का सही जबाब भी है बनावली से हल का टेरा कोटा जो है प्राप्त हुआ है समझ गए और बनावली कहां पर पढ़ता है ये हरियाणा में इस्थित अस्थल है ठीक है हरियाणा में पढ़ता है बनावली और हरियाणा का अगर मैं जिले की बात करू तो जिले का नाम है फतेहाबाद हरियाणा का एक जिला है इसका नाम है फतेहाबाद वहाँ से हमें वहाँ पर उस जिले में एक अस्थल मिला बनावली और बनावली से हल मिला टेरा कूटा का ठीक है और वो हडपा काली नस्थल से संबंदित है 26 नंबर प्रश्ट आपकी स्क्रीम पर अफगानिस्तान का हेलमत प्रांथ भुगोल किसकी खेती के लिए प्रशिद है क्या तमबाकू के क्या अफिम के क्या गेहू के क्या कपास के ठीक है बहुत बी जवाब ए जवाब बहुत बढ़िया बहुत अच्छा अफगानिस्तान बी जवाब आ रहा है भी बहुत बढ़ दियाँ इसका अगर सही जब आब देखें ये प्रश्न भाई बार बार आया है, रेपीटेड है अफगानिस्तान का जो ये हेलमद प्रांथ है ना, ये अफिम की खेती के लिए जाना जाता है, फाकिस्तान जो है, फाकिस्तान मुँशन निकल ला, अफगान अफ़ीम के उत्पादन में कितने परशंट योगदान है अफगानिस्तान का तो 75% अफ़ीम अफगानिस्तान में उगाई जाती पूर्य बेस्ट की आगे है 27 नमबर प्रशन ठीक है बढ़ियां प्रशन है कनाड़ा और ग्रीनलेंड अलग होते हैं बैफिन की खाड़ी द्व फंडी की खाड़ी द्वारा या इनमें से वो खाड़ी नहीं है कोई और है आराम से अनुजी ठीक है भाई जो है धीरे-धीरे हम चलेंगे बी जबाब 25 का विकल्ब डी आ रहा है बी जबाब चलिए फटा-फट बताईए सारे लोग बी जबाब हर्शन बहुत बढ़ियां और ग्रीनलेंड यन दोनों के बीच में एक आपकी खाड़ी पड़ती है ठीक है उस खाड़ी का अगर नाम देखें तो यह उसका नाम बैफिन की खाड़ी ही है ठीक है बैफिन की खाड़ी द्वारा ये दोनों आपस में अलग होते है 27 नमबर का सही जबाब आपका विकल ए होता है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर प्रश्ण पर 28 आपकी स्क्रीन पर 28 नमबर प्रश्ण कह रहा है निमलिखी जन जाती हों मैं कौन बहुपती विवाह की प्रथा को माननेता देता कायर लोढा मुंडा तोडा कौन सी जन चाहती है जिनमें बहुपती ठीक ब 28 नमबर प्रश्ण कह तो अपने यहां जो है टोडा जो जन जाती है न हाट इसमें जो है क्या है बहुपती बिवाह ठीक बौपती तो जानते हैं न कि एक विकती बहुत तो उसमें बड़ा वाला वीवा कर लिया तो उसकी जो पतनी होगी बड़े वाले की वो बाकी जो तीन उसके भाई हैं उन सभी की पतनी हो जाती है यह तोड़ा जंग जात में अभी चलता है ठीक है महाभारत वाला जो कुंती जी ने असरबात दिया था वैसे ही है 29 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है बोला भारतिय प्राइदीब की सबसे उची चोटी कौन सी है उटकमंड दूसरा बोला अन्नाई मोदी तीसरा बोला दुद्दा बेटा चोथा बोला है महा बलेश्वर ये तो गलत नहीं होना चाहिए आप सभी के ए जबाब बी जबाब आरती जी बहुत बढ़िया जबाब आ रहे हैं रिचा जी बी जबाब बी जबाब बहुत अच्छा 29 नमबर प्रशन का अगर सही जबाब देखें भारतिय प्राइदीब की ठीक है बारतिय प्राइदीब ये बला दिमाग में बन जाता है फटाक से इस जो है आपकी लगभग अगर इसकी उचाई की मैं बात करूँ आपकी तो ये पढ़ती है 2695 मेटर के अप्रॉक्स में ठीक है अनाई मोधी पढ़ती है चलिए आगे बढ़ते हैं तीश नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर प्रश्ण इस प्रकार निमलेखित में से कौन एक क प्रश्णा नदी की सहायक नदी नहीं है ठीक है ध्यान देना भीमा डान तेल तुंग भद्रा कौन सी नहीं है अरे भाई यूपी का शोरा लगातार डेली बने रही है प्रश्ण बहुत अच्छे इसमें सामिल होंगे हर दिन सी जबाब सालनी जी सी जबाब बहुत बढ़ियां रामनिवास जी ए जबाब चलिए इसका सही जबाब दिखते हैं देगे तीस नंबर का प्रश्ण जो है इसका जब आप सीज इन लोगों ने चुना है ये बहुत अच्छा है ठीक है ये तेल नदी जो है ये कृष्णा नदी की सहाइग नदी नहीं है ठीक है तेल नदी कृष्णा नदी की सहाइग नदी है अगर कृष्णा नदी की सहाइग दूसरी जो पढ़ती है यह यरला है ठीक है पीडियम मिल जाएगे उसमें और डिस्क्रिप्टि में मैं लिख दिया हूँ डीना पढ़ती है डीना के बाद एक पढ़ती है वरड़ा ठीक यह सब इसकी सहाइग नदिया है और उसके बाद पंच गंगा पढ़ती है यह सब इसक अगला है 31 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीम पर प्रश्ण कहरा है निमलेखित में से किस शकरी पट्टी को डेविल्स नेक बोला जाता करा पट्टी पनामा पट्टी करेलियन पट्टी या फिर कोरिंथ पट्टी चलिए बताइए कौन सा है बेस्वितिहास से है पीडियफ हा को मिलता रहेगा बी बिकल्प है 30 का बी जवाब आ रहा है 31 नंबर प्रश्ण का अगर सही जवाब देखें तो 31 नंबर प्रश्ण का सही जवाब जो आपका है ये बिकल्प आपका ए है जो ये करा पट्टी है ये सक्री पट्टी है इसी को डेविल्स नेक बोला जाता है क् मलय प्राइदीप आपका पढ़ता है ना मलय प्राइदीप ठीक इस प्राइदीप को कहां से ये जोडती है ये मुख्य एसिया से जोडती है इसलिए इसको devil's neck बोला जाता है ठीक है मुख्य एसिया से जोडती है मानलो question घुमा दे UPPCS तो उसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि मलय प्राइदीप और मुख्य एसिया के 20 जो सक्री पट्टी है उसका नाम करा पट्टी है ठीक है आगे बढ़ते हैं 32 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर निमलिकित में से कौन mutual funds को बेनेमित करता है economy के प्रशनों पर आ चुके RBI, CB, SBI इन में से कोई नहीं कौन सा है बाई जो फटा फट कर रहा है क्वेशन नहीं देख रहे हैं चलिए बाई कर रहे हैं जो मोरा है आप तो देख रहे होंगे निमलिकित में से कौन mutual funds को बेनेमित करता है यानि इसका सही जबाब अगर 32 नंबर का सही जबाब देखें तो 32 नंबर का सही जबाब विकल भी है से भी mutual funds को आपका बेनेमित करता है ठीक है इसका सही हिंदी में नाम देखें तो भारत ये प्रतिभूत योम बिनमे बोर्ड इसका नाम है समझ गए अस्थापना कब होई थी 1992 12 अप्रिल ध्यान रखेगा सेभी की अस्थापना पूछ लेता है वंडे आपके एक्जाम में आगे पढ़ते अगले प्रशनों पर अगला प्रशनों 33 नंबर आपकी स्क्रीन पर हवाला लेन दिन नाम तो सुना होगा हवाला लेन दिन भारत में किस अधिनियम के अंतरगत बंध है ठीक है फेर अधिनियम लाए गया इसको रोकने के लिए या फेमा या फिर या फजल्शर जिसको आप बोलते हैं कौन सा अधिनियम के इसको रोके हम Championship C जबाब A जबाब बहुत बढ़िया अनि लोग भी जबाब दे रहे हैं सही है कोई देखकर नहीं C जबाब आ रहा है चलिए इसका सही अधनियम अगर देखते हैं हवाला अधनियम को रोकने के लिए कौन साल एक तरीके से अधनियम लाया गया तो वो अधनियम है अपने यहां FEMA समझ गये ना FEMA जो है इसका पूरा नाम अगर देखे तो यह इसका पूरा नाम पड़ता है Foreign Currency Management Act ठीक है FEMA का पूरा नाम है Foreign Currency Management Act और यह जो है एक तरीके से 1999 में इसका गठन हुआ था 1999 में यह FEMA जो है अधनियमित हुआ था ऐसा बोल सकते 33 के बाद 34 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर प्रशन ही स्प्रकार है बीज फसल भीमा योजना किस वित्तिय वर्स में सुरू की गई थी 1999 जो है आपका 2000 या 2000 से 2001 या 2001 से 2002 या 2002 से 2003 के बीज ठीक है चलिए बहुत बढ़िया चलिए बीविकल बीविकल बहुत अच्छा 34 का जो सही अपसन है आपका ये जवाब है 1999 से 2000 के बीच में ये फसल भीमा योजना आई थी ये आज चुका है प्रशनी इसलिए मैंने इसको डाला है ठीक है पर बिवल राष्टिय उत्पाद या फिर बाजार कीमत पर निवल घरेलू उत्पाद या फिर उत्पादन लागत पर निवल जो है घरेलू उत्पाद कौन सा जवाब सही है 34 नमबर B जबाब 35 नमबर प्रशन पर है हम लोग इस पर जो यहां पर निवल होना चाहिए निवल राष्टिय उत्पाद होता है वो इस पर यह राष्टिय आय कहलाती है अगले प्रशन बिज्ञान जगत हम लोग पहुंच चुके फिर अगला प्रशन है पाइरो हीलियो मीटर का प्रियोग अगले प्रशन की और बढ़ते है प्रशन संख्या 37 आपकी स्क्रीन पर 37 नमबर प्रशन आपसे बोल ला है मतने के पशाथ क्रीम का दूद से प्रिथक हो जाने का कारण क्या है क्या गृत्तक गर्शन बल है या ससंजग बल है या पिर आपके इंद्रिय बल है या इन में से कोई नहीं समझ में आ रहा है कोई और है ठीक है, कोई दिक्कार नहीं है, लगातार प्रेक्टिस में रही है, क्वेशन सब सही होंगे, इनकी पीडियाप आपको बाद में पढ़नी है, ठीक है, ये लगातार जो है 5000 प्रशनी कटे हो जाएंगे, फिर कोई एक्जाम दो, भागे नहीं जाएगा इसे, C जबाब, C जब करना है, अगला प्रशन 38 नंबर कहे रहा है, संचारण के उदाहरण है, कौन गोंसा, ठीक है, सिल्वर पर काले रंग की परत बनाना, तामबे पर हरे रंग की परत बनना, ठीक है, या फिर लोहे पर भूरे रंग की परत बनना, या उपेक तीनो, कौन सा है संचारण का जो ह आगे बढ़ते हैं इसका सही जबाब जो 38 नमबर प्रश्ण का है 38 नमबर प्रश्ण का डी विकल्प ही राइट है जो लोग बोल ले हैं बहुत अच्छा 38 के बाद 49 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर प्रश्ण बहुत बार आ चुका है जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रश्ण क्या है एक प्रश्ण 5 प्रश्ण 0 प्रश्ण इन में से कोई नहीं कुछ और प्रश्ण है C विकल्ब D विकल्ब बहुत अच्छा कोरिजन ठीक है चलिए बताईए भाई जर्मन सी विकल्ब पार आ रहा है C विकल्ब चलिए इसका देखते हैं C विकल्ब जादा लोग दे रहे तो जर्मन सिल्वर नाम तो सिल्वर है लेकिन इसमें चांदी 0 परश्ण होती है फिकल्ब जयाए वह दोता है उसके बाद आपका जस्ता आता है जस्ता इसमें होता है 35 और उसके बाद आपका पच्ता है निकल्ब निकल्ब बाकी बचल्ब चंटेज ये ले जाता है हो जाता है 35% तो तीन से मिल कर ये आपका जर्मन जो है सिल्वर का निर्माड होता है अगले प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं प्रश्ण चालिस कह रहा है वन्नी जीव संडरच्छन के छेत्र में अदम बे संडरच्छन में कोई चल ला है डी जबाब चलिए बहुत बढ़िया ठीक है बहुत अच्छे सारे लोगों के जबाब सी आ रहे हैं इसका सही जबाब देखते हैं कि वन्नी जीव संडरच्छन अगर कोई है उसमें अदम में साहस किसी व्यक्तिने दिखाया वन्नी जीव को बचाया सब कुछ किया अस्ट्रेलिया की हाला देख रहे हैं इस समय तो उसके लिए अपने अमरिता देवी बिशनोई पुरसकार दिया जाता है चालिस नमबर प्रशन का सही जबाब विकल C प्रशक्या 41 आपकी स्क्रेन पर 41 नमबर प्रशन आपसे बोल ला है मानो सरीर में बिटामिन ये भंडारित होता है यकिर्थ में तौचा में फुस्फुस में ब्रेक में ये प्रशन इससे पहले आ चुका है C जबाब A जबाब बहुत बढ़ी हाँ C जबाब आ रहा है मानो सरीर में अगर बिटामिन ये की बात करें कि कहां पर भंडारित होता है तो बिटामिन ये अपने ये जो है मानो सरीर में ये किर्थ में भंडारित होता है A जबाब आपको जो है सही बताना है आगे बढ़ते हैं प्रशक्ष्ख्या 42 आपके स्क्रीन पर निवलेखित रोगों में कौन टाइगर मच्छरों द्वारा संचालिद नहीं होता पीजवर, डेंगू, चिकन गुनिया, जापानी इंसे फ्लाइटिस कौन सा है टाइगर मच्छर पहली बार नाम आ रहा है, चलिए ए जवाब आ रहा है, सिवम जी, बहुत अच्छे 42 नमबर जवाब, हाँ, सही बात है भाई, बहुत अच्छा हुआ, वहाँ पर बरसात हुई 42 नमबर का सही जवाब, अगर हम देखें, तो एकदम राइट है, डे विकल पी आपका बहुत अच्छा, टाइगर जो आपका, एक जो आप एंडीज मच्छरों के बारे में सुने है ना, इनी को टाइगर मच्छर के नाम से जाना जाता है आगे बढ़ते हैं, 43 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर, प्रश्ण कहरा है, म्रण पटिका पर उतक्रीन, सींगी युक्त जो है, देवता की क्रित कहां से राप्त हुई बनावली से, काली बंगा से, लोथल से, सुर्ट कोटदा से, कहां पर, एक मिट्टी का ऐसे मिला है फीगर, उस पर जो है, सींगी देवता की क्रिती मिली है ये किस अस्तल से मिली है, सी जबाब है, सी जबाब है सभी का, ए जबाब भी है, चलिए देखते हैं, इसका सही जबाब 43 नमपर प्रश्ण का जो है, ये जबाब आपका बी है, काली बंगा से मिली है, ठीक है, एक पूरा ऐसे फीगर मिला है, जैसे हम लोग पत्थर की मूर ये बनी होती है, उस पर उतक्रेंड किया जाता, तो वो सेंगित देवता मिले हैं, अडपा काली बंगा से मिला है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्ण की और, अगला प्रश्ण आपका जो है, 44 नमपर स्क्रेंड पर, ठीक है, 44 नमपर प्रश्ण आपसे ये बोला है, कि जो मलाजखंड है, ये एक छेतर है भहिया, एक अस्थान है, किस खनी जोतपादन से संबन्दित है, लिगनाइट, तामबा, हीरा, लौ एस, मलाजखंड एक जगे का नाम है, यहाँ पर कौन सा खनी जोतपादित होता है, ठीक है, बी आरो का शलेबस या बी भी कलफी है, तामबा जो है, इस खनी जो उतपादन से जोड़ा है, मलाजखंड चेतर, अगर बात करें, ये कहाँ परता है भाई, तो ये आपका कहाँ यमपी में, ठीक है, यमपी में परता है, और यमपी का खासकर ये जानते होंगे ना, बालगाट, नाम सुना होगा, य आलगाट में ये मलाजखंड परता है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रस्ट पर, प्रसंख्या 45, स्क्रीन पर, यनी से आसे क्या है, नेशनल इंक्वारी एक्ट, नेशनल इन्वार्मेंट, अथारिटी, सी बोलाइ, नेशनल एग्जामिनेशन एजेंसी, डी बोलाइ, 45 नमबर, ठीक है, तो 45 नमबर का सही जबाब आपका, बी बिकल्फ होगा, ठीक है, नेशनल इन्वार्मेंट, अथारिटी, इसका पूरा नाम होता है, यनी ये, नेशनल इन्वार्मेंट, आपकी स्क्रीन पर, प्रशन आपसे बोला आ है, हरिद विकास, जिसको ग्रीन जबाब आ रहा है, बीयो का स्लेवस जो है, बीयो के प्रिपरेशन के बारे में एक टेस्ट का पीडिया पूरा पड़ा है, आलोग सर नहीं एक स्टेटजी बताई उसमें उन्होंने डिसकस किया है, चैनल के वीडियो में जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर पूरा डिसकस है, ब Green Development पुस्तक है इसको W.M. Adams ने लिखा है Question No. 47 आपकी स्क्रीन पर Ecology से संबंदित प्रस्ट पारिष्ट की तंत्र की शंकल्पना को प्रस्तावित किया था किसने इस concept को दिया था G. Teller ने, E. फिर हंटी गंटर ने या फिर D.R. Studard ने या टॉंसले ने, कौन सा वो व्यक्ति था जिसने इस तंत्र को A. जवाब असुक सर्मा जी B. जवाब बहुत बढ़िया D. जवाब मोनिका जी देगे, पारिष्ट की जो तंत्र Ecology आपका सिस्टम पाया जाता है टॉंसले ने इसके बारे में इस संकल्पना को प्रस्तावित किया था अगला प्रश्णा आपकी स्क्रीन पर 48 नमपर प्रश्णा ये बोला आप से जियू भार का पिरामिड ठीक है, किस पारिष्ट की तंत्र में उलट जाता है, ये प्रश्णी इस बार जो है PCS ने इससे related question पूचा था जो लोग 19 PCS दिये हैं, उन्हें ध्यान होगा 1, तालाब, घासी अस्थल सुसकस्थल, ठीक है कौन सा इसका सही जबाब है, किसमें उलट जाता है, A and D Okay, CMG देखते हैं, कौन सा इसका सही जबाब है, ठीक है 48 नंबर का जबाब A, R आए चलिए देखते हैं, 48 नंबर का सही जबाब अगर हम देखें, तो इसका जीव भार का जो पिरामिड होता है ये जब तालाब में आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको उल्टा मिलेगा इसलिए इस सीज को ध्यान रखना है इस बार मैचिंग से को लाजी बहुत अच्छे क्वेशन आये थे UPPCS में, तो बीयो के लिए जो लोग तयार हो रहे हैं, ठीक है, इस सीरीज को मनाया जाता है, 15 सितंबर 16 सितंबर, 17 सितंबर 5 अक्टूबर, ओ जोन सनरच्छण दीवस, किस दिन आता है सभी को ध्यान होगा, ठीक है, B विकल बहुत अच्छा, सालनी जी, B विकल चलिए 49 नंबर अलगा जी का जबाब B है, बिजे जी जबाब दे रहा है, इसका सही जबाब अगर देखें, ओ जोन सनरच्छण दीवस ये 16 सितंबर, यानि बिकल B होता है, राइट जिन लोगे ने चुना है, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया परफार्मेंस, प्रस्ट सख्या 50, सीरीज का अंतिम बिकल बहुत अच्छा, क्वेशन आउट, कोई दिखकर नहीं सी ओम जी फरीन जी, 49B, अलका जी, ए जबाब, बिजय यादो जी चलिए, नीरज जी, रोचक जी चलिए, नसीम जी, ए जबाब, सरज जी, सी जबाब बहुत बढ़ी हैं, इसका सही आपसन जो होगा 50 नमबर प्रश्ण का, ये सही जबाब आपका हैदराबाद है ठीक है, तो समझ गए, 50 की स्रिंखला होती है पूरी, ठीक है, आ रहे हैं, तो कमेंट करते रहेगा नहीं आ रहे हैं, तो ध्यान से देखेगा आखिर इसका सही जबाब क्या है, ठीक है, कोई दिक्कर नहीं लेना है कि हमें नहीं आ रहा है, तो कोई आपको थोड़ा सा वो सोचना है पहला प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर निमने में से किस अंतरिच एजनसी ने रोबोट्स के लिए इस्पेस में होटल बनाने का फैसला किया है इसा, इस्रो, नासा, डियारडियो कौन सी वो इस्पेस कंपनी है जिसने अभी जो है वहाँ पर इस्पेस में जो है सारी चीजें यूपीपी बहुत जल्दार आ रहा है इसका जबाब सी आ रहा है प्रतिक जी बहुत-बहुत स्वागत है सी जबाब, निरत जी इस्पेस में रोबोट्स के लिए होटल बनाने का एक फैसला किया है समझ गए? देखो अंतरिश में एक ये अपना टूल इस्टाज भेजेगी जिसका नाम है RTTS उसके साथ एक इस्पेस होटल आपका भेजेगी रोबोट्स के लिए खास कर अगला जो है प्रशन संख्या 2 आपकी स्क्रीन पर प्रशन ये बोला है आनलाइन वीडियो स्ट्रीमिंग कमपनी है आपकी नेट्फिलिक्स के सारे सो आप लोग देखते हैं न भारत में कंटेंट पर कितने करोड रुपे निवेस करने की इसने घोस्रा की है एक हजार करोड रुपे, दो हजार करोड रुपे, तीन सो करोड रुपे, पाँच हजार करोड रुपे कितने रुपे निवेस करने जा रही है आपकी C जबाब आ रहा है, फरीन जी बहुत-बहुत स्वागत है, ठीक है, राम जी, तियादो जी, C जबाब, नीरज जी, डी विकल, इसका सही जबाब जो आपका दूसरा नमबर प्रशन है, जो Netflix है, भारत में आपके तीन सु, एक तरीके से ये, तीन हजार होना चाहिए, तीन हज सिरोमड अकाली दल की अस्थापना दीवस पर सुखवरी सिंग बादल को कौन सी सियत का अध्यच चुना गया, पहली सियत, दूसरी, तीसरी या चौती, ठीक है, कौन सी सियत का, इसमें, साफ नहीं देख रहा है, थोड़ा नेटवक की प्रॉलम होगी, C विकल पा रहा है, एविकल पा रहा है, रोचक जी, चलिए बहुत बड़ी हाँ, थोड़ा सा भी जोम करूँगा, तो और क्लियर हो जाएंगे चीज़ें, सिरोमड जो अकाली दल है, इसकी अस्थापना दीवस सभी रहा, उस पर सुखवरी सिंग बादल जी को, ठीक है, अगर इसकी बात करें कि किस सियत का प्रमौख बनाया गया, तो इस बार, इनको तीसरी सियत का प्रमौख बनाया गया है, समझ गए, क्योंकि इससे पहले थोड़ी सी चीज़े, और यह जानकारी आपको याद रखनी है, इससे पहले भी इनकी, जब जो है, सुखवरी सिंग बादल की निरुती प्रसंख्या चार आपसे कह रहा है, आप दिख रहा होगा आपको एकदम क्लियर, बिटेन में आम चुनाओं में 127 सालों में, ठीक है, 127 सालों में सबसे ज़्यादा कितने भारतिय मोल के लोग सांसत बने हैं, करिंड का प्रश्ण है, 7 लोग, 10 लोग, 12 लोग, 15 लोग, कितने भ भारतिय अभी हाली में बिटेन के चुनाओं में जीते हैं, ठीक है, बहुत छोटा दिख रहा है दिलीब जी, अब तो आपका जूम हो चुका है, C जबाब, A जबाब आ रहा है, A जबाब आ रहा है, मुनकजी, फड़ा फट जबाब दीजिए, स्वागत है सभी का A बिटेन में अभी जब चुनाओं हुआ आपका जो है, ठीक है, तो इसमें इस बार अगर देखें, तो 15 भारतिये, 15 भारतिये मूल के बेक्ती इसमें सांसर चुने गए हैं, कहां पर बिटेन में, अच्छा एक क्वेस्चन यहां से क्या पूछता है, अगर इतिहास में पू अगर इतिहास से जोड़ दो तो यह प्रशन बन जाएगा, और अगर करेंट से जोड़ दो तो यह प्रशन, दोनों को एक साथ देदो तो UPPCA समझ सकते हो, ठीक है, कैसे प्रशन बना रही, इस बार देखा होगा आपने, अगला प्रशन संख्या 5 आपकी स्क्रीन पर, इना खान है या दीपिका पादकूर है, ठीक है, एक मैकजीन है आपकी इस्टेर्ण आई, जो लंदन से प्रकासित होती है, इसने एसिया की सबसे सेक्सी हिरोईन का दरजा किसको दिया, कौन है वो लेडी आखिर, गोड इवनिंग अलका जी, लेट हैं, कोई देखकर नहीं जी, डेविकल्ब बहुत बड़ी हैं, देखते हैं बाई, कौन सा इसका सही जबाब है, पांच नमबर का विकल्ब डी, जितने लोग चुन रहें, वो एकदम सही हैं, लेंदन द्वारा जो ये मैकजीन है, जिसका नाम इस्टर्ण आई है, इसने अभी जो है, दसक की यानि दस सालों में देखा जाए, तो सबसे सेक्सी एसियन का दर्जा जो है, ये देविका पात्कोर्द को दिया है, अच्छा एक चीज और ध्यान रखिएगा, इस क्वेशन को घुमाया कैसे जा सकता है, इससे जुड़ा एक और फैक्ट है, कि अगर मानलो ये प्रशन पूछ ल सेक्सी एसियन, तो वह दर्जा मिला है देविका पात्कोर्द को, दोनों चीजों में डिफरेंस है, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा, प्रश रख्या 6 आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, अब हम दूसरे प्रशनों पर आ चुके हैं, प्रशन कहरा है, बिश्व में रेश हाँ, 5, B, बहुत अच्छा, अगर 6 नमबर का सही जबाब देखें, तो 6 नमबर का सही जबाब आपका विकल B होता है, पूरे बिश्व में रेशम की चार किसमे ही पाई जाती है, ठीक है, पूरे बिश्व में, पहली तो आप जानते हैं, जो हम लोग बहुत परशित हैं, और चोथी जो प्रकार होती है, इसको मुंगा बो जाता है, कि अस्थापना कब होई, उत्तर प्रदेश, सहकारी गन्ना समिच संग लिम्टेड कि अस्थापना कब होई, उननीस सो उन्चास, अठारा सो उन्चास, उननीस सो नहत्तर, उननीस सो उन्तालिस, आखिर कभी होती है, इसकी अस्थापना, उमेश जी बहुत-बहुत स्वागत है, बहुत-बहुत स्वागत है, आठ वजे कल से पहुँच जाना है भाई, सभी को, ठीक है, आठ वजे कल स 7 का C, बहुत बढ़ी हाँ, रामकरन जी, अलका जी, बहुत अच्छे, सारे लोग 7 नमबर का सही जबाब सारे लोग C विकल्ब दे रहे हैं, C विकल्ब नहीं, यह है आपका विकल्ब A है, 1949 की बात है, जब उत्तर प्रदेश में सहकारी गन्ना समित संग लिम्टेट की अस्थ अपना होई दी, समझ गए, चलिए, आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर, अगले जो प्रशन है, प्रशन संख्या, आपका आठ है, यह समय मुत्तर प्रदेश के प्रशन चलने हैं, ठीक है, पूरे के पूरे 10 सेक्षन में GS में डिवाइड है, सबसे 5-5 सेक्षन है, पू हद करगा उद्दोग को प्रोचसाहन के लिए, कि क्रिशी और हद करगा दोनों के लिए, यह अद्दोगी एकाईयों समय बद्ध को समय बद्ध समय में स्थापना सुनिश्चेत करने के लिए, कौन सा सही जबाब है, C वी कलब, D वी कलब, C वी कलब, बहुत अच्छे, आयुजित करने कई ख्याती किसको प्राप्त है, सबसे ज़्यादा किस ने गिया, आगारीजा, अब्दुल सबद, मुरलीधर, चमन सिंग, कौन सा वा व्यक्ति है, जिसने सबसे ज़्यादा अंतरराष्टिय चित प्रदर्शनियों में भाग लिया, वो व्यक्ति कौन सा है 9A, V जबाब, लक्षमी जी, C जबाब, सर जी, V जबाब, बहुत अच्छे, देखिए, 9 नमबर प्रशन का सही जबाब आपका विकल्प होता है, D, जो लोग D विकल्प सोच रहे, चुलन है, एकदम सही होते हैं, ठीक है, ये बंदा जो चरन सिंग है ना, ये मेरट का अप तोरी है, जीती है, बहुत बढ़ियां, मेरट का विकती है, चमन सिंग, अगला प्रशन, 10 नमबर आपकी स्क्रीन पर बोल लाए, गड़ेश शंकर विद्यार्थी, मेमोरियल मेडिकल कॉलेज, कहां है, क्या मेरट में है, कानपूर में है, वारांशी में है, आगरा में है, उत्तर प्रदेश से संबादित प्रशनों पर हम चल लाए है, बंसी गुपता जी स्वागत है, डीविकल, संजय अग्रहरी जी स्वागत है, डीविकल, बेविकल पा रहे हैं, बहुत बढ़ियां, दस नमबर का अगर सही जबाब देखें, कि जो आपका गड़ेश शंकर व उत्तर प्रदेश में है, साढ़े सोला प्रशन, साथ दसमल तीन तीन प्रशन, आठ प्रशन, कौन सा जबाब सही है, A जबाब, B जबाब, बहुत अच्छे, बहुत बढ़ियां, 11 नमबर प्रशन के जबाब आ रहे हैं, B जबाब भी है, दिलिव जी, A जबाब, चलिए द देखते हैं, 11 नमबर प्रशन का सही जबाब, उत्तर प्रदेश का अगर परसेंटेज देखें, भारत के परिपेच में तो होता है, साथ दसमल तीन तीन, यानि जो लोग जबाब दे रहते हैं, बिकल B, वो होते हैं एक दम सही, 12 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, स्वत 81 से 99 के बीच, या विकल D, कोई नहीं, कौन सा जबाब होता है सही, A, A, C, मादवेंजी स्वागत है, कोशिस करिए जल्दी आने की, A जबाब, अलका जी, C जबाब, देखते हैं, इसका जबाब, 12 नमबर का जो जबाब होगा, ये विकल B, सरवाधिक उचित है, ठीक, 1951 से 60 के दोरान, जन घनत्तों में या मनी पॉपलेशन डेंसिटी में उत्तर प्रदेश के सबसे कम ब्रिद्धी हुई, प्रस रख्या 13 आपकी स्क्रीन पर, सरवाधिक लिंगा अनुपात है, हिंदु में, इसाईयों में, पार्सियों में, या सिखों में, सबसे ज़्यादा जो सही जवाब अलका जी, चलिए देखते हैं, सही जवाब देने वाले, बेकल बी को चुनने वाले लोग हैं, जिन्होंने इसाई को चुना है, वो एकदम सही है, इसाईयों में, जो है, सरवाधिक लिंगा अनुपात है, यानि, देखा जाए, तो यहाँ पर क्या है, शेक्स में सरवाधिक स्लम आवाधि वाले राज जी कोन से हैं, मेरट, आगरा, कानपुर, महाराश्ट्रा, आन्द प्रदेश, पश्यम बंगाल, मेघाले, मिजूरम, रायपूर, भोपाल, देशपूर, कोहिमा, कौन सा वाहराज जी है, जो सबसे ज़्यादा है, गुन्जा जी, बी बिकल्ब, बी बिकल्ब पा रहे हैं, बंसी जी, बिकल्ब बी, मादवें जी, बिकल्ब बी, चलिए देखते हैं, सही जबाब, 14 नमबर प्रश्ण का, जो सही जबाब है, ये बिकल्ब बी देने वाले होते हैं, एकदम राइट, ठीक है, महाराश्ट्रा में सबसे ज़् स्लम आबाधी वाले राजी है अगर अन्य देखा जाये जीलों की बात कल लूँ मैं आपसे उत्तर प्रदेश मालो इसको रिलेट कर दिया कि उत्तर प्रदेश में सरवाधिक स्लम आबाधी जीले बताओ तो उत्तर प्रदेश में ध्यान रखना पहला तो पढ़ जाता मेरट, दूसरा आपका पढ़ जाता आगरा, और तीसरा पढ़ जाता कौन सा, ये बगल वाला कानपुर, ठीक है, तीनों के तीनों ये आपके जो है, इसी जो है, उसमें, सिरीज में हैं, क्रम में हैं, प्रेशन बोला, जनसंख्या की दृष्टी से सब सी बड़ी जनजाती कौन सी है, भुक्षा, बनरावत, थारू, सहरिया, वो कौन सी जनजाती है, जो जनसंख्या के मामले में सबसे ज़ादा है, येसपी पाठक जी, बहुत-बहुत स्वागत है भाई, जवाब देना सुरू करें, स्लम मलब जो है, एकदम पिछडी इसी को बड़ी न कहके मैं छोटी बोल दूँ, तो छोटी के लिए जबाब आपका हो जाएगा बनरावत, ठीक है, समझ गे, दो चीजे एक साथ आपकी क्लियर हो रही, 16 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, इतिहास के प्रशनों में हम बहुत चुके हैं, जीव को पार्ज पार्जन हे तू, जो अपनी जीवी का चलाने हे जो पढ़ाता था, 15C, C बहुत अच्छा, बहुत बढ़ी हैं, 16 नमबर का जबाब, B जबाब दिलीब जी, मोनिका जी, C जबाब, बहुत अच्छा, ठीक है, संजे जी, C जबाब, चलिए इसका देखते हैं, 16 नमबर पा, इस्थित है कहां, शाची में, नालंदा में, राजग्रह में, पावापूरी में, जबाब आपका सही आना चाहिए, बहुत बढ़ी हैं, C जबाब, बंसी जी, अर्पिज जी, C जबाब, मनो जी, C जबाब, लक्षमी जी, C, देखते हैं, 17 नमबर प्रश्न का सही जब अच्छी है, अच्छा, एक फैक्ट और जानलो इससे, सफ्तपरंडी से, मानलो सबसे पहले पूछ लिया गया कि प्रथम बौध संगीत का आयोजन कहां हुआ, तो प्रथम बौध संगीत का आयोजन भी यहीं पर हुआ था, इसलिए ये दो फैक्ट से आपकी चीजें बहु पीपताब समझी है, कि इस पर किस काल का वर्णन है, चलिए बताइए भाई, कुशार काल का, गुप्त काल का, वर्धन काल का, या राजपूत काल का, सारनात में जो आपकी बुद्ध की प्रतिमा मिली, उस पर राजगिरी 18A, C, चलिए फटा-फट जबाब दीजिए, A, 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 जबाब देखते हैं, इसका सही जबाब, 18 नंबर प्रश्ण का जो आपका सही जबाब है, ये भूम एसपर्स वाली जो एक तरीके से बुद्ध की प्रतिमा है, इसका संबंद गुप्त काल से है, समझ गए ना, ये गुप्त काल से है, इसलिए इसको जरूरी आपको है ध कहता है कि निमलिखित में से कौन सा धर्म विश्व बिनासकारी प्रले की अउधार्णा में विश्वास नहीं करता, क्या वो बहुत धर्म है, क्या जैन धर्म, क्या हिंदू धर्म, क्या इसलाम, कौन सा धर्म ये नहीं मनता, कि इसर जो हर्म में हिंदू धर्म में बताया ज जैन धर में इश्वर को माना ही नहीं गया, जैन धर्म कहता है कि स्रिष्टी अनवरत है, स्रिष्टी लगातार चलती है, ये ना तो कभी बंद होई है और ना कभी बंद होगी, ठीक है, ये हमैसा चलेगी ये जैन धर्म का अपना सिद्धान्ट है, प्रसक्या 20 आपकी स्क्री का भाग कौन सा नहीं है ठीक है ए विकल्ब बी विकल्ब सी विकल्ब बी विकल्ब फरींजी बहुत बढ़ियां जो लोग जब आप चुनने इसमें आपका विकल्ब ए होते हैं एकदम सही भेरी घाता का संबंध ठीक है जैन साहिति से ना होकर बौध साहिति से है यह PCS के सब आपके अच्छे question होते हैं pet question होते हैं ठीक है साहिति से आपको जरूर वो उठाता है चाहे संगम काल्द छेंड ले लो चाहे आप जैन और बौध ले लीजे ठीक है चलिए अगले प्रशनकी और बढ़ते हैं बाकी यह तीनों जो दिये हैं आचारांग सूत्र या सूत्र आ कौन सा संप्रदाय है जो नियत की अटलता यानि हमेशा प्रकिर्थ बनी रहेगी जो जैसा कर रहा वो ऐसा भोगेगा यह तमाम चीजे कौन विश्वास करने वाला है चलिए बताई यह फड़ा फड़ जबाब दीजिए 21 नомबर प्रश्ण का अगर हम सही जवाब देखें कि 20 नंबर प्रश्ण में कौन सा वो संप्रदाई है वो संप्रदाई है आपका आजीवक संप्रदाई ठीक है यह नियत की अटलता में विश्वास करता है प्रसांध 14 आपकी स्क्रिन पर फिर से हम अच्छा प्रस्ण सार महाजनों को सार्थ वाह किसे कहा गया है चलो बताओ फड़ा फड़ B जबाब संजय जी मनोश सर्मा जी B जबाब जीतेन जी B जबाब बहुत बढ़ी है अच्छे कमेंट आ रहा है काफी लोगों के जो है लगातार भाई रिस्पॉंस दो देख रहे हैं वीडियो कमेंट करो C जबाब आ रहे है B जबाब बहुत बढ़ी है 22 नमबर प्रशन का अगर हम सही जबाब देखें सार्थ वाह बोला जाता था ब्यापारियों के काफी लोगों को बिगल B जो लोग चुन रहे हैं एकदम सही है ये सार्थवाह सब्द किसके काल में था मानलो ऐसा पूछ ले तो मौरिकाल में अगर इसी प्रशन को घुमाना हो न तो अगर ऐसे ही प्रशन दे देगा कि मौरिकाल में जो ब्यापारियों के काफीले होते थे उन्हें सार्थवाह कहा जाता था प्रश्ण सही है या गलत ठीक ऐसे दो फैक्ट और मौरिकाल से जोड़ दे तो PCS का क्वेशन बन गया, EPSC का क्वेशन बन गया, चलिए आगे बनते हैं 23 नंबर प्रश्ण पर, 23 नंबर प्रश्ण कहरा है निमलेखित में से कौन सा या कौन से लोक निर्माण में निवेस के रूब में जाना जाता, यानि इन्वेस्टमेंट में, राजस सुवे, पूजी गद बे, चालू खाता या इन में से वो कोई नहीं, एकॉनमी के प्रश्ण उपर पहुँच चुके हैं, बेकल भी, बहुत बढ़ी हां गुंजा जी, अच्छा गुंगुन यादो जी, स्वा 23 नमबर प्रश्ण का अगर हम सही जबाब देखते हैं, तो बिकल भी होता है एकदम सही, एकॉनमी के ये प्रश्ण है, जो लोग निर्माड में निवेस होता है, यानि मान लीजे सडको का निर्माड है, पेजल से समंदे समस्या है, नाली का निर्माड है, लाइट से सारी चीजे हैं, इसमें पूंजगत बे के रूप में इस निवेस को जाना जाता है, यानि जितना का जितना जितना जैसे सरकार बज़ए, इस के बाद प्रश्ण क्या 24 आपकी स्क्रीन पर प्रश्ण बोला निमलिखित में से किसको मुद्राइस्पीत से सबसे अधिक लाब होता किसको मुद्राइस्पीत का सबसे फायदा मिलता है, C जवाब है, जो लोग C चुनने हैं, जितने भी एक तरीके से रिड़ी बैकती होते हैं, जिने ने कहीना कहीन से लोन ले रखा है, जब मुद्राइस्पीत की बात आ गई, तो जाहिर सी बात है, कि इनको जो पहले रासी चुकानी थी, जिसको लोन रखा था, ले रखा है, ठीक है, उसके मुकाबले में कहीना कहीन मुद्राइस्पीत की वज़े से वो कम हो जाएगी, तो इनको तो लाव मिल ही रहा, समझ गए, तो मुद्राइस्पीत की कंडिशन में सबसे ज़्यादा रिड़ी को फायदा होता इसलिए क्या होता है, बैंक में लोन माप हुआ, दियान है ना, सरकार आई तो बैंक में लोन माप हुआ था, पचीस नंबर है, कौन सी गज़विद डवलू टीओ से समधित नहीं है, वर्ट्रेड आपका एक तरीके से अर्गनाइजेशन, ब्यापार शम्झ होता वारता, ब्यापार के बिवाद का निप्टानिया समाधान, ब्यापार के लिए बित प्रदान करना, डवलू टीओ की गज़विद क्या नहीं है इन में से, डी विकल्प बढ़ी हाँ, बी विकल्प एसपी पाठक जी, पचीस का डी चंदपाल जी, बहुत बढ़ी हाँ, बहुत जादा दो देशों के बीच में ब्यापार हो रहा, कोई भी बाद आ गया, तो उसके निप्टानिया समझोते के लिए, दो देशों के बीच में अगर ब्यापार छमता निर्माड करनी है, मालीजे कोई देश, ब्यापार किसी देश से कड़ना चाहरा, तो डवलू टीओ की अंतरगत सारे नियम है, अगर ब्यापार समझोता वारता होने वाली है, तो डवलू टीओ के अंतरगत ही सब कुछ होगी, ठीक है, अभी बहुत सारी चीजे इधर रही है, हम जबरदस्ती किसी से अपना ब्यापार बंद नहीं कर सकते, अगर विच्व में आप एक अच्छ को डवलू टीओ, अब इसी प्रश्ण को घुमाना चाहे तो घुमा के पूछ सकता है, इसको एक, दो, तीन, चार कथन दे दे, और पूछ ले कि डवलू टीओ की गत्विच से संबंदित कौन नहीं है, अब इसके चार आप्शन बना दे, कि पहला, दूसरा, तीसरा, तीसर दे रहे, तो आप इस प्रश्ण को देखकर समझ गए, मडीपुर, सिक्किम, PCS में भी था ये, त्रिपुरा, मिजूरम, कौन सा वो राजी है, जिसको अभी, जो है, जैबिक क्रिसी दर्जा, प्रथम राजी, बहुत बढ़ियां, 26 का B, 26 B, बहुत अच्छे, बहुत आप लोग करेंट पढ़ रहे हैं, बाई, डेली पढ़ते रहो, एक प्रोग्राम जल्दी करेंट के लिए ला रहा हूँ, सुबह सुबह के लिए, B विकल्प है, 26 का B विकल्प है, गोरो कौसिक जी, बहुत बढ़ियां, स्वागत है भाई, 8 वजे हर दिन आईए, अलका ज 26 का A, 26 नमबर प्रशन का जो अगर हम सही जबाब देखें, बिकल्प B होता है, आप लोग करेंट बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, करेंट की PDF भी पढ़िये, 600 प्रशनों की मन्तली आपके परिक्षा प्लस टीम की और प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है, मैं एक प्रोग् प्रकासित करता है, गोरो कसी कौसिक जी बहुत बहुत बढ़ियां है, ठीक है, बुग मिल जाएगी, कोई दिककर नहीं है, सारी चीजे मिल जाएगी, ठीक है, बी विकल्प है मुनिका जी, गोरो जी, दी विकल्प बहुत अच्छा, बहुत बढ़ियां, बहुत अच्छे भी जबाब आ रहे हैं कई लोगों के तो लगातार सही आ रहे हैं बहुत अच्छी तैयारी चल लिए आप लोगी इस आप डूई विजनेस अब देख लो इसमें अगर पूछना चाहो तो एक पूछ सकते हो कि इस बार इंडिया की रेंग क्या रही पहली रेंग क्या रही ठी रख दो UPCS बन गया क्वेशन ठीक है 27 नंबर प्रशन का अगर हम सही जबाब देखें तो बेगल्ब D होता है राइट ठीक है बेस बैंक जो है जो लोग अभी बीयों की एक्जाम देने जा रहे है ना या UPCS 2020 पर जुटे हो अभी बीयों के लिए तो टेसरी आप ले लिज सब के लिए question यहां से पढ़ो test series team बनाएगी ठीक है हम test series launch करेंगे उसको पढ़िए उसके PDF पढ़िए पूरी और पूरा का पूरे test दीजिए 100% बता रहा हूँ selection की possibility बहुत करीब हो जाएगी आप स्वयम से अन्भो करेंगे 27 के बाद 28 नंबर प्रशन आपकी screen पर है कह रह नहर को सरहिंद को एडन नहर को बिष्ट दुवाब नहर को या इस्टन ग्रे नहर को कौन सी नहर है जिसको दामोदर नदी से निव या गौरो जी कोई दिक्कर नही हम आल लाइन आपके साथ हमेशा बने रहेंगे कोई दिक्कर नही है ठीक है आप निवियार्ग में है फिर भी हमारे साथ जुड़े हैं बहुत-बहुत स्वागत है भाई बेविकल्प है यस भी पाठक जी बहुत बढ़ी हाँ A जब इडन नहर बिकल्प एकदम राइट है बहुत अच्छा बहुत बढ़ियां मेहनत कर रहे है आप लोग बहुत बढ़ियां पढ़ रहे है ये 1938 की बात है 1938 की बात है जब दामोदर नहर जो है नदी से एक नहर निकाली गई जिसका नाम इडन नहर था ठीक है 65 किलोमेटर इसक से कम वरसा वाला स्थान बताओ लेह है बिका नेर है जैसम लेर है या चेराम पूजी है ठीक है बताओ फड़ आफड जबाब दीजे नीरे जी नेट्वुक प्रॉब्लम भाई सही से 8 बजे तो एकदम करेक कर लिए जी बी जबाब गुंजा जी बहुत बढ़ियां बी सही जबाब देखते हैं मुंतिश नंबर परशन का जबाब आपका एकदम राइट है बिकल्ब ए चुनने वाले लोग एकदम सही हैं लेह आपका एक ऐसा छेतर है जहां पर सबसे कम बारिस होती है ठीक है अच्छा इसमें चार दी है देख लो कौन गोन सा लेह में अगर ब जी भारत का सबसे ज़्यादा जो है बारिस वाला परदेश जहां ग्यारा सो सेंटीमीटर बारिस होती एक यह है कि यहां ग्यारा संख्या नहीं कितनी विवित्ता है भारत में आप देख सकते हैं प्रसंख्या आपके 30 स्क्रीन पर भहिया इसक्रीन पर जो प्रशन लिखा ऐसा रहा भारतिय मौसम विज्यान विभाग कहां इस्थित है नई दिल्ली में है नागपूर में है जोदपूर में है पूरे है जबाब आपके सही आने चाहिए नहीं आरे तब भी बीयो का पेपर फारीन जी मार्च ध्यान रखिए लाश्ट एकदम बीयो के लिए एकदम जुड़ जाइए अच्छे से C जबाब 30 का D जबाब बहुत बढ़ियां बहुत अच्छे सारे लोग बहुत बढ़ियां कर रहे हैं चलिए इसका जबाब देखते हैं 30 नंबर प्रश्ट का विकल्ब A चुनने वाले होंगे एकदम सही नई दिल्ली में भारतिय मौसम विज इसस बनाना चाहें तो क्या कर देगा कोई रिपोर्ट ये जारी करें उसको लगा दे दूसरी चीज लिख दे इसकी अस्थबना 1875 में हो गई तीसरा फैक्टे लिख दे कि ये प्रत्वी विज्ञान मंत्राले के अधीन है अब आप से बोल दे कि जो है उपर दिये गए जो मैं रटवा ही दूँगा ठीक है तीस के बाद 31 नंबर प्रशना आपका है इस मिर्दा को सिचाई प्रशन पूरा दिख रहा होगा इस मिर्दा को सिचाई की कामा वा सकता क्योंकि आप वहां नमी रोक कर रखती भाई कौन सी मिर्दा है लाल काली लेट राइट जलोड कौन सिचाई प्रशन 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 था ध्यान होगा ना यूपी दिया होगा तो चलिए काली मिर्दा में एक तो इसमें ये दिक्कत होती मलब फाइदय होता है कि इसमें तीब्र जल धारन की छमता है अब प्रशन को घुमाना चाहे ना तो पूछ लेगा काली मिर्दा की विसेस्ताओं के बारे में निमलिखित कतनों पर विचार करें सबसे पहले दे दे क कि इसमें तीब्र जल धारन की छमता है दूसरी चीज ये बोल दे कि भीगने पर चिपचिपी हो जाती है ये भीगने पर चिपचिपी हो जाती है तीसरा पैट इसमें डाल दे कि या सूखने पर दरार हो जाती है और स्वता जो है जुताई वाली मिर्टी भी कहते हैं अब आपसे बोल दे कि उपरोग्त में से सही कथन चुनिए अब आप वहाँ पर जो है चुन सकते हैं कि ये सब की सब जो तीनों बाते मैंने बताई और एक चौथी बात ठीक ये सब की सब काली मिर्दा की आपकी बिसेस्ताइं हैं कपास के लिए तो बहुत उपियोगी है अगला पूछ लेता है काली मिर्दा से संबंदी छेतर पूछ लिया तो वहाँ छेतर आपको ध्यान रखना है समझेगे ने यह फैक्ट है तो थोड़ा सा जब आप पीडिये पढ़िये तो थोड़ा सा अपना जो है अपना भी माइंड चलाईए उस पर निवलिखित परबत सिखर जी बहुत बहुत स्वागत है भाई नाम मैं आपका भी ले लिया हूँ ए विकल पार है मोनिका जी विकल भी बहुत बढ़ी हाँ ए विकल देखे जितनी यह सीरीज हो रही है ना इसको अगर आप प्रिंट कराके एक्ष्ट्रा जानकारी आप उसी में लिखते चला चले जा नहीं है गोसाई थान कहां जाओगे गोसाई थान आप चले जाओगे नेपाल भगवान राम की ससुराल ठीक है नेपाल जब आप पहुँचेंगे तो वहाँ पर जो है एक तरीके से नेपाल और नेपाल से थोड़ा आगे बढ़ेंगे तिबद तो ये मेली तो है तिबद म जो जिला है आपका रोह तांग है नाथुला है खैबर है दर्रों से सम्मधित सवाल बंडे के पैट होते हैं ठीक है बहुत बढ़िया रामकरन सर्मा जी इसलिए ये पूरी सीरीज मेरा चलाने का उद्देश ही है कि सब का सब आप PCS दे रहे हो B.O. एक्जाम दे रहे हो R.O. ये R.O. दे रहे हो सभी में काम करें रामबान है ये सीरीज 33 का ये B.O. बहुत बढ़िया जबाब देखते हैं 33 नंबर का जो सही जबाब होगा विकल सी चुनने वाले एकदम सही होते है नाथुला जो दर्रा है ठीक है ये सबसे उचाई दर्रा अगर इसकी उचाई देख 14,450 फीट इसकी उचाई पड़ती है नाथुला दर्रा की चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की ओर 33 के बाद प्रशख्या 34 है ठीक है और 34 नंबर प्रशन आपसे ये कह रहा है कि भारत और बांगला देश के बीच फरक्का बान विवात किस नदी के जलबटवारी को लेकर है एक तो सीधा प्रशन पूछा जाता फरक्का बान किस नदी पर है दूसरा पूछा जाता किस नदी जो है किन देशों के बीच तीसरा पूछ लिए इस नदी के जलबटवारी को लेकर किस के बीच बावाल है ठीक है तो बताओ गंगा नदी पर है ब्रह्मपोत्र प मुर्सिदाबाद में जो है इस दोनों जो है नदियों पर एक बांध बना है ठीक है ये फरक्का वाला समझ गये ना और इसी के जलबटवारी को लेकर भारत और जो है बंगलादेश के बीच में अभी भी विवाज चल ला है अब प्रशन आते हैं आपकी स्क्रीन पर जो संदित हैं विज्ञान भी सहसे साबुन के पतले जाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिणाम है ठीक है बहुलित परावर्तन और बेटरण का बहुलित अपवर्तन ठीक है और परिछेपण तक का बिवर्तन और परिशेपण और और बिकरन का चलिए आप अलका जी, संजय जी, सी बिकल्ब चुमने, चले देखते हैं, 35 नंबर का बिकल्ब आपका होता है, एकदम राइट ए, बहुलित परावर्तन और बेतकरण के कारण क्या होता है, साबुन के जो पतले जाग होते हैं, इनमें जो है, बुलबुले में जो आपकी चमकदार द दिखाई देती है, ठीक है, ये परिखड़ना कौन सी है, परावर्तन और बेतकरण की, समझ गए ना, अब परावर्तन और जो ये बेतकरण होता है, इसमें आप जानते ही है न, वो वाली सीरीज, बिवगयोर वाली, ठीक है, तो उससे रिलेटेड होई जाता है, आगे बढ कमरे के ताब मान में द्रोपर रहता है, चलिए जबाब दीजे, 36 नमबर प्रशन का जबाब आ रहा, A विकल्प, ओम कुमार जी, कल से 8 बजे भाई, जल्दी आने की कोसिस करिए, सरज जी, B जबाब, B जबाब, Gauris जी, D विकल्प, बहुत बढ़िया, 36 नमबर प्रशन का सही जबाब होता है, विकल्प, C, जिन्होंने चुना है, फ्रेंसियम, ठीक है, फ्रेंसियम विकल्प देने वाले एकढम सही होते है, देखो, कमरे का जो temperature होता है, ये नार्मल बाना जाता है, 25 डिगरी, C अब इस पर एकदम राइट अगर बात कुरू ना, जो आप अभी तक पढ़ते हैं कि ब्रोमीन आपकी एक धातु है ठीक है और दूसरी आपकी है मरकरी ब्रोमीन और मरकरी दो धातुए ऐसी हैं जो सामानिक कमरे के ताबमान यानि 25 डिग्री सेंटीग्रेट पर द्रोह अस्था में होती है लेकिन इसके अलामा भी जान लो ठीक है एक तो आप कमरे से थोड़ा सा दाबमान बढ़ा तो ये द्रोवावस्था में हो जाते हैं चलिए बढ़ते हैं साइतिस नंबर प्रश्ण पर आपसे बोल ला आ है पहुत अच्छा प्रश्ण है धबा रहित लोहा बनाने में लोह के साथ प्रयोक्त होने वाली महत्मूर धात कौन सी है अब ये प्रश्ट इतना अच्छा घूमा है ना, इस बार UPPCS आपने दिया होगा तो आप समझ गए होगे, आप से ये प्रश्ट दूसरी लेंगवज में भी आ सकता हूँ, चलो बताओ, अलूमिनियम है, क्रोमियम है, टिन है, कार्बन है, धबा रही तो लोहा बनाने में, ल जबाब आपके आ रहा है, मादबेन जी, चलिए, 37 नमबर प्रश्ट का सही जबाब, क्रोमियम जो लोग विकल, बीच उनने है, एक दम राइट भया, ठीक है, अब इसको धबार, एक चीज और सुनो, यहां क्लियर, धबार है, लोहा बोला जाए, या इसको बोल दिया अब मैंने बताया ना कि यह घुमा के प्रश्ट है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अगला प्रश्ट आपकी स्क्रीन पर प्रसंख्या, 38 स्क्रीन पर है, सेब में लाली का कारण क्या है, ठीक है, बहुत बढ़ी हैं, इंतोसाइनीन, लाइकोपीन, कैरोटीन जेन्थोफेल, कौन सा आखिर वांड़क है, जो सेब में पाया जाता है, ठीक है, ए विकल पा रहा है, बी विकल पा रहा है, चलिए भाई, भड़ा पड़ बताओ, यह सब बहुत जरूरी हैं, बायों के प्रश्ट तो आजकल बहुत ही जरूरी हैं, बी विकल एकदम बहु यह देख लो, लाल जो नारंगी आपका रंग होता है, इसके वांड़क जैसे कैरोटीन में जो है गाजर है, तो गाजर में आपका कैरोटीन पाया जाता है, गाजर में जो है कैरोटीन आपका वांड़क पाया जाता है, यह पूछा गया है कही बार, वहीं चीज़ अगर ट जैन्थोफल एक आपका जैन्थोफल लिखा है ना तो जैन्थोफल जो है ये आपका उसमें हल्दी में पाया जाता है ठीक है हल्दी में जो वर्णक पाया जाता है ये जैन्थोफल होता है और चुकंदर में एक वर्णक पाया जाता है जिसको बीटरमिन के नाम से जानते हैं क्या फाइब्राइन है, एक तरीके से फाइब्राइन है, या आक्सिटोसिन है, या कालांखन है, कौन सा इसमें से आपका नहीं है, क्लियर नहीं दिख रहा है, नेटवक दिक्कत होगी भाई, विशाखा जी, चलिए, बताओ भाई, 49 नंबर प्रश्ण का सही जबाब, आप त सही जबाब आ रहा है, नमस्कार, नमस्कार भाई, चलिए, जबाब दीजिए, 49 नंबर प्रश्ण का सही जबाब चुनने वाले बेकल्ब, जो C चुनने, एक दम दिल खोल के नंबर ले जाए, ये बहुत बढ़ी है, परफार्वेंस है, C नंबर जबाब जो दे रहा है, न जरूर पढ़ लेना, ठीक है, एप डाउनलोड करिये, पीडिया पढ़िये, अगर बहुत ज़्यादा, जो है, अनी चीजें, थोड़ा सा आप में और गंभीरता है, आप प्रिंट कराके इसकी इक्स्ट्रा, जैसे जो क्वेश्ण हुआ, जितनी जानकारी हो गई, मेरे द् जोडेंसियो मीटर से, बताओ फड़ाफड जबाब आए जाए, बहुत बढ़ी हाँ गोरो जी, बहुत अच्छा है, ठीक है, बी विकल्प है, आरती जी ये विकल्प दे रही है, नीरज जी बी विकल्प, बहुत बढ़ी हाँ है, ठीक है, चलिए इसका सही जवाब देखत जैसे ये जो हाइडो मीटर है, एक तरीके से, ठीक, या आपके अनी जो दिया है, हाइडो मीटर से होता है, द्रो या जल, ठीक है, द्रो है, कोई भी, या जल है, ठीक है, इसका घनत मापते हैं, इसकी डेंसिटी किसी अगर, लिक्विट की डेंसिटी मापनी है, तो हाइड बेवानतरम आपना है तो पोडियेंस योग मीटर का हम इस्तेमाल करेंगे, प्रशंख्या 41 आपकी स्क्रीन पर, प्रशंख्या 41 बोल ला है, दिख रहा होगा न, हम भी बोल ले है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकल निम्नुमे से किसके रच्छन से संबंदित है, हरित ग्रह गैस है अमलिय वार्शा, ओजोन परद, संकट ग्रेस्ट प्रजातिया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकल कब आया, चलो बताओ भाई, इसका जबाब दीजिए, जूनियर एपिटेट का साइन्स भी संबो हो, तो साल दें, बिल्कुल कोशिस करेंगे, मादवेन जी, कि इन सभी के लिए म बहुत बढ़िया, ओजोन परद जो है, ठीक है, ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकल के संरच्छड से संबन देते हैं, समझ गए ना, अब मालो, इसको एक तो दे दिया ये फैक्ट, दूसरा अगर इसी को बदलना हो, तो आप से पूझ ले मॉन्ट्रियल प्रोटोकल कब हुआ, ठीक, तो ये आपका प्रभावी हुआ है, 18, 1989, समझ गए ना, और बात थी वो पहली जन्वरी की, जन्वरी थी पहली, और संथा अट, 1989, ठीक है, दोनों चीजे ध्यान रखना है, 42 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर, येदि आप घडियाल देखना चाहते हैं, येदि आप घडियाल को उनके प्राकिरतिक आवास में देखना चाहते हैं, ठीक है, तो निमलेखित मैंसे किस अस्थान पर जाना सबसे सही है, चलो बताओ, पिटर कडिका, जो है, ये भीतर कडिका होनी चाहिए, भीतर कडिका मैंग्रोब जाएंगे आपकी चंबल घाटी ठीक है, चंबल नदी पहुंचेंगे, या पुलिकट जील जाएंगे, या फिर दीपर वील जाएंगे, बताओ, फटा-फट जबाब दो, नेटवर्ग प्रॉब्लम नीरज जी, हाँ, आपके उधर हो सकती है, थोड़ा सा सही डाटा कोई यूज करिए भीया, कुल्दीव जी जबाब B दे रहे हैं, अखिल जी, A जबाब थोड़ा जल्दी आईए भई, हो सकता है, आप पहले से हो, अभी मैंने देखा, माफ करिएगा उसके लिए, B जबाब आ रहा है, चलिए 42 नंबर प्रशन का सही जबाब है, कि एगर मान लो मूड में आ ही गया कि चलो, खाते हैं घडियाल, तो उसके लिए पहुंच जाईए ठीक है, चंबल, ठीक है, चंबल नदी, और यही पर देख लीजेगा, कौन सी, चंबल की घाटी, एक आप से ये भी पूछता है, ठीक है, कि सबसे ज़्यादा, वो कौन सी, सोले वाली मोवी याद है न, कि उसमें वो घूम घूम के निकलता है, तो ये भी पूछा जाता है, चंबल के बारे में, तीन प्रश्ण यहां से बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं, प्रसंख्या 43 आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है, 41 नंबर प्रश्ण आपसे ये कह रहा है, निमलिकित में से कौन सही सुमेलिद नहीं ह राजा जी राष्टिय उद्यान के हाथी के लिए है, पेरियार राष्टिय उद्यान के हांगुलों के लिए है, मानस राष्टिय उद्यान के हाथियों के लिए है, दुदवा राष्टिय उद्यान का टाइगर के लिए है, चलो बताओ, सुमेलिद नहीं, आलो कुमार दिक से दी जी ए विकल्ब दे रहे हैं बताओ भया ठीक है यह कौन सा एस पी पाटक जी 43 भी बहुत बढ़ी हां बहुत अच्छे माधवेंजी डी विकल्ब चलिए देखते हैं बाई 43 नमबर प्रशन का जबाब विकल्ब डी चुना बहुत अच्छा ठीक है यह जो का एक तरीके से भी इसमें सुमेलित नहीं है ठीक भी सुमेलित नहीं है कि इसमें पेरियार राष्टिय उद्धान को हंगोल से बता है लेकिन यहाँ अगर मुखि सनराचित हम उसकी बात करें कि कौन-कोन से जीव हैं तो एक तो आपका बाग है ठीक और दूसरा आपका पर प्रश्न कहे रहा तमिलनाडू का पच्छी बिहार कहां अवस्तित है भाईया कारी किली में काला कड्डू में कुलान कुलम में या मुडू मलाई में चलो बताओ इतने अच्छे अच्छे नाम बता रहा हूं आपको ठीक है ए जबाब आ रहा है संजे जी सी जबाब दे रहे है सरज जी आपके ए जबाब दे रहे है डी बिकल्प बहुत बड़ी हां अखिल जी चववाली शनमपर प्रश्न का सही जबाब आपका इसमें से जो आपका होगा बिकल्प ए चुनने वाले एकदम सही होंगे कारी किली ठीक इसका पूरा जो है एक तरीके से वेदांग गेंगल बोलते हैं इसको पूरा नाम, वेदांग गेंगल ये एक आपका है तमिलनाड का एक तरीके से अस्थान, जहां पर एक पक्षी भी हार दूसरा कारी किली में पढ़ता है, ठीक है, ये कारी किली जादा दूर नहीं है, चन् में बताओ नेशनल बीरो आप प्लांट जेनेटिक रिसूर्सेज कहां परिश्थी थे अरे आदिती भाई देख लिया A जबाब बहुत बढ़ी हां B जबाब आ रहे हैं चलिए भाई 45 नंबर जबाब बताएं जितेन जी B जबाब राजित जी बहुत बढ़ी हां C जबाब 45 नंबर का सही जबाब जो होगा ये जबाब होगा नेशनल बीरो आप प्लांट जेनेटिक एक तरीके से ये नई दिल्ली में है ठीक है ये जो है इसके लिए एक नोडल एजनसी है अगला प्रशनी स्क्रीन पर 46 नंबर प्रशन है निमने में कौन सा सुमेलित नहीं है चलो जबाब दो फड़ा बढ़ बताओ गुंजा जी 46 नंबर प्रशन पर आईए एक दम आपको ऐसा फिल होगा एक जाम में क्वेस्चन आ रहे है आपके सामने इतनी ही टाइम मिलेगा मैं तो थोड़ा ज़्यादा दे रहा हूं आदित जी विकल्प बीच उननने हैं बहुत ब 22 बोला क्या ऐसा है कहीं पढ़ा कहीं नहीं पढ़ा 23 और 24 है तो ये कैसे करेक्ट होगा भया 23 और 24 है ना 22 तो आपकी राइट टू लिप का अधिकार है तो ये विकल्प गलत होता है 46 के बाद 47 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीम पर 47 नंबर प्रशन बोला निमलिकित में से 22 कर्मा उत्तरप्रदेश पुलिष बहुत बढ़िया है भाई ठीक है कल मैं उत्तरप्रदेश पुलिष से सवाल दिया था आठ बजी रोज आईए डीविकल्प है ठीक है सीविकल्प है डीविकल्प है डीविकल्प चलिए इसका देखते हैं ठीक है इसमें जो है आपका य ये राज के नीन नहीं दे सकता तो हैं ही नहीं, थोड़ा ध्यान से करिए, ठीक है, ये राज के नीन नहीं दे सकता तो आपके भाग चार में हैं, समझ गए ना, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशन आपके स्क्रीन पर, 48 नंबर पूछ रहा है आपसे, प्रशन पूरा दिख जाए, अरे बाँ, प्रशन आप तो पूरा दिख गया है ना, बोल आए, भारत में दोए सासन की सुर्वाद निमलिकित में से किस अधिनियम के तहत की गई, बताओ, भारती परिशन अधिनियम 1909, भारत सरकार अधिनियम 1935, स्वतनता अधिनियम 1947, चववाली से गु जबाब सारे लोग भी चुनने, तो भी वाले होंगे सही, बिल्कुल सही होंगे, 1909 का वो अधिनियम जब प्रांतों में दोएत्सासन बेवस्था प्रारंब की गई, तो भी भी कल्ब देने वाले होते एकदम सही, चलो, आगे बढ़ जाते हैं तोड़ा सा, प्रसंख्या उन्चास आपकी स्क्रीन पर, उन्चास बोला किस अधिनियम के तहट, बंगाल के गवर्नर्ज जर्नल को भारत का गवर्नर्ज जर्नल कहा जाने लगा, 1833 का चार्टर अधिनियम, 1784 के पिट्स इंडिया एक्टे द्वारा, 1861 के भारती अधिनियम परिशत द्वारा, या 1808 थाउन के भारत सरकार अधिनियम द्वारा, कौन बंगाल को जो है, हम गवर्नर्ज जर्नल कहने चाह रहे हैं, तो कौन सा अधिनियम लाएं बताओ पड़ापड, मनलब लाए थे पहले, हमें तो अब नहीं लाना है, चलो 1858 भी जवाब, जूम कीजिएगा सर, बिवेक जी, कोसेस विल्कुल होगी, ए जवाब आ रहा है, चलिए, 49 नमबर प्रशन का सही जवाब आपका विकल्फ होता है, ए, तो ए विकल्फ जिन्नों ने 1833 चुना बहुत बढ़ी हैं, ठीक है, वो एकदम सही हो गए, चलिए, प्रशन क्या अंतिम आपकी स्क्रीन पर 50 नमबर, कल स सारी लोग ध्यान रखना, आडवेज करेक्ट आ जाना है, ठीक है, धन विधेक को किसकी सिफारिश पर राज विधान सभाब में पेस किया जा सकता, वितमंत्री के, राज जिपाल के, मुख्यमंत्री के विधान सभाध्यच के, राज विधान मंडल में लाना आए भाई, त पचास का डी, डी जवाब, अस्तो स्पांडे जी, बहुत बड़ी हाँ, सारे लोग कल से आट वजे भाई ध्यान रखना है, ठीक है, और दूसरी चीज, चलिए इसका सही जवाब दिखते हैं, इसका सही जवाब आपका बी विकल्प है, राज पाल, तो पचास प्रशनों क पूरी संकला होती है, समाब, सबसे पहला प्रशन आपकी स्क्रीन पर कह रहा है, बंगलादेश ने विद्वानों की हत्या की याद में किस तिथी को सही दिवस बनाया, ऑप्शनी कह रहा है, 11 दिसंबर, 12 दिसंबर, C बोल ला है, 13 दिसंबर, D बोल ला है, 14 दिसंबर, सिंग जी बहुत-बहुत स्वागत है, स्वागत है आपका, 14 दिसंबर, C जबाब बहुत बढ़ी है, बहुत अच्छे, ठीक है, D विकल्ब, चलिए इसका जबाब देखते है, प्रश्टा अंख्या एक और जबाब देने वाले जिन्नों ने चुना है, विकल्ब D, होते हैं प्रश्ट चख्या दो, आपकी स्क्रीन पर, दो नंबर प्रश्ट कह रहा, हाली में शंपन हुए, सैफ, अंडर 15 फोटवाल टूनामेंट की बिजेता कहुन है, ठीक है, बिजेता कहुन है, भारत है, नेपाल है, बंगलादेश, स्री लंका, चलिए फटा-फट जबाब दी प्रश्ट चुनने चलिए देखते हैं, दो नंबर प्रश्ट का सही जवाब होता है, बिकल बी, जिन्मों को ने चुना है, ठीक है, बी तो आपका इसमें एक तरीके से इंकरेक्ट होगा, क्योंकि बी आपका है, एक तरीके से रनर, ठीक है, भारत जो आपका है, इसने जीत दी है तीक है साथ भारत के स्कोर है जीरो गोल वो करता है कोई दिकर नहीं थोड़ी से इंपटेंट चीज क्या धियान रखना है न कि मालो अगर इसको घुमाया जाए इतिहास में जाया जाए अंडर 15 जो फुटबाल टूनामेंट है तो यह चीज आप यह धियान रख लेना क तुन के सब्सक्राइब अधियौ गोल तो आपडेट करने का मकसद आसम के बाइदनी मॉसे की पहचान करना चलिए नर्स सारे लोग पढ़ रहे हैं बहुत बढ़िया है ठीक है सारे लोग पढ़ रहें तो जबाब तू आए गा ही सेवने 70 डी विकल पारा अंजली जी बहुत बढ़ी है जो लोग भाई करेंट से जुड़े हैं ठीक है घमन्डी लोधी अरे भाई कोई नहीं बात है ठीक है चलिए जबाब दीजिए बहुत बढ़ी हैं यहां आदिजी एक्टम क्लियर हो गया देख गया वाई इतना कमेंट कर दिया आपने चलिए इसका सही जबाब देखते हैं सही जबाब अगर देखें जैसे बिकल पेकरा नर्सी को के वे भारते नागरिकों को सामिल किया गया है जाहिर सी बात है हम अपने अगरिकों के बारे में मालूम होगा एक इनर लाइन एरिया बोलते हैं असम और कुछ इसमें राजी आते हैं जिन पर यह चीज़े आपकी लागून नहीं होनी है असम में तो हो चुका है बहुत जल्ट दूसरी चीज तीसरा विकल असम में पहली बार उनीश क्यावन में न 20 अगस्त में अनंतिम एक जो है अध्यतन सूची आई है तो इसलिए यह थोड़ा सा करेंट होगा अभी यूपी-पीस इसको चार कथन दे देगा और कहेगा चलो पहचानिये ठीक तो थोड़ा सा यहां से बन जाएगा भी विकल्प को ध्यान दखना है आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन चार्ड नंबर आपकी स्क्रीन पर बोल ला है चित्रेस नातिशन हाल ही मेश्टर इनवेश 2019 बने वह किस स्राजिसे हैं क्या केला के रहने वाले या आसं या आन प्रदेश या विकल्प डी आपका उचित होगा ओडिशा चलिए बताईए 2019 इस गोड़ इब अगर बात करें यह किस राज जी से है राज जी है इनका केरल जहां से बिलांग करते हैं दूसरी चीज क्यों इनको मैंने उठाय क्वेशन इसलिए जरूरी है मिश्ट इनिवर्स 2019 जीतने वाला प्रथम भारती है इंडियंस पर्चम फैरा रहे तो प्रथम भारती यह बना ह प्रतियुक्ता होई थी अपनी साउथ कौरिया में हुई थी धचिन कोरिया में यह प्रतिय ने जीता है चलिए और किस उसमें तो 90 किलोग्राम भार वर में इन्होंने यह प्रतियुक्ता जीती है प्रशन के पांच आपकी स्क्रीन पर गिनी के बिदेश मंत्री जिनका नाम है महादी तवरे की हाली में भारत की यह यात्रा के दॉरान दोनों देशों ने दो समझोतों पर हस्ताक चभे थे क्रिश्कां जी बहुत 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 स्वागत गुनिजा जी तौड़ा लेट हो गई जल्दी आई ये निदी जी का जबाब A है अंजली जी B जबाब दे रही अंके जी C जबाब चलिए फड़ा फड़ जबाब दीजे भाई बहुत बढ़ियां C जबाब B जबाब देखते हैं पांच नंबर प्रश्ट का सही जबाब क्या है गिनी जो है ये अफरीकी राष्ट है तो विकल् जाए अगर अफरीकी की बात करें इसमें भी घुझ जए अथोड़ासा तो आप समसक्ते हो जब आप अफरीका के बस्ट के की बात करेंगे तो पश्मी अप्रीका ये एक चोटा सा जो है देश पड़ता है तो समझ गए न ये पश्मी अपरीका का एक तरीके से भाग है प्रस्न क्या छे स्क्रीम पर टर प्रदेस के प्रश्नों में हम आ चुके हैं और अब ला जबाब बीविकल एविकल मजु मनोज जी नरेंज जी बहुत-बहुत स्वागत है लक्षिशोलंग की बीविकल जबाब दिखते हैं च्वे नंबर प्रश्ण का कि छे नंबर प्रश्ण का सही जबाब क्या है यह जो राम गंगा नदी है यह जब 600 किलो मेटर चलती है तो कन् प्रश्ण के साथ आपकी स्क्रीन पर साथ नंबर प्रश्ण यह बोला घागरा नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता घागरा नदी को अब ब्रह्म पुत्रा तो रटते हैं ना पदमा शुगमरी नाराएडी सरसोती चलो जबाब बताओ फट आफट इसकी पीडियम म शीडिए को 명्याल में किस नाम से जाना जाता है तो इसका सही जबाब बिकल्ब जो सी चुनना नाराएडी नाराइडी नदी है जिसको घागरा बोलते है नेपाल में समझ गए ना चलो घागरा ने दी एरा मैं पूछलू उद्गम कहा है घागरा का ठीक है अब उत्तर प्रदेश से भाई तो थोड़ा सा है यह तिबद का पठार है तिबद में जब आप जोगे तो तिबद में पठार है ठीक है तो उस पठार का अगर देखा जाए उस पठार में जाएंगे तो यह अस्थान पढ़ता है माप्चा जो है पूरा नाम है माप्चा चुंगा उसका उस पठार का नाम है माप्चा समझ गए ना जामनी बांध मिर्जापूर का है ललिप पूर का है जहांसी का है चंदोली का है जवाब दीजिए सब प्रश्ण यह उत्तर प्रदेश से चले ठीक है इतने टब कोई दिक्कर नहीं है आप जबाब देते रहें तिर्बत का बठार बहुत बढ़ियां निदी जी नारायनी बहुत अच्छा बहुत बढ़ियां है शेवन का सी जवाब आ रहा है गुंजा जी से चलिए अनी लोग भी जवाब देए जवाब सुनिल पांडे जी लेट मत हुआ जो है आप हूँ हर दिन समय से पहुँचे मुसीव को रैसी जी स्वागत है जवाब आ रहा है जब आप चलिए देखते हैं आड नंबर प्रश्न आड नंबर प्रश्न बोला जामनी जो बांद है जामनी बांद यह ललित पूर में है आपका कहां पर ललित पूर में विकल बीव देने वाले होते एक दम राइट ठीक है और इनको अगर आप दियो देने जा रहे तो डा ललित पूर में एक नाम है आपका वो एक बांध परता है जिसका नाम है सजनाम ठीक है और यह सजनाम बांध भी सजनाम नदी पर ही है तो दो चीजे क्लिए रहो गए यहां से ठीक है कभी मैचिंग में भी आ जाए तो थोड़ा सध्यान हो सकता चलो लखनों के बारे मित्त पूर थोड़ा सा आगे आईए प्रश्णख्याट पर हैं विवी क्यातों जी विवी कल पा रहा है डीडी बहुत बढ़ियां आप डबल बार बोलते हैं कोई भी चीजे सी सी बी चले बहुत बढ़ियां चलिए देखते हैं लखनों में इस्तित जील कौन सी है देखो लखन आप देने जा रहे है यूपी पीसियस वी ओ अगया है अपका कानपुर शडियन्त मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के वरुत्था इतिहास के सवालों पर हम आ चुके हैं ठीक है उत्तरप्रदेश के इतिहास से ये सवाल है भारत छोड़ो अंदोलन सबने अवग्या अं चलिए जबाब दीजिए क्रानपुर साणियत मुकदमा इस बार आया था यूपी ट्पल सी में ठीक है यंपी जी के भाई लक्षी जी मैं पूरी कोसिस करूंगा बीच में आ जाए कोई दिक्कर नहीं है ठीक है पूरी कोसिस होगी बी विकल पारहाल का जी ये जबाब लोगों पर मुकदमा चला था वो सारे के सारे नेता आपके शामिवादी अंदोलन से थे तो यह चीज थोड़ा सा ध्यान रखना हट के प्रश्ण में बार बार बोलता हूं जन संक्या से संबंदित एक सवाल क्यों ना हो और अगला प्रश्ण जन संक्या से 2011 की जनकर्णा क अंसार उत्तरप्रदेश राज जी जहान देखव हो समझ जया उत्तरप्रदेश है राज जी बें अन्शूचिद जातियों की संख्या क्या है दो करोड बारालाग साथ हजार हजार दूसो तीन पांच करोड तेरह लाक सब्ताावन हजार 6803 करोड तेरा लग सपतावन हजार शेसो आठ जबाब दीजिए जबाब अपक्चिन ले दीजी बी जबाब आ रहा है चली भाई फटाफट दीजिए कौन सा जबाब बारा नंबर चली सारे लोगों के जबाब आ रहा है अगर इसकी बात करें जो है आपका ठीक ग्यारा नंबर इसमें अनुसूचि जातियों की संख्या एक तरिके से थीक आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर 2011 की जनगर्णा के अनुसार राजी की कुल जन संख्या में अनुसूची जातियों का प्रश्चत क्या है ठीक है चलिए इसको बताइए दोनों प्रश्म वही से है 20.7 प्रश्चत 25.2 प्रश्चत 28.7 प्रश्चत 32.2 प्रश्चत जबाब आपका आना चाहिए 12 प्रश्चत वर जबाब है आकासें छोभान जी बहुत-बहुत स्वागत है ठीक है जितने लोग नहें आ रहे है उनका मैं जो आब बहुत-बहुत स्वागत करता हूं जया जी बहुत-बढ़ी हां बहुत बढ़ी हैं सारे लोग जबाब आ रहे हैं मनलब सेंसेस पढ़ रहे हैं 12 नंबर प्रश्ण का सही जवाब विकल्प होता है ए तो ए देने वाले ठीक है आपने सेंसेस पढ़ा है और भी 22-23 तर तो पढ़ना ही है इसलिए बहुत अच्छा है 13 नंबर प्रश्ण आपकी फड़ा फड़ बताइए कौन सा जवाब है ए जवाब आ रहा है मनो जी बहुत बढ़ियां 13 नंबर सी जवाब गुंजा जी बी बिकल्पा रहा है मिस्स ठाकुर मिस्स ठाकुर चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है 13 नंबर प्रश्ण का जवाब बिकल्बी चुनने वाले होते हैं एक दम राइट उत्तर प्रदेस में 10 लाखी नगरों की जो संक्या है यह अभी साथ है भारत में पूरे बात की जाए तो लगभग 52 या तिरपन पड़ते हैं ठीक है 10 लाखी नगर चलिए बाप अगले प्रश्ण क्या 14 की दिख रहा है उत्तर प्रदेस की जन संक्या अधिक है किस से बंगलादेस से ब्राजील से इंडोनेशिया से विकल्प देते हैं इसका स अधिक है बंगलादेस और इंडोनेशिया की जन संक्या से भी जो है उत्तर प्रदेस की जन संक्या आपकी अधिक है प्रश्ण क्या 15 आपकी स्क्रीन पर चलो बताओ बहुत बढ़िया प्रश्णे जन संक्या वा जंगरेंडा सब्द का उल्लेव सबसे पहले कहां देखने क को मिलता है आइने अग्बरी में हिमायु नामा में साम बेद में या इनमें से कोई नहीं चलो जबाब अपाव फटाफट अनिमेश चित्रांसी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका अनिमेश जी अधिया प्रेश्ण का जबाब अंतम जी बहुत बढ़िया आशु जी ए अग लेक मिलता है किसके द्वारा लिखी गई चलो आइने अग्बरी किसके द्वारा लिखी गई ये मौनव प्रशण गुमा दे तो ये प्रशण अगर घुमा देगा तो आप समझ जाते हो कि अगबर तो है है ठीक है अगली चीज और मालो यह विकल्पों में सा आइने अ मौन लिप क्या थी चलो बताओ देवनागरी खरोष्टी पाली या ब्राम्ही रिगवेट की मौन लिपी वैदिगीरा आपने पढ़ा है चलिए बताए है कि हाँ कोई दिक्कर नहीं है भाई अब फैजल जी आप लोग बता रहे हैं एविकल पा रहा है बहुत बढ़ियां सार होगा डी तो डी जो लोग चुनने वो एकडम राइट है क्योंकि जब बैदिक काल आप जाओगे तो लिपियों को लेकर जैसे देवनागरी लिपी इस समय हम लोग इस्तेमाल कर रहे है लेकिन देवनागरी लिप सुरू से नहीं बनी रही है ठीक है पहले कहीं कहीं ब्राम किस पर विस्तारित है चलिए साही जबाब डी भीकल पारा शोल चाही जबाब आ रहा है सत्राय नमबर orada पर हम लोग है सी जबाब बहुत बढ़ी हां संजय जी चलिए A जबाब, C जबाब, A जबाब, चलिए इसका सही जबाब, सही जबाब देखते हैं, 17 नंबर प्रश्ण का, 17 नंबर प्रश्ण का विकल्प B सही होगा वहिया, ललिक बिस्तार पर आपकी सर एडविन अल की पुस्तार, दलाइड आप दी A.C.A. आधारित है, तो ये चीज़ आप उनर्जन के सिधान सही है, मृत्व के पाशाथ ही मोक्ष संब्व है, इस ते जबाब दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, जीवन में मध्यमार विश्ट सर विश्ट है, कौन सा जबाब है, चलिए डेविकल पा रहा है, 17 का सी आ रहा है, बहुत बढ़िया, 18 नंब प्रशन का सही जबाब जो लोग विकल चुनेंगे, कर्ण तथा पुनर्जन के सिधान पर दोनों पर इनका विश्वास होता है, ठीक है, तो इसलिए आपका ये जबाब होगा, एकदम सही, चलिए, आगे बढ़ते हैं, इसके अलामा ये मोक्ष में भी थोड़ा सा जो है, क किसने गर्भ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दिवारों पर अपने सिलालेट में स्वयम को खलीफा का सहय बोला, बल्बन था वो, कैकवार्ट था, जलालुद दीन था या उपित में से कोई नहीं, कौन सा वो देखती था, चलिए फटा-फट बताइए, 18 का ही जबाब आरा, 19 नमबर प्रश्ण का सही जबाब, किसने मस्जिद की दिवारों पर अपने आपको, खलीफा का जो है, जया सिंग जी ये विकल्ब चुन नहीं है, CMGC विकल्ब, बहुत बढ़ी हाँ, 19 नमबर प्रश्ण का अगर सही जबाब देखें, तो विकल्ब ए देने वाले होंगे, किसने मस्जिद की दिवारों पर जो है, एक तरीके से लिखवाया था, 20 नमबर प्रश्ण की स्क्रीन पर सही जबाब आने चाहिए, जिसके सासन में गुरु नानक देव ने सिक्क धर्म की अस्तापना की, वो कौन था, फिरोग सातिवलग, सिकंदर लोदी, हिमायू या अक करें ये, मनों जी, चलिए अगला प्रशनल, 20 नमबर का अगर सही जबाब देखें, टी विकल पा रहा है, इसका भी बहुत बढ़िया अलका जी, 20 नमबर का अगर सही जबाब की बात करें, तो 20 नमबर का सही जबाब आपका भी विकलप होगा, ठीक है, वो समय लोदी का ही तो 1489 से 1489 से लेकर के 1517 तक रहा तो जाहिर सी बात है इसी के बीच जो है चुकि दोनों के दोनों समकालीन है कहीं ना कहीं तो थोड़ा साथ यहां से भी आप से लगा सकते 1857 के बिद्रों के समय बैरफपुर में कौन बेटेक्स कमांड के अफीसर था हेंडिक लॉरेंस करनल या फिर हैर से या सार विव विलर कौन सा जबाब सही है बताईए कोई दिक्कर नहीं भाई पीडियाफ इसके बाद मिल जाएगी आपको बोलते रहना है ठीक है चलिए इसका सही जबाब बताईए 57 के बिद्रों से सवाल है 21 का यहार है बहुत बढ़िया है चलिए इसका सह जो बैरेपूर का लेटनेंट था इसका अगर मैं पूरा नाम बात करूं ना तो पूरा नाम है इसका बैनेट और क्या बोलते है रशे बैनेट है इसका पूरा नाम है तो उस समय यह कमांडिक आफीसर ताव अगला प्रश्ण 22 नंबर आपके स्क्रीन पर चलिए बहुत बा दिया गया कोई दिक्कर नाई दिपक जी बूलते रहे है ठीक है सरेकाड़ा प्रॉष्ण तो बड़ा और कोई दिक्कर नहीं लगातार आप आएंगे तो सारे प्रस्ण आने लगेंगे कोई दिक्कर ने दिए 22 नंबर प्रस्ण का सही जबाब बताईए रिशी मोहन जी ही जब आप देखें तो 22 नंबर प्रश्ण हंटर कमीशन इसने जो अपनी रिपोर्ड दी रिपोर्ड में रिकमेंडेशन किया ठीक है रिकमेंडेशन में कई चीज़े बताई खासकर इसने जोर दिया था प्रात्मिक सिछा पर ठीक है विकल सी चुनने वाले एकदम राइट ह प्रश्ण होते हैं इसलिए अगर मेशन 2020 है 2020 है तो सारी चीज़े अच्छी कर लीजे चलिए आगे बढ़ते हैं भूगोल से प्रश्ण आना आपके सुखरवात हो चुके किन दो परवश्ण यूँके मद्दिक कसमीर घाटी इस्तित है लगदाक वाजसकर ब्रहत हिमाले व जासकर कारकोरम वालग डाग सही जबाब सभी से अपक्षित है ठीक है बहुत बढ़िया निदी जी कोई दिक्कत नहीं थोड़ा सा पीछे हो गई है आगे आए तेज का जबाब बहुत बढ़िया अलगा जी अनि लोग भी जबाब दीजे भाई फड़ा पट अरे नहीं आ तब भी कमेंड करना है बाई बी जबाब आरा क्रिस कुमान जी निदी जी का जबाब जो है फोर आ रहा है रित्का गिर्ती जी बहुत बहुत स्वागत चलिए देखते हैं तो इस नंबर प्रश्ण का सही जबाब अगर हम देखें बिकल्ब बी चिनने वाले एक दम बढ़ मैदान होता है इसकी इस्थित आज भी बहुत जरूरी है और कई मालो विजिट का भी प्लाने तब भी कस्मेर घाटी नहीं छोड़ना है चोविश नंबर प्रश्ण आपका स्क्रीन पर पाल घाट मेंसे कि इनके मध्य वस्थित है निल गिरी और काड़ेमाम पहाडियों के या नेल गेरी और अन्ना मलाई पहाड़ियों के बीच या पर आपका काड़ेमाम पहाड़ियों के बबीच चलिए जबाब दीजिए कोई दिक्कर नहीं है सियम जी लगातार मलब ठीक है इतने प्रश्ण में करवा दूंगा कि यह जितनी गलत होने वाले चांसे से सब हट जाएंगे रितलयादो जी बीबेकल बहुत-बहुत अच्छा है भाई बहुत-बहुत स्वागत है निदी जी मुझे भी अरे कोई दिक्कर नहीं है गलत भाई प्रश्ण इंखला चल लिए इतनी तेजी से चल लिए रिचा जी बहुत-बहुत स्वागत थोड़ा पीछे है चोविश नमपर प्रश्ण का सही जवाब अगर देखें तो इसमें ठीक है चोविश नमपर का सही जवाब हो जाएगा या रास्ता है यह दो थाल घाट पाल घाट और भोर घाट इन तीनों को पढ़ लिजेगा कि मुंबई से नासिक कौन जोड़ता क्योंकि यह मैच कराने को भी कई बार आता है ठीक है मुंबई से महराज से गोवा कौन है मुंबई से नासिक कौन है तो यह थाल घाट भोर घ यह तीनों दर्रे थोड़ा से important होते हैं आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर अगला प्रशन आपके स्क्रीन पर 24 के बाद प्रशन नंबर 25 आपके जो है इस्क्रीन पर है मेघाले का पठार किसका भाग है बतो हिमाले स्रेडी का प्राइड इपिये खंड का पूर्वी घाट पर वतो का सत्पूरा स्रेडियों का बताईए जबाब दीजी रूचे जी कोई दिक्कर नहीं है ठीक है रितका कि यहां जया जी सी बीकल चुन नहीं चलिए जबाब देखते बाई 25 नंबर 25 नंबर का सही जबाब आपका होगा बी बीकल प्राइड एपिये खंड का यह जो है भाग है कही ना कहीं में एक हाले का आपका जो पठार है ठीक है तो थोड़ा से ध्यान अगर दिया है ना आपन प्रश्ण बहुत अच्छे मिलेंगे हर दिन आपके 26 नंबर प्रश्ण आपका आपकी स्क्रीन पर भारत में उत्तर से वच्छन उत्तर यानि उपर से नीचे की और बारना है आपको ठीक है मैं दिमाग में कर लो जाते विए नीचे दी गई नदियों का निमलेकित मैंसे सह पहले आपका है विकल्ब शयोग शयती जासकर सतलज दूसरा बोला शयोग जासकर सतलज तीसरा बोला जासकर शयोग सतलज और शयती चौथा बोला जासकर सतलज स्योग और सती इस बार मैचिंग से आया था इसलिए थोड़ा समय ने प्रश्ण उठाया है ठीक है आराम से सो पूरा का पूरा अगर आप सही देखेंगे तो पहले स्योग पड़ेगा आपका ठीक है फिर उसके बाद जासकर पड़ती है और फिर आपकी पड़ जाती है ये स्पीती ठीक और फिर विकल्प आपका सदलज होगा ये जब आप कास्मीर वाला पूरा का पूरा पढ़ेंगे ना कास्मीर और पाकिस्तान का जो है सिंदु वाला ये खासकर जब आप पढ़ोगे हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की ओर 26 के बाद 27 नंबर प्रश्ण है 27 नंबर प्रश्ण आप से बोल ला है किसका उप्योग मेट्टी की लमार्ता यूं छारेता की समस्या का दीर काली इन हल है ठीक है बताओ रॉक फास्फेट जिपसं खाड इवरिया इस बार भी प्रश्ण थे ठीक है मिट्टी की लमार्ता वा छारेता हमको समाप्त करनी है तो क्या हम वहाँ पर जो है उप्योग करेंगे चलिए जबाब दीजे सारे लोग दो तीन मैप की भी क्लास सारी चीजे होंगी बिवेक कौसिक जी बहुत ज़्यादा लेट हो गए भाई कल से आठ बजे आ जाना है 27 नमबर जया जी बीवेक कल बहुत बड़ी है अलका जी का जबाब भी है कृष्कान जी बीवेक कल चले कोई तालचिर एक प्रसद कोईला छेत रहे कहां इस्थित्र आन प्रदिश्च का चतीस गर का जारकंड का या ओडिशा का चलिए जबाब बताईए तालचिर ठीक है बीविकल पारा है भाई अलाल जी बहुत बड़ियां भाई चलिए अनी लोग भी जबाब दीजिए बीविकल ब भी जब गड़ियां जानते हैं हम लोग यहीं पड़ते ना हर जीगे आप यहीं पड़ते हूं तालचर बीविकल सभी बोलते हैं इसलिए ध्यान अग्ल जीला में यह तालचर नाम का स्थान पढ़ता है ठीक चलिए आगे बड़ते हैं अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर प्रश्रंग क्या 29 ध्यान से मौना लोवा एक सक्रियज्वाला मुखी है विश्व के भूगोल से भी संबंदित बैसावाल लगता हूं तो मौना लोवा कहा का सक्रियज्वाला मुखी है अलाश्का का हवाई का या इडली का या जापाम का चलिए बता ये फटा फट प्रोजर्शन है बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं चलिए अनि लोग भी 29 नंबर का जबाब रोचक जी सी बीकल बहुत अच्छे जबाब आ रहा है जया जी जबाब हाँ आसू जी दिख गया चलिए कुनाल जी थोड़ा लेट है कल से भाई आट वजे आई सारी चीज़े ए हाई द्यूप की हाउआ हाई द्यूप की बात करो णरू उसमें मअलवा जखो तो हाई द्यूप में तो यही मिलेगा आपको मअलवा इसलिए क्या करना है विस सुके जी उच्छाए यूप तूलसी देना है न और चाहे जैसे आपका उपी यूपी पीसी स alguém का है तो साप जो है जितने आपके महादिवप है ठीक और जितने महासागर, महासागरों की सारी संधिया पढ़ डालो और महादिवपो को सब को देख डालो, वहां के नदी, परबत, पथार सब कुछ देख लो, ठीक है famous famous, चलिए आगे बरते हैं, प्रशंक्या 30 आपकी स्क्रीन पर 30 नंब जिसको बोलते है माडुलन या काल विभान बहुत शंकेतन, चलिए जबाब दीजे, विग्यान जगत में सारे लोग है, फारीन जी विविकल बहुत बढ़िया, चलिए बाई, बीविकल विवेक जी, अलका जी 29, 30 का तीन, अलका जी थोड़ा सा पीछे हो गई है, जल्दी जिसको आप क्या बलते हैं, अभी यहीं चीज आप सोड़ पर में, इंगलिस महां देख लेना, तो एक फंग लिखा मिल जाएगा, समझे ना, फ्रिक्वेंसी माडिलेशन, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 31 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है, 31 प्रश्ण का रहा है, किस अभी जी आप चुनने हैं, बहुत बढ़ी हां, फरीन जी का जबाप आचुका एव विविक जी बीगल नेरज जी, बहुत बढ़ी हां, बहुत अच्छे, बहुत बढ़ी हां, परफॉर्ण से, ओम जी, में टुजी, आठ बजे से भाई, जो लोग आज पीषे हैं, भी कही लोग पर पढ़के एक दम दिमाग घुमा लेते हैं अपना, ठीक है, कोड़ी बेक संवर्चन नियम क्या है, रहे कि जो आए बेक संवर्चन की नियम क्या है, अगला प्रशन आपका 32 नंबर आपकी स्क्रीन पर नियम लेकि लोह आयशकों में से बैला डिला में किसका खनन ह होता है, पहला डिला एक अस्थान है, किसका होता है, हमेटाइट का, सिर्यराइट का, यूनाइट का, माइनेटाइट का, चलो जबाब बताओ फड़ाफड, दिवेक कौसिक जी, यस, गेंगवार जी, बहुत-बहुत स्वागत है भाई, जितने लोग नए हैं, चली 32 नबर प्रश्ण का, जबाब आ रहा है, नीरज जी, अनोज जी, बहुत-बढ़िया हों जी, जबाब, डी जबाब, देखते हैं, कौन सा होता है, सही, 32 नबर का सही, जबाब होगा, विकल्प, ए चुनने वाले, एक दम बहुत अच्छा, बहुत-बहुत-बढ़िया सबसे पहली जी, जो लोग अभी इसमें जूडेंगे हमारे बीयो के कोर्स में हैं, ठीक है, या या यूपी-पी-पी-स हम 2020 भी लांच करेंगे सीरीज आपकी, ठीक, पैसरीज पूरी होगी, क्रेस कोर्स होगा, तो उसमें जो मटेरियल देंगे, वो तो परफेक्ट हाई है इसके अलामा अगर आप किताबे देखना चाहते तो उपी-पी-स का अलोग सरका बीयो का लेक्टर पढ़ा है, ठीक है, उसमें जाईए बीयो की पूरी स्ट्रेटजी बताई है, वहाँ पर देख लीजे, उन्हेंने सारी किताबे डिस्कस की है, 35 रंबर प्रशन आपकी स्क आर्बोनेट्स, साही जबाब बताईए, बुलेट प्रूफ जैकेट बने नहीं है सभी को, ठीक है, ए जबाब आराज ए प्रकास पटेल जी, आठ बजे से कल आ जाना है भई, आसु जी, संजे जी का जबाब ए है, बहुत बढ़ी हाँ, मेंटू जी, जबाब ए चुनने, फरी जी, सी, चलिए बहुत तीजी से अंसर आ रहे है, सभी के बहुत अच्छा, 33 नंबर का सही जबाब, क्या होगा आखिर, कौन सा इसमें बिकल्प होगा, राइट, जिसको आपने चुना है, बिकल्प भी देने वाले होते हैं, एकदम राइट, पॉली एमाइट का इस्त सब देखके उठाये जाते हैं, कि करेंड का मुद्द चला, एक करेंड का डाल दिया, अब इसको थोड़ा सा चेंज करना होना, तो थोड़ा सा चेंज क्या करेगा, पहले बिकल्प में लिख देगा, कि भारत में हाली में फाला देश को इतनी बुलेट प्रूफ जैकेट है जो है मेरी आड़ की, दूसरे विख देगे, कि बुलेट प्रूफ जैकेट जो है पाली अमायोट से बनाय जाता है, तीसरा देगे, कि भारत में बनी बुलेट प्रूफ जैकेट है, इतनी जो है इतनी मिलिमीटर की गण की गोली तक शुरच्छा प्रदान करती अब तील मे पारा उत्पादित रेसम क्या कहलाता है टेसर रेसम मुंगा रेशम गास में रेशम या फिर अहिंसा रेसम चलिए बताई यह 34 नंबर का सही जबाब विगल क्या होगा सलेन यदो जी यह विकल अलका जी जया जी सी और बी चुन नहीं फरीं जी चलिए वेखते हैं कि साही नंबर प्रश्ट का सही जवाब होता है क्या विकल सी चिनने वाले होंगे एक दम राइट ठीक है रहिसम से समधित कल भी एक प्रश्ट अच्छा इसमें जैसे आभी मैं थ तो उसको थोड़ा सा और अच्छे से रिलेट हो सके कि आपको सुभाय मने यह बताया था यह चीज़े यहां भी देखने को मिल नहीं तो थोड़ा सा यह जो है रिलेशन आपका अच्छा हो जाएगा और किसी मुद्देग पर समझ आपकी अच्छी मन जाएगी क्योंकि इंसुलिन है एड्रिनलीन है एस्टोजिन है यह अक्सिटोसिन है चलो बताओ फट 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 विगल क्या होगा बीयों के लिए संजय जी कोई दिक्कर नहीं है बहुत ज्यादा फाइदेमन्द यह सीरीज होगी सिजबा आ रहाँ जै प्रकास जी बहुत अच्छे बहुत बढ़ियां येस जी ए विकलब केतकी जी का जबाब बी ज तोनिय लगती एक प्रवाह होता है आपकी बॉड़ी में और वो सब एक हर्मोन की वज़े से होता है हर्मों का शरीर पर बहुत असर होता है इनकी वज़े से सब कुछ जो है पूरे के पूरे शरीर में सारीरिक परिवर्तन हर जगे लिए हरशन होते रहते हैं आगे बढ़ते ह प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर 36 नंबर कह दिया कौन एकॉनमी से प्रश्ण आगे ना मौद्रिग नीत का उपकरन नहीं है कौन सा नगन और अक्षित अनुपात बैंक रेट खुला रेट खुला बाजार या अत्रिक तावेख सकता है इनमें से कौन मौद्रिग नीत के समय किस का हमें इस्तेमाल नहीं करते बताओ और वियाई जब समिछा करता रिपोर्ट आती ना करेंट का भी आपका पोर्शन आजकल बहुत जोरूरी है करेंट में एकॉनमी खास कर ठीक बीविकल्प आ रहां जी बहुत बढ़ी है संजे जी का जबाब बीविकल्प है विवेख को को मौद्रिग नीत में हम सामिल नहीं करते समझ गए ना चलिए इसमें क्या होता है जब आपके क्रेट जो है इसमें जब गुरात्मक उपकरन का इस्तेमाल करते हैं वहां पर यह चीज़े आती है अत्रिक्त जो है आवश्यक्ताएं चलिए आगे बढ़ते हैं प्रशंख्य साहती साथ की स्क्रीम पर चलो दिखते हैं को अच्छा अच्छा पड़ रहा निम्लेखित में से कौन बैंक वा एंबी एफसी यानि गया बिती है संसा आई एंबी एफसी ठीक है के बीच अंतर नहीं है बताओ बैंक का यह दोनों के कारियों से संबंदित है जैसे यह नबी चलो बताओ कौन सा है फटाफर जबाब दो भाई चलिए बहुत बढ़ी हाँ श्याम क्रेशन थोड़ा सा बाई जल्दी आई आई आप वज़े से कलकोसिस करिए सारे लोग राजी राम जी बहुत बढ़ी हाँ एविकल पारा रितका जी राम निमास जी बहुत बढ़ी सही जबाब देखते हैं सही जबाब इसका होगा एविकल ठीक है देखो कमेंट बाई करते हो कमेंट से थोड़ा सा आप और ज्यादा से जोड़ जाते हैं तो आपका माईंड उस क्वेशन पर एक बन आ जाता है पूरी तरीकी तो जब पढ़ोगे या मांगों कहीं बैठे ह तो यह लेक्षर मेरा उपन के लिए आप फिर से देख रहे हो तो सब कुछ रिवाईज होता रहेगा ना यह तो लेक्षर ऐसी चीज है ना कि आप एक जम देने से पहले भी इसको देख सकते हो पूरी सीरीज मेरी एक जम देने से पहले गंडे बैठे है आप देख सकते हो पूरा कि फूल डीटेल है उससे समधित एक्ष्टा भी मरता देता हूं तो फाइदे मन भी रहेगी ठीक है आगे बरते हैं 37 के बाद 38 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर 38 नंबर प्रशन बोला कौन सा एक छेत्र आठ कोर और दोगीक छेत्र में नहीं आता ठीक है आपके अगले प्रशन पर अगला प्रशन आपकी स्क्रीन पर है 38 के बाद 49 नंबर प्रशन है 39 नंबर अगर क्वेशन देखाए GDP में योगदान के शंदर में भारती अर्थ व्योस्ता पर किसका अवर्थ चस्त हुआ है ठीक है अपने आज GDP में योगदान किसका सबसे ज़्यादा बी निर्मान चेत्र का क्रिशी चेत्र का सेवा चेत्र का या उपित में सब कोई नहीं कोई और है चलो बताओ फड़ा फर जबाद दो भाई 38 का तीन 49 नंबर पर है निजी जी अब मनो जयादो जी बहुत बढ़ी हां कुनाल जी कमेंट भाई लगातार करते रहे नहीं आ रहा है तो वो तुम में बता ही रहे हूं जया जी बहुत अ सब कुस्तों अपना सर्फिस क्टर है णकाए घर में बैठे हैं जो मैटों मंगा लिये बर कर लिये कुछ सब सर्विस सक्टर अपने यहां देखो एक से हर दिन आईडिया आते रहते हैं ठीक है कोई यह उतार रहा कोई उतार तो सर्वेस सेक्टर का युद्धान अपने यहां बहुत ज़्यादा है चालिस नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर भारतिय प्रतिभूत योन बिर्मे बोर्ड जिसको आप सेव बोलत यह क्या है यह क्या संब्धानिक संस्था है या संब्धिक संस्था है या गैर संब्धानिक संस्था है कौन सा है बताओ जबाब दीजी इसमें फड़ावर जबाब दीजीए चलिए इसका जबाब दीजे 40 रमबर प्रशन का सही जबाब बताईए C B C वी कलब है C वी कलब है क्या ऐसा सही है भाई सभी का C आरा है B वी कलब आपका एकदम क्या होना चाहिए इसमें बेबीघल के राइड जो है आपका अगोना चाहिए राइड या नहीं चलिए बताइए अधनियम हांके बना है एक तरीके से तो यह सामविधिक संस्था है ठीक सामविधिक का मलब होता है कि जब संभिधान बना तो इस वक्त नहीं था बाद में अधनियम बना के लाया गया और संभेधानिक का मल्लब क्या है कि जो संभेधान बनते समय संस्थाएं थी सुप्रीम कूर्ट हाई कूर्ट यह सारी चीज़ समझ गए ना आगे बरते प्रशंख्या एक्तालिस आपके स्क्रीन पर इक्तालिस नंबर प्रशंख्या आपसे कह रहा आनुमान सिग रूप से परिवर्ति जीवों के संदर्ब में उनके जैसर अच्छा से सम्मंदित प्रोटोकाल कून सा है ठीक है बता दिया कार्ट जेनाप प्रोटोकाल नगोया प्रोटोकाल क्व यह विकल पा रहा है बहुत अच्छे सारे लोग बहुत बढ़ यहां कुनाल जी यह विकल चुनने हैं चलिए इसका सही जबाब देखते हैं कि अगर जीवों आनुमान सिग रूप से जो हम में चेंज आता है जीवों के संदर्ब में तो जैसर अच्छा से संबंधित प्रो बोलते हैं शॉट फॉर्म में ठीक तो यह उस पर आधारी था अब इसी प्रशन को क्या कर सकता है इन सभी का जो है किस से क्या आया चार इधर लिख दे और इन प्रोटोकाल से क्या क्या चीज़े निकली उनको इधर लिख दें मैचिंग के लिए उठा की पीपीस दे ठीक ह चलिए आगे बढ़ते हैं एक तालिस के बाद बैयालिश नंबर प्रशन बैयालिश नंबर बताओ गाडगें समित रिपोर्ट अथा कस्तूरी रंगन रिपोर्ट किस से संबंदित है संबैधानिक सुधार से गंगा एक्शन प्लान से ने दियों के जुड़ाओ से पश्च कि दोनों धेश्टन घाट पर सबसे पहले गौडगोन समित बनी और उन स्मित अरे रिपोर्ट गिले कस्तूरी रंगन समित बन गई तो विगल डी आपका एक डम रैट होगा 43 के बाद 42 के बाद 43 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर 43 नंबर प्रश्ण कहिए रहा है लंबी पूछवाला बंदर प्राकिर्ति रूप से कहा पाया जाता है ठीक आन प्रदेश के पूर्वी घाड में केरल के पस्चवी घाड में उत्तर भारत में सिवालिक पाड़ियों में कि पूर्वत्तर भारत के पाड़ियों में लंबी पूछवाले बंदर ठीक है देखा होगा सभी ने 42 का 4 नंबर बहुत बढ़ी है 43 नंबर प्रश्ण पर हो B विकल पा रहा है ओम जी बहुत बढ़ी है C विकल नीरज जी का विकल B है अरे अपने यहां भी तो घूमते हैं और लंगो उटाई बहुत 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 अच्छे चलिए इसका सही जवाब देखते है 43 नंबर प्रश्ण का सही जवाब होगा विकल B चुनने वाले ठीक है यह केरल के पश्णी घाट में पाया जाता है तो B विकल पाप का एक दन राइट होता है इस बंदर का यह तरीके से प्राकरतिक अधिवास केरल के पश्णी घाटों में है प्रश्ण का चबवाली साब की स्क्रीन पर बताईए इकोलोजी से संबंदित प्रश्ण है यह उपर वाला बजी था यह भी है पारिस्तिकी पिरामेट जो सबय सीधा होता है किसमें उर्जा के पिरामेट में बायबयस के पिरामेट में संख्या के पिरामेट में जन संख्या पिरामेट में चले इसका देखते हैं, 44 तो अब्षर पुछा था के सबोले में, तो ऑफीरोजी तो बहुत IMPORTANT है,では कोई दिक्कर नहीं है, कुनेन परत होता है, सिंकोना पत्तियों से, सिंकोना की परत्स से, सिनकोना की जरो से सिनकोना की छाय से अब आप लोग पढ़ लेते हैं सीधा सीधा कि कुनेंट सिनकोना से प्राप्त होता है तो मैंने कहा चलो अब पूस्ते है अच्छे से बताईए पैटालिस नंबर तालाब डी विगल पार आया है कराया है निरत जी बहुत बढ़ यहां आपको सारी चीज़े ध्यान रहती है दिपक जी कोई दिपकर नहीं है मैं देख रहा हूं बहुत तेजी से भी कमेंट निकल ले हैं बहुत बढ़ यहां हां बहुत अच्छे चलिए वेते हैं कुनैन 45 नंबर का सही जबाब आखिर क्या होगा विकल डी चुनने वाले एक दम राइट है सिंकोना की छाल से कुनैन प्राप्त होता है तो देखो प्रश्ण थोड़ा सा कनफीजिंग हो गया वैसे तो अलग-अलग देता लेकिन मानलो बहुत अच्छा पेपर सेट करने वाला हो गया अब थोड़ा डीप घोज गया तो वहां ये पूछ लेगा पॉलिटी के प्रश्ण आपके सुरुवात हो चुके हैं सभी से प्रश्ण आने की उत्तर अच्छे आने की उम्मीद है जबाब देना है तो सांसत बनाऊंगा डी विकल पारा फरीं जी रोचक जी जबाब आ रहा है सही देना सांसत बनना है बताओ फट फट 46 का भी जबाब आ रहा है चलिए बताई भई आदिक जी जबाब बहुत सही आप इतना ज़्यादा लिख देते कि वो अदने जर में आही जाता डी जबाब आ रासु जी संजे जी डी विकल को आप चुनने हैं देगांग जी थोड़ा जल्दी आईए भाई आठ जी हर दिन हो जाती डी विकल डी विकल चलो देख ही लेते हैं कौन-कौन बनना भाई चलिए 46 नंबर का अगर सही जबाब की मैं बाप करू तो 46 नंबर सही जबाब भी विकल होगा मद्दाताल होना अवस्थक नहीं तो ठीक है जहां मर्जी वहां लड़ा देंगे और चुनाव आपको हमें कहीं न कहीं से बनाना है ठीक है चलिए बहुत अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन आपकी स्क्रीन पर अगला प्रशन अगी ये कहरा 47 नंबर प्रशन 47 नंबर बोला एस्टीमेट कमिटी जिसको बोलते हो प्राकलन समित संसथ के किस सदन की समित होती है लोग सभा की राज सभा की उपिक तो दोनों सदनों की ये सहीवत समित है या किसी भी सदन की ठीक है बताईए किसी भी सदन की नहीं ऐसा होना चाहिए चलिए बताईए सही जबाब बताईए इसमें से क्या है बहुत बढ़ियां ने दीजिए आप अधिकतर जबाब सही आ रहे है बहुत अच्छी मलब जिस डिरेक्शन में आप पड़ रहे हैं बहुत बढ़ियां है लगातार आकर हर दिन देखते रहे हैं तो आपका हरे चीजे रिवाइज होता रहेगा रितका जी वी विकल्ब संजे जी सी जवाब बहुत बढ़ियां सारे लोगों को आखिर देखते हैं यह जो इस्टीमेंट कमिटी होती है ना इस्टीमेंट कमिटी यह आपकी लोगसभा की होती है विकल्ब यह चुन्ना है समितियों के मैचिंग से संबंदित यूपीपीसे का पैट कोईस्टन है ध्यान रख लो दिमाग में ठीक है कभी-कभी प्राकलन समित के बारे में ऐसे दे देगा चार जो है क्या करता यूपी पंद्रा रा सबासे होते हैं उपएधि में से सम्य सप्धैन में इसके 50 सबी सबीता है 30-300 लोगसभा से होते हैं दिवान में वी बना ल Vergara गट में राजी सभा के प्रथन सभापति कौंत बल्याम भागत जी डाक्टर शार्पली राजाक्रिशन जी डाक्टर जाकर हुसेल जी या बेडी जत्ती जी जबाब बताइए भाई यस जी से जबाब बिरेंच जी आड़ जी जो लोग अभी थोड़ा पीछे आ रहे सभी को एक बार जो है अधने जी वी विकल्ब आड़ व पर आश्ट्र अपने यहां बनता ही जो निशिकर बैतन हम उसी लिए बनते हैं कि आप जो है राजसभा का सभापत करिया और मान लीजी बीच में कहीं राश्ट्पर जी इधर उदर हो रहे तो आप तब-क उनका कारिकाल संबहलिए 59.3 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर और उन्चास नंबर प्रश्ण कहरा स्वतंत भारत का प्रफम संग्य बजट किसके दौरा प्रस्तूत किया गया था जवाहनलान नहरू बालब भाई पतिल आरके शन मुखम सेट्टी मोरार जी देसाई बताइए जवाब दीजिए आदिद विश्कर्मा जी राधे राधे चल जाजी सी विकल्व आखिर देख लेते हैं कि सही है उन्चास नंबर प्रश्ण का सही जवाब जो लोग सी दे रहे हैं एक दम सही है भाई आरके शन्मुक सेट्टी नहीं जो है पेस किया था अब संग्य बजट में क्या हो जाए संग्य बजट में मान लो कि अभी तो इदर मोदी सरकार देख रहे हो ना यह दो दिन से नियुज में पूरे इकॉनमी जितने इकोनमिस्ट इंडिया के भूंड के विठा लिया है कि बजट लाना है तो क्या करें ठीक है तो इसमें सब कुछ आही रहा है अब इसमें कि आर्म जो यह आरके शन्मुक से ठी है ना इन्हो आपकी स्क्रीन पर भईया बहुत ध्यान से बताना सुमेलिक नहीं है अनुछेद 112 लोग सेवा आयोगे के कारें 110 धन विदेहक की परिभासा 112 बजट डीविकल बोला इक्यामन का ए मौलिक करता भी बताओ अंतिम प्रश्ण है दुखी मत करना रिगांग राय जी बहुत 8 वजे भई आईये मिस्रा जी साक्षी पाठर जी डीविकल्ब दे रहीं बहुत अच्छा सीम दूबे जी डीविकल्ब रोचर जी सी विकल्ब को चुनने 8 वजे सारे लोगों को पहुंचना आ है कल से 50 का डील का जी जया जी का जबाब सी है नीरे जी बहुत अच्छे क्रि हम लोग विदा होंगे 50 नंवर का एब इकल थोड़ा ध्यान से देखो इसमें 312 लिखा है 312 में लिखा है लोकसे वायोग का कारी कैसा है थी 212 में लोकसेवा योग का कारी लिखा है इसमें बतईए भई ठिक इसमें 312 में जो है यह अखिल भारतिये सेवाओं को खील्रें क प्रश्ण भाईया पूरे प्रश्ण भाईया पूरे प्रश्ण भाईया पूरे प्रश्ण भाईया पूरे कोई दिकर नहीं आदिजी यहां लगातार बने रखें ठीक है सर्ग जी बहुत बढ़ी हाँ निदी जी टू का टू बहुत बढ़ी हाँ नसीम जी गेमर्स सही है चलिए जबाब आ रहे हैं बहुत अच्छा दूसरे नंबर प्रश्ण का सही जबाब आपका जो होगा ये विक कादरिया सिरसले से ये जो है संबद्धित है इसलिये ये विकल्प आपका उचित नहीं है अनि जिनको दे रहा है वो कहीं न कहीं उचित विकल्प हैं प्रश्ण क्या 3 आपकी स्क्रीन पर निम्लिखित बाटसाओं में से किसे प्रभुध निरंकुस कहा जा सकता है प्राश डी विकल चुनने, नसीम जी डी विकल बहुत अच्छा, नेहा सिंग जी बहुत-बहुत स्वागत, डी विकल बहुत बढ़ियां अलका जी, चलिए जबाब देखते हैं, तीन नमबर प्रश्ण का सही जबाब होगा, विकल C चुनने वाले होते हैं, एकदम राइट, अगवर को प्रबुधनी रंकुस बोला जाता है, ठीक है, तो जो लोग C बिकल चुनते हैं, एकदम अच्छा, बहुत बढ़ियां तैयारी, ठीक है, उनकी एक तरीके से जो तैयारी, जिस दिशा में है, वो बहुत अच्छी है, चौथा नमबर प्रश्ण बताइए, कौन स युग में इसमें सुमेलित है, बेक्तियों के नाम दिये, इधर उनके द्वारा संस्थापित कुछ चीजें दी गई है, पहला गुरु अमर्दास, मीरी और पीरी, गुरु अर्जुन देव, आदिगरंथ, गुरु रामदास, दलखालसा, गुर गोबिन सिंग मंजी, चलि लोगों के रिस्पांस आ रहे, चार नमबर प्रशन का सही जवाब होता है विकल्प B, जो लोग चुनने एकदम सही है, ठीक है, गुरु अर्जुन देव से संबंदित ये चीजें जो दी है, ठीक, इन्होंने क्या किया था, आदिगरंथ का 1614B में संक्लन किया था, बीविकल्प आपका एकदम राइट है, अन्हीं आपके राइट नहीं है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की और 4 के बाद प्रशन के 5, ठीक है, पांच नमबर प्रशन आपसे बुला है, निम्न में कौन, नीला जली ओजना या ब्लिव वाटर नीती से संबंदित है, द बीविकल्प चुन रहा है, बहुत बढ़ियां, चलिए सही जबाब देखते हैं, पांच नमबर प्रशन का सही जबाब होता है, बीविकल्प A, जो लोग चुनने दालमीडा, ये एक दम सही है, अलमीडा ने क्या किया था, कि हिंद महाशागर में, अलमीडा जो था आपका पुर्तगाली इसने हिंद महाशागर में एक नीती चलाई थी, जिसको ब्लीव वाटर पॉलिसी बोला गया, ठीक है, नीली जल एक योजना, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, हिन्री लॉलिल, डल हो जी, वारेन हैस्टिंग या लाड कलाईब, कौन सा है, बताइए, जबाब फ तरीके से कही ना कहीं माना जाता है कि इससे कही ना कहीं ये संबंधित रहा है, दोसरी चीज मानलो वारेन हैस्टिंग ना दिया हो, और बेलेजली भी दे दे, ठीक है, लाड बेलेजली भी दे दे, तब भी आपको कही ना कहीं इन दोनों को चुनना है, क्याकि ये दोनों क क्या है, रिंग फेस नीती से संबंधित है, प्रशन के साथ आपकी स्क्रीन पर, भारत में नियाईक संगठन की अस्थापना किसने की बताओ, लाड में हो, लाड कर्ण मालिस, लाड एटली या लाड कर्जन, चलिए सही जबाब, वी विकल बहुत बढ़ी हाँ, चलिए साथ नमबर प्रशन का सही जबाब, वी विकल जया जी, बहुत अच्छा, उनस साथ का दो, अलका जी, बी, चलिए देखते हैं साथ नमबर प्रशन का सही जबाब होगा, विकल बी चुनने वाले, लाड कर्ण वालिस, ठीक है, भारत में नियाईक संगठन की अस्थापना, यहा लेकिन जब कर्ण वालिस आया, तो कर्ण वालिस ने क्या किया था, इसने इस बेवस्था को इतना मजबूत किया, इसकी मजबूती के लिए बहुत कारी किया, तो सब कुछ मेन हो गया आपका लाड कर्ण वालिस, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की ओर, आठ में से सभी, बताइए, इंडियन एगरिकल्चर, इंपॉर्टिन पॉइंट है, C विकलप आदी जी बहुत बढ़ियां, प्रेगे चलिए, आठ नमबर प्रशन का सही जबाब, C विकलप आ रहे हैं, दीपक जी बहुत अच्छे, 8C स्वेता जी बहुत अच्छा, बहुत अपने यहां निम्न उत्पाद्गता पाई जाती है भारतिय क्रिशी में, ठीक, क्योंकि आवजशकता से अधिक लोगों का क्रिशी कारी में लगे रहते हैं, और क्रिशी कारी में जब बहुत सारे लोग लगें, और वोस काम में जो रिजल्ट मिला, बहुत कम मिला, तो तो कहीं ना कि मनलब एक काम है एक काम में बहुत सारी लोग लगे हैं जिसको दो लोग कर सकते हैं उसमें 20 लोग कर रहे तो उसको प्रशन बेरोजगारी अब प्रशन बेरोजगारी मानलों पूछ ले किसमें पाई जाता तो क्रिसी कारे में जोद का छोटा आकार भी है लोग बहुत ज़्यादा लगे हैं उत्पादन की पिछली तखनीकिया भी अपने आएं तो सारी की सारी चीजें कहीं ना कहीं लोग प्रोडक्टिवेटी का रीजन हैं ठीक है प्रशंग है नो आपके स्क्रीन पर निमलेखित में से कौन सी अंसूची जनजाती दीपावली को सोक के रूब में मनाती सहरिया बागा पहरिया थारू चलिए बताइए उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्णा आपकी स्क्रीन पर येस जी बहुत-बहुत स्वागर डे विकल पार आ रहा है चलिए यानि लोग भी बताएं आड नंबर भाई थोड़ा सा जल्दी किया करिये आड वजी आ जाईए स्वेता जी डी नेहा सिंग जी रिचा पांडे जी थोड़ा लेट हो गई चलिए देखते हैं सही जवाब क्या है भाई नौ नंबर प्रश्ण का अगर सही जवाब देखें बहुत लोगों के विकल लगातार आ रहे हैं कमेंटार है डी विकल चुनने वाले एकदम सही होते हैं ठारू जंजा ठीक है यह दीपावली को सोक के रूप में मनाती है समझ गए ना सोक के रूप में यह मनाती है प्रशंख्या 10 आपकी स्क्रीन पर 10 नंबर प्रश्ण आपसे कह रहा है उत्तर पूर्वी मानसून ठीक है मैं सबसे अधिक वरस्षा प डी विकलब पारे स्वेता जी ए विकलब निदी जी टैन फोर देखते हैं बई आलुक जी बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जवाब आ रहें 10 नंबर प्रश्ण का सही जवाब होता है विकलब सी चुन्ने वाले तमिल नाडू वो आपका राज्जी है वो छेतर है जो सब से ज़्यादा सितंबर महीने की जो बारिस होती है यह सबसे ज़्यादा आपकी होती है कहां तमिल नाडू में इसलिए ध्यान रखना है क्वेशन कभी भी यह चेंज करके पूछा जा सकता है ठीक तो यह चीजे आपको दोता है ठीक कि 8 डिगरी से अपना सूरिय बिस्तार ह जब सूरी यहां होता है तो ICTZ कहां होता है ना जब सूरी तब को लेकर पढ़ेंगे तो यह सब अपने यहां इसलिए होता है क्योंकि सितंबर में सूरी क्या हो जाता है दचडायन हो जाता है और सूरी के दचडायन होने की वज़ा से जो यह आपका ICTZ होता है ना यह पर पहुँचेगा तो फिर ये आगे बढ़ जाता है तो ये बारिश मानसून चैप्टर पढ़ेंगे वहाँ सब कुछ क्लियर होगा दस के बाद 11 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर सिंग रोली जल बिद्दुत परियोजनक अवस्थित है जबाब सभी से पेच्छित हैं बहुत बढ़ियां आकंचा जी आनी जबाब भी देते रहिए निदी जी ऐसा नहीं है आगे आईए श्वेता जी बहुत बढ़ियां 11 नंबर प्रशन का ये जबाब आप चुन नहीं है देखते हैं आनी लोगों के भी जबाब नसीम जी बहुत बढ़ियां ये विकल पारा ये आरा सी आरा चलिए देखते हैं 11 नंबर का सही जबाब होता है विकल डी सिंग्रोली जो है ये उत्तर प्रदेश में क्या है ठीक जल बिद्दुत परियोजना है ध्यान रखें कि सिंग्रोली से आप लोग कोईलाच खान में पहुँच जाते हैं सिंग्रोली जल बिद्दुत परियोजना पूछा है ये अपने उत्तर प्रदेश में है दिमाग में बना लीजी एकडम रख लीजी ठीक है जिला पूछले कहा पर है तो जिला ध्यान रख लो सोन भद्र समझ गए ना दो चीजें आपके दिमाग में ए स्क्रीन पर पूशा बोल्ड एक प्रजाती है ठीक है प्रशन कहीं ना कहीं यूपी पीसियस में आ चुका है पूशा बोल्ड बताओ यहों की सरसों की चैना की मुंफली की फश्लों को पढ़ा है आपने ठीक है नाइन कहीं जो है हम लोग 12 नंबर पर पहुंच चुके हैं अब तक आवाज पहुचे तो आईए सरजी सी विकल चुनने बहुत बढ़ियां डी विकल बहुत बढ़ियां आदिजी बहुत अच्छे लगातर कमेंट आ रहे हैं विकल डेथ ब्लास्ट गेमर्स ए विकल चुनने बहुत अच्छा चलिए साही जब आप देखते हैं 12 अलवा एक होती है पूसा सिर्फ एक आती है आपकी जैकिसान ठीक है जैकिसान होती है ठीक और अन्य आपकी एक आती है वरुड़ा तो इन सबको ध्यान रखना फसलों से संबंदित इंडियन एग्रिकल्चर ठीक है उत्तर प्रदेश अगर आप PCS 2020 खेलना है तो भईया ध् अधर का मरुस्तल है गोवी का मरुस्तल है थारका मरुस्तल बथा ओवड़ा पढ़ट शही जवाब आ रहे हैं रिचम जी थोड़ा आगेा यह और फिर इसका जवाब बताइए तेरा नंबर परशन का बुगा विकल्प दि चुननेवाले लोग एकडम राइट है थार का ज लेका जाए तो सबसे ज्यादा किसमे सुस्क छेत्र में आता है क्यों क्योंकि जितने भी आपके मरुस्थल हैं जो 30 डिगरी से लेकर के 60 डिगरी ठीक है अच्छांस के बीच बिस्तारित हैं यह सुस्क छेत्रों में इनकी गड़ना होती है ठीक है समझ गए ना चली आगे दशडी ब्राजिल सुमेलित कौन सा है बताना है बहुत बढ़ी हैं निधी जी आपके जवाब बहुत अच्छे आ रहे हैं चली आने लोग भी डिविकल्प बहुत बढ़ी है चौदा नंबर प्रश्ट का सही जवाब आदित मिश्रा जी स्वागत है वही सी जवाब सी आ दॉषा रहे हैं क्या सी सही है चली दख्ते हैं सही जवाब 14 नंबर परशट का सही जवाब होता है बिकल्प आपका एक तरीके से भी लानोस जो दिया है वेनुजेला के ये आपके क्या है मैदान है समझ गए लानोस जो है ये वेनցजोला में विश्तारिथ हैं वहीं आपके वहाँ क्या बोलते हैं उसको अमेजन बेशिन समझ गये ना अमेजन बेशिन में यह के पूरे के पूरे बिस्तारी छेत्र हैं आगे बढ़ते हैं चोदा के बाद प्रश्ण ख्या 15 आपकी स्क्रीन पर 15 नंबर प्रश्ण बोला रियक्टर पैमाने के लिए किसका प्रि कर चुके हैं सारे लोग ध्यान दीजिए सर थोड़ा और एक्स्प्लेइन करें दीपक जी इसकी पीडियाप में लेगी उसको ध्यान से पढ़िएगा ठीक है क्योंकि अभी बहुत एक्स्प्लेइन में कुछ लोग फ्रस्टेट भी हो जाते हैं आरती जी सी विकल बहुत ब प्रकास का पोर्तन प्रकास का शंपूर आंतरिक परावरतन या प्रकास का परिछेपन चलिए साही जबाब आने चाहिए भाई फटापट बताईए कौन सा जबब सही है सारी लोगों के जवाब आप रहे हैं बहुत अच्छे आ रहे हैं जो लोग विकल्प A चुनेंगे एकदम राइट हैं बहुत अच्छा बहुत बढ़ियां सारी लोग बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद 16 नंबर के बाद प्रश्रंख्या 17 आपकी स्क्रीन पर निमलिखित की उपस्थित के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता कौन है आखिर वो आक्सीजन, हाइडूजन सलफाइड, कार्बन डाइकसाइड या यन्टू चलिए अनिलोग भी बताए वही, 16 नंबर प्रश्र का जबाब, 17 नंबर प्रश्र का जबाब, ठीक है, C, C, बहुत बढ़ी हाट, C, D, A, चलिए 17 नंबर B जबाब साक्षी जी, देखते हैं सही जबाब क्या है, 17 नंबर प्रश्र का जबाब, विकल B चुनने वाले एकदम चलिए प्रश्र क्या बढ़ते हैं, 18 नंबर प्रश्र आपसे ये बोला, निमलिखित में से किस एक को बेस्पोटक की तरह से प्रयोग किया जाता, फास्पोरस, ट्राइक लूराइड, मर्किरिक आक्साइड, ग्रेफाइड या नाइट्रो ग्लेसरीन, चलिए सही जबाब, बी विकल्ब मातवेन जी, बहुत बढ़ियां, मेरा सही वा, बहुत बढ़ियां है, चलिए या निलोगों के भी जबाब आ रहे हैं, 14 का भी, आप थोड़ा सा आ गया हैं, पीछे रहे गया हैं, दिपक जी, बी विकल्ब, डी विकल्ब, कोई दिकर ने, शालनी जी, चुनन रहे, डी, नाइट्रो ग्लिसरीन जो होता है, इसका हम बना सकते हैं, विस्पोठक, समझ गए ना, उसमें ये प्रियोग भी होता है, और ये जो आपका एक तरीके से होता है, ग्लिसरीन, ट्राइनाइट्रोड, इसको 123, जब आप उसमें IUPAC पढ़े होंगे ना, तो इसका नाम था है, आपका 123, ट्राइनाइट्रो प्रोक्सी, प्रोप्रेन के नाम से कच्छा दस याद करोई आग्या रहा, चलिए 12 नंबर जो है, 19 नंबर प्रश्ण, आपकी स्क्रीन पर 19 नंबर बोला, राइवो जोम्स होते हैं, DNA, RNA, प्रोटेन्स इन में से कोई नहीं, वाय उसे संबंदित प्रश्ण है, साक्षी पाठक जी, बीविकल चुन नहीं, 19 नंबर प्रश्ण का सही जवाब आने शाहिए, यस जी, बीविकल, 19 नंबर प्रश्ण, बहुत बढ़िया, DNA सोयता जी, बहुत अच्छा, चलिए वाई, बीविकल, बीविकल, बहुत बढ़ है, चलिए आगे बढ़ते हैं, 19 नंबर प्रश्ण के बाद, 20 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर, चलिए बताइए बहुत बढ़िया, यह तो पता होना चाहिए न, निमलेकित मैं से कौन सा बढ़ फिल्यू का कारक है, एज 5 एन 1, यस जी, बहुत अच्छे, चलिए बह जबाब क्या है, 20 नंबर प्रश्ण का, 20 नंबर प्रश्ण का सही जबाब विकल, यह चुनने वाले होते हैं, एक दम राइड, ठीक है, एज 5 एन 1, जो है, यह इंफ्लिंजा वाइरस का एक प्रकार है, समझ गए न, और जो है, वर्ड फिल्यू इसी से होता है, लोग कनफी तो यह चीजे वहाँ पर थोड़ी सी प्यन हमसे जबरदस्ती कर जाती और हम टिक करके चले आते, चलो 21 नंबर प्रश्ण है आपकी स्क्रीन पर, जो है, एकोनमी से सम्मंदिट, ट्रेजरी बिल, कौन चारी करता है, भारस सरकार की ओर से बितमंत्राले, भारस सरकार की ओर स आड़ बिजे पहुंचिए, नेह सिंग जी, C विकल चुन्नी, अलका जी, A विकल बहुत बढ़ी हाँ, बहुत अच्छे, सारे लोग बहुत अच्छे जबाब आ रहे हैं आब लोगों के, चले, 20 नंबर प्रश्ण, यानि एकोनमी बढ़ी अच्छी है, आरती जी बहुत ब अर्थ वे उस्था ऐसे आती है न, UPPCS में, मुद्रा के अव मुलेन का कारण अर्थ क्या है बाई, डी वैलेशन आप जब मनी होता है, इसका अर्थ क्या है, प्रमुख अंतरराष्टी एस्तर पर ब्यापार की गई मुद्राओं की तुलना में, एक मुद्रा के मुलि में कम या फिर डी अंतरराष्टी मुद्रा कोस, बेश्व बैंक और प्रमुख व्यापारिक साची दारों के शाथ बह पच्छी प्रामर्स द्वारा मुद्रा का मुलि दे करना, बताओ, डी वैलेशन आप मनी, वाटिज, सही जबाब आने चाहिए, एकॉनमी के आप लोग होते हैं, आनी चीजेश भी ही, आपको जब आएगा नोटिफिकेशन मैं सब कुछ कराऊंगा, ठीक है, हिंदी वगेर आभी 800 की वीडियो पढ़ी है, उसको देखते रहो, मैंने ही बताया है, 800 की सिरीज है, UPSS कोई एक्जाम देने जा रहे, बाकी तो हम, चलिए देखते ह हैं, 22 नमबर प्रश्ण का सही जबाब क्या होगा, 22 नमबर प्रश्ण का डिवेलियोशन का आर्थ जो होता है, ठीक है, यह विकल्प होता है, प्रमुख हंतर राष्टी एस्तर पर व्यापार की गई मुद्राओं की तुलना में, एक मुद्रा के मुल्य में जब कमी होती है तो वो आउमोलियन कहलाता है, डिवेलियोशन आप मनी यह ही होती है, दूसरे जो आपके देश होते हैं, उनकी तुलना में अपने देश की मुद्रा की वैलू को हम कर देते हैं, यह होता है डिवेलियोशन, समझ गए ना, प्रमुख प्रमुख जो आपकी important economy के chapter को जब सु यह सब कुछ ignorance बना डारो, अच्छी सी और उसको लिख डालो, revise करते रो, ठीक है, तब आप current भी चलेगा, तो उसको समझ पाएंगे, आप पता चला है कि debilation अर्थ नहीं आ रहा हो, मालो कोई घड़ना इधर चली भारत तो देख रहे हैं इस समय किस अस्तर पर है, तो थोड यही दोरा अनमोधित प्रद्भूतिया और शोने के रूप में, या बिदेसी मुद्राएं HDR, चलो है, SLR पड़े होंगे, तो जबाब आप देंगे, चलिए बताइए, आप देखे है मैं जी, अब यह तो तभी हो सकता है, ठीक है, 12 तो रहेगा ही रहेगा भाई, उसके लि विकल्प जो लोग चुनने है, C, ठीक है, RBI द्वारा जो अनमोधित प्रद्भूतियां होती हैं और सोना जो होता है, इसको SLR के रूप में रखते हैं सारे के सारे बैंक, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 24 नमबर प्रशन, आभी धूसायन समित का गठन किया गया है, चलो बत बताओ, काले धन पर, छोटे पैमाने के उद्वग्यों हे तु सुझाओ पर, क्रिसी आपकी मित पर, या फिर आपकी जन संख्या नीती पर, चलो बताओ, ये क्रिशी बित्त होना चाहिए, चलो बताइए बढ़ी, 24 नमबर प्रशन का जबाब दीजिए सारे लोग, अगर इसका सही जबाब है क्या, ठीक है, अलका जी 24 का B, निधी जी, चलिए बहुत बढ़ी याँ देखते हैं, 24 नमबर प्रशन का जो सही जबाब होगा, ये जबाब विकल B चुनने वाले एकदम राइट होते हैं, यानि छोटे पैमाने के उदोगों पर सुझाओ देने अगली चीज अगर मैं बात करूं, छो करेशी भीट है, करेशी बित पर सुझाओ के लिए गाठण किया गया था, जन्संक्या नीध को लेकर अगर देखें, तो आपके famous हैं, स्वामी नाथन समित जो बनाई गई थी ये जनसंख्या नीत पर थी तो चारों चीज़े आ गई अब मालो ये UPPSC पूछना चाहे तो एक तरफ नाम लिख दे एक तरफ नीतिया जो है वो लिख दे एक तरफ पूरा का पूरा समितिया लिख दे एक तरफ उनके द्वारा कारी कि किसके लिए बनी थी मैच कराओ तो ये प्रशन थोड़ा सा आपका जो है उस लेवल पहुंच जाएगा पचीज नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है कह रहा है पचीज नमबर प्रशन सारवजनी छेतर के बैंकों के अध्यचों का चैन कोन करता है बैंक बोर्ड बीरो क चीजे उसका अलग चलता है मैं स्वामी नथन ठीक है सी विगल पार है सी आरे सही विगल पिसका अगर देखें कि कौन सा सही जबाब होगा पचीज नमबर प्रशन का एक तरीके से सही जबाब होगा बैंक बोर्ड ब्यूरो ये आपका क्या करता है बैंकों के अध्यचों क का निर्माड करता होता है यह बोर्ड बैंक बोर्ड वीरो होता है उसके द्वारा सारे फैसले लिए जाते हैं पच्चीस के बाद 26 नंबर प्रश्ण है बताईए एकोलाजी से सम्मंदित प्रिश्णों पर दो बायों के मद इस संक्रमण सी छेत्र क्या कहलाता है नीशे या न पड़ियां 23 का भी आ रहा है अच्छा वो तो पीछे हैं सी विगल बारा है सही जब आप देखते हैं 26 नंबर प्रश्ण का विगल सी चुनने वाले एकदम राइट है एको टोन जो होता है ठीक है यह संक्रमण सील छेत्र होता है दो बायों के मद दिखा ठीक है समझ गए न इकोलोजी यूपी पीसियास ध्यान नखो पेपर इस बार उन्नियस देख लो आगे वरते हैं 26 के बाद 27 नंबर प्रश्ण इस टाक हो सम्मेलन जो हुआ न 1972 में किस पर फोकस था वन जीव संरच्छण पर जैविवित्ता संरच्छण पर वन संरच्छण पर मानो पर्यावर जबाब दीजिए चलिए बताइए सी जबाब सी जबाब 27 नंबर प्रश्ण का जबाब आप सभीक से अपेक्षित है चलिए बताइए दिपक जी बिल्कुल कोसिस होगी ठीक है एब डाउनलोड कर लीजिए बहाँ पर जो है आपको मिलती रहेंगे सारी चीजे निदी जी 27 टू स्वेता जी बहुत अच्छा सी बिल्कुल चलिए देखते हैं 27 नंबर प्रश्ण का जबाब जो लोग चुनने ना कौन सा इस्टाकोक संबेलन अगर बात करें तो ये पूरा का पूरा मानोपर्यावरंड पर एक तरीके से केंद्रित था बिल्कुल डी चुनने वाले होते हैं एक दम राइट प्रश्ण अंतीमा मिश्रा जी मेरा नाम रमनमिश्रा है स्वेता जी 28 का डी चलिए शाल्लीडाई जी ए विकल बहुत बढ़ियां 28 टू विकल पारा है चलिए कोई दिकर नहीं है संजे जी बहुत-बहुत स्वागत थोड़ा सा पीछे हो गए 28 नमबर प्रशन का जो सही जबाब होगा सही जबाब होगा विकलब A ऐसे आपके पौधे जो लौडिये जल में ध्यान रखना एक तो सिर्फ ऐसे पौधे होते न जो केवल जल में आते हाइड्रोफाइट वाली कंडिशन में कुछ ऐसे होते जो लौडिये जल में होते कुछ ऐसे होते जो सुस्क जगे पर होते तो ये सारी चीज़े आपको ध्यान रखना है ठीक है 28 के बाद 29 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर 29 नमबर प्रशन ये बोला निमलिकित में से कौन सा एक प्रकास प्रकास राशायनिक कोहरे की रचना के लिए ज़रूरी नहीं समझ गए ना प्रकास राशायनिक कोहरे के लिए अगर बनना है तो उसके लिए ज़रूरी नहीं कार्बन मोनो आक्साइड कार्बन के आक्साइड आक्सीजन शोरी का प्रकास सही विकल्प आने चाहिए वही अंत सारी चीज़े अभी जब लेक्षर खतम हो जाएगा तो जो भी आपके सवाल है वो पूछते रहेगा मैं जबाब दूँगा मैं रोकूँगा ठीक है C जबाब आ रहे है डे जबाब रहे है बहुत बढ़ी हां बहुत अच्छे ए विकल्ब चलिए देखते हैं 29 नंबर प्रश स्थित में जो आपके हाइड्रो कार्बन होते है ना सोरी के प्रकास की स्थित में जितने हाइड्रो कार्बन होते हैं और साथ ही साथ उनके साथ मिल जाते हैं नाइट्रोजन के आकसाइड उनके साथ मिल जाते हैं नाइट्रोजन के आकसाइड तो ये दोनों जब मिल जाते तो फिर करते हैं रासाइनिक कुहरे का काम और बन जाता है आपका रासाइनिक कुहरा तीस नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बहुत पढ़ रहे थे ना दिल्ली में स्मॉक टॉगल टावल लग रहा लखनौव में आज ये खराब कानपूर में ये हवा बताओ नेशनल एयर क एक्स के अंतरगर निम्ले कितमे से किस गैस को सामिल नहीं किया गया शीओ सीओ टू ओ थरी एनेश थरी चलिए बताओ भई फटाफट बताओ चलिए आक्सीजन अच्छा अंतिमा जी आप जो है आप का नाम पूछ रही थी मैंने ध्यान नहीं दिया इसमाग दुन्द डी विकल पा रहा है 26 चलिए 33 बहुत बढ़ी हाँ आदित जी देखते हैं सही जबाब क्या होगा 30 नमपर प्रश्ण का जो सही जबाब होगा विकल बीच उनने वाले सियो टू ठीक है सियो टू जो है इसमें सामिल नहीं है वैसे ध्यान नखना इसमें आपका एक तरीके से पांच जो है प्रदूसक गैसी ये प्रविर्ट के होते हैं और इनको सुष्मकड़ों की संग्या दी जाती है ठीक है पीबी 2.5 वो पीम 2.5 और पीम 10 ध्यान करिए दिमांग में कितने अस्तर से जादा होता है तो वो आपकी वाईव आपके लिए नुकसान दायक होती है 31 नंबर प्रश्ण का साही देखिए उत्तर प्रदेश बेसिक सिछा परिश्ण का गठन का किया गया 25 जुलाई 1972 25 अगस 1912 25 जुल 1912 25 सितंबर 1912 चले बताए वही सारे लोगों के जवाब जो है 31 नंबर प्रश्ण है उत्तर प्रदेश में हम पहुंच चुके हैं सी जवाब यह जी बहुत अच्छे डी विकलब पा रहा है बहुत बढ़ी हां तिमा जी 31 नमबर सुरिभान जी ये विकल्ब बहुत बड़ी हाँ बहुत अच्छा डी विकल्ब पा रहा है चलिए देखते हैं 31 नमबर प्रशन का अगर उत्तर प्रदेश से संबंधित है विकल्ब ए चुनने वाले होंगे एक दम राइड 25 जुलाई 1972 की बात है जब आपका गठन हुआ था उत्तर प्रदेश सिच्छा परिशद ठीक है और ये काम क्या करता जो प्राइमरी है ना आपका प्राइमरी अस्तर सब कुछ पूरे राज्य में देखने की जिम्मेदारी इसकी समझ गए ना चलिए आगे बढ़ते हैं 32 नंबर प्रशनाब की स्क्रीन पर 32 नंबर प्रशनाब से कह रहा है मंगलया इतन विस्व इद्याले कहां है है तो अपने प्रदेश में मेरट अलीगड अरे वो देखो दो विकलब एक जैसे आगे मुरादाबाद चलिए भाई इसमें से जो है आपका क्या राइट हो सकता है एक विकलब मैं हटा दे रहा हूँ एक विकलब वाराणसी कर रहा हूँ चलिए सई जबाब बताईए ठीक है जबाब बताईए आब लोग बहुत बढ़ी है नहीं जी जी बहुत अच्छा ठीक है 32 नमबर प्रशन का जबाब डी विकल पा रहा है अमिज जी बहुत बढ़ी हाँ 32 ए जबाब आ रहा है आसु जी बहुत अच्छे संजे जी बहुत बढ़ी हाँ जया जी चलिए सही जबाब देखते हैं 32 नमबर प्रशन जो आपका दिया है 32 के बाद प्रशंख्या 33 आपकी स्क्रीन पर राज जी के लगभग कितनी कृसी योगी भूम पर चावल की खेती की जाती 18 प्रशंट, 16 प्रशंट, 19 प्रशंट या 17 प्रशंट चलिए बताइए वाई कितने प्रशंट है राहुल यादो जी लेट हो गए थोड़ा सा कोई बार नहीं, वीवे कौसिक जी आप भी थोड़ा भी मुझे दिखे हैं, ठीक है चलिए वाई, जबाब देना शुरू करिए जो है 32 नंबर प्रशंट के बाद 33 नंबर प्रशंट पर है जिस पर चावल की खेती की जाती वो 11 परशंट है, ठीक है तो चावल उत्तरप्रदेश वैसे भी समस्ते हो ना राज जी में धाई घाट मेला कहा लगता है ना चलो बताओ, साजहापूर में दाव जी मतुरा में, मेरट में, आगरा में बताओ, ये फड़ा फड़ जबाद दीजिए ए विकल्ब क्वेश्चन ऐसे ही रहते हैं आप तो निरज जी देखते हैं हर दिन ठीक है, चलिए बताओ, बताओ, वाई चौतेश नंबर परश्ण के जबाब आलोग जी, बहुत बढ़ी हैं ए विकल्ब चुन्ने शुष्मा राना जी हर दिन थोड़ा आठ बजे आ जाना है आपको हर दिन कोसिस करिए सारे लोग जो आज पिछड गए हैं आठ बजे कल से, बहुत बढ़ी हैं सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं चले देखते हैं 34 रूबर प्रशन का सही जबाब होगा विकल्ब ए चुन्ने वाले होते हैं एक दम राइट धाई गाट का मेला लगता है साजहापुर में समझ गए ना मेरट तो अपना मसूर ही है नौचंदी का मेला समझ गए ना दाउजी मतुरा यह तो जानते ही हो ठीक है इसमें लगता है वो दाउजी मतुरा की अगर बात करें तो यहां वो मेला देवचट देवचट का मेला इसके लिए बहुत मसूर है और आगरा तो आप जानते हो आगरा के लिए सबसे मसूर मेला तो वहीं पूछता है बटेश्वर आगरा में बटेश्वर मेला पूछ लेता है कहां लगता है 34 के बाद 35 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर प्रशन ये है कपास और लोबिया किस फसल के अंतर गताते हैं जायद, खरीव, रवी, बी और सी दोनो सही जबाब बताओ फसल तो आपने पढ़ा है मैत की क्लास राहुल जी आलोक सरके द्वारा पढ़ाई गई है कई लेक्चर पढ़े हैं बीच में अभी तक सारी चीज़े आ जाएंगी कोई दिक्कर नहीं दिपक जी आपकी समस्या है दूर हो जाएंगी ठीक है बहुत बढ़ी हैं संजे जी ए विकल पार है जया जी बहुत बढ़ी हैं डी विकल चलिए देखते हैं 35 प्रश्न का सही जबाब होगा जो लोग विकल चुन है ए का पास और लविया ये जायद फसलों के अंतरगत आते हैं आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और अगला प्रश्न आपका दिया है 36 के बाद 37 नमबर प्रश्न जन संग्या से संबादित प्रश्नों पर नियूंतम जन घनत्तू ठीक है वालिक के इंसासित प्रदेश चलो बताओ अंडमान निको बार फिर लक्षिदिव चन्दीगर या फिर अंडमान निको बार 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 लक्षिदिव चन् लिए देखते हैं भाई 36 नंबर प्रश्ण का सही जवाब होगा जो लोग चुने हैं बिकल्ब किसको भी को ठीक है एकदम राइट आपका ये है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर अगला प्रश्ण आपका 37 नंबर आपकी स्क्रीन पर राष्टिये जनसंख्या ने या प्रश्ण का सही जवाब देखते हैं साइटिस नंबर प्रश्ण का सही जवाब बिकल्ब C चुनने वाले होते हैं एकदम राइट दोजार सत्तर तक गौश्ण गई है कि अब जो है हम अपने पापुलेशन में इस्टेबल्टी सत्तर तक लाएंगे ठीक है चलिए बताईए 38 नंबर प्रश्ण है भारत में वरिष्टाइव निर्भरतान उपात 2011 कितना है 15.2 प्रश्ण, 14.2 प्रश्ण, 17.2 प्रश्ण, और 16.2 प्रश्ण, चलो बताओ वाई B विकल्ब संजे जी, A विकल्ब को आप चुनने है चलिए बताईए 38 नंबर प्रश्ण जनसंख्या से संबंदित है पॉबलेशन से D विकल्ब अंतिमा जी बहुत बढ़ी हाँ, C विकल्ब निरज जी आशू जी बहुत बढ़ी हाँ, चलिए देखते हैं 38 नंबर प्रश्ण का सही विकल्ब है आपका 14.2 प्रश्ण, ठीक है, B विकल्ब चुनने वाले होते एक दम राइट, प्रश्ण ख्या 49 आपकी स्क्री बहुत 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 नमस्कार थोड़ा पीछे 8 बजे आने की कोसिस करिए, B विकल, B विकल्ब रिचा जी बहुत बढ़ी हाँ, बताइए बाई, TR अपने यहां कित्ता है, B विकल्ब, A विकल्ब मादवेन जी बहुत बढ़ी हाँ, अलोग जी, B जी, RT जी, 2.4 देखते है जी बाई, जो अपने यहां, 2011 के आकड़ों के अंसार, विकल्ब बीच उनने वाले एकदम राइट है, 2.4, बहुत बढ़ी हाँ, बहुत अच्छे, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रस्ट की ओर, प्रसंख्या 40 आपकी स्क्रीन पर, पश्वी एसिया का सर्वाधिक न ठीक है, 34 का विकल्ब, सुरिभान जी, विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ, C विकल्ब पा रहे हैं, विकल्ब बलका जी, बहुत अच्छा, 40 नंबर प्रस्ट का सही जवाब, विकल्ब बीच उनने वाले होते हैं, एकदम राइट, ठीक है, कतर आपका यह देश है, यह पश्मी क्या है, सरवाधिक नगरिकरित देश और कतर की राजधानी, दोहा, अगे बढ़ते हैं, अगले प्रस्ट पर, 41 नंबर प्रस्ट आपकी स्क्रीन पर, दुनिया के मेंच शिंगल के अंडर 21 आई वर्ग में, भारत के मानो ठक्कर ने कौन सा हस्तान हासिल किया, पहला, दूस नंबर प्रस्ट का सही जबाब, चलिए मैं बता रहा हूँ, 41 नंबर प्रस्ट का सही जबाब होता है, एक तरीके से, जो लोग बिकल्प ए चुनेंगे, वो होते हैं, ठीक है, पहला कमाल किया इस बंदे ने, पहले अस्थान पर आया, इसलिए जो है, यह क्वेशन थोड़ समय ने, रेलवे बोर्ड के चेर्मेन बिनो दिया दो का कारिकाल किति वर्स बढ़ा है, 10 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, बताईए, करिंट अब लुक पढ़ते हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलिए बताईए वही, 42 नंबर प्रस्ट, B विकल्प आरा संजे जी, बहुत अच्छ स्क्रीन पर बैग्यानिकों को किस देश के समात्रा के जंगलों में दुनिया का सबसे बड़ा खिला फूल मिला है, ठीक है, चलो बताओ, अमेरिका, चीन, इंडोनेसिया, जापान, किस देश के जंगलों में दुनिया का सबसे बड़ा खिला फूल मिला है, बताईए, आदि आप इंडोनेशिया को चुन नहीं है, बहुत बढ़ी हाँ, बहुत अच्छे सारे लोगों को जवाब आ रहें, देख रहें, 43 नमबर प्रशन का सही जवाब होगा आपका एक तरीके से कहीं न कहीं, कौन सा, बिकल्ब डी जो लोग राइट हैं, चुन नहीं एक तरीके से, व और आपका जो है, इंडोनेशिया के आपके कहीं न के जंगलों में ये पाया जाता है, आगे बढ़ते हैं, 44 नमबर प्रशन आपका जो है, चीन में होने वाले आइस एंड स्नो फेस्टबेल के लिए कितने देशों के कलाकारून ने बर्फ की, 200 से ज़्यादा कलाकरितिया बनाई हैं, 5 देशों, 10 देशों, 14 देशों, 18 देशों, चलिए बताए, 44 नमबर प्रशन का सही जवाब क्या होगा, ठीक, हाँ, रेवलेशिया निदी जी बहुत बढ़ियां, C विकल पारा है, शोरिभान जी, C विकल पुचन रहे हैं, चलिए भई, अनि लोगों के भी कारों ने भाग लिया था, तो विकल सी चुनने वाले होते एकदम राइट, 45 नमबर प्रशन आपके स्क्रीन पर, चलिए बताए, टरम्प प्रशासन ने किस देश के शैनिकों के लिए अपने शैनि प्रसिचन कारिक्रम को सुरू करने की मंजूरी दे दी, भारती शैनिकों को, जापानी शैनिकों को, चीनी शैनिकों को, पाकिस्तानी शैनिकों को, बताइए, कौन सा वो है, निधिर जी बहुत बढ़ी हाँ, बहुत अच्छे जबाब आ रहे हैं, चलिए बहुत अच्छे, 45 नमबर प्रशन का अगर सही जबाब देखें, तो विकल पर D चुनने व ट्रम्प ने जो है, प्रशिच्छन देनाई के लिए सुरुवात की है, क्यों, क्योंकि क्या हुआ था, 2018 में अमेरिका ने बंद कर दिया था, फिर सुरू होने जा रहा है, पॉलिटी के प्रशनाव की स्क्रीन पर, बताइए, इस अनुछेत के अधीन अनुसूची जन जात अरती जी, क्वेश्चन तो हर दिन कोसिस होती है, बढ़ियां से बढ़ियां हो, टीम बहुत अच्छा, इस अपनी सारी चीज़ें रिसर्च करती है, बी विकल्प मादवें जी, संजे जी बी विकल्प बहुत अच्छे, रामनिवास जी सी विकल्प चुनने, सोरिभान जी बहुत बढ़ियां, बहुत अच्छे सारे लोग, अलका जी बहुत बढ़ियां, चलिए सही जब आप देखते हैं, 46 नंबर प्रश्ण जो आपका दिया है, 46 नंबर प्रश्ण का जो लोग विकल्प चुन लेंगे कौन सा, बी वाला, एकदम राइट हैं, ठीक है, 275 के एक म आप जाएंगे, तो वहाँ पर जो है, 20S बित्तिय सहायता के बारे में उपबंधित किया गया है, कि इसके अनुसूचित जातियों को ये, आगे बढ़ते हैं, 47 नंबर प्रश्ण आप बताओ, अलप शंखेकों के लिए, राष्टिय आयोग में एक अध्यच और एक बोलता था, कि मार्च के लास्ट में है, क्योंकि बियो सासन ने कंफर्म अभीतंग नहीं किया था, आप कर दिया तो 22 मार्च हो गई, क्योंकि 22 मार्च पहले ही चीज़े ये आ चुकी थी, सुश्माराना जी ये बिकल्ब बहुत बढ़ी हाँ, चले इसका सही जबाब देख जो अलब संख्यक आयोग है आपका राष्टी अलब संख्यक आयोग, ये संबैधानिक है या संबिदिक, तो ये संबिदिक के अंतरगत आता है, आगे बढ़ा रहे 48 नंबर प्रशन आपके स्क्रीन पर, 48 नंबर प्रशन कहरा है निम्न में से कौन सा कथन असत्ति है, भारत 26, 368 का संबिदान, संबिदान संसोधन से, चलिए बताइए, 22 मार्ष को एकजाम, 22 मार्ष को मैं अंतिमा जी हर दिन यहां सूचना देता था, ठीक है, मैंने तो लगभग आप वीडियो मेरी देखेंगी, सभी मैंने बोला है कि मार्ष के अंत में ये पेपर है आपका, वी चुन नहीं, चलिए भाई, आउसन भी बहुत बढ़ियां आदिजी, 48, 2, very good, 48 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, अशत्तिक अथन देख लो, मूल संबिदान, 10 सूची ना, 8, समझ गए ना, बहुत बढ़ियां, 49 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, भारत के शंबि अशत्ति सूची का विस्तार कहां से लिया गया है, आयलेंड से, कनाड़ा से, अश्टेलिया से, जापान से बताओ, ये तो आम नहीं बताए, ठीक है, बहुत बढ़ियां, निरज जी, बी विकल संजे जी, बहुत बढ़ियां, चलिए बताईए वाई, 49 नंबर प्रश्न आ मुल संविधान में आठन सूचिया थी, आश्टेलिया बहुत बढ़ियां, बहुत अच्छे सारे लोग, बहुत बढ़ियां जवाब आ रहा है, कैनेडा, चलिए सही जवाब देखते हैं, 49 नंबर प्रश्न का जो सही जवाब होगा, ये है, सही जवाब विकल सी वाला होग जो समवर्ती सूची है, ये आपके अश्टेलिया से ली गई है, तो थोड़ा सा इसीज का ध्यान लखें, 50 नंबर आपके स्क्रीन पर, बोला भारतिये राष्टिये ध्वच के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, सही नहीं है, बताओ, भारतिये राष्टिये ध्वच जो ह इस वन ए के तहट ध़ज पहराने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोजित किया, बताओ अब, 50 नंबर बताईए वाई, सारे लोगों से जबावा पेच्छित है, डी विकल्ब, बीजय जी, बहुत बढ़ी हाँ, सुष्मा जी, ये विकल्ब चुन नहीं है, सी विकल्ब आदिज जी, बहुत बढ़ी हाँ, बहुत अच्छे, जया जी, विकल्ब C चुन नहीं है, अलका जी, 50D बहुत अच्छा, अंतिमा जी, ये विकल्ब, नीरज जी, B विकल्ब, मादवें जी, C, बहुत बढ़ी हाँ, आरती जी, D बहुत बढ़ी हाँ, C विकल्ब निदी जी 50C, बहुत बढ़ियां बीजे जी, श्वेता जी विकल्प D को चुन नहीं, Yes जी C, देखते हैं, 50 नंबर प्रश्न का विकल्प C को जो लोग चुनने हैं, एकदम राइट होते हैं, बोला हरारंग साहस और बल्दान का प्रतीक है, ऐसा है क्या? हरारंग जो है, ये स सबसे पहली वाली पट्टी के सरिया दरसाती है, समझ गए ना? चलो, तो 50 प्रश्नों की स्रिंखला हो गई पूरी, आपको लाइब देख रहा है, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निमलिखित में से किस पसु का अंकन हडपा संस्कृत की मोहरों पर नहीं मिलता है, बैल, हाथी, घोड़ा, भेड़, चलिए फड़ा-फड़ कमेंट करिए, प्रश्न नमबर एक का आपका जवाब क्या होगा, स्टार्ट हो चुका है रवीन जी, वीडियो स्टार्ट है, बी जवाब आ रहे हैं, अंजली जी बहुत बढ़ी हाँ, स्वेता जी बहुत-बहु प्रश्न नमबर जो प्रश्न है, यानि किस पसु का आंकन, हडपा जो आपकी सिवलाइजेशन है, इसकी जो मुहरे मिली है, इन पर नहीं मिला है, बैल है, हाथी है, घोड़ा है, या भेड है, चलिए इसका सही जवाब देखते हैं, सही जवाब आपका, अखिल प्रताफ जी बहुत-बहुत स्वागत है, बढ़िया है, चलिए लग जाईए भाई, डेवे कल पार है, बहुत बढ़िया है, अगर पहले प्रश्न का सही रखेगा, कि घोड़े से असु से ये लोग परिचित थे, जो आपके हड़पा शविता वाले हैं, ये असु से परिचित थे, लेकिन कहीं न कहीं इनका अंकन इनकी मुहरों पर नहीं मिला है, ठीक है, बाकी बैल हाथी और ये सारे के सारे आपके पतों थे ही थे, आगे दूसरा विकल्ब कहे रहा है, बैदिक सहिताएं, उपनिशद, आर्याड़क, ब्रहम हड, ध्यान से सुनिएगा, बैदिक सहिताएं, आर्याड़क, ब्रहम हड, उपनिशद, डी विकल्ब कहे रहा है, बैदिक सहिताएं, बेदांग, आर्याड़क, इसमृतियां, कौन सा ब स्वागत है आसु जी डिविकल्ब बहुत बड़ी हैं मैं बोल लाओं कोई दिकर नहीं आप प्रश्ण सुनिए सुस्माराना जी बहुत बोल रही हैं आरती जी बीविकल्ब बहुत अच्छा सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं अनि लोग भी भाई जो कुछ आ रहा है चलिए दो नमबर प्रश्ण का अगर सही जबाब देखें कि इसमें कौन सा काल क्रम के अनुसार आया है ठीक सबका सही क्रम क्या है तो सही क्रम अगर हम देखें तो बिकल्ब ए आप थोड़ा ध्यान से देखिए सबसे पहले बैदिक सहिताएं आई ठीक है पांडूलिपिय है फिर बेदों से क्या बनाएगे धीरे धीरे उपनिशत बनाएगे तो सही क्रम आपका विकल्ब ए है इस चीज को ध्यान रखिएगा आगे बढ़ते हैं प्रश्ण क्या तीन आपकी स्क्रीन पर है तीन नमबर प्रश्ण कहरा भारतिये कला में बुद्ध के जीवन की किस घड़ना का चित्रण म्रिग सहित चक्र द्वारा हुई है बताइए महा भिनिश क्रमड बी बोलाए संबोधी सी विकल्ब बोलाए प्रथम उपदेश डी विकल्ब बोलाए निर्वांड चलिए भाई ये वाई फरीन जी ये विकल्ब बहुत बढ़ियां अखिल जी सी विकल्ब निधी जी थ्री ये बहुत बढ़ियां सीवम जी ए प्रथम उपदेश अखिल जी आसू जी बहुत बढ़ियां बलब पढ़ रहे हैं बहुत अच्छा राहुल जी बहुत बढ़ियां स्वागत है भाई न तीन नमबर जो आपका प्रश्ण है, तीन नमबर प्रश्ण का सही जबाब अगर देखें कि जो भारतिय कला में बुद्ध के जीवन चरित्र को दिखाया गया, ये प्रथम उपदेश को म्रिग सहित चक्र के द्वारा दिखाया गया है, अच्छा इसी क्वेश्चन से समधित कुछ चीज़ें और हैं, ठीक है, जैसे बुद्ध ने प्रथम उपदेश आपका अपना कहां दिया था, बुद्ध ने प्रथम उपदेश ग्यान प्राप्ति के बाद सारनात में दिया, अब ये तो कॉमन सा है वंडे में हम रठते रहते, अब इसी चीज़ को दे दे कि कि इस वन में दिया, तो उस वन का नाम है हरिन वन, ठीक है, हरिन वन जिसको आप ये भी बोला जाता है, म्रिग जो है एक तरीके से, म्रिग देव बोला जाता है, तो ये वन का नाम हो गया, ये जगे का नाम हो गया, ये उपदेश का विसेस नाम हो गया, और ये चीज़े क्य हो गई उसको दर्साने का एक तरीका हो गया तो एक पॉइंट से चार चीज़ें आपकी यहां पर सबद्ध हैं अगला प्रशन है प्रसंख्या चार है चार नंबर प्रशन कहरा है थोड़ा अच्छा है जब आप दर्वेंड साहली भी पढ़ते हैं दोनों चीज़ें निम लिखित में से किसका सिखर दर्वेंड साहली में बना हुआ है भीतरगाओ मंदिर है या ग्वालियर का तेली मंदिर है या कंदरिया महादेव मंदिर है या फिर ओशिया मंदिर है, कौन सा विकल्प इसमें सही होगा, चलिए, फड़ा-फड, सकसेज मंतरा बहुत-बहुत स्वागत है भाई, जनरल नालेज, चलिए, सारे लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है, इसका जबाब आपका B विकल्प बहुत-बढ़ी हैं, निदी जी, 43, A विकल्प, रिचा शोनकर जी, बहुत-बहुत स्वागत है भाई, जितने नए लोग हैं, हर दिन आईए, 50 क्वेशन हर सेक्षन से, रिवेश करिए, मस्त होकर, बहुत-बढ़ी हैं प्रशनों के अस्तर होते हैं, आप देखते जाईए पढ़ते हैं, तो उनमें आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलती हैं, की उत्तर भारत में अपनी कुछ सेलिया रही, उनको बिशेस नाम दिया गया, दच्षन भारत की सेलिया रही, तो ग्वालियर का जो ये तेली मन्दिर है न, इसका सिखर तो द्रबिंञ सालिका बना, और बाकी जो पूरा भवन बना है वो उत्तर भारत की इसमें वास्तुकला आपको जलकने को मिलेगी ठीक है आनी चीजें उत्तर भारत की और दच्छन भारत की चीजें क्या हैं यहाँ पर जो इसका सिखर बना हुआ है वो चीजें दच्छन भारत में बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं जो आपको आश्र शकित कर देंगे उनकी विसेस्ताओं के बारे में तो द्रबिंट साहली कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत बड़ी वास्तुकला है हाला कि उत्तर भारत भी कम नहीं था लेकिन दोनों चीजें अपने आप में बहुत विसेस योगदान रखती हैं पाचवा प्रशनाब की स्क्रीन पर कह रहा है तैमूर ने किसके काल में भारत पर आक्रमण किया चलिए बताइए तैमूर ने किसके काल में भारत पर आक्रमण किया था विकलप इस प्रकार नसीरुद्दीन महमूद फिर रुकुनुद्दीन मुबारक खान और डी विकलप है शाह आलम चलिए सही जबाब आने शाहिए भाई सब्सक्राइब जरूर करिए धन्यवाद भाई जन्रल नालेज सिरीज हर दिन आप तो अखिल जी जानते ही हैं बहुत बढ़ी हैं आदित जी बीविकल्ब सरज जी शक्साज मंत्रा ए शमीर सर स्वागत भई सभीका रवीन जी बहुत बढ़ी हैं बीविकल्ब बारा डीविकल्ब कलबना सर बहुत-बहुत स्वागत भई सभीका जितने लोग नए हैं बहुत बढ़िया है सियोम जी ठीक है लगातार आपकी परफारेमस में देख रहा हूँ अच्छी चीज है वही जितने भी कई लोग इसमें से हैं जिनके बहुत अच्छे रिजल्ट होते हैं रिशी मोहन जी डी बिकल बहुत बढ़िया है पांच नमबर का अगर सही जवाब देखते हैं तो सही जवाब होगा बिकल ए चुनने वाले लोग जो लोग नशीरुद्दीन महमूत को दूने एकदम सही है तैमूर ने इन ही के सासंकाल पर भारत पर आक्रमर किया था क्योंकि दिन महमूत का सासंकाल लहा और आपकी क्या होई थी वो घटना होई थी 1398 याद आया ठीक जब आपका आक्रमर हुआ किसका तैमूर का तो जहिर सी बात है सासंकाल भारत पर रहा आपका नसीरुद्दीन महमूत का समझ गए ना चलिए और इस समय जब तैमूर ने आक्रमर इस बार किया था 1398 में तो इसका एक ही उद्देशी था कि काफिरों का बिनास जब 1398 में इसने किया तो एक ही उद्देशी लेकर याँ था कि काफिरों का मैं बिनास करूंगा ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और अगला प्रश्न आपका है पांच के बा जबाब दीजिए, A.B. बहुत बढ़ी हाँ, संजय जी बहुत बढ़ी हाँ, वाई आपकी इच्छा जो है, बहुत सही है, ऐसी डेडिकेशन होना चाहिए, आप ट्रेन में हैं, तब भी प्लास इज लाइब ले रहे हैं, बहुत बढ़ी हाँ, बहुत बढ़ी हाँ, जबाब समिर जी, सी विकल्ब, नमस्कार अधित मिश्रा जी, चलिए बहुत बढ़ी हाँ, चलिए देखते हैं, सही जबाब, वह सिक गुरु जिसने गुर्मुखी प्रारंब की, ठीक है, अगर इसमें सही जबाब देखें, तो विकल्ब दी चुनने वाले होते हैं, एकदम है, और इसको प्रारम करने का सरे जाता है, गुरु अंगत को, समझ गए न? और गुरु मुखी का अगर हम अर्थ देखें, तो गुरु के मुह से निकली वाड़ी, ठीक है? गुरु के मुख से निकली वाड़ी, इसी को गुरु मुखी बोला गया था, तो 6 नमबर प्रश् प्रस्टन्स भी में लेंगे डाउट होंगे वो भी क्लियर होंगे इसलिए 8 बजे सारे लोग पहुंच जाएए आगे बताइए आदुनिक इतिहास से प्रशन आपके सामने निमलिखित में से किसका सुमेल नहीं है ठीक है ये तो आगे थोड़ा गायब हो गया अस्थाई बं कौन-कौन इसमें से आपका एक तरीके से तीन में से ही बताइए एविकल चलिए छोड़िए तीन में से साई जबाब बताइए बी-सी और डी में से कौन सा है इसमें सुमेलिट नहीं है अखिल जी बहुत बड़ी हाँ advisory चुन नहीं आप रिशा सुनकर जी सीविकल बहुत बड़ी हाँ साथ नंबर अगर प्रष्ण देखा जाये तो इसमें आप थोड़ा ध्यान दीज़िए лाड कैनिग को दिया है उच्चतम निस्क्रेता हाला कि उच्चतम निस्क्रियता इसका देखो संपूर्ण अर्थ क्या होता है संपूर्ण अर्थ इसका होता है कि चतुराई पूर्ण निस्क्रियता सबसे चतुर एक तरीके से कौन गवर्णर जनरल इसमें से रहा जिसने भारत में हर राजाओं उससे कहीं न कहीं काम निकाला तो उचतम निसक्रेता अगर देखी जाए तो इसका संबन्द इस नीती को लाने वाला एक नाम था उसका जॉन लॉरेंस इस बैक्ति का नाम था जॉन लॉरेंस इस ने वो चतम सक्रियता नीती को पर विसेश ध्यान दिया था इसलिए डिपी कल्प आपका जो है नहीं सही होगा ठीक आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की और अगला प्रशन आपकी स्क्रीन पर है आज नंबर प्रशन का रायन निमलिखेत उगमों में से प्रशन आपको पूरा दिख जाए आप पूरा दिख रहा है प्रशन करायन निमलिखेत उगमों में से कौन सा या कौन से सही सुमेलित नहीं है इस चीज को ध्यान रखेगा नासिर जील में स्र भूगोल के प्रशनों पर आ चुके हैं चाट जील दचणी सूदान किवी जील रवांडा आपका शांभर जील भारत चलिए बताईए भाई कौन सा विकल्प इसमें से है कौन सा विकल्प इसमें से सुमेलित नहीं है आपके जीयों का प्रशन है अब शेक जी बहुत-बहुत स्वागत है ठीक है हर दिन होती है आज दसवी क्लास है ठीक है हर दिन आईए अस्थाई बंदोबस्त आजित मिस्रा जी बहुत बढ़ी है लाड़ कारण वाली से संबन दित है डी विकल पारे हैं अंतिमा जी सी विकल को चुन रहीं मांसी रोली जी एट का सी रिचा जी सी विकल निरू जी हर दिन आईए आठ वजे मैं हर दिन लाई बाता हूँ पचास प्रशन लेकर के जो आपके सब कुछ है करेंट से लेकर के जितना कुछ है जया जी बी बेकल बहुत अच्छा देखते हैं आठ नमबर प्रशन में क्या इसमें से सुमेलिर नहीं है तो बेकल भी अगर आप देख लो ठीक है जैसे दे रहा है चाड जील इसलिए बेकल भी आपका सुमेलिर नहीं है अनी जो दिये है नासिर जील ये मिस्र में है ठीक है किबू जील रवांडा में पढ़ती है और शांबर जील भारत में पढ़ती है ये चीज आप ध्यान रखिएगा क्योंकि मिलान से अभी UPPCS 19 देखा है ना मैचिंग से कितने क्वेशन अब तो UPPCS के भी जो आपके अवकमिंग एक्जाम है ठीक उनकी भी GS कास्तर इस बार आप जूनियर असिस्टेंट देख लीजिए और स्वयम अंदाजा लागा लीजिए कि UPPCS किस चीज पर जा रहा कि भाई TCS अपने आम बे बहुत बड़ी चीज हो रही है लगभग भारत की संपोर्ट परिशाओं के पेपर TCS सेट कर रही है कुछ जैसे अभी लोकसेवा आयोग छोड़ दिया जाए और UPPC छोड़ दिया जाए ठीक है वसे उत्तरप्रदेश की जितनी अनी परिशाओं होती है सब हाथ में है TCS की इसलिए इस चीज पर ध्यान दीजिएगा आगे बढ़ते हैं 9 नंबर प्रशन आपका है 9 नंबर प्रशन कहे रहा है सभी प्रकार के जलवाई कटबंद निमलिखिद में से किस महादियूप में है चलिए बताइए बहुत बढ़ी है प्रशन है दच्छडी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, और श्रेलिया, एसिया सही जवाब फड़ा फड़ कमेंट करें कठिन हो रहा है, कोई दिक्कद नहीं आराम से पढ़ते रही है जी के हाड नहीं है वाई यहां सुनो ध्यान से अभी आपका पीडियाप मिल जाएगी उसको पढ़िए, कैसे हाड रह जाएगी अभी तो नए प्रशनों पर साउथ अमेरिका बहुत बढ़ी है अखिल जी, आदिद मिश्रा जी बहुत बढ़ी है ठीक है, जबाब आ रहे हैं अर्ती जी बीवी कल्ब बहुत बढ़ी है समर जी, सियम जी बीवी कल्ब बहुत बढ़ी है, चलिए देखते हैं अगर जलवायू कड़बंद देखें अलग अलग पूरा का पूरा जब आप विश्वमयप उठाते हैं तो जब जलवायू पढ़ना शुरू करते हैं तो सारे के सारे अलग अलग आपके बनाये गए हैं जलवायू कड़बंद तो उसमें देखें कौन सा ऐसा महादियूप है जिसमें सारी सभी प्रकार के जलवायू कड़िबंद पाए जाते हैं तो उसमें सबसे बेश्ट आपका option बैठता है विकल्प आपका D A.C.A. महादियूप में जब आप आएंगे क्योंकि इसका अगर विस्तार देखें तो बिश्वत रेखा आप उठा लीजिए बिश्वत जो रेखा है बिश्वत रेखा में उत्तरी सीमा पर पहुँच जाईए यानि उत्तरी धुरुप तक है पूरा का पूरा आप बिश्वत रेखा से सुरू होके उत्तरी धुरुप तक पढ़ता है इसलिए इसमें सभी प्रकार के जलवाई कटबंध पाए जाते हैं ठीक तो इसमें आपका विकल्प आपका आठ नंबर का होगा कौन सा नो नंबर का स्वारी डे विकल्प राइट होगा जो लोग चुननने हैं दस नंबर ठीक है थोड़ा सा अब इनसे भी सवाल आते रहते हैं मैचिंग से संबंदित हैं जैसे कागज ओंटीरियो यह सहरो के नाम है ठीक और यह उनके उद्दोग है तो कौन सा उद्दोग किसके लिए फेमस है इस चीज को ध्यान दीजिए और नहीं है इस चीज का इस सूती बस्त डेट्रोइट आपको सही विकल्ब चुनना है गलत हो रहे हैं निदी सैने जी कोई दिक्कर नहीं है ठीक है कार इंडेस्टी के लिए अखिल जी आप पूरी डिटेल दे रहे हैं बहुत बढ़ी हैं बहुत अच्छा आप पढ़ रहे हैं ठीक है चलिए बही जो लोग बिकल्ब चुननने थे भी एकदम सही होते हैं मैचिंग से संबंदित सवाल ठीक है बीयों का लेबल कहीं ना कहीं इन सबसे मैच आपका करना चाहिए 100 परशन ठीक है इसलिए ये प्रशन आपके लिए अगर आप मिशन 2020 में लगे हो तो चीज समझ जाओ चाहे कोई भी एकदम आपका है सभी के लिए ये सारे के सारे प्रशन एकदम रामबार शाबित होंगे ठीक है चार महिने लगभग मैं कोसिस करूंगा कि लगातार हर दिन 50 क्वेशन के साथ आप से डिसकस करूं तो पूरी की पूरी करेंट तयार हो जा रही है जो टीम के द्वार करेंड का रूल इसलिए करेंड का रूल बहुत ज्यादा होता है अन्य सब्जेक्ट तो आपकी चल ही चल रही है उसके लिए तो ये 50 है अगला बताईए चलिए भाई हम क्रिसी से संबंदित कुछ चीजों पर आ चुके हैं कौन सा सही सुमेलित नहीं है फूलों की खेती फ वही जो है किसी भी उसमें जाईए हर चीजें आपको मिल जाएंगी किसी चैनल में जाईए बीरा हैपी है बहुत बढ़ियां वही स्वागत है भी विकल्ब 113 बहुत बढ़ियां जबाब आ रहे मोनिका अगरबाल जी बीविकल्ब CMGD बहुत बढ़ियां मांसी रोली जी देखते हैं बाई सही जबाब क्या है 11 नंबर प्रश्र का सही जबाब होता है जो लोग बिकल्ब C को चुनने हैं बता रहे कि हाँ इसका सुमेल सही नहीं है वो लोग आपके कही न कहीं होंगे सही क्योंकि सबजीयों की खेती के प्रश्र की और अगला प्रश्र आपका है 11 के बाद 12 नंबर 12 नंबर प्रश्र फिर से थोड़ा सा है एक तरीके से वर्ड से संबंदिती है और इस शीज को आपको प्रश्र दिख रहा होगा बहुत बढ़ियां है निम्न मेसिक किस एक अस्थान में रुधिर वर्षा होती ह ठीक लाल वर्षा कहा होती है इटली में फ्रांस में कैनेडा में स्पेन में चलिए बताईए पढ़ा होगा सारी लोगों ने चलिए इसका जबाब रिसी जी कोई दिखकर नहीं है रुधिर कार्थ लाल वर्षा भी आम बताए तो इटली रिचा जी यह जबाब अंतिमा जी इटली बहुत बढ़ी हां अकिल जी इटली में बहुत बढ़ी हां देखते हैं वही सही जबाब किसका है बारा एब अगर सही जबाब देखें बारा नंबर प्रशन बारा नंबर प्रशन में जो लोग इटली चुनने एकदम हंडेट परशन राइट है एब इकल चुनने वाले होते हैं एक दम सही, क्योंकि होता क्या है कि जब आप देखेंगे न ये सहारा जो अपना रेगिस्तान पढ़ता है, जब सहारा रेगिस्तान में क्या होता है कि यहां से जो आपकी हवाएं चलती है, ठीक है, जो भूमत इसागर की और चलती हैं गरम हवाएं एकदम, ठी और ये रेद भरी हवा, ये जो गर्म हवा है, सुस्ख हवा है और एक तरीके से ताबमान बहुत ज़्यादा होता है, इसको बोलते हैं सिरों को, ध्यान रखना आया था ना UPPCS में, गर्म हवा और सुस्ख हवा से संबंदित, इसको सिरों को बोलते हैं, जो सहारा रेगिस्तान से भूम्मद इसागर की और चलने माली हवाएं होती है गर्म हवाएं सुस्क हवाएं जिनमें रेत भरी होती है ये सिरों को कहलाती है ठीक ये हवा जो है इसमें लाल रेत की मात्रा बहुत जादा होती है इस हवा में लाल रेत की मात्रा बहुत जादा होती है और ये इसलिए इटली में रुधिर वर्षा होती है समझ गए ना क्लियर हो गई चीजे चलिए आगे बढ़ते हैं तेरा नम्बर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है और तेरा नम्बर आपसे पूछ रहा है ग्रेंड कैनियन है क्या है बताओ एक खड़ है एक बड़ा तेल है तेल भंडार बोल सकते एक नदी है एक पुरानी तोफ है ग्रांड कैनियन क्या है चलो बताओ भई जबाब आना चाहिए बहुत बड़ी हां निधी जी बहुत बड़ी हां अमिज जी ए विकल्प अंजली जी बी विकल्प संजे जी ये विकल्प चुन है आप विशाल जी मंसी जी ए विकल्प सभी गया रहे क्या सही है ये शे में खड़ बहुत बड़ी हां आदित जी चलिए देखते हैं जो यह USA में जब आप United States of America कई भी इसके बारे में पढ़ेंगे तो वहां जाएंगे इसका एक प्रांथ पढ़ता है जिसका नाम है Arizona इसके प्रांथ का USA का प्रांथ है Arizona वहां पर जब आप जाएंगे तो वहां एक नदी पढ़ती है जिसका नाम है क्या उस नदी का नाम है Colorado या Colorado दोनों चीजे बोलते हैं ये कोलो जो राडो नदी है उसके तड़ पर एक खड़ है ठीक है खड़ मल्लब आप गड़ा समझ सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं तेरा के बाद आपका 14 नंबर प्रश्ण ठीक है फिर से कहीं ना कहीं दो चीजों का मिक्सप है प्रत्वी की स चोदा भी एश्वर्या जी बहुत बढ़ी है बीविकल्ब आदिजी अधिकेंद्र मोनिका जी बहुत बढ़ी है बीविकल्ब आखिल जी बीविकल्ब राहुल जी श्री शियम जी बहुत बढ़ी है अंजली जी भी शमर जी बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है कुल्बना जी, कत्तान जी, बहुत-बहुत स्वागत, चलिए सारी लोग जबाब दे रहे हैं, कहलाता है, एपी सेंटर कहलाता है, ठीक है, चलिए, 15 नमबर प्रश्न कहए रहा है, कृतिम उपग्रह प्रत्वी से सुवस्प्रस्टता से ट्रेक किया जा सकता है, अगर हमें कोई आर्डिफीसियल सटलाइट है, उसको प्रत्वी से ट्रेक करना है, तो किसके द्वारा यहां पर इस्तेमाल होगा डॉपलर इफेक्ट, यानि जो लोग बिकल्प एको चुन नहीं हैं, वो एकदम सही हो जाएंगे, का कि अगर हम ठीक, यहां प्रत्वी से आर्डिफीसियल सटलाइट को ट्रेक करें, तो उसके लिए डॉपलर इफेक्ट बेस्ट मेथड यूज ह होता है, समझ गए ना, 16 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर निमलिखित बिद्दुत चुम्बकी एक विकरणों में से किसकी उर्जा आधिक्तम होती है, बताइए, दृष प्रगास की, औरक्त किर्णों की, पराबैगनी किर्णों की, या एक्ष किर्णों की, चलिए सही ज नंबर, बहुत बढ़ियां सरजी, डी विकल चुनन है, आप, 16 नंबर प्रशन का जो लोग विकल चुनन है, डी होते हैं एक दम राइट, ठीक है, एक्स किर्णें जो होती है, आपकी बिद्दु चुम्बकी एक विकरणों के तोर पर आती है, और इसमें इसकी उर्जा सब पढ़ जाएगा, तो एक चीज दिमाग में रख लो, सबसे पहले आती हैं आपकी ये रेडियो वाली सारी बेब्स, रेडियो तरंगे होंगी, ठीक, उसके बाद अगर हम देखें, तो उसके बाद आपका आता है, ये माइक्रू बेब, जितनी माइक्रू बेब, इसके अंत तो क्रम आता है इसका, जो बिजबल एक तरीके से होती है, लाइट, द्रिसे प्रकास जिसको आप बोलते हैं, ये आता है, फिर अगर एक क्रम इसका देख लें, तो इसके बाद आपका पढ़ता है वो, यूवी, ठीक है, जो यूवी रेज होती है, अल्ट्रा वाइलेट प बहुत बार पूचा है भईया, ठीक दे देगा कि निमलिकित में से कौन सा विद्धो चुम्ब की ये विकरन है, पहचानिये, तो वहाँ से चार में से एक छाटना होता है, ऐसे भी दे सकता है, प्रशनों का अस्तर परिच्छाओं पर डिपेंड होता है, 17 नंबर प्रशना की कमी से, या धूल जम जाने से, या सेलुलोज के आक्सी करण से, बताइए भई, सही जवाब क्या है, कोई दिक्कर नहीं है, डिविकल पार है, अखिल जी, बहुत बढ़ी हाँ, बेरा है पी जी, श्वेता जी, डिविकल, डिविकल, सारे लोग जो है, चलिए आदित जी, बहुत बढ़ी हाँ, देखते हैं, 17 नंबर प्रशन का जो लोग चुन रहे हैं, विकल डी, ठीक है, थोड़ा सा आइडिया लग गया न, कि इनों में जैसे ये दो जो आपके है, ये तो हो नहीं सकते, बहुत बढ़ी हाँ है, जहां पर भी आपको, जैसे इसमें डी विकल एक दम राइट है, ऐसे प्रशन आपको मिलें, जहां पर आप दो ऑप्शन हटा दो, तो वहां पर ही आपको तुक्का लगाना चाहिए, ठीक है, जैसे जो लोग आ रहे हैं, उनको हम नहीं कहरें तुक्का लगाए हैं, लेगिन जैसे एक्जाम हाल में बेठो, जहां दो व लेखिद में से कौन सा एक गैर शलुलेसी रेशे का उधारन है, रेयान, लेनिन, जूट, नाइलान, चलिए बताइए बाई, गैर शलुलेस, यानि जिसमें शलुलेस नहीं होता है, बहुत बढ़ यान, अधिज जी, एलिमिनेशन मेथट, बेरी गुड, एविकल्ब, अख प्रेशन, वो लोग एकदम सही होते हैं, जो लोग डी विकल्ब को राइट बता रहे हैं, इसमें डी विकल्ब होता है आपका एकदम राइट, ठीक है, क्योंकि अगर बात करें इसकी नाइलान की, और दूसरी चीज याद रखना ये, पॉलिस्टर, ठीक है, दूसरा है गैर शलिलेसी रेशे के उधारन होते हैं, समझ गए ना, आगे बढ़ते हैं, इसके अलावा भी और है, लेकिन मुखि रूप से इन दोनों को दिमाग में रखी लो, कि नाइलान और पॉलिस्टर गैर शलिलेस रेशे हैं, अगला है उन्नीश नंबर प्रशन, चलिए और किड, आधि पादप या जिसको एपिफाइट बोलते हैं, घट पढ़नी, जलोद भिद, बताओ इन चारों में से कौन सा सुमेलित नहीं है, उन्नीश नंबर प्रशन, एकोलाजी सही से पढ़ाओगा तो जब आप 100% आएगा, निधी जी, थ्री विकल्ब, मोनिका जी, बी विकल्ब, चलिए भई, रवीन जी, सी विकल्ब आ रहा है, जया जी, बहुत बढ़ी हाँ, डी विकल्ब आप चुन नहीं, 19B, बीरा, एश्वर्या, बी विकल्ब, बहुत बढ़ी हाँ, चलिए देखते हैं, फरीन जी, डी विकल्ब चुन नहीं है, गोड इमनीं आया था एक तरीके से, लेकिन वहाँ दूसरे, ये घटपर्डी मलब पौधे होते हैं, कि ऐसे पंकुडिया खुली रहती हैं, इसमें कीडे बैठते हैं, तो उनको खा जाते हैं, ये आपके मान सभक्षी पौधे हैं, इसमें लिखा है जलोद बिद, तो उसका संबंद यह जहां से नहीं है, ठीक है, ये आपके जल जल, वहाँ, खास कर कैसे छेतर होते हैं, जहां पर आपके मार्श एरियाज होते हैं, दलदली एरियाज होते हैं, वहाँ उखते हैं, घटपर्डी, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर प्रश्ण कहे रहा है, ये किर्ट तथा मान स्पेशियों में जो जमाओ होता है, ये किर्ट, ये मान स्पेशियों में उर्जा जो एक तरीके से जमाओ होता है, वो किस रूप में, कार्वो हैडरेट के रूप में, वशा के रूप में, प्रोटीन के रूप में, या ग्लाइकोजन के र जवाब आरे फैट अंजली जी बहुत बड़ी हाँ विशाल जी चलिए देखते हैं भाई सही जवाब क्या है अखिल जी भी विकल्प चुनने बीश नंबर प्रशन का अगर देखें कि इसमें जो आपका राइट होगा यकिर्थ यो मान स्पेशियों में उर्जा जो जमा होत होती है ठीक अगर यकिर्थ और मान स्पेशियों में उर्जा का रूप देखा जाएना तो इसमें सबसे बेस्ट बिकल्प होगा इसमें डिबिकल्प आपका राइट होगा गलाइकोजन के रूप में यहां येकिर्थ और मांस्पेशियों की बात हो रही है तो यहां पर उर्जा कहीं न कहीं आपके ग्लाइकोजन के रूप में होती है फिग है? चलिए ग्लाइकोजन अब इसको अगर और सुध्ध रूप में लिखा जाएना है तो ग्लुकोज लिखा जाएगा समझ गए ना इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान नहीं दिये ग्लाइकोजन या इसको ग्लुकोज उर्जा भी बोलते हैं तो दोनों चीज़े ध्यान रखेगा माली जे ग्लुकोज उर्जान ना लिखा ग्लाइकोजन लिख दिया तो वहाँ कन्फीज नहीं होना एक दोनों चीज़े एक है आगे बढ़ते हैं 21 नंबर प्रशन अब आपके आचुके हैं हम एकॉनमी के प्रशनों पर कहरा है निमलिखित में से सेर ब्याजार में कौन साटोरिया नहीं है बताईए तेज़डिया यानि जिसको इंग्लिज में बुल यूज करते जिसके लिए मंदडिया यानि जिसके लिए बेयर यूज करते सी होता है दलाल चोथा है स्टेग कौन साटोरिया नहीं है आज सारे प्रशन आपके नहीं पर सामिल किये गए हैं डी विकल्व गलत हो गया कोई दिक्कर नहीं है स्टेग स्टेग सी विकल्व पा रहा है डी विकल्व है बहुत बड़ी हैं चलिए देख स्टेग हीरण क्वेशन न खिल जी बिल्कुल कोस्तिस होती है हर दिन टीम की कि अच्छे ही प्रशन आपके रहें दिमा खिल गया है पचास क्वेशन में आई है हर दिन जितना पढ़ रहें सब कुछ रिवाईज हो जाएगा यहाँ एस वर्या जी डी विकल्व देखते हैं 21 नंबर जो आपके प्रशन है यह आपके शेर मार्केट से जुड़ा है इकोनमी से संबंधित प्रशन है इसका अगर हम सही विकल्व देखें तो विकल्व सी जो आपका लिखा है दलाल ठीक है यह जो दलाल होते हैं यह विभिन प्रकार की एक तरीके से वो है सट्टे बाजी सट्टोरिया का मनलब यहाँ पर आपको समझना है सट्टे बाजी से ठीक है तो सट्टे बाजी वाली जो टर्म यहाँ पर आता है यह दलाल वहाँ पर सट्टे बाजी का काम सेर बाजार में नहीं करते हैं अनी जगे दलाल आपके होते हैं बुल और बीर और सुचकांग जिसको SDI बोलते हैं मैं सामिल नहीं है A विकल्ब कहरा है G1 प्रत्यासा B बोला है C बोला है सामाजिक आसा अमानता D बोला है प्रोड साचर्ता चलिए इसका सही विकल्ब आपका सभी के आ रहे हैं D विकल्ब कलना जी 22 प्रशन का अगर सही जबाब देखें ठीक है आते रहते हैं भाई इसके पूरी PDF आती है सारी चीज़े आती है 22 प्रशन का सही जबाब इसमें होगा बिकल्ब जो आपका C दिया है जैसे सामाजिक आशामानता को सामाजिक आशामानता HDI में सामिल नहीं की जाती ये बाकी सारी चीज़ें आपकी इसमें कहीं न कहीं सामिल होती है 23 नंबर प्रशनाप के स्क्रीन पर 23 नंबर प्रशनाप से यह कह रहा है कि एक Act आया था आपका और वस Act का नाम था आपका किस वर्स अस्थापित किया गया 1971, 1975, 1989, 1981 कब आया था बंधुआ मजदूर अनमूलन 22, 1971, 23 से बहुत बड़ी हैं चलिए देखते हैं सही जबाब इसका क्या है 23 नंबर प्रशन का सही जबाब देखें तो 23 नंबर प्रशन अग यहां पर पूछा है कि अस्थापित किया गया तो अस्थापित आपका यह एक तरीके से अगर इसमें सही विकल्प है तो वो विकल्प आपका राइट होगा विकल्प भी 1975 में अस्थापित हुआ था आप थोड़ी सी समध्दित चीजे जान लो बंधवा मजदूर उनमोलन से संबंदित हुआ क्या था यह पारित हुआ था 1976 में अब आप पूछेंगे 1975 से लागू कैसे ठीक अधिनियमित इसको वहां पर यह बोला गया इस अधिनियम में कि इसको जो है आपका वहां से 1976 से इसको हम 25 अक्टूबर 1975 से इसको जो है लागू मानेंगे ऐसा उसमें प्रावधान किया गया था तो यह 25 अक्टूबर 1975 से प्रभावी माना गया आया था 1976 में ठीक है आगे बढ़ते हैं 24 नंबर प्रशन आप से बोला भारत में सामुदाई विकास कारिक्रम कब आरम किया गया 2 अक्टूबर 1950 2 अक्टूबर 1951 2 अक्टूबर 1952 2 अक्टूबर 1953 चलिए सारे प्रशन आपके एक जैसे हैं ठीक है 1976 बहुत बढ़ियां 24 नंबर प्रशन के C विकल्प आ रहे बहुत बढ़ियां चलिए इसका अगर सही जबाब B विकल्प आ रहा है 24 नंबर प्रशन का अगर सही जबाब देखें तो जितने लोग विकल्प इसको चुनेंगे 2 अक्टूबर 1952 वो एकदम सही होंगे 25 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है प्रशन कहरा है निमलिकित मेंसे किस समित किस संस्तूतियों के आधार पर भारत में गरीबी रेखा का आकलन किया जाता है दंत समित लकडवाला समित आपकी चलाईया समित और चक्रबरती समित किस सम्तुतियों के आधार पर भारत में गरीवी रेखा का आकलन किया जाता है कौन सा है भई? लगड़ वाला समित B विकल बहुत बढ़ी हाँ CRI देखते हैं इसका सही जबाब 25 नमबर प्रशन का जो सही जबाब होगा ये विकल आपका B होगा लकड़ वाला जो समिती है इसके आधार पर ही भारत में गरीवी रेखा का आकलन किया जाता है आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 26 नमबर 26 नमबर प्रशन थोड़ा ध्यान से सुनिएगा फिर जबाब दीजिए ब्लिव कारबन क्या है बेशु के महादीपो तथा तटिये परिस्थ की तंत्रों द्वारा संग्रहित कारबन या अस्थली वन परिस्थ की प्रणाली द्वारा संग्रहित कारबन या फिर जलवाई परिवरतन के कारण प्रतवी द्वारा उत्सरजित कारबन या उपीप्त तो में से सभी blue carbon की स्रेणी में कौन गोन आते हैं 25 का D. फरी जी बहुत बढ़ी हाँ 26 नमबर प्रशन पर है C. कलबनाज जी बहुत बढ़ी हाँ देखते हैं 26 नमबर जो blue carbon है blue carbon उसको अभी नाम दिया गया है जो विश्व के महासागरों तथा तटिये परिश्व की तंतर द्वारा एक जगे पर एक अठा होते हैं संग्रहित होते हैं ऐसे carbon को जो है blue carbon की संग्या दी जाती है 27 नमबर प्रशन आपका है सिरोही राष्टिये उद्यान किस राजी में अस्थापित है सिरोही राष्टिये उद्यान राष्टिये उद्यान आप लोग पढ़ते हैं बहुत बढ़ियां सारे लोग चलिए 26 नमबर के बाद 27 नमबर सिरोही का आगर सही जवाब देखा जाए डिविकल पा रहा है एविकल बहुत बढ़ियां सिरोही जो आपका ये राष्टिये उद्यान है ठीक है ये आपके वहाँ पर मडिपूर में अस्थापित है तो बिविकल पे इसका एकदम राइट है सिरोही राष्टिये उद्यान मडिपूर में अस्थापित है आगे बढ़ते हैं 28 नंबर प्रश्णाव की स्क्रीन पर है, कह रहा है, निमलेखित में कौन सुमेलिद नहीं है, विकल पेव में, पारिश्त की विज्यानों का केंद्र, वैंगलेवरू, B. विकल बोला है, भारतिय वन प्राणी संस्थान, देहरादून, C. बोला है, भारतिय वन प्राणी संस्थान, कुलकाता, D. बोला हिमालेई, परियावरण, युम्बिकास का, गोविंद बल्लब पंत संस्थान, अलमोडा, इन चारों में से, कौन आपका सही सुमेलिद नहीं है, इस चीज को हमें जवाब देना है, C. विकल्ब, C. विकल्ब बहुत बढ़िया, C. विकल्ब भी सभी के आ रहे हैं, अगर इसका सही जवाब देखें, तो सही जवाब 28 नमबर का, जो सही विकल्ब है, जो लोग चुनने ना, भारतिय वन प्राणी संस्थान, कुलकाता, ये आपका सुमेलित एक तरीके से नहीं है, विकल्ब C. आपका राइड नहीं है, ये कलकत्ता में नहीं, ये बलकी आपका यहाँ भोपाल में पड़ता है, तो इस चीज को ध्यान रखेगा, अब इसको जो है मैचिंग में भी वो डाल सकता है, ठीक है, तो ये प्रशनाब के दो तरीके से पूछे जाते है, 29 नंबर प्रशनाब की स्क्रीन पर है, प्रतिष्ठ टाइलर्ज पुरस्कार किस छेतर में प्रदान करते हैं, नाटक में महिलाओं का अधिकार से संबन्दित है, बच्चों के अधिकार से, या परियावरण सुरच्छा को लेकर के दिया जाता है, चलिए भाई, कोई दिक्कार नहीं है, बहुत बढ़ियां है, लगे रही है भाई, डीबिगल पार है, रती जी सी, शंजे जी बहुत बढ़ियां, डीबिगल पार चुनने हैं, चलिए साही जब आप देखते हैं, ये जो टाइलर पुरश्कार है न, टाइलर पुरश्कार अगर देखा जाए, तो ये आपका दिया जाता है, इसमें परियावरण सुरच्छा, अगर संबंधी कोई वेक्टिकारी कर रहा है, उम्दा प्रजर्शन है, तो उसको नवाजा जाता है, टाइलर पुरश्कार से, समझ गए न, वो लेखिने ये अगदान किसी का परियावरण की सुरच्छा को लेकर है, तो उसको देते हैं, चलिए बताइए भाई, तीस नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, चलिए दिन दिवस तो आप लोग पढ़ते हैं, बहुत बढ़ियां निदी जी, तीस का सी जबावारा है, केत की जी बहुत बढ़ियां, मोनिका जी सी विकल फरीन जी सी, चलिए देखते हैं भाई, कौन सा विकल विसमें से सही है, तो 30 नंबर प्रशन का अगर देखें, जैसे इसमें, सी विकल में लिख राका है, ओजिन दिवस 15 सितंबर, यहीं विकल आपका सुमेलिद नहीं होगा, क्योंकि 15 सितंबर नहीं, ओजिन दिवस आपका 16 सितंबर को मिला, मनाये जाता है है, इसलिए इस चीज को ध्यान रखना है, 30 के बाद 31 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, 31 नंबर बोल ला है, केंज सरकार द्वारा हाल ही में जारी, वन इस्थित रिपोर्ट 2019, हम करेंड के प्रशनों पर आ चुके हैं, ठीक है, के अनुसार राजी में सबसे बड़ा अधिक वन आच्छादिक छेत्र, कौन सा है, उत्तर प्रदीश है, हरियाना है, राजस्थान है या करनाट का, सही जबाब आने चाहिए भाई, बहुत बढ़ी हैं अखिल जी, साक्षी जी विकल्ब C चुन नहीं है आप, 16 सितंबर बहुत बढ़ी हाँ, सिंजे जी, अंजली जी शी विकल्ब 31-4, बेरी गुड, सोर्या जी D, देखते हैं, 31 नंबर का जो सही जबाब होगा, सही जबाब वो होगा, जो लोग विकल्ब D बतार है, होते हैं एकदम 100% साही, बहुत बढ़ी हाँ लगे रही है, करनाट का वो राजी है, जो सबसे अधिक बढ़ा 1 आच्छादित छेतर है, इन से संबंदित आप बहुत ध्यान से इस रिपोर्ट को पढ़िएगा, क्योंकि इसमें वनावरण, वनाच्छादित, ये सब सब्द बहुत अलग-अलग है, ठीक, प्रतिस्थर के हिसाब से और हर एक चीजे देखी जाती है, 32 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, 32 नंबर कह रहा हाली में तालिबान परिशद ने, किस देश में एक आस्थाई संगर्स बिराम के लिए शहमत व्यक्ति की है, कहाँ पर अफगानिस्तान में, इराक में, इरान में या पाकिस्तान में, कहाँ पर इसने सहमत दिया है, कि आब हम लड़ाई नहीं करेंगे, दूसरा MP, बहुत बढ़िया निदी जी, बियो बनना है, संजे जी 100% आपका तुम मैं परफार्मेंस लगातार देख रहा हूँ, अच्छा लगता है भाई, आप लगातार सही जबाब दे रहे हैं, तैयारी अच्छी है, बाकी यहां से बने रहे हैं, जो माटेरियल दिये गए हैं, उसको पढ़िये वियो के लिए, सुनिल जी, भाई कहां रहे गए थे, अभी दीखे ओ, B जबाब है, बहुत बढ़िया, इराक, A जबाब, CMG, B विकल्ब, देखते हैं, 32 नंबर प्रशनल, जो लोग विकल्ब चुनने हैं, A, अफगानिस्तान को लेकर, यह आपका एकदम सही है, क्योंकि आस्थाई संगर्स विराम के लिए सहमत इसने ब्यक्त की थी, तालिबान परशनल ने, अमेरिका को इधर देख रहे हैं, अमेरिका बार-बार वारता करने के लिए यहाँ पर तालिबान के साथ वारता को लेकर, वो बार-बार कोशिसे करता आ रहा है, तो 32 नंबर में यह होगी, क्योंकि जो है, क्या हुआ था, अमेरिका के राश्टपत ध्यान होगा न, ट्रम्प का दोड़ा यहाँ पर होना है अफगानिस्तान में, तो अमेरिका तो हर एक चीज़ें अपनी सुरच्छा को लेकर कुछ भी कर सकता है पूरी दुनिया में, ठीक, इसलिए वो उसने क्या किया है, तालीबान ने आस थाई संगर्ज बिराम के लिए सहमत ब्यक्ति की है, प्रश्चन क्या 35, आपकी स्क्रीन पर करेंट ध्यान से पढ़ रहे हैं और पढ़ते ज़रूर रहे हैं कोई एक्जाम निकालना है तो, हाली में महाराष्ट के उपि मुख मंत्री पत की सपत निम्न में से किसने लिए, सरत पवार, आदित ठाकरे, संजैराउद या फिर अजित पवार, बताईए महाराष्ट चुनाव से संबंदित प्रश्ण है, अजित पवार के बारे में थोड़ा सा आप लोग भ्यान रखिये, ये अजित पवार जो है, अजित पवार इससे पहले भी आपके बने थे, ठीक, और वो कितने दिन के लिए, तीन दिन के लिए, तो इस चीज का भी आप ध्यान रखियेगा, आगे बढ़ते हैं, 34 नंबर प्रश्ण आपके स्क्रीन पर, हाली में किस सरकार ने सरकारी फाइलों को सिगरता से निप्टाने यों बिभिन विभागिये कारियों में तेप्रता लाने होत, रन थ्रू फाइल्स, ठीक, प्रणाली की सुरुवात की, उत्तर प्रदेश सरकार है, जारकंड सरकार है, हरियान सरकार है, या फिर करिनाट का सरकार है, रन थ्रू फाइल्स, बताइए किसने सुरू किया, बी विकल्ब प्रवेश राजपूत जी थोड़ा लेट आये हैं कल से थोड़ा कोसिस करिए कि 8 बज़े आईए बहुत बढ़ी हैं आते ही अपने जवाब देना शुरू किया 34 नमबर प्रशन का सही जवाब वह होगा जो लोग विकल्ब चुननने हैं विकल्ब सी हरियाण सरकार ने रन थू फाइल्स प्रणाली की सुरू किया है ये क्यूं है क्योंकि सरकारी जितनी फाइले पड़ी है विभिन विभागों में कार्यालें में वो जल्दी से निप्टा उनका निप्टारा हो सके इसलिए इसने ऐसा कारिकरम सुरू किया है 35 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर निमन में कौन अंत्रिच में सबसे लंबी अवद तक रहने वाली पहली महिला अंत्रिच यात्री बनी जूडा डिसिलवा, क्रिश्टीना कोज, जूलियाना कोज, ज 35 विकल बहुत बढ़ी हैं, चलिए बई, सभी के जवाब आ रहे, 35 नमबर प्रशन का, जो लोग जवाब चुनन है न, विकल बी, एकदम राइट है, बहुत अच्छा, बहुत बढ़ी हैं, करेंट की मैकजीन जो हम परिक्षा प्लस के द्वारा जी जा रही है, उसको जरू जो है प्रशन 36 नमबर, बताइए ध्यान से, गंगा के पूर्वी छेतर की मिर्दा को किस नाम से जाना जाता है, सिक्ता, धनकर, करियल या उप्रोक्त सभी, गंगा के पूर्वी छेतर की मिर्दा को किस नाम से जानते हैं, बताइए बहुत बढ़ी हैं, बढ़ी हैं, प्रशन नहीं कठा हो जाएगा जब साब कुछ आने लगेगा दिपक जी चातिस का चार विकल्ब चलिए देखते हैं सही जबाब चातिस नंबर प्रशन है चातिस नंबर प्रशन का जबाब चार जो लोग चुनने एकदम राइट है ठीक है सिक्ता, धनकर, करियल ये सब के सब गंगा के जो पूर्वी छेतर की मिर्दा है उसको ये नाम दिया गया है ठीक है तो जो लोग विकल्ब डी चुनते हैं होते एकदम राइट 37 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर 37 नंबर प्रशन थोड़ा ध्यान दीजिए रटो लाम मुखे तक किस जिले में होता है बताओ उत्तर प्रदेश है मेरट बागपाथ हर दोई या विकल्ब A और B दोनों यानि मेरट और बागपाथ दोनों में रटो लाम एश्वरिया जी विकल्ब B चुन नहीं है बहुत बढ़िया है दोनों जगों पर जो आम की प्रजाद पाई जाती नाम उसका है रटोल समझ गए ना आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर अगला प्रशन आपकी स्क्रीन पर 38 नमबर प्रशन बोल ला है ध्यान से सुनिए और ध्यान से जबाब दीजिए मस्त होकर कोशेहरा जल प्रपात उत्तर प्रदेश के किस जिले में है सोन भद्र मिर्जापूर भदो ही बस्ती बताए कोशेहरा जल प्रपात किस जिले में पढ़ता है आपके चलिए भई कोशेरा जल परपात इसकी कोई दिकन नहीं मैं बता रहा हूँ 38 नमबर प्रश्ण का सही जबाब आपका जो होगा ठीक है ये विकल्प आपका B एकदम राइट है मिर्जापूर में अपने पढ़ता है अच्छा इसके अलामा भी ध्यान लखना मिर्जापूर में एक पढ़ता है आपका वो बिंधम जिसका नाम है एक का नाम है बिंधम और एक आपका पढ़ता है जिसका नाम है वो टांडा ठीक और एक है देवदारी तीन आपको ध्यान रखना है कौन-कौन सा बिंधम, टांडा, देवदारी और एक आपका को सहरा हो गया तो ये चार जल प्रपात अपने मिर्जापूर में पढ़ते हैं इस चीज को ध्यान रखेगा आगे बढ़ते हैं 49 नंबर प्रश्णा है ध्यान से पढ़िए और ध्यान से जवाब दीजिए बिश्व बैंक द्वारा साहिता प्राप तो कौन सी सिचाई परियोजना है उपरी गंगा नहर सिचाई परियोजना तुलबुल दुलहस्ती या इनमे से कोई नहीं ननापदी एबब बताईए सिवन जी सही हो रहे हैं कोई दिखकर नहीं है आराम से पढ़िए कोई दिखकर नहीं है सही नहीं हो रहा ऐसा जुरूरी नहीं आराम से पढ़ोगे तो किसी दिन तो काम आएगा बहुत बढ़ियां जो है अंजली जी वी विकल्प बिनीत राना जी वी चलिए सही जवाब देखते हैं वर्ड बैंक द्वारा फंडेट कौन सी सीचाई परियोजना है उन 40 नमबर प्रशन का जवाब जो लोग चुन नहें विकल्प ए होते हैं एक दम राइट उपरी गंगा नहर सीचाई परियोजना ये वर्ड बैंक के द्वारा परी तरीके से फंडेट है आगे बढ़ते हैं 40 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर 40 नमबर प्रशन कहे रहा प्रदेश में भूगर बदीवस कम मनाया जाता है बताओ भाईया 10 जून, 10 माई, 10 अगज, 10 जुलाई भूगर बदीवस या नहीं बताइए बी विकल्ब आ रहा विकास जी बहुत बढ़ी हाँ साक्षी जी 49 ये बहुत बढ़ी हाँ वो प्रिकरणगा निधी जी अब नीचे आईए 49 बीवेक जी ये विकल्ब विशाल जी डी विकल्ब केतकी जी कोई दिक्कर नहीं है आराम से सुनिए ठीक है नहीं आ रहे पढ़िए बहुत बढ़ी हाँ सारे के जबाब आ चुके है 40 नमबर प्रशन का जबाब होता है विकल्ब आ जो चुन नहें है 10 जून होते हैं एकदम राइट बहुत बढ़ी हाँ सारी चीज़े आप लोग अच्छे से मेंटेन कर रहे हैं बढ़िया चीज़े है 40 के बाद 41 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर पहुँच चुके हैं हम सेंसस पर बोला सन 2011 के जंगर्णा के इनसार ग्रामीर जनसंख्या का सबसे अधिक अनपात कि स्राज जी में है हिमांचल प्रदेश, राजस्थान, मद्ध प्रदेश या फिर विहार बताइए 2011 जंगर्णा आपको लेना है बहुत बढ़ी हाँ ए विकल्ब नितेश जी, अंजली जी A विकल्ब, D आ रहे हैं बहुत बढ़ी हाँ, ठीक है B विकल्ब आ रहे हैं, चलिए देखते हैं भाई कौन सा विकल्ब होता है, राइट सेंसर 2011 के अनुसार इसमें हिमांचल प्रदेश जो आपको दिया है एकदम राइट है भईया, ग्रामीर जनसंख्या इसमें सबसे ज़्यादा है जाहिर सी बात है, अब सहर हम कहां कितने सहर बसा देंगे, पठारी पूरी एरिया भी है तो इसीच को आपको ध्यान रखना है इसमांचल प्रदेश में जो है ग्रामीर जनसंख्या सबसे ज़्यादा होता है आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन है 42 नमपर आपकी स्क्रीन पर जन्गर्णा 2011 के अनुसार निम्न नगरों में किसका लिंगानुपाद अधिक्तम है चार नगर दिये गए मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई चलो बताओ, किसका इसमें सबसे अधिक्तम है ठीक है 40C आ रहा है D विकल पा रहा है A विकल पा रहा है D विकल, मौनका जी बहुत बढ़ी है, सारी लोगों के जवाब आ रहे है चलिए देखते हैं, बाई, 42 नमबर का जो सही जवाब होगा ये 42 नमबर का विकल पा बी, जो लोग चुनने एकदम होते है, राइट कोलकाता में, जंगर्णा 2011 के अनुसार, लिंगा अनपाज जो है अधिक्तम है, ये नगरों की बात हो रही है तेक, तो ये सीच को ध्यान रखेगा भारत में नगरी कृट जो आपके एक तरीके से केंद्र है, ये कितने है 4, 7, 5, 6 चलिए जबाब बताईए भाई, फटाफट नगरी कृट केंद्र कितने है भारत में अपने 42 बहुत बढ़ियां, साक्षी जी सरजी विकल भी चुनने है बहुत बढ़ियां, बी विकल जो लोग लेट है 8 विजे कल से पहुँचिए भाई निरू जी ये विकल चलिए सही जबाब दे है 43 नंबर प्रशन का सही जबाब होता है जो लोग ऑप्शन चुनने है भारत में नगरी कृट केंद्रों की संख्या आपकी 6 है, ठीक है इस चीज को ध्यान रखेगा, आगे बढ़ते हैं 44 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर ध्यान से पढ़िये, मस्त होकर जबाब दीजिए, नगरीये गलियारे किस से संबन्दित है, प्रतिनगरी करण से नगरीये परिवाहन संकटों से नगरीये क्रिया कलापों को विस्तार देने से, या ग्रामी नगरीये उपान तुद से, बताइए भाई उनसा जबाब है, साक्षी जी 43 जी, बहुत बढ़ियां जबाब आने लगे हैं सभी क्यों 44 नंबर प्रशन है C जबाब है, C जबाब है संकटों से संबंदित है नगरीये गलियारे, समझ गए ना नगर में जनसंख्या बहुत ज़ादा बढ़ रही तो नगर में बढ़ती जनसंख्या में हर जगे जाम और हर एक चीजे होती है इसलिए परिवाहन की जो संकट हैं, इसको दूर करने के लिए नगरीये गलियारे, एक तरीके से योजना है जैसे आप सुनते हो ना की रिंग रोड फाला जगे से बुजर रही यहां से मलब, जो है यह जो रिंग रोड होती है सहरों में यह सब कही ना कहीं, इनी सब संकटों की वज़े से बनाई जाती है, ठीक है आगे बढ़ते हैं, 44 नंबर के बाद 45 नंबर आपकी स्क्रीन पर 45 नंबर प्रश्ण बोला 2011 के अनुसार भारत में 10 लाखी नगरों की संख्या कितनी है 35, 33, 55 या 65, बताइए, 2011 के अनुसार बताना है 42 का D, थोड़ा पीछे हैं 45 नंबर प्रश्ण का अगर सही जबाब देखें तो सही जबाब जो लोग चुनते हैं विकल B, होते हैं एकदम राइट 33 भारत में 10 लाखी नगरों की जो है एक तरीके से संख्या इस समय मौझूदा हालात में 43 नंबर पहुंचे के हम भारती राजब्योस था ध्यान से सुनिए, मस्थो कर जबाब दीजिए किस अनुचेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए सिच्छा का अधिकार, right to education मूल अधिकार माना गया है बतो, अनुचेद 20 21 या 21 या 21 या 22 22, बताइए, कौन सा जबाब होगा 46 3 बहुत बढ़ी हाँ 46 B जबाब, फरीन जी मौनिका जी, C, बहुत बढ़ी हाँ नितेज जी, चलिए भाई, देखते हैं सही जबाब इसका क्या है 12 A, बहुत बढ़ी हाँ शमा, आलम जी, जो लोग लेट हैं, 8 बजे से कल भाई, एकदम ध्यान रखिए साक्षी जी, बहुत बढ़ी हाँ, B बिगल्ब अगर सही जबाब देखें, 46 नमबर प्रश्ण का सही जबाब आपका जो लोग चुनने हैं बिगल्ब आपका C, 21 ये ध्यान रखिए 6 वर्स से 14 वर्स तक के बच्चों को Right to Education का मूल एधिकार माना गया है ना ठीक, 2002 में हुआ था आपका संबिधान संसोदान, नमबर था 86, समझ गया है ना उसके द्वारा इसको जो है अस्थापित किया गया था, आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन में, 47 नमबर प्रशन आपसे पूछ रहा है, क्या शंबिधान के किस अनुछेद के द्वारा राश्पत को सर्वोच नियाले से परामर्स मांगने का अधिकार प्राप्त है अनुछेद 139, 131 145 या 145 बताओ, राश्पत तो बहुत बार पढ़ते हैं न चली भाई, अंजली जी स्ची विकल्ब चुन नहीं है अनि लोग भी 47 बताई, 143 मौनिका जी बहुत बढ़ियां, निदी जी 47 3, PDF आभी आप परिक्षा प्लस की आप डाउनलोड करिएगा वहाँ लग चुकी होगी, ठीक है, लग जाएगी इसके बाद जो है, जैसे लेक्षर खतम होता है, एक दो मिनेट के अंदर पीडियो लग जाएगी आपकी आप पर अगर सही जब आप देखें, 47 नमबर प्रश्ण का, तो जो लोग विकल्ब चुननने हैं ना, बार-बार, जो है अच्छा ये C होना चाहिए, वो विकल्ब थोड़ा इधर-उदर हो गया, ठीक 143 अनुछे चुननने हैं ना, ये एक दम आपके क्या होंगे, राइड, क्योंकि भारतिय संभिधान का अनुछे 143 राष्टपत को ये अधिकार देता कि सर्वोच 49 से आप परामर्स मांग सकते हैं, ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्ण पर अगला प्रश्ण आपका है, 48 नमबर बताईए, ध्यान से सुनिए जबाब दीजिए, पहले बितायों कगठन 1951 में किया गया, इसके अध्यच कौन थे, केसी नहीं होगी केसी पन्त, के संथानम, वाई भी चौहाड बताईए, सही जबाब क्या है नितेज जी बहुत बढ़ी हाँ, ए जबाब आ रहे हैं ए जबाब 44 बहुत बढ़ी हाँ, 48, 4 चलिए देखते हैं, 48 नमबर प्रस्ट, सही जबाब होता है उनका, जो चुमते हैं बिकल्प B को, क्यों? क्योंकि केसी पन्त, आपके प्रथम बितायों के अध्यक्ष एक तरीके से बनाए गये थे, इसका गठन कब हुआ था? द्यान है ना, 22 नमबर 1951 तो 48 के बाद 49 नमबर आपके इस्क्रीन पर भारत में, ध्यान से सुनिए, मस्त हो कर जबाब दीजिए, भारत में गारजियन आप पब्लिक परस्ट किसे बोलते हैं? नियंत्रक और महानियावादी, बित मंत्री, सार्व जनिग, लेखा समित का चेयर्मैन या प्रधान मंत्री किसको गारजियन आप पब्लिक परस्ट बोलते हैं? ठीक है? A. विकल पारा है, बहुत बढ़ी हैं C. विकल पंजली जी साक्षे जी फूर T.A.T.A. बहुत बढ़ी हैं, सारे लोगों के जबाब जनिग, अब शेक जी, बहुत बढ़ी हैं चलिए देखते हैं भाई, सही जबाब क्या है? अगर उन्चास नंबर की बात करें गारजियन दा पब्लिक पर बोलते हैं नियंत्रक योम, जो नियंत्रक और जो महानियवादी ठीक है इनको चलिए एट और नहीं जर्नल और आपके जो कैक बैठे हैं इनको बोलते हैं अंतिम प्रश्न ध्यान से पड़ो लो सही जबाब दे दो, मस्त होगे फिर कुछ बातचीत हो जाए निमलेखित कजनों पर ध्यान जी दीजिए पहलाक बोला जस्टिस बियार किष्णा आईयर और पियन भगवती जनहीत याजिकाओं को सविकार करने वाले पहले नए अधिस थे दूसरा विकल बोला होसे नारा खातून बनाम बिहार राज जी देश की पहली जन्हीत याज का थी कौन सा सही है केवल एक केवल दो एक और दो दोनों इनमें से कोई नहीं चलो बताओ वही है जन्हीत याज का PIL पढ़ते हैं ना सभी लोग आराम से बताईए सी विकल चलिए मैं चेक कर लूँगा कोई दिक्कर नहीं है पीडिफ आएगी उसमें मैं देख लूँगा सी विकल पशोग जी आप लोग थोड़ा सा लेट हैं कोशिस करिए आप की 8 बजे सारे लोग आज जाएं ठीक है प्रशना आपको 50 मिलेंगे मस्त मिलेंगे दोनों बहुत बढ़ी हां खिल जी शी विकल चलिए देखते हैं भाई 50 नंबर परशन की अगर बात की जाए ठीक है पबलिक इंटेस्ट लिटीजिशन बोलते हैं पी आईयल इसका सौट फॉर्म में जिसको जनही तियाचिका या जहिया सौट फॉर्म में बोलते हैं भारत में जहिया जस्टिस बी आर किशना आययर और पी अन भगवती सबकार करने वाले पहले नयाधीस हैं होशे नयारा खातुन बनाम बिहार राजी देश की पहली जनही तियाचिका थी एक वकील ने इसको दायर की थी ठीक है और हुआ क्या था इसके माद्यम से लगभग 4,000 मजदूरों को चुड़ाया गया था तो विकल्ब सी चुनने वाले एकदम राइट होते हैं जो लोग आ चुके हैं या पहुँच रहे हैं सभी का बहुत-बहुत स्वागत 3 की ओर से मैं रमन मिश्रा ठीक है सभी का स्वागत करता हूँ सुरुवात हो रही है सबसे पहले आपके करेंट की प्रश्नों की बोला आप 15 दिसंबर को बेश्चुभर में कौन सा दिवस मनाया जाता है अंतर राष्टिय चाय दिवस अंतर राष्टिय कौफी दिवस अंतर राष्टिय दोद दिवस अंतर राष्टिय फास्ट पूद जो है दिवस चलिए बताए बाई गुड इवनिंग बाई सभी का स्वागत बिनीद राना जी मातवेन जी बहुत-बहुत स्वागत है विकलब ये आ रहे हैं शबी के बहुत बढ़ी हाँ ये विकलब घिरन जी बहुत-बहुत स्वागत 스क जी बहुत बढ़ी हाँ चलिए विकलब क्या ऐसा हुआ है जी जी बहुत बढ़ी हैं चलिए बाई क्या ऐसा हुआ है आप लोग करेंट अच्छे से पढ़ रहे हैं बहुत बढ़ी हैं निदी जी बहुत-बहुत स्वागत है डीविकल देखते हैं 15 दिसंबर को अगर देखा जाए तो बेशो भर में संपूर बेशो अंतरराष्टी चा का एम है कि जितने लोग चाय बागान से ले करके ठीक है जो चाय के आपके बागान होते हैं बगीचे होते हैं चाय बागानों से ले करके कमपणियों तक जितने व्यक्तिकारी करते हैं उनके लिए थोड़ा सा अवेरनेस दिखाने के लिए यह दीवस मनाया जाता है ठीक है तो पहले का जबाब ए है, जो लोग चुन है थे बहुत अच्छा, करेंट आप जरूर पढ़ें चाहिए जो एक्जाम देना है, ठीक है दूसरा नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, बालीवूड के किस बेटर्ण एक्टर को वर्ड बुक आफ रिकार्ड्स लंदन द्वारा स सर्मानित किया गया है, अमिताब बच्चन, अक्षय कुमार, दिलिग कुमार, धर्मेन जी, बताइए, चारो में से कौन सा सही जबाब है, ठीक है यतिन जी, बिलकुल कोशिस होगी, बीविकल पार है, बहुत बढ़ी हैं, बीविकल, निदी जी, बीविकल, किर्की जी, बी है बाई, ने बीवर्स जीत्ते लोग हैं, से बिलकुल, बहुत बढ़ियां देखते हैं, सही जबाब, बालीवूट का वहाँ बेटर न एक्टर, जिसको वर्ड बुक आफ रिकार्ड्स, लंदन द्वारा सम्मानित किया गया, यह ब्यक्ति है आपका दिलिग कुमार, यानि इसमें नाम आपके सबसे पहला तो दिमाग यहीं जाता है, क्योंकि अभी अमताब बच्चन को भी लेकर बहुत बड़ी-बड़ी घोशना है, हो चुकी है, बहुत बड़े-बड़े अवार्ड इनको दिये गया है, तीन नमबर प्रशना आपके स्क्रीन पर है, जबाब भ बड़े आ है, तोनी एन सिंग, आदित जी बहुत बड़ी है, बीविकल निधी जी, सी आ रहा है, कलमना जी बहुत बड़ी है, केतकी जी का जबाब भी है, विपिन जी बहुत बड़ी है, बीविकल, स्वागत भाई अशेक जी, बहुत बड़ी है, सभी के आ रहे हैं, जब 2019 चुना गया है जो लोग इस विकल को चुनने एकदम सही हैं इसका आयोजन कहा हुआ था इसका आयोजन आपके फेमस सहर लंदन में हुआ था तीन नंबर प्रशन हो चुका चार नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर राष्टिये उर्जा संदचन दीवस निम्नवें से किस दि ग्यारा डिशंबर चौदा डिशंबर State सम्भर चलिए माजनि सही जबाब दीजिए बेट बढ़िः रिश्वेट है थोड़ा लेट हो गई रश्मिबाला जी ड्वीकल बहुत बढ़िया ये विकल्ब है, बिली जी बहुत बढ़ी हैं, बहुत अच्छे हैं, चलिए अगर हम 4 नमबर प्रश्ण का सही जबाब देखें, बहुत बढ़ी हैं, 11 दिशंबर, देखते हैं, 4 नमबर प्रश्ण का सही जबाब आपका होगा, जो लोग विकल्ब चुनेंगे C, 14 दिशंबर ठीक है, 14 दिसंबर आपका क्या होता है, इसी दिन इसको मनाया जाता है कि इसको राष्टिय उर्जा संरचन दीवस को, ठीक है, 14 दिसंबर याद रखना है आपको, राष्टिय उर्जा संरचन दीवस, आगे वरते हैं अगरे प्रश्ण पर, प्रश्ण ख्या 5 आपकी स्क्रीन ठीक है करेंड का फिर से मुद्दा है हाली में पारित केंद्रिय संस्क्रित बेस्व विद्याले बिल 2019 द्वारा कितने संस्क्रित संस्थानों को केंद्रिय बेस्व विद्याले का दर्जा दिया गया दो तीन चार या पांच चलिए सही जबाब बताइए भई कितने संस्थान और यह को शाम भी विकल्ब बहुत बढ़ियां आए वही बीविकल्ब पारे शवी के चलिए देखते हैं दिपग जी श्री विकल्ब अक्षे जी बहुत बढ़ियां पनाच नंबर प्रशन का सही जबाब होगा जो लोग चुननने हैं विकल्ब भी यानि अभी हाल ही में शंसत के द्वारा या केंश सरकार के द्वारा तीन संस्कृत दीमडिक निवस्टियों को केंद्रिये एक तरीके से उसमें बदला गया है बिश्विद्याले में, अब यह सभी के सभी आपके जो है ब्यापग लेबल पर सिछा देने का प्रावधान करेंगे, इनको केंद्रिय मिस्विद्याले का दर्जा दिया गया है कौन गुन से वो है एक तो आपका पढ़ता है ये राष्टिय संस्कृत संस्थान पहला आपकी जो इन्वस्टी है इसका नाम है राष्टिय संस्कृत संस्थान राष्टिय संस्कृत संस्थान ये सभी के सभी नई दिल्ली में इस्थित है पहला हो गया राष्टिय संस्कृत संस्थान दूसरा भी कल बगर हम बात करें दूसरी इन्वस्टी तो दूसरी आपकी है ये लाल बहादूर सास्त्री बिद्यापीट दूसरा है आपका लाल बहादुर सास्परी बिद्यापीट ये भी नई दिल्ली में ही स्थित है और तीसरा जो तीसरी आपकी संस्कृत की एक तरीके से संस्कृत बिद्यापीट तीसरा जो आपका है इसका नाम है राश्टी संस्कृत बिद्यापीट तो इन तीनों को जो है अब केंद्रे इंवर्श्टियों के रूप में दर्जा दे दिया गया है, हाली में केंद्रे सरकारी बिल लेकर आई थी, उसके माध्यम से ऐसा किया गया है। छे नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर, छे नंबर प्रश्ण ये कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में अधिक्तम जोद सीमा आरोपन अधिनियम जिसको सीलिंग कानून कहा जाता है कब पारित हुआ था, 1960, 1860, 1970, 1950, चलिए सही विकल बताईए भई, सीलिंग आट उत्तर सदीब जी बहुत बढ़ी हां, दीपक प्रेमी, ए विकल अनुजी, सी विकल चुनने आप, उत्तर प्रदेश सीलिंग एक्ट, सूरज जी बहुत बढ़ी हां, इसका सही जबाब आपका होगा, जो सीलिंग अपने हां आया था उत्तर प्रदेश गौवर्मेंट में, ये आय इसके द्वारे निर्धारित किया गया, कि उत्तर प्रदेश में एक परिवार कितने हेक्टेर भूमी रख सकता है, कितने बीगे भूमी एक परिवार के पास होनी चाहिए, ठीक, इसके लिए सीलिंग आया था, प्रसंख्या साथ आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से करेला किस कि प्रजाती है, ध्यान से पढ़िये, सही से जवाब दीजिए, हरी सबजी का, अमरूत का, आम का, या अंगूर का, बता ये, करेला किसकी प्रजाती है, किरन जी, बहुत बढ़िया, साक्षे जी विकल भी, जवाब दीजिए भाई, साथ नंबर प्रश्न का, ए जवाब आ जान रखिएगा इस शीज का, ठीक है, करेला हरी सबजी तो है ही है, लेकिन विसेश रूप से इस ऑप्सन में जिस अंसर पूछा गया है, उसका उद्देश ये है, अमरूत, अमरूत की एक प्रजाती है, यहाँ आप प्रश्न को देखिए, और समझेए, इसी से हमसे गलति होती है, यहाँ प्रजाती पूछा गया है, ठीक, करेला क्या है, यह नहीं पूछा गया, कि हरी सबजी है, कि फल है, इनमें फलों के नाम दिया है, यह प्रजाती है, अमरूत की यह प्रजाती है, और इसलिए यह पूछा गया, क्योंकि यह अमरूत उत्तर प्रदेश में प 18 एकड, 16 एकड, 14 एकड या 15 एकड बताईए वाई एक ब्यक्ति जैन भाई आदित जी चलिए शुरू हो जाईए प्रवेश जी थोड़ा लेट हो गए वाई जल्दी कोसिस करिए 8 बजे एकदम करेक्ट आने की निदी जी बीबिकल, विनीज जी बीबिकल, चलिए देखते हैं, अशोग जी, 18 एकड बहुत बढ़ी हैं जवाब इसका जो होगा, सीलिंग एकड जो आपका आया था 1960 में, उसके द्वारा ये ने धारित किया गया है या एक परिवार के पास अधिक्तम जो जमीन होगी, वो 16 एकड होगी, लेकिन ये भी ध्यान रचना, ये 16 एकड जो है, ये अधिक्तम निधारि सीमा है ठीक है, और इसमें भी एक सब्द जोड़ा गया है आसिंचित भूमी, ठीक है, अब आसिंचित में जैसे आप लोग छटबंदी आती है ना, तो बहुत सारी लोग जानते हैं कि परिवार वाले क्या करते हैं, कि कुछ जो खेत होता है, उसको बाग दिखा देते हैं बागी पर खेती दिखाते हैं, उसमें भले ही खेती हो रही, लेकिन उसको बगीचा दिखा देते हैं, फुलवारी दिखा देते हैं, जिससे कि जो सिंचित और आसिंचित भूमी का दायरा है, इस चीच को हम कहीना कहीं अपने अंदर ले आएं और हमारी जमिन बच जाए च देरजापुर में, चलिए बताईए भाई, सही जबाब, ए विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ, यतिन जी, नौ नमबर प्रशन का सही जबाब जो होगा, ठीक है, अधिकतर नहरों की लंबाई, विकल्ब आ रहे, प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो नहरों की लंबाई है, यह पढ़ती है अपने यहां, रायबरेली में, तो बीबिकल्ब जो लोग चुनने हैं, वो एकदम राइट है, ठीक है, रायबरेली आपका एक ऐसा छेतर है, जहांपन नहरों की लंबाई सरवादिक है, अगला प्रशन दस नमबर फिर से वहीं, थोड़ा सा, ठीक है, दस अंसर दीजे सारे लोग, बीबिकल, रेनी तीयारी जी, सी बिकल, कल से सारे लोग जो अभी लेट मुझे दिखाई दे रहे, एकदम करेक्ट टाइम पहुचना है, सभी को ठीक है, आड़ बजे बहुत बढ़ियां, बहुत बढ़ियां, बहुत तेजी से कमेंट आ रहे, मोन स्क्रीन पर, ग्यारा नंबर प्रश्ण आपसे बूला, सीतला जल बिदुत परियोजना का निर्मार कहां किया गया है, जहांसी में है, मेरड में है, बुंदेल खंड में या आगरा में, चलिए, जबाब दीजी आप लोग, साक्षी जी, ग्यारा नंबर प्रश्ण पर आई ये, श्रोनु बर्मा जी, डिवेकल्प बहुत बढ़ियां, जो सीतला जल बिदुत परियोजना है, इसका निर्मार, शी, जहांसी, बहुत बढ़ियां, बहुत बढ़ियां, 16 एकड़ वाला, वो तो क्लियर किया था मैंने, उसमें पीडियाप में मैंने लिख रखा है, ब्याक्या आप देखेंगे, पूरी तरीके स्क्लियर हो जाएंगे, 11 नंबर प्रश्ण का, सही विकल्प आपका है, ए विकल्प, जहांसी, ठीक है, जहांसी जो में, ये सीतला ज 24,928 पर किलोमेटर, 24,000 जो है, वर किलोमेटर, तीन वर किलोमेटर, फिर 25,927 पर किलोमेटर, आपका 23,003 जो आप से पूछा है, 23,003 वर किलोमेटर, तो सही जबाब क्या होगा, चलिए भई, 18 अभी मैं देख लूँगा, आप देख लीजेगा, पीडियाप में सही है, सा पर गया हो, साक्षी जी, ए विकल्ब बहुत बढ़ियाँ, देखते हैं, 12 नंबर प्रशन का जो सही जबाब होगा, 12 नंबर प्रशन का सही जबाब आपका ए विकल्ब ही है, 24,928 पर किलोमेटर, आपका उत्तर प्रदेश का एक तरीके से 6 तरफल पढ़ता है, आगे हाँ, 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 दिख रहे हैं, अब शिक जी, फोर्थ, 62, A विकल्ब, B विकल्ब है आपका, चली भाई, सही जबाब देखते हैं, 13 नंबर प्रशन का जो सही जबाब होगा, 13 नंबर प्रशन का सही जबाब विकल्ब आपका D होगा, राज जी की 66 प्रतिसल जनसंख्या की, इसका मुख्य बेवसाइक क्रिसी है, इसी जबाब देखना है, आगे बढ़ते हैं, 14 नंबर प्रशन है, राज जी के कुल छेत्रपल के कितने हेक्टेर भाग पर वन है, 16 लाग आपका देरा है, ठीक है, 88,844 ऐसे 17,88, 744, 13,88, 833 या 14,88, 744, कितने हेक्टेर भाग पर उत्रप्रदेश राजी में बन पाए जाते हैं, अब से जी जर्नल नालेज, ठीक है, अब से वी नाम है ना, आपका हाँ, सही ये भई, मोटिवेशन मिलता रहें, जब आप देते रहें, प्रवेश जी बहुत बढ़ी हाँ, अर्पना मिश्रा जी, थोड़ा लेठें आप, जल्दी आई ये थोड़ा, ठीक है, आठ बजे पहुंचिए सारे लोग, मुखिर जी, चलिए इसका सही जबाब देखते हैं, राजी में अपने यहाँ जो वन पाए जाते हैं, इसकी अगर करेक्ट बात की जाए, तो 16,88,844 हेक्टेर पर अपने यहाँ वन हैं, ठीक है, अ तेरा आउराण क्या है, ये सब चीज़ें अलग-अलग हैं, अगला है प्रशन आपका 15 नमबर, चलिए बताईए, एसिया का सबसे बढ़ा उच्छ नयाल है कहां, इस्थिताई, इलाहाबार्द में है आपके, या कूलकाता में, या तमिल नाडू में, या गुआ हटी में, कौन सा जबाब सही होगा, एसिया का, बहुत बढ़िया, जर्नल लालिज, ए यानि अवशेग जी, रोहित, ए विकल, चुन्ने, केत्की जी, बहुत बढ़िया, सारे लोग, ए, जया जी, बहुत-बहुत स्वागत, थोड़ा लेड लग रही हमें, निदी जी, ए विकल किरिहास के प्रशनों पर हम लोग बहुत चुके हैं, भारतिय राष्टवाद का पैगंबर की से माना जाता है, M.K. गांधी, मोहन राय, रवीन ना टैगोर, या दयान सरस्वती, कौन सा जबाब सही है, A. विकल पार है, D. विकल पार है, बहुत-बढ़िया, बहुत- इनका सही जबाब क्या होगा, आखिर, 16 का सही जबाब भारतिय राष्टवाद का पैगंबर, यह माना जाता है, राम मोहन राय को तो विकल पी जो लोग चुनना है, एकदम राइट है, भारतिय राष्टवाद का पैगंबर, आपके किसको माना जाता है, राम मोहन राय को, और साथ ही साथ ही इनको भारतिय अग्रदूत का जो है उसका क्या बोलते हैं भारतिय पुनर जागरण का अग्रदूत दोनों इनको उपाधिया दी जाती है भारतिय पुनर जागरण का अग्रदूत भी इनको कहा जाता है तो ये चीज आप ध्यान रखियेगा दो उपाधिय है एक तो भारतिय राष्टबाद का पैगंबर दूसरा भारतिय पुर्णर जागनण अग्रदूर ठीक है आगे बढ़ते हैं 16 के बाद 17 नंबर कहरा 1843 के एक्ट वी एक स्पेशल एक्ट आया था ने किस बाद को गैर काणूनी बना दिया बाल विवाक को सिसु हत्या को सती प्रथा को या गोलवामी प्रथा को एक्ट वी क्या है जबाब दीजिए आप लोग एक्ट वी ने किसको जो है किया था शी विकल पारा है एविकल बारा है बहुत बढ़ी हैं मिखिल कुमार जी अर्पना मिश्रा जी दया संकर जी कुछ लोग बहुत लेट हैं बाई 8 बजे करेक्ट आईए नए वीवर्स हैं उनको बाई चैनल जो है सब्सक्राइब करना है स दोस्तों में और 8 बजे हर दिन आना है बहुत बढ़ी हां जाया जी सक्षी जी ए विकल देखते हैं 17 नंबर प्रश्ण का जो विकल लोग चुनने हैं विकल डी ठीक है वो एकदम राइट है गुलामी से आजादी एक्ट बी ने बात की थी एक्ट बी में 1847 में इसमें कहा खंण गया था और यह जो है उसका एललम्बरो का लाड एललम्बरो का कौल था ठीक है मनलब सासन था एक ठीक लिकोव है उसके मालब से एक एकट आया था जिसका नाम एक्ट भी इस सीच को आपको ध्यान रखना आगे बढ़ते हैं 18 नंबर प्रश्ण आप से कह राया कि यदि किस ने कहा है कि यदि भगवान आज प्रस्ता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा कौन सा व्यक्ति बी आरम बेटकर बाल गंगा धर तिलक लाला लाज पत्राय या महत्मा गांधी किस इसने ऐसा कथर बोला जवाब चाहिए सभी से बी विकल्प है रश्मी बाला जी विकल्प डी चुन नहीं दयाशंकर जी बहुत बढ़ियां डी जुनर नालेज अप्षेट जी यानि डी विकल्प बहुत बढ़ियां सभी के जवाब आ रहे सही विकल्प होगा 18 नंबर का जो लोग प्रश्न चुननने हैं इसमें विकल्प बी यानि बाल गंगाधर तिलक को वो एकदम राइट है बाल गंगाधर तिलक ने कहा था एक सम्मेलन था अंटेच्बिल्टी पर तो वहाँ पर इन्होंने बोला था कि ये भगवान आज प्रस्ता यानि रूम आना था गैरिवाल्डी को विवेकानन को दादा भाई नेरो जी को या मैजनी को चलिए बताइए वाई सही जबाब क्या है किरन जी ए विकल्प नैंटीन सी बहुत बढ़ी हां इंद्रमाल मीना बहुत-बहुत स्वागत भाई नए लोग जित्ते देख रहे सभी का स्वागत है मैजनी बहुत बढ़ी हां सुष्मा राना जी आप लेट है आठ बजे तो आठ बजे बहुंचिए नैंटीन सी सक्षी जी बहुत बढ़ी हां अगर उन्नीस का विकल्प देखें उन्नीस में लाला राजपत राय ने जो है मैजनी को अपना राजनीतिक गुरू माना था तो जो लोग विकल्प डी चुननेना ये एकदम राइट है जीज को आपको ध्यान लखना है बीस नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बोला है निमलेखित में से कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक था योंग पूर्ब तथा पास्चाति के मत ये बहतर संबंद का समर्तक था यानि बेस्टन और इस्टन जो आपके कल्चर है इन दो था बाइए बीविकल कुनाल जी बहुत बढ़ी हां शेखिवीकल पार रहा है मिखहल जी ठेक हैं बहुत बढ़ी हां सारे लोगों के बी जवाब आ रहे हैं सी जवाब अवशेग जी सुनने हैं देखते हैं ये जो है शोदेशी अंदोलन का आलोचक और इस्टन और टेगोर गुरुजी यह इस चीज को जो है बहुत प्रवल इसके एक तरीके से वो माने जाते हैं समर्थक माने जाते हैं एक इस नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर गांधी वादी विचारधारा किससे प्रभावित है रस्किन से थोरो से टॉलेश्टाय से या उपित सभी से बताईए गांधी जी की जो विचारधारा है स्याम जी चलिए मादवें जी सी विकलपा रहा है बहुत बढ़िया सूर्जी टंडी गंडी देखते हैं जो गांधी वादी विचारधारा है ना ये रस्किन से भी प्रभावित थोरो से भी और टॉलेश्टाय से भी सभी से प्रभावित है इसलिए विकलप डी चुनने व जो गांधी जी हैं गांधी जी ने क्या किया था थोरो से शबिनाय अवग्या और करबंदी थोरो से इनोंने लिया था शबिनाय अवग्या और उनसे लिया था आपका करबंदी शबिनाय अवग्या और करबंदी ये दोनों चीज़े उठाई थी किसको देकर थोरो को देकर दूसरी चीज रसकिन से इन्होंने लिया था सारीरिक परिश्रम का आदर करना इन्होंने रसकिन से सीखा था इसलिए गांधीजी स्वेम चर्खा चला कर अपने लिए वस्तन निर्माण भी करते थे स्वेम सफाई का विसेज ध्यान ये सारी चीज़े रसकिन से थी टॉलेश्टाय की बात करें तो टॉलेश्टाय से गांधी जी ने एक टॉलेश्टाय का बहुत प्रसिंद्र कतन है क्या है कि इश्वर का राजी तुम्हारे भीतर है इश्वर का राजी तुम्हारे भीतर है तो इस चीज से टॉलेश्टाय के कतन से बहुत ज़्यादा पेमस ह मलग प्रभावी थे गांधी जी इसलिए सभी का इसमें मिला जुला असर आए 29 नंबर प्रश्न बताईए 1929 में नागपुर में शंपन आल इंडिया ट्रेड यूनियन कांग्रेस की अध्यचता किस ने की थी जमाहलाल नेहरू ने आचारी नरेंदेव ने शुवाश शन्बो यहां पर एकदम राइट है और यहां पर के जो है थोड़ी सी चीज और आपको ध्यान रखना है कि नागपुर अध्वेशन ही एक ऐसा अध्वेशन है जिसमें क्या हुआ था कि वो समय शामिवादी योम सुधारकों के पीच डिवाइडेशन हो गया था विभाजन हुआ था तो नागपुर अध्वेशन इस वज़े से भी थोड़ा फेमास है आगे बताईए हर्याली य अपड़ना जी शीविकल शमा गौतम बहुत-बहुत स्वागत है पहले बार आप लोगों के नाम दिख रहे है उदय जी आठ बजे कल से सारे लोग पहुँचिए भाई अमेद पाठक जी बहुत-बढ़ी यहां सही जबाब देखते हैं हर्याली जो परियोजना है न इसका संबंध के से है इसका संबंध है आपके जल प्रबंधन से हर्याली परियोजना का संबंध है जल प्रबंधन से इसमें जल प्रबंधन वो भी खास कर जो बंजर भूमी जितनी पड़ी है उन सभी को सिंचित बना लाने के लिए यह पर योजना आपकी लाई गई योजना लाई गई तो इसका संब्ध जल प्रबंधन से है अगला है ध्यान से देखिए और सही सजबाब दीजिए प्रशन कहरा निमलिकित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है एक तेल सोधन इधर साला दी है इधर उनकी एसठापना दी है पहला कहला है बीडगे सब्सक्राइब मध्रब्रदेश में जो है यहां बीपी- तेल है दुसरा कहारा है टाथी पाढ्यए अंटरदेश में अपका इस्थित है यहां बोला डी अनजीसी की एसठापना है अगला सी मूला है टिंगोई असंउं अ행 यहां पर है अस्थापित डी बोला कोईली गुजराब का यह है यह PCL है इन में से कौन सा साइस हो मेलिद नहीं है ध्यान से पढ़ाव पढ़िए और जबाब दीजिए डी विकल बहुत बढ़ियां भाई अब शिर्ट जी डी विकल पुदय जी बहुत बढ़ियां डी विकल चुनने हैं चलिए देखते हैं इसका सही जबाब 24 नमपर प्रश्ण का अगर हम सही जबाब देखें तो इसका सही जबाब जो लोग विकल डी चुननने है कोईली गुजराब में HPCL यह बोला है जबकि अगर आप कोईली ग इंकरेक्ट है करेक्ट के जिगे यह होना चाहिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण बारें 24 के बाद 25 नमबर प्रश्ण है कौन सा सुमेलिद नहीं है फिर से वहीं प्रश्ण है गर्ण जल स्रोत इधर लिखें इधर अवस्थी भूगल के प्रश्णों पर इसमय चल ल बहुत बढ़ी हां अर्पिज जी डीविकल पाप चुनने हैं अब शिर जी बहुत बढ़ी हां मौनिका जी बीविकल चलिए देखते हैं बाई जबाब क्या है सही जबाब इसका अगर देखें 25 नंबर जो प्रश्ण दिया है इसमें जिस तरीके से गर्ण जल स्रोत दिये हैं इसमें जब आप भी विकल चुनो देखो ध्यान से जौला मुखी को कहरा है जम्मूयों कासमेर में इस्थित है नहीं ये हिमाचल प्रदेश में इस्थित है ठीक है हिमाचल प्रदेश में इस्थित है तो ये चीज को आपको ध्यान रखना है और जोला मुखी तो खासकर उससे भी फेमस है कि क्यामन जो हिंदू अपने उसमें धर में सिद्धपीड बताये जाते हैं उनमें से एक यहाँ पर भी आपका अवस्थित है आगे बढ़त बीना बीपी सीयल स्याम जी ठीक है अभी इसके बाद आप देख लीजिएगा स्रियंग का मेहता बीविकल्प बहुत बढ़ी है शूरजी चलिए सही जवाब देखते हैं 26 नमपर प्रशन का सही जवाब विकल्प आपका बी होगा मैक्सिको से होकर के भूमत दिरेखा आप जो परवत स्रेडी से अनी से भिन है वह कौन सी है अलपस एंडीज जो है अपलेशियन हिमालाइन चारों में से कौन सी भिन है थोड़ा अच्छे से अगर आप इसको जो है ध्यान देंगे तो सही जवाब देंगे एकदम प्रदीजी डीविकल कलगना जी आप भी डीविकल चुनने हैं बहुत बढ़ियां शावर्ती श्रीयंका शीविकल चलिए दिखते हैं देगे इसमें परवस्रेडी जो अनी से भिन है उसकी अगर हम बात करें तो 27 नंबर प्रशन का जब आप विकल्ब सी देखेंगे तो यह परवस्रेडी सभी से भिन है किस क्रम में वो क्रम यह है कि इसका जो एक तरीके से निर्माड हुआ है यह निर्माड काल जो है जब जोगर्फी का फस शेप्टर आप पढ़ना शुरू करते हो ठीक सारे काल में डिवीजन है तो वहां पर बताया गया कि प्रिद्वी बनने पर कौन-कौन से परवत कब कब किस की सीव में बने तो उसी चीज को अगर आप थोड़ा सा दिखें इसका निर्माड जो है कैलोडियन यूग में हुआ था इस परवत सिंखला का निर्माड कैलोडियन यूग में हुआ है बाकी अलपस एंडिज और यह आपका जो लिखा है हिमाले इन सभी का निर्माड जो है टर्शेरी एक वुद्स में दोनों के यह एक तरीके से मेला जुला साहिंत काल में पाया जाता है तीनों के तीनों आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 28 नंबर प्रशन आपके स्क्रीन पर पूछ रात तकला मकान मरुस्थल या तकला मकान जो भी समझें कहां पर अवस्तित है अफगान जी बीविकल अंसारी जी बीविकल बहुत बढ़िया अगर तकला मकान मरुस्थल देखें कहां पर अवस्तित है तो 28 नंबर प्रशन का जो लोग विकल बीच उनने है चाइना एकदम सही है तकला मकान या टकला मकान जो भी आप बोले यह आपका मद्येशिया में स्थित है मद्येशिया का यह मरुस्थल है ठीक है मद्येशिया में स्थित है और वो भी मद्येशिया का एक प्रांथ पढ़ता है आपका जीजियांग ठीक है जीजियांग प्रांथ में यह तरीके से आपका जो है मुक्त छित्र है वहाँ पर उसमें यह आपका पाया जाता है कुन सा अगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर बोला है पूर्भी समुद्र की शौमिनी किसका नाम है स्री लंका का पाकिस्तान का बर्मा का या भारत का किसको यह उपनाम दिया गया है बीविकल पवशेग जी बीविकल पारा है बहुत बढ़ियां ए विकल सही जबाब अगर इसका देखें पूर्भी समुद्र की शौमिनी तो 29 नमबर प्रश्ण का सही जबाब आपका होगा जो लोग विकल ए चुन्ने हैं पूर्भी समुद्र की शौमिनी स्री लंका का उपनाम है ठीक है यह इसको सं अगर हम देखें कि सही जबाब 2001 तो इसका आपका जो काल लाए यह 12 से 17 वाला पीरियड रहा है ठीक 12 से 17 का पूरा इसका डियूरेशन रहा और इसमें तेब्रतर धार्डियें युम जादा समाजबेशी विकास फोकस किया गया था बरहांवी पंच वरसी यह उजना में इस चीज को ध्यान रखना है आगे बढ़ते ह हैं अगला प्रशन 31 नंबर 31 प्रशन बोला काली मुद्रा क्या है अवैद मुद्रा है जाली मुद्रा है गंदी या खरा मुद्रा है या या अवैद आय है जिस पर आयकर नहीं दिया जाता क्या है बाई काली मुद्रा चलिए डीविकल बहुत बढ़ी हाँ दीपक जी बहुत अच्छे डीविकल वशेक जी श्रीयंका जी आप भी डीविकल चुन नहीं है चलिए देखते हैं डीविकल भी राइट है जो लोग चुन नहीं यह अवैद आय होती है जिस पर आयकर्ड नहीं दिया जाता इंकम टेक्स नहीं दिया जाता ऐसी आए को हम क्या बोलते काली मुद्रा बोलते अगला है 32 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बोल ला है स्वाड जैनती स्वाराजगर योजना का स्थापना वर्ष क्या है 1991, 1996, 1999, 2001 बताइए कौन सा जवाब इसमें सही है स्वाराज जैनती जो आपकी एक तरीके से क्या बोलते स्वाराज स्वार रोजगार योजना है यह आपका 1999 में स्थापित हुई थी तो विकल्ब सी चुनने वाले होते हैं एक दम राइट 33 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बताइए कह रहा है आपसे विकल्ब भी नेशनल इंकम से परिभासित किया जाता है जिंदू ब्रधिदर को हुआ क्या था प्रोफेसर राज कृष्णे ये आपके एकॉनमी के प्रोफेसर है अर्थसास्त्र के ये अमेरिका में गय थे तो वहाँ पर इनों ने राष्टिय आय को परिभासित या संबोधित करने के लिए हिंदू प्रिदिदर को एक जो है सब्द इनों ने वहाँ पर न कौन सा विकल्प इसमें सही है बताएए बहुत बढ़िया स्रेम का जी कोई दिकर नहीं है लगे रही है अंसारी जी विकल्प ही चुनने है आप चलिए दिखते हैं हाँ दिग गया स्रेम का जी 34 नमबर प्रशन का अगर हम सही जवाब देखें तो जो लोग विकल्प बीच अगे बढ़ते हैं 35 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बोलाए निम्ड में से किसने तिबबत पठार के उपरी वस 2005 में ओजोन आभा मंडल यानि ओजोन होल का पता लगाया था तिबबत पठार के उपर किसने 2005 में पता लगाया एस मोलिनी ने जोसे परमर ने जी ड़ी ड जिखान से पढ़ा होगा यह प्रशन तो जबाब आएगा विकल्ब शोनु जी बहुत बढ़ी हां बी विकल्ब पा रहा है चले इसका सही जवाब देखते हैं श्रीयंका जी आप विकल्ब सी चुन नहीं है एक बार भी लिखेंगे तो मुझे दिख जाएगा बहुत प्रशन का जो सही जबाब होगा यह होगा आपका विकल्ब सी डेबलू केंट मोर ने इस चीज के बारे में पता लगाया था कि तिबबत पठार के ठीक ऊपर ठीक ओजोन छिद्र है ओजोन होल है ठीक है आगे बढ़ते एगले प्रशन में सैतिस नमबर प्रशन आपकी स्क पठासी में चलिए जबाब दीजे भाई लोग अगरे दी पांडे डी विकल पा रहा है बहुत बढ़ी हां अर्पेश सिंग जी बी विकल जुबली भाशकर जी आप बी चुनने हैं बहुत बढ़ी हां शमालीं जी थोड़ा लेट हो गई आप कोई दिक्कर नहीं है कल से ज अच्छा 1980 विकल जो लोग चुनने हैं वो अग्दम सही है पढ़ाई आप लोगों की सही दिसा में है यह चीज देखकर मुझे लग रहा है ऐसे ही लगातार हर दिन बने रही है 50 क्वेशन पूरे दिन कुछ भी पढ़िए 50 क्वेशन आकर टेस्ट दीजिए ठीक है सुमेलि नहीं है चलिए जबाब दीजिए आराम से सोच लिजिए डीविकल स्रेंका जी आप नहीं है ठीक है पहली बार मुझे देखी जया जी डीविकल चुनने बहुत बढ़ियां बहुत सारे लोग नहीं दिख रहे हैं तो जाते-जाते सब्सक्राइब भी करना है आपको ठीक है मत्रदेश नहीं यह आपका वहां पढ़ता है ओडिशा में सिमली पाल जो राष्टिय उद्ध्यान है यह ओडिशा में पढ़ता है तो यह शीज को आपको ध्यान रटना है अनिविकल पापके सुमेलित हैं अगले अब बढ़ रहे हैं 38 नमबर प्रशन पर ध्यान अगरिती जी आप भी नहीं हैं भाई बहुत-बहुत स्वागत है मत्यम की और से रमन मिश्रा सारे नयों वीवर्ष का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं यतेन जी C विकल्प है शमा जी D विकल्प बहुत बढ़ी हैं चलिए सही जब आप देखते हैं 38 नमबर प्रशन का जो सही विकल्प होगा ठीख दूती एक प्रधोसग नहीं है तो इसमेंähr 40 को दूती एक प्रधोसग नहीं माना जाता है ये जा आपका प्रात्मिक प्रधोसग होता है अचार प्रधूसग की स्रेंडी में जब आप दिवाइड करते हैं वह यह प्रधोसग जो वाईूमें प्रश्ट छाते ही इनको प्राथ मित बोलते हैं तो इसलये आपका यह हो गया c2 हो गया d upper um भाइव में मौझ audio जो है क्या बोलते हैं प्रदूसक प्रदूसक और धती जो आपके वाइव में सीधे तौर पर नहीं होते हैं, उनको दुतिये प्रदूसर बोलते हैं आगे बढ़ जाएं, उन्तालिस नंबर प्रश्ट आपकी स्क्रीन पर जबाब दीजिए, आराम से सुनिए प्रश्ट राश्टिये गंगा नदी बेशिंग प्राधिकरण का गठन कब किया गया अक्टूबर 2008 में, फरवरी 2009 में, अक्टूबर 2009 में, मार्च 2010 में सही जबाब आने चाहिए भई, कोई दिखकर नहीं है जो भी इसमें विकल्प अगर आप सिर्फ गलत हो जा रहे हैं इसके लिए सोचना नहीं है, डी विकल्प पा रहा है, देया जी, बहुत बढ़ियां, डी विकल्प है, कोंबल जी, नए चेरे दिख रहे हैं, बहुत बढ़ियां है, हर दिन आईए भई, आट बजे सारे लोग, अगर इसका सही जब आप देखें, 49 नंबर प्रशन का, तो मालो, ठीक, तो इसका जो गठन हुआ था, वो आपका 1986 में एक एक आया था, 1986 में एक आया था, उसी के तहट इसका जो है गठन किया गया है, 49 के बाद, 40 नंबर प्रशन की स्क्रीन पर, विग्यान जगत में हम लोग प्रवेश कर चुके हैं, लोलक घडियां गर्मियों में सुस्त हो जाती है, क्यों? गर्मियों में दिन लंबे होते हैं, कुंडली में घर्शन होता है, लोलक की लंबाई बढ़ जाती या लोलक की भ हो गया है, कोई दिकर नहीं है, चलिए देखते हैं, सही जबाप, 40 नंबर जो आपका विकल्प है, 40 नंबर का जो सही विकल्प होगा, ये विकल्प आपका C राइट है, जो लोक चुनने हैं, एकदम विग्यान जगत में अच्छी पकड़ है सभी की बहुत बढ़ियां है, भाई, UPPSC अगर आपको देना है ना, तो 30 क्वेशन के लिए एकदम तयार हो, 28 से 30 क्वेशन विग्यान जगर से होते हैं, या UPPSC कोई भी वेकंसी अगर आप देख लो, ठीक, इसमें बायो से लेकर के फिजिक्स के सारे क्वेशन आपके बहुत अच्छे अस्तर के आ रहे ह इसलिए हर दिन आईए 50 क्वेशन सीरीज 8 बजे, सारे लोग एकदम दिमाग में बना के जाईए 8 बजे आईए और 50 क्वेशन की सीरीज सारे प्रशनों को मिला कर यहाँ अप अपने आपको परह के जाईए, 40 के बाद 41 नंबर प्रशन है, 41 नंबर प्रशन कहरा, जब 2 समान अंतर समतर्दारपण के बीच कोई वस्तू रख दी जाती, तो बनने वाले प्रशन की संख्या किदनी होती है, एविकल, 2 को बोला, 1 को, 6 को, अनंद, कितने प्रशन बनते बाई, 2, 1, 6, अनंद, कितने प्रशन बनते हैं, अचलिए बहुत बढ़ी हाँ है, अंजू जी बह देखते हैं, श्रीम का जी, इसका सही जबाब देखते हैं, 41 नंबर प्रशन का डी बिकल्फ है, अनंद, जब 2 समतर्दारपण के बीच में कोई वस्तू रख दी जाएगी, ठीक है, दो समतर्दारपण होगे, इनके बीच में अगर कोई भी हम वस्तू यहाँ पर रखेंग ठीक है, इस चीज को ध्यान रखेगा, मेरे चैप्टर जो लोग विज्ञान वर्ख से पढ़े हैं, उनको ध्यान होगा, 42 नंबर प्रशन बोला, निमलेकित में कौन कटोरतम धातु है, सोना, लोहा, प्लेटिनम, टंगस्टन, कौन सी कटोरतम धातु है, चलिए बताइए 41D, बहुत बढ़ी हां, मोनिका जी, C विकल, बहुत बढ़ी हां, दीपक जी, C, शमीर जी, थोड़ा लेट हो गए आप, थोड़ा जल्दी आईए, आठव जी, दिब्या जी, स्वागत है, A विकल्ब है, चलिए बही देखते हैं, अगर 42 नंबर की बात की जाए, और 42 पूछले कि कठोर, तम, अधा तु कौन सी है, तब आपका जबाब हो जाएगा ही रा, ठीक, तो दोनों चीजे ध्यान आपको रखनी है, आगे बढ़ते हैं, 45 नंबर प्रश्णाप की स्क्रीन पर, बोला है, निमलिकित हार्मोनों में से कौन सा एक, इस्त्रीलिंग हार्मो अंजू जी, विकल्ब, विनोजी, सी विकल, शी विकल, बहुत बढ़ियां, रिद्गा जी, आप भी विकल, चलिए देखते हैं, सई जबाब क्या है, 43 नंबर का प्रश्ण है, और इसका विकल्ब, जो लोग, सी चुनने न, एकदम राइट है, एस्त्रोजन जो होता है, य इसलिए आनी जो इसमें बात की गई है, जैसे टेस्टोएस्टोरोन हो गया, तो यह आपका मेल, जो है, बोड़ी से रिलेटेड आपका हर्मोन है, चो वालिश नंबर प्रश्ण पर बढ़ते हैं, कोबाल्ट 60 आम तोर पर विकल्ण ची किस्ता में प्रेवत होता है, क्योंक बढ़ी हां, मौनिका जी सी विकल्ण देखते हैं, चो वालिश नंबर प्रश्ण का अगर सही, जब आप देखें, कोबाल्ट 60 जो है, फिक, इससे निकलती हैं, गामा रेज, सी विकल्ण जो लोग चुनने हैं, वो एकदम सही है, क्योंकि इससे गामा रेज का जो है, कही न 45 नंबर प्रश्ण आप से कह रहा है, निमलेकित में से कौन साइक में सुमेलित हैं, पहला बोला बिक्रम साराभाई अंतरिच केंदर, स्री हरिकोटा, बी बोला है, आई, एस, आरो यानि इस रो उपगरा केंदर, थुमबा में है, सी बोला है, एस, एच, ए, आर, ठिक, कें इंगर आपका 37 धवन यानि अंतरिच केंदर, बैंगलोरू में है, इस पेस एप्लिकेशन केंदर, एहमदाबाद में, कौन साइक में इसमें सही सुमेलित है, यानि तीन गलत होंगे, यही सही है, ए विकल्प आ रहा है, अब नंदन जी, थोड़ा लेठ हैं आप, आठ बज इसमें जितने भी आपके दिये हैं, सुमेलित इद्मों में, तो एक आपका विकल्प इसमें दिया है, यह क्या कहते हैं, इस पेस एप्लिकेशन केंदर, एहमदाबाद, इस चीज को ध्यान रखेगा, यह राइट है, बाकि तीन जो आपको दिये हैं, यह राइट नहीं है क इस सीज को ध्यान रखेगें, यह राइट है, और इस रोरो का उपग्रह जो आपका केंदर है, यह आपका थुमबान में नहीं पड़ता है, यह आपका बेंगलोरूरू में पड़ता है, अगले चीज अगर हम बात करें, जो आपका SHAR है, 37 ध्यवन Antra julії इसमें बेंगलोर दे रख रहा है यह आपका वहां स्री हरी कोटा मैं स्थापित है ठीक तो यह तरीके से इसके सही जवाब यह हूंगे आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की और आपका अगला प्रश्ण है ज्यान से पढ़िए पॉलिटी से संबंदित प्रश्ण है और इत्मिनान से करना है आपको कौन गों से कथन हैं देखिए पहला कथन आपसे बोला है कि गोलगनात वाद में सुब्रिम कोड़ ने निर्ड़ दिया कि संसद मौलिक अधिकारों को वापस सत्वा छोटा नहीं कर सकती बी कह रहा है उचत्तम नियाले ने केश्वानन भारतिवाद में अप वापस नहीं हो सकता डी बोला डाक्टर भीम राओ अंबेट करने नुच्छे 32 को संविधान की आत्मा का कौन सा विकल्व इसमें से राइट हो सकता है आराम से सोच लीजिए प्लास जो है अब ने अन्दल जी आठ बजे सुरू हो जाती है 46 नंबर प्रशन का सही जबाब राम निमार जी डी आपने चुन लिया है बहुत अच्छे इसका सही जबाब अगर हम बात देखें समर जी बहुत बढ़ी है गौतम करियर मेकर भाई नए चेहरे दिख रहे हैं आठ बजे हर दिन पहुंचिए चलिए देखते हैं इसका सही जबाब अगर 66 नंबर का देखें तो 66 नंबर इसमें अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे न तो इसमें जितनी चीज़े कही गई हैं सब की सब सही है डी विकलब इसमें राइट है गुलगनाच वार्ब जो हुआ था सुपनें कोड ने इसमें नेड़ए दिया कि संसद मौलिक अधिकारों को वापस अथवा छोटा नहीं कर सकती यानि मौलिक अधिकारों का लगुकरण नहीं हो सकता पहला इसलिए सही फिर केशवन भारतिवार में ही सब इधान का मौल ढाचा से भांताया था इस चीज को ध्यान रटना है और वो चतर नियाले ने 32 ये सब इधान का मौल भूद गुण है इसलिए इसका लगुकरण अथवा ये वापस नहीं हो सकता और 32 को सब इधान की आत्मा कहा जाता है ड जरूर आएगा चलिए ध्यान से देखिए पहला बोला है अंतराश्ची अपराद ने आले दूसरा बोला विस्वाइं तीसरा बोला आर्थिक और सामाजिक परिशन चोथा बोला है अंतराश्ची नयाई ने आले अब इनमें से कौन सा इवन का अंग है इस चीज को आपको विकल्पों के मांधम से बताना है एक और दो को कह रहा है एक दो तीन को दो तीन चार को तीन और चार को United Nation अकरिती जी हर दिन रहते हैं पूरे के पूरे आपके 50 questions ऐसे ही चलते हैं C विकल्प, जया जी बी विकल्प गौरो जी इससी विकल्प आप शुनने रशमी जी आप भी इससी विकल्प शुनन नहीं है चलिए देखते हैं इवियन के देखो एक तो अंग है छे या तो दिमाग में आपके बना है इसमें से अगर हम देखें तो जो विकल्प D आपका दिया है अपरार नयाले अंतरराष्टी अपरार नयाले नहीं नयाई नयाले इसका अंग है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 48 नंबर प्रशन आपको देख रहा है कह रहा है थोड़ा सा छोटा गर्लू चारो बिकल्बी आपको दिखें अब देखें द्यान से निम्न में कौन सा कथन सही है पहला कथन बोला चोलिशामे संभिधान संसोधन को चोटा संभिधान या मिनी कॉंस्टिटिउशन बोला जाता बी बोला है दूसरा बैलिशामे संभिधान संसोधन ने नयाय पालिका की समिच्छा सक्तियों पर प्रश्बंद लगा दिया C बोला, बैलिशामे संसोधन ने मौलिक करतव्यों को जोड़ा, D बोला, बैलिशामे संसोधन ने प्रस्ताउना में बदलाव किया, बताओ इसमें से कौन सा भी कल सही है, केवल एक और तीन, दो तीन और चार, एक दो और तीन, और एक दो तीन और चार, कौन सा इसमें आपका सही हो सकता है योगेन जी हर दिन ऐसे ही क्वेश्चन होते हैं आप 10 सीरी जी से पहली पढ़ी है ठीक है सकीला जी आप शागत है भाई आपका परिक्षा प्लस प्लेट फांपर थोड़ा लेट है आठ बजे आईए मोनिका जी विकल्प डी विकल्प अभी अंत में जो प्रश्ण जैसा इसमें कह रहा है तो इसका आगर आप विकल्प भी देखो जिसमें 2,3 और 4 कथन को बोला गया है ये राइट है ये चोली शावे संबिधान संसोधन को मिनी कॉंस्टिटूशन नहीं बैली शावे को बोला जाता है बस बाकी तो तीन आपके सही है ये सही है अगला आपका प्रश्ण दे रखा है 48 के बाद 49 नंबर संबिधान सभा का विचार सरप्रथम किसके द्वारा रखा गया जमाहलाल नेरू, एमेंडराय, मोतिलाल नेरू या महत्मा गांधी किसके द्वारा रखा गया था डीबिकल पा रहा है जूली भासकर जी बहुत बढ आठ बजे से दिपक जी रहता है अभी इसके बाद जो है हाँ डेली क्लासेज होती है शावरती जी शावरती अन्जारी जी शारी अभी आप बात चीत कर लिजेगा प्रश्ण खतम होने दीजे मैं रूखूंगा चले सही जवाब देखते हैं इसका सबिधान सभा का विचार सबसे पहले एमन राये ने भारत में रखा था ये आपके वामपंथी दल के प्रडेड़ता है भारत में या वामपंथी दल के अस्थाफक मनलो इन्होंने 1934 की बात है जब सबसे पहले सबिधान सभा का विचार रखा था इसके बाद अगला प्रश्ण आपका 50 नमबर आपकी स्क्रीन पर है कहरा है निमलेकित मैसे किसके पास लोकसभा और राजी सभा दोनों में निर्वाचन में मत देने का दिकार है संसत के निचले सदन के निर्वाची सदस्यों को सही जब आप ध्यान पूरवक पढ़के दीजिए अरती जी बहुत लेट होके आई है हाँ कृती जी बिल्कुल सही है वही 1934 की बात है बीविकल पार आए रविन जी गौरो जी बहुत बढ़ याँ बीविकल चुनने है आप इसमें से बताईए कौन सा विक्ति है जया जी बेरी गुड दीविकल पापने चुनना है श्रेंका जी बीविकल दीपक जी है चले वही बहुत बढ़िया आशु जी जुबली भासका जी पचास जी बहुत अच्छे सारे लोगों के जबाब रितिका जी बीविकल चुनना ही है सही जबाब कर अगर मैं इसकी बात करूं रस्वी जी बीविकल दया जी बीविकल पचास नमपर प्रश्णका बीगल पर डी एकदम राइट है राज जी विधायका के निचले सदन के निर्वाचित सदस ही जो है इनकों लोगसभा और राजसभा दोनों में मत देने का अधिकार होता है प्रश्णक्या एक आपकी स्क्रीन पर है प्रश्ण ये कह रहा है आपसे दिख रहा है आप सभी को थोड़ा सा और जूम कर रहा हूं मैं पहला प्रश्ण आपसे कह रहा है कि चाई ती क्या है चीनी म अपका अजनी जीere जाया जी बहुत-बहुत सवागत एक दम राइट टाइम सारे लोगों के कोई दिखकर नहीं है फरीण जी चाइटी एगर सही विकल्ब देखें कि चाइटी आपका है क्या तो चाइटी इसमें जो विकल्ब दिये हैं जैसे चीनी मार्सल कला, A विकल्प बता रहा, B बोला, पूर्बोत्तर भारत का प्रशनित, C बोला है चीन का राष्टी ते उहार, और D विकल्प आपसे बोला है दच्छट भारत का प्रशनित, इन चारों में अगर जो सही विकल्प होगा, चाईती जो आपका है, ये चीन की एक मार्सल आर्ट कला है, तो A विकल्प चुनने वाले एकदम राइट हैं, बिलकुल 100% सही है, ठीक है, ताईची, चीन की मार्सल आर्ट कला है, भारत का ही एक आपका बहुत भीच्छू था, जो चीन में जाकर मार्सल आर्ट को जो है, चलाया था, ये भी प्रशन आपका एक बार आ चुका है, दोनों चीजे ध्यान रखिएगा, प्रशंख्या दो आपकी स्क्रीन पर है, भारती इतिहास के संदर में निमलिखित में से कौन भावी बुद्ध है, जो संसार की रच्छा ही है, तो आउतरित होंगे, कौन सा है वो, अले की टेशर है, या लोकेशर ह या पदम पाणी है, कौन से बुद्ध भी, फिर से आउतरित होंगे, ऐसा बताया जा रहा है, शी विकल्प अमर जी, बहुत बढ़ी है, बहुत अच्छे, शी विकल्प महाजन जी, आसी जी, बहुत-बहुत स्वागत है बाई, जुट जाईए, वीरा हैपी, टू सी, बढ़ना जी, डिविकल्प, बहुत-बढ़ी है, अगर देखा जाए, भावी विध, जो अभी भारती इतिहास के संदर्व में चला है, तो भारती इतिहास के संदर्व में, जो बुद्धों का अभी तक मानना है, वो ये मानना है, कि अगला जो बुद्ध आपका उतरित हो अगला प्रशन आपसे कह रहा है, तीसरा नंबर प्रशन है, तीसरा नंबर मौरी प्रशासन से है, मौरी प्रशासन में पौतवा ध्यक्ष का संबंध किस विभाग से होता था, वाणिज का ये अध्यच होता था, या मापतोल का अध्यच होता था, या जहाज रानी विभा का अध्यच होता था या बंदरगाहों का अध्यच होता था पोतवा अध्यच कौन था वाई बताए वाई इसका संबंध किस से है मौरिवन्स आपने पढ़ा होगा तो उसमें ये चीजे आपको मिल जाएंगी विकल्ब सी मनोज जी बहुत बढ़ी हां बीविकल्ब पार रहा अमरे जी सी विकल्ब बहुत बढ़ी हां शरत जी सी विकल्ब जया जी बहुत बढ़ी हां बीविकल्ब अगर देखा जाए मौरिप्रशासन की बात थे जहां तक और इसमें पौतवा अध्यच पौतवा अध्यच का संबंध जो होता था ये विभाग बीविकल्ब जो सही और अध्यच लिखा मिला तब भी सही है ठीक तो पौतवाध्यच ये मौरिकाल से सम्मधित आपका प्रश्ण है प्रशंख्या चार आपकी स्क्रीन पर है ध्यान से सुनिए बाहत्तर ब्यापारी यहां पर पा है बाहत्तर ब्यापारी चीन में किसके कारिकाल में भेजे ग अगर इसका सही जबाब देखें, चाल नंबर प्रशन जो है, 72 व्यापारी चीन गए थे और वो भी किसके कारिकाल में, तो इसका जो सही विकल्प आपका होगा, ये विकल्प आपका फस्ट जो लोग चुनना है, ये एकदम राइट है, कुलोत तुंग का उस समय कारिकाल था और इसने अपने कारिकाल के दोरान चीन में, एक 72 व्यापारीयों का एक तरीके से प्रतनेत मंडल भेजा था, उस समय, क्योंकि दच्छन भारत किसी भी एकजाम में अच्छूता नहीं होता है, अगर आप मिशन 2020 में जोटे हैं, UPPCS के, तो आपको दच्छन भारत, आप जा ये दच्छन भारत आपसे कहीं भी किसी भी एकजाम में, चाहे रेलवे अंटी PC देने जा रहे हो, या आप UPCCS की कोई वेकेंसी देने जा रहे हो, ये है एक वैसा आपका पार्ट है, जो आपका हर एकजाम में पूछा जा रहा है, चार के बाद पांच नमबर प्रश्ण है प्रश्ण देखें, दीवान ये मुस्त खराज किस सुल्तान से संबंदित था, बलबन, अलाव दिन खिल जी, मुहम्मद बिन तुगलक, फिरोज साह, किसने भाई दीवान ये मुस्त खराज की अस्थापना की थी, बताइए पांच नमबर, श्रेंका जी, ये विकल्ब बह अलाव दिन खिल जी, ये लोग एगनम सही है, अलाव दिन खिल जी ने एक विभाग की स्थापना की थी, जी से दिवान ये मुस्त खराज था, और एक तरीके से इसका पदनाम आप समझ सकते हैं, अगर इसके विभाग की मैं आप से बात कुरूं, कि ये पद किस विभाग से संबंदित था, तो आपको ध्यान रखना है कि इसका संबंद था राजस सु विभाग से, किस से था राजस सु विभाग से संबंदित ये आपका पद था, त शे नंबर प्रश्ण फिर से आ गया है निमलिकित सूफी वाद के सिलसिलों में कौन संगीत के बेरुद्ध था चिस्तिया, सुहरावर्दी, कादिया या नक्सबंदिया कौन सा ऐसा संप्रदाय है सूफी वाद में जो संगीत के खिलाब था सही विकल्ब क्या होगा गोड चलिए देखते हैं बहुत सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं करिक जबाब भी है छे नंबर प्रश्ण गर देखा जाए सूफी बात जो यह आपका सिलसिला रहा और इसमें संगीत के खिलाप आपका नक्सबंदी ठीक नक्सबंदिया जो संप्रदाय रही यह संगीत के खि सबसे फेमस जो आपके एक तरीके से वो मानचा है संथ तो उसका नाम था सेख अहमद oni यह आपके ऐसे संथ हैं जो नक्सबंदिया के सबसे फेमस आपके सं apa și खास इसने क्या किया था सेख हमन ने जो अकबर की नीतिया थी अकबर की नीतियों का जो है 비रोध भी किया था त बिरोध भी किया था, तो एक चीज और दिमाग में ये रग लेना है, लेकिन क्या है, ये जो आपके नक्सबंदिया समिदाय थी, ये सब उस पर जो है जोर देते थे, सरीयत पर, ये लोग सरीयत पर जादा जोर देते थे, तो ये शीज को आपको ध्यान में रखना है, और अंग जेव इसका समर्थक रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है, साथ नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, निमलिखित में से किस समा सुधारग ने 1826 के जूरी अधिनियम का घोर बिरोध किया, ठीक है आधुनी की धियाद से ये प्रशन ह पहला कह रहा है, इसर चंद विद्या सागर, बी बोला है, राजा राम मोहन राय, सी बोला है, महादेव, गोविंद, रानाडे, डी विकल्प है, राज नारायन बसू, ध्यान से बताईए, 1826 में एक जूरी अधिनियम आया था, और इसका बिरोध करने वाला विक्ति कौन शी बिकल्प, बहुत बढ़ी हां मादवेन जी, शंदीब जी, बी बिकल्प, रितिका शी, बहुत बढ़ी हां जया जी, बी बिकल्प, शबराती अंसारी जी, बी बिकल्प आप चुनने हैं, चलिए दीपक जी, शी बिकल्प, देखते हैं इसका सही जवाब, जो ये जूर पूरा का पूरा हर एक क्वेस्टन आपकी आँखों के सामने रह जाएगा जब भी दिक्कत हो रिवाइच कर डालो पूरी सीरीज पड़ी रहती है कुछ सोचना भी नहीं है साथ के बाद आठ नंबर प्रश्ण है मैचिंग से संबंदित है ध्यान से मिलाइएगा कह रहा है कौन सा जोड़ा सही है ठीक है राइट आपको चुनना है एक तरफ जंजाती एक तरफ मूल राजी है पहला विकल्प कहरा है थारू, उत्तराखंड, बी विकल्प कहरा है भूटिया, उत्तरप्रदेश, सी विकल्प कहरा है मुंडा, सिक्किम, डी विकल्प आपका कहरा है कौल, राजस्थान चलिए इसमें बताईए कौन सा जोड़ा सही है, कौन सी जंजाती कि सराजी के मूल निवासी है सही जबाब दीजिए, बीविकल पंजिनी जी, बहुत बड़ी हाँ विनीत राना जी, बीविकल को आप चुननने हैं विजे जी बीवीकल, शबराती जी आप एवीकल चुनने, बहुत बढ़ी हैं, संजे जी एवीकल, संधीब जी एवीकल, बहुत बढ़ी हैं, चलिए देखते हैं, शौरब जी पहली बार देखें भाई, हर दी नाना है, बीवीकल पारा है, चलिए इसका सही जबाब देखते ह तो ये आपका एकदम सही है कि थारू जंजाती नेपाल के तराई इलाकों में पाई जाती है उत्राखंड नेपाल के तराई इलाके में तो इसको जो है उत्राखंड की एक तरीके से मुल जंजाती के रूप में जाना जाता है अगर भूटिया की बात करें ठीक तो भूटिया जो है ये आपकी मुखही रूप से भूटिया आपकी पाई जाती वहा है मुखही रूप से ये सिक्किम की जन गाती है और दूसरी चीज अगर देखा जाए तो सिक्किम के लावा ये पशिम बंगाल में篇 भी पाई जाती है तो दो आप्षन आपको याद रखने हैं मुंडा की अगर बात करें तो मुंडा आपकी जनजाती है ये पशिम बंगाल में 36 गड़ में उसके साथी साथ त्रिपुरा में भी आपको मिलेगी और ओडिशा, बिहार और जारखंड ये हर जगे मुंडा जनजात 6-7 आपके इस्टेट हैं जहां पर पाई जाती है अगर मैं कोल जनजात की बात करूँ तो ये कोल आपकी बिहार में भी मिलती है जारखंड में भी मिलती है ओडिशा 36 गड़ में भी है और एक आपका वो महाराष्टा पढ़ता है अब ये किस नदी पर है बताइए के नदी पर है सोन नदी पर है चमबल नदी पर है या वित्वा उत्तर प्रदेश के प्रशना आपके प्रारम भोचुके हैं लक्षमान सिंग जी अभी देखा आपका नाम उसके लिए बुरा नमाने आब बहुत बढ़ी हैं समर जी बीविकल्फ, महाजन जी 90 बेरी गुड बहुत अच्छे, सुसील योगी जी डीविकल्फ है बहुत बढ़ी हैं, अरनेश जी ए विकल्फ चुनने, जया जी डीविकल्फ है आपका, शबराती जी डीविकल्फ, चलिए देखते हैं सही जबाब तो नो नमबर प्रश्न का आपका सही जबाब होगा, बिकल्फ डी जो लोग चुनने हैं ये एकदम राइट हैं, जो उत्तर प्रदेश में राजगार नदी परियोजना है, ये आपकी बेतवा नदी पर है, अब यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश और मद्ध तो एक साथ दो प्रशनों को आपको याद रखना है, ललित प्रजीले से थोड़ी सी जबाब दूर जाएंगे, लगबग 20-20 km के एप्राक्स जबाब जाएंगे, तो वहाँ पर यह परियोजना आपकी इस्थित है, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दस नमबर है, दस अंबर को ध्यान से देखे और फिर जबाब दीजिए। अंबर को ध्यान से देखे और फिर जबाब दीजिए। अगली चीज अगर देखें को लेरू को यह आंध प्रदेश बोला है ठीक तो यह आपका एक तरीके से राइट ही है पुलिकट आपका जो है यह केला में ना पढ़के यह आपका पढ़ जाता है वहां तमिल नाडू की बात है और लोनार की लोकेशन आपकी मद्ध एक तरीके से वहां पर दी है मद्ध प्रदेश जबकि लोनार अगर आप देखेंगे तो लोनार आपका यह आपकी वहां पर जील है महाराष्ट्रा में ठीक नफकी आपकी पढ़ती है महाराष्ट नहीं नफकी वहां पढ़ती है राजस्थान की जील है तो यह चीज ध्यान रखेगा तो इसमें ये महाराष्टा हो गई, ये आपकी राजस्थान हो गई, ये तमिलनाडू, तो इसमें कौन सा सही मिला, आपको एक मिला, ये कोलेरू आनप्रदेस, तो विकल्ब C जो लोग चुनने हैं, ये एकदम राइट है भाई, C विकल्ब, यानि कोलेरू आनप्रदेस है, अनितीन आपके सुमेलेत नहीं थे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर, 10 के बाद 11 नंबर प्रशन है, ध्यान से सुनिए, भारतिये मानसून मौसमी बिस्थापन से इंगित है, ठीक है, भारतिये जलवाई से ये प्रशन है मानसून से, जिसका कारण क्या है, बताईए ध्यान से, अस्थल तथा समुद्र का बिभेदी तापन, बिबिकल कहरा है मध्येसिया की ठंडी धारा, सी बोला है तापमान की अतिसमानता, डिबिकल बोला है उप्युक्त में से कोई नहीं, भारतिये मानसून जो है, ये मौसमी बिस्थापन से इंगित है, मल्ल आप सही जबाब सुनके फिर जो है, सही कर सकते हैं, कोई दिक्कर नहीं है भाई, अब सही जबाब देखें, जब आप भारतिये मानसून पढ़ना शुरू करते हैं, जलवाईव में ही, तो वहाँ पर आपको ये मिलेगा, कि भारतिये मानसून मौसमी बिस्थापन से जो है दर्साया जाता है, इंगित का मनलब दर्साया, इसका कारण ये है कि अस्थल तथा समुद्र का बिवेदी तापन, यानि अस्थल का तापमान कुछ और होगा और समुद्र का तापमान कुछ और होता है, इस वज़ा से भारतिये मानसून थोड़ा सा बिस्थापन वाला है, भारतिय मानसून थोड़ा सा बिस्थापन वाला क्यों? क्योंकि 6 माह तक अपने यहां क्या पढ़ता है? एक तरीके से जाड़ा मान सकते हैं, उसके बाद 6 माह अपने यहां एक तरीके से वो आ जाती है, ग्रेस भावाई आ जाती है, तो फिर आपका अस्थल से समुद्र की औ हवाओं का रुख बदल जाता है, ठीक? तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, आगे बढ़ते हैं 12 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, ध्यान से देखिए, निम्राजियों में से किस राजि में जाड़े के मौसम में बारिस होती है, क्या वो केरला है, क्या तमिल नाडू है, क्या पश्रिम बंगाल है, क्या वो डिशा है, इन चारों में से जबाब बताईए, 12 नमबर प्रशन का सही जबाब क्या होगा, किस राजि में जाड़े के मौसम में बारिस होती है, सही जबाब आपका क्या होगा, बी विकल्ब बहुत बड़ी है, बी विकल्ब सभी के भाई, बी ही विकल्ब पा रहे है, बेनीत राना जी, कोई दिक्कर नहीं, अरणेस जी, आप ए विकल्ब चुनने हैं, बी विकल्ब बघ़ी हैं, सोरभ जी, ये विकल्ब चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या है बारा नंबर जाड़े के मौसम में बारिस होती है आपके कहाँ पर और ये आपका है जो लोग विकल्ब बीच उन रहे है एकदम राइट है तमिलनाड में जाड़े के मौसम में यानि इसको लोटते मांसून से भी ब बारिस होती है तो विकल्ब आपका तमिलनाडू सही अगर पूछ ले एकटूबर से नवंबर माहा में किस राजि में बारिस होती है तब भी आपका तमिलनाड़ सही तो तीन question आपको इस question को तीन तरीके से पूछा जाता है ठीक है और होता क्या है तमिलनाडू पर बारिस का अगर आउसत देखें कितना हो जाती तो आप ये मानके चलिए कि 65 से लेकर 75 cm तक बारिस हो जाती है 65 से 75 cm तक बारिस हो जाती है तो अपने आप में ये मतलब रखती है क्योंकि 10 cm बारिस आपके जो है इस छेत्रों में नहीं होती है मतरा वगेरा आप चले जाएं थार वगेरा में निवलेखेद में से किसराजी का क्रोमो जो है क्रोमाइट उत्पाद में लगभग एकाधिकार है यानि सबसे ज़्यादा वहीं होता बिहार में, करनाटका में जो है महाराष्ट में, ओडिसा में खनीजों से संबंदित प्रश्ण है जी जी बिल्कुल सही है लक्षमन जी आपके बिकल नहीं देखे मुझे, इसलिए PDF प्रवेश जी अप पर लग जाती है हर दिन भई आप टेलिग्राम गुरूप जोईन कर लीजिए वहाँ भी मिल जाती है, परिक्षा प्लस सर्च करिए टेलिग्राम पर आ जाएगा, जोईन कर लीजिए चलिए D विकल पा रहा है बहुत बढ़ी हाँ, D विकल वसोग शर्मा जी बहुत बढ़ी हाँ बाई, D विकल मादबें जी शर्व जी आप विकल भी बता रहे ट्रेंडिंग सॉंग स्टीडियो D विकल बेरी गुड चलिए भाई लगते है देखते हैं, तेरा नंबर प्रश्ण का जो सही जबाब इसमें होगा कौन सा राजी क्रोमाई टूतपाद में तो यह है आपका ओडिशा है ओडिशा जो लोग विकल डी को चुन रहे हैं एकदम सही है, ओडिशा का एक तरीके से जब आप जो है अभी वो एक बुक आई है इंडिया मिनरल सी येर बुक उसमें जब आप देखेंगे तो ओडिशा राजी को ही सर्वशंपन ने बताया गया है, ठीक है लेकिन कुछ मात्रा में अगर आपसे पूछा जाए, तो कुछ मात्रा में प्रश्ण स्क्रीन पर है और फिर जबाब दीजिए इधर संस्थान दिये हैं, इधर अस्थान दिया है, सुमेलित नहीं है उसको चुनना है पहला बोला है भारतिय सब्जी अनसंधान संस्थान बनारस में बोला है दूसरा बोला है केंद्रिय वोष्ण उद्ध्यान संस्थान उद्ध्यान अनसंधान संस्थान क्या स्रीनेगर में है सी बोला है भारतिय गन्ना अनसंधान संस्थान क्या लखनव में है डी बोला है भारतिय दलहन अनसंधान संस्थान क्या कानपूर में है इन चारों में कौन सुमेलिक नहीं है उस चीज को आपको चुनना है शी विकल्प, अर्पिज जी, भाई माफ करिएगा अमित जी कोई दिक्कर नहीं है, थोड़ा सा आठ वजे से आप लोग कोसिस करिए कि नेटवर्क वगएरा हर एक चीज़ां सही रहे है अब देखते हैं भाई इसका जबाब क्या है फोड़ा सा ध्यान से देखो, जैसे पहला बोला भारती सबजी अंसंधान संस्थान तो ये बनारस में है, ये एकदम राइट है आपका दूसरा बोला है केंद्री आपका उपोस्र उद्यान अंसंधान संस्थान अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहां स्री नगर दिया है, स्री नगर में नहीं ये आपका लखनों में इस्तित है, ये स्री नगर की बजाए लखनों में इस्तित है तो विकल्ब भी देने वाले एकदम राइट हैं, जो लोग भी विकल्ब को चुनने हैं बाकी आपके सब सुमेलित हैं आगे बढ़ते हैं 14 के बाद 15 नमबर प्रश्ण है कहरा है दच्छन एसिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है अटाकामा, कोलोरेंडो, कालाहारी या फिर थार इन चारों में से सही विकल्ब आपका कौन सा है बीरा, शी विकल्ब आजाईए इसमें केदार जी नेटवर्क थोड़ा सा भाई सही रखिए इधर तू सारी चीज़ें सही है बी विकल्ब वेन जी बहुत बड़ी हैं ए विकल्ब आ रहा है, लक्षमन जी आपने सी विकल्ब चुना है बहुत बड़ी हां संदीब जी, शौरफ जी आप शी विकल्ब चुना है बहुत बड़ी हां बहुत अच्छे बहुत बड़ी हां राम निवाज जी बहुत अच्छे चले इसका सही जबाब देखते हैं सही जबाब की बात करें 15 नमबर प्रश्ण हो सबसे बड़ा आपका मरुस्तल है दूसरी चीज ये ग्रेट इंडियन डेजर्ट के रूम में भी जाना जाता है 16 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर कह रहा है प्रकास तरंगों के वाईउ से कांच में चले जाने पर यहां चो लिखा है ये जो होगा जो चर यानि बैरियेबल प्रभावित होता है विज्ञान जगत में आ चुके हैं आप लोग ठीक है जो चर प्रभावित होता है कौन सा है तरंग दैर्धी आपरित और बेग बदल जाते या बेग और आपरित बदल जाती या तरंग दैर्धी और आबरित बदल जाती है या फिर तरंग दैर्धी और बेक बदलता है प्रकास तरंगों का चलिए बताइए वाई यू से कनाच में जब जाती है यह तरंगे तो कौन सा variable आपका different होता है चेंज होता है बताइए लक्ष्मन जी बहुत बड़ी है चलिए जबाब आ रहे हैं सभी के जया जी सी विकलब आपने चुना है महाजन जी बी विकलब उपें जी सी संदीब जी सी विकलब बहुत बड़ी है शोला का जो है बी डी विकलब आप चुनने है ट्रेंडिंग सॉंग इस्टीडियो भाई, श्रेया मिस्राजी, B विकल, फरेंजी, C, बहुत बड़ी हाँ, बहुत अच्छे, अमरेंजी, D विकल, सही जब आप देखें, 16 नंबर प्रशन, 16 नंबर प्रशन का आगर, जो लोग जब आपके चुनने, विकल पड़ी, एकदम ह होते हैं, राइट, 100%, बहुत अच्छे, तरंग देखें, जब कोई भी प्रकास तरंग, अगर कोई प्रकास तरंग है, लाइट की आपकी एक तरीके से बेब है, और यह जाती है, जब एर से आई आपकी और जाती है, यह कांच में, तो यहाँ पर जो बैरेबल चेंज होते ह हैं, सबसे पहली चीज, इसका तरंग देखें, बदल जाएगा, जिसको आप लेमडा से दरसाते हैं, और दूसरी चीज इसका बेग बदल जाता है, तो दो चीजें इसकी चेंज होती है, ठीक है, अच्छा, इसकी जो आबरित होती है, फ्रिक्वेंसी, कभी भी चेंज नही होती है, आबरित इसकी बदलती नहीं है, बाकी दो चीजें बदल जाते हैं, इस इसको ध्यान रखेगा, 17 नमबर परशन आप से पूछ रहा है, कि क्रिश्टल की संदचना, जानने के लिए निमनमे से किसको प्रियोग में लाते हैं हम लोग, गामा किरणों को, X किरणों को या फिर द्रिश्ट करणों को बिजबल आपकी जो रेज होती है, बताएए भई, बहुत बड़ी हैं ट्रेंडिंग आपकी शॉंगि स्टीडियो, भई नाम भी कमेंट कर दें, C विकल्ब श्रेय श्रेया मिस्रा जी, विकल्ब D आपने चुना हैं, बहुत अच्छे, B विक विकल्प है बहुत बढ़ियां ए विकल्प आ रहा है ए विकल्प चलिए सही जब आप देखते हैं कि इसमें से सही जब आप क्या है क्रिश्टल की संरचना अगर हमें जाननी है तो क्रिश्टल की संरचना जानने के लिए हम X केरणों का इस्तेमाल करते हैं तो जो लोग विकल की समराचना को जान लेते हैं 17 गे बाद 18 नमबर प्रश्ण है ब्लेक होल के सिधान्द को किस बैग्यानिक प्रत्पादित किया था वाई CB रमन, H.J. भाबा, H. शन सेखर या H. खुराना कौन सा वह उद आपका बैग्यानिक है C विकल पा रहा है, बहुत बड़ी हैं 18 नमबर का जबाब आपका D विकल पा रहा है ममता पाठक जी स्वागत है बहुत दिन बाद दिखी है आप रितिका शी बहुत बढ़ी है A विकल पारा है C विकल बहुत बढ़ी है सही जब आप दिखते है T C महाजन जी दिख गया आपका शी भी आप बोलने है A T का अगर जो लोग विकल चुनने हैं आपका C एकदम सही होते है S चंदरशेखर ने इस सिधान को प्रतपादित किया था इसको चंदरशेखर सीमा के भी नाम से जाना जाता है इसको चंदरशेखर सीमा भी बोला जाता है समझ गए? तो दो चीजे एक साथ आपकी क्लियर हो रही है आगे बढ़ते हैं प्रशंख्या 19 पर 19 आपसे कह रहा है अंगूर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला आर्गैनिक अमल कौन सा है एसिटी कम लहे, साइटरिक कम लहे, मैली कम लहे या फिर टार्टारिक कम लहे इन कौन चारों में से सही जबाब दीजिए अंगूर में क्या पाया जाता है बहुत बढ़ी हैं अपसेख जी सी विकल्ब आपने चुना है अनि लोग भी बाई बताएं सोचके 19 नमबर रामनिमाज जी सी विकल्ब उपेन जी बी विकल्ब बहुत बड़ी हैं बी विकल्ब पार है अधिकतल लोगों के श्रया जी आपने सी विकल्ब चुना है ज्रया जी बी विकल्ब देखते भाई संदीब जी 19 नमबर प्रशन का जो सही जबाब होगा ठीक है, सही जबाब जो लोग विकल्ब डी चुन रहे हैं, टार्टारिक अमल ये आपके अंगूर में पाया जाता है, इसके अलामा, जब आप बात करेंगे इमली की, उसमें भी होगा, अगर मैं आपसे बात कर लूँ केला, ठीक है, केला में भी अमल होता है, तो इन सभी में आपका ये टार्टारिक अमल प्रचोर मात्रा में पाया जाता है, आगे बढ़ते हैं, 19 के बाद 20 नमबर प्रश्ण है, कौन सा आपका युगमत सुमेलित नहीं है, इस चीज को ध्यान रचेएगा, नियासीन, पैलेग्रा, थाइमीन, बेरी-बेरी, बिटामिन D, सूखा र देंगे बीविकल्ब, बहुत बढ़ी हां, अमरें जी, संजे भारत द्वाज जी, सीविकल्ब, बहुत बढ़ी हां, सबराती जी, बढ़े अच्छे, डीविकल्ब पार है, जया जी, बहुत बढ़ी हां, ठीक है, बीविकल्ब, अमित जीव, डीविकल्ब, चलिए सी आ रह नहीं, बिटामिन के का संबंध आपका रक्त का थक्का बनने से होता है, रक्त का जो थक्का बनता है, जैसे कट पिट कहीं हमारी बॉडी पर जाता है, तो खून का सबसे पहले वहाँ थक्का बन जाता है, तो ये बिटामिन के का काम है, बंध्यापन इसका काम नहीं है, एक का नमबर प्रश्ण है, अलसी किसका प्रचुर मात्रा में, प्रचुर सुरोथ है, अलसी में क्या पाया जाता है, विटामिन C, ओमेगा थी वसी आमल, आवश्यक अमीनो आमल या प्रती आक्सिडेंट्स, ठीक है, बताईए इसमें, LC में क्या होता है आपका ममता जी बीवी कलब दिनेश जी आप D चुनने हैं अमरेश जी डीवी कलब पा रहा है B वी कलब पा रहा है जया जी आप भी बीवी कलब अपड़ना मिश्रा जी बहुत बढ़ी हैं लक्षमन जी चलिए दिखते हैं 21B महाजन जी दिख गया चलिए वाई बहुत बढ़ी हैं अगर सही जब आप दिखते हैं केस नमबर प्रशन का तो जो लोग बिकलब पा बीच उनने हैं ओमेगा 3 वसी ये अमल ठीक है ये मैचिंग में आपके कई बार कड़बन इस जो आपके छेत्र होते हैं प्रदेश होते हैं वहाँ पर पाये जाने वाला पोधा है समसी तोष्ण जो होते हैं ठीक 22 नमबर आपके सामने जैविवित्ता के नास का कारण क्या है भाई इकोलोजी क्यों आपकी बरबाद हो जाती है जीवों के प्राकृतिक आवास की कमी की बजे से, या परियावरने प्रदूसं की बजे से, या बनों के नास की बजे से, या इसके सभी रिजन हैं, यह जो तीनों के तीनों हैं, बताईए, एकोलाजी आपकी क्यों बर्बाद होती है, हमरेज जी, C विकलप है भाई, D पड़ना जी अपने D चुना, रितका जी बहुत बढ़ी हैं, D, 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 बहुत तेजी से आ रहे हैं, बहुत बढ़ी हैं, चलिए देखते हैं, अब शेक जी आप भी D चुनने, क्या सही है विकल्ब, बिल्कुल सही है, D विकल्ब जो लोग चुनने हैं, Ecology System या जय विवित्ता आपकी जो होती है, ये नास अगर जीवों के प्राकिरती का आवास की कमी हो गई, हर जगे मनुष्चे घुसने लगा, तो Ecology System बिगड़ जाएगा, परियावरन ये प्रदूसर्ण बढ़ता गया, तो Ecology System बिगड़ जाएगा, वनों का नास हुआ, तो इकोलाजी सिस्टम भी गड़ जाएगा ठीक है इन सभी का आपका जो है निर्भरता होती है एक दूसरे से हम जुड़े होते हैं अगला है तेस नमबर प्रश्ण बेट लेंड डिवस कम मनाया जाता है बताए दो फरवरी को दो मार्ज अप्रेल को दो माई को दो मार्ज को बे बेडलेंड दिवस आपको बताना है शबराती जी ये विकल्ब बहुत बड़ी हां विनित जी अगर इसका सही जवाब देखते हैं 23 नमबर का तो विकल्ब A जो लोग चुनने हैं वो एकदम आपके राइट होते हैं विकल्ब B चुनने वाले एकदम राइट हैं 23 नमबर का आपका बेडलेंड दिवस आपका मनाया जाता है और ये इसकी सुर्वात थोड़ी सी एक चीज और जान लो ये इसकी सुर्वात हुई थी आपकी दो फरवरी और वो समय था 1971 दो फरवरी 1971 कई लोगों के दिमाग में चीज आ गई होगी ठीक है इरान में क्या हुआ था एक ह अस्ताच्छर हुआ था उसी दिन से ये चीजे प्रारम होई थी बेडलेंड दिवस आगे बढ़ते हैं 24 नमबर प्रश्ट ध्यान दीजिए ये अभी आपका जो है उसका भी प्रश्ण रहा है करेंड का भी निमलिखित में से किसे कार्बन निगेटिव देश के रूम में जाना जाता अफगानिस्तान बहरीन भूटान या नेपाल कार्बन निगेटिव आपका कंट्री कौन सी है कौन सा है दो फरवरी राम सर ठीक है चीजे हो चुकी है बिल्कुल जितनी कोशिस होती है मेरी कि हर एक चीजे मैं बताता रहूं सी विकल्ब है आपका सी विकल्ब है जया जी बहुत बढ़ी है बी विकल्ब 24 सी बहुत अच्छे वाई एक बार भी कमेंट करेंगे तब भी इमें दिखेगा उपेन जी बहुत बढ़ी हाँ गौरो बावुशो लंकी थोड़ा लेट होगे वाई आप आज भी ठीक है कल मैंने बताया था आट बजे पहुँचिए 24 नमबर प्रश्ण का सही जबाब होगा आपका जो लोग विकल्ब आपकी सी चुन्न है न भूटान भूटान एक आपका ऐसा देश है जो कार्बन निगेटिव देश है ठीक है भूटान में कोई आपको उद्दो कार खाने मिलेंगे ही नहीं तो जाहिर सी बात है 24 के बाद 25 नमबर 25 नमबर ध्यान दीजिए गोविया इलिस या जिनको आप घडियाल बोलते हैं बहुत आयत में पाए जाते हैं कहां गंगा नदी में गोदावरी में प्रिष्णा में कावेरी में घडियाल कहां मिलते हैं आपके बताए बाई घडियाल रादेश्याम जी आपने ये विकल्ब चुना है ठेक है इस नमबर का 25 नमबर का जी तेन जी ये विकल्ब ये विकल्ब पार हैं सही जवाब देखते हैं 25 नमबर प्रश्ण का जो सही जवाब होगा 25 नमबर प्रश्ण का आपका सही जवाब होगा जो लोग विकल एक वतार हैं एक दम राइट हैं जो आपकी गंगा एक तरीके से नदी है गंगा नदी में आपके घडियाल पाए जाते हैं ठीक घडियाल ये मगरमच्छ कुल का एक आपका क्या है जीव है घडियाल मगरमच्छ कुल का एक जीव है ये चीज आपको ध्यान रखना है आगे ब बताईए किसके सबसे अच्छे सूचक होते हैं बहुत बढ़ी है श्रेंका जी लेक्षमैं जी आपूट पर रहे हैं अब डीखते हैं सभी जबाब लाइक हैं जो होते भाया ये आपके वाई प्रदूशन चरिक्ता संभेधी है तो यक्षमिंट प्रति संभेदी है है इसलिए ये नगरों के करीर नहीं पाए जाएंगे जहां आप आप मैंने जी से विखल वफर्रिंग और ही महाजं जी थोड़ा जो है बी विकल पार रहा है बी विकल पारा है बी विकल आप देखते हैं 27 नमबर पृष्ग विखल आपके जो चुनने वाले हैं लोग भी एकदम राइट है भारती अर्थ ब्योस्था भी विकास सील अर्थ ब्योस्था की अवस्था में चल लगी है ठीक है हम लोग अभी developing countries की ओर है हम developed नहीं है विक्सित अर्थ ब्योस्था है जैसे आपका अमेरिका रूस फ्रांस ठीक है ये सब है चा करने की प्रक्रिया पर्यावरन संद्षण में सहायक है ए बोला है अधिक उपजबाली किस्म की खेती बी बोला है glass house में पोध्य हुगाना C भीप्सितिंग खेती दी विकल जैवी खेती ठीक है कूं सी क्रिषी बताओ इस में चलिए बाई, C विकल पार है लक्षमन जी, रितिका जी, D विकल आप चुन नहीं है, बहुत बढ़ियां संदीब जी, D विकल जी, D विकल पार है, पंकच जी, D विकल बहुत बढ़ियां, बहुत अच्छे, चलिए सही जबाब देखते हैं, ठाइस नंबर परशन जो लोग व जर्यावरन सनरच्छन में सहायक होगी, अभी जैविक खेती को अपनाने वाला देश का पहला राजी कोई बना है, जिसमें 100% जैविक खेती की जानी शुरू होई है, मैं इससे पहले डिसकस कर चुका हूँ, आप लोग ध्यान रखें इस चीज का, ठीक है, आपके PCS में भी पिसड़े देशों के लिए rolling plan का सुझाओ किसके द्वारा दिया गया है, rolling plan ठीक है, बताइए, G middle द्वारा, W A Lebes द्वारा, R Narcosi द्वारा, या A Samuelson द्वारा, किसके द्वारा rolling plan का सुझाओ दिया गया, सही जबाब आए भाई, आपके सही है, G middle ने ही rolling plan का सुझाओ दिया था, और ये बेवारा दिया गया, इसमें होता क्या है rolling plan में, कि ये लगातार हमेशा कोई चीज चलती रहे, अनवरत चलती रहे, इसको rolling plan दिया गया था, कि लगातार बार बार आती रहे, ठीक, रोल होती रहे वो बेवस था, 29 गे बाद 30 नंबर प्रश्नाव की स्क्रीन पर, कह रहा है, बाजार के अस्तित के लिए सबसे अनिवारी क्या है, बैंक, आर्थिक विधान, कीमते या स्रमिक संग, बाजार के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है, वो चीज ना होगी तो बाजार नहीं होगा, चलिए, ध्यान से बताईए, बहुत बढ़ी हाँ, अमरेन जी, बहुत अच्छे, दीपक प्रेमी, थोड़ा सा लेट हैं, भाईज, नहीं, हैं आप, सही है, हमी जो है, अभी देखे, आपको, बहुत बढ़ी हाँ, बीबे इकल पार रहा है, डीवे आ रहा है, 30C, बेरी गुड, महाजन जी, बहुत अच्छा, चलिए सही जब देखते हैं, 30番 का जबाब होता है, C, सही एकदम, अगर बाजार में कीमत नहीं है, जहां पर कीमते नहीं है, वो बाजार कैसा, भाई, बाजार में तो सभके जो है, भाव लगते है, थीक है, बाजार में भाव सभके लगते हैं, इसलिए बाजार के अस्तλιथ सेवा अगर कोई लेंगे तो उसके बदले हमें रकम अदा करनी पड़ती है। इसको और नाम दिया जाता है ICDES, शौट फॉर्म में बोलते हैं, यह प्रारंभ हुआ था, ठीक, 1975 में केंदर सरकार, सेंटरल गवर्मेंट ने इस चीज को प्रारंभ किया था, आगे बढ़ते हैं, एक तिसके बाद 32 नमबर ध्यान से सुनिये और जबाब दिये, पूसा मंज होता है सही, जो लोग चुने विकल्ब D, यह लौकी की किस्म है, पूसा मंजरी आपकी लौकी की किस्म है, ठीक है, अगर यही चीज़, पूसा मंजरी नाम मिलके आपको मिल जाए पूसा केसर, सौरी, अगर आपको मिल जाए पूसा केसर किसकी प्रजाती है, तो पूसा केस को ध्यान रखिएगा ये गाजर की आपकी प्रजाती है पूसा केसर जो है गाजर की प्रजाती है ठीक है अगर पूसा मंजरी ना मिलके मिल जाए पूसा संकर की प्रजाती है तो पूसा संकर भी लौकी की प्रजाती ही होती है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर त बियान रखते हैं, फल प्रोसेसिंग बताईए, कहां पर है, C विकल बहुत बढ़ी हाँ, संदीव जी ये विकल चुन है, दीपक प्रेमी जी, C विकल जया जी ये विकल बहुत बढ़ी हाँ, देखते हैं, 33 नंबर प्रशन का सही जबाब है, विकल ए जो लोग चुनने, हिमा पर नाइट्रोजन का इस्तरी करण नहीं होता, ठहराव नहीं होता, उड़द में, अरहर में, मतर लिखा है, ये मतर समझिएगा, फिर या राजमा, कौन सी इसमेसी आपकी फसल है, दलहनी, जो वो नाइट्रोजन को इस्तित नहीं करती, डीबिकल अवलाश शोनी जी, जवाब होता है, जो लोग विकल चुनद हैं, डी, यानि राजमा, एकदम राइट है, राजमा एक ऐसी फसल है, जो नाइट्रोजन के इस्तरी करण को लेकर सवाल बार बार आते हैं, या इंडियन एगरिकल्चर से जब भी सवाल पूछा जाएगा, तो नाइट्रोजन के निर्वित कासी विश्वनात बंदिर यों दुर्गास थापति कला, किस सैली का उतक्रिष्ट नमूना है, बताईए, सरकी सैली का, नगाडा सैली का, कांग्रा सैली का, सुहांग विंदी, किस सैली का ये, जो है, सबसे उतक्रिष्ट नमूना है, सबसे अमूल धरोहर है, बता यह लें 100% राइट हैं, वारांसी में के कासी विसुनात मंदिर योम दुर्गा स्थापति कला, यह दोनों की दोनों आपकी एक तरीके से नगाडा सैली का उतक्रिष्ट नमूना है, ठीक है, आगे बरते हैं 36 नमबर प्रशन पर, वास कला सैली, ठीक है, वास कला सैली योम टे जबाब भाई, 36 नमबर प्रशन का सैली योम टेंपू कला सैली, अब लखनोई लखनोई सैली के नाम से जानी जाती है, 37 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, पुस्तक आउरण के लिए प्रसिद्ध चितरकार, नंद किशोर सर्मा, किस सराजी से संबन दित है, खुरजा, क आनपूर, लखनो, मेरट, चलिए बताइए भई, सही जबाब दीजिए, C विकल पा रहा है, B विकल पा रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, नंद किशोर सर्मा के बारे में बार बार पढ़ते हैं, लेकिन ध्यान नहीं देते, कहां के रहने वाले हैं, बताइए भई, B विकल पा रहा है, सही जबाब देखते हैं, जो लोग 37 का विकल पा रहा है, ये एकदम राइट हैं, ये जो नंद किशोर सर्मा है, ये खुर्जा से सम्बंदित हैं, ठीक है, तो विकल ए चुनने वाले राइट हैं, 37 के बाद 38 नंबर प्रश्ण है, लाउडी या ल रक्ष्मन जी, A विकल पाप चुनने हैं, नेतरपाल धामा, A विकल पाई, नेतरपाल जी, थोड़ा लेट हैं, 8 बजे आने की कोशिस करिए, 36 गड़, चलिए देखते हैं, सही जबाब, जया जी, B विकल पाप का है, 38 नंबर प्रश्ण का सही जबाब होगा, जो लोग जन संक्या से संबंदित है, C विकल राधे समझी, बहुत बढ़ी हैं, 49 नंबर प्रश्ण का, D विकल पाई, लक्ष्मन जी, सही जबाब देखते हैं, राज जी में अगर बात करें, 49 नंबर प्रश्ण का, तो गौतम बुद्धनगर वो आपका एक तरीके से पढ़ता है, जिसमें सबसे ज़्यादा आपकी पूरुष साच्छर्टा पाई जाती है, गौतम बुद्धनगर में, इस जीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद 40 नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर, ध्यान से देखिए, राज जी में 0 से 6 आई वर्ग ध्यान रखिएगा, फिर जबाब दीजिए, B विकल्ब, रामनिमाज जी, A विकल्ब आपने चुना है, बेरी गुड, अमिर जी, D विकल्ब चुन है, जी तेन जी, A विकल्ब, स्रेया जी की आपका विकल्ब D है, चलिए देखते हैं, सही जबाब, 40 नंबर प्रश्ण का सह आपने, 2001 से 11 के मद्धिराज में औसत वार्षिक ब्रेदिदर क्या है, 1.85 प्रिचसद, 2.64 प्रिचसद, 2.85 प्रिचसद, या फिर 3.34 प्रिचसद, सही जबाब क्या है भाई, शी विकल्ब पाहरा है, फरी जी, बेरी गुड, 41 नंबर प्रश्ण का सही जबाब आपका क्या है, या दे चुके हैं जबाब, 1.85 प्रिचसद, वार्षिक ब्रेदिदर रही औसत, कहां अपने राजी की, 10 की ब्रेदिदर अगर हम देखें, 1.40 नंबर में उत्तर प्रदेश में सोधकरताओं ने किस अस्थान पर एक बिलिक्त पुरातन नदी की खोज की है, प्रयागरा चले, देखते हैं, सही जबाब क्या है, 42 नंबर प्रशन का जो लोग सही जबाब दे रहे हैं, विकल्प A चुनने वाले एक दम राइट है, प्रयागराज में जो है सोधकरताओं ने बिलिक्त पुरातन नदी की खोज की थी, इसी इसको ध्यान रखना है, 43 नंबर प्रशन चले, सही जबाब बताइए, किस ने जारी किया है, स्रेया जी, रादेश्याम जी, A विकल्प A विकल्प, केदार जी आपने भी ये चुना है, मैंग जी, C विकल्प पारा है, चले देखते हैं, सही जबाब 43 नंबर प्रशन का जो लोग विकल्प B चुनने हैं, ये एकदम बढ़ रहे हैं, अगला प्रशन आपके है, करेंट से, राष्ट मंडल संसद्य सम्मेलन 2019 कहां आयू जी जित हुआ, केनिया में, यूगांडा में, भारत में या स्री लंका में, चले, सही जबाब बताइए, बहुत बढ़ यहां अमरें जी, बेरी गुड, 43 नंबर प्रशन जो लोग भी चुनेंगे एकदम सही हैं, राष्ट मंडल संसद्य सम्मेलन 2019, यूगांडा में शंपन हुआ है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 45 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, भारत में फॉरेश्ट प्लस 2.0, कारिकरम किसकी सहायता से आरंब किया गया, सैंक्त या अगला दे रहा है, या अगला दे रहा है, USAID, किसके द्वारा ये किसके सयोग से चलाया जाया रहा है, चली बताइए भाई, सही जबाब इसका क्या है, 45 नंबर का, सही जबाब दीजिए, मैंग जी, बीविकल, मादबें जी, वेरी गोड, सी आ रहा है, अवलाज जी, अब भी सी है, बीविकल, ब्रामनिवाज जी, देखते हैं सही जबाब, फारेश्ट प्लस 2.0 जो यह कारिकरम चलाया है, इस कारिकरम की अगर बात करें, तो यह USAID के सयोग से चलाया है, यह 25 सितंबर 2019 को लांच हुआ है, 25 सितंबर 2019 को जो है, यह सुरुवात किया गया है, और अपना जो परियावरण 1 और जलवाई परिवर्तन मंत्राले है भारत करना, उसके उसनिम में, और USAID, दोनों में एक तरीके से क्या हुआ है, समझोता हुआ है, उसके माद्यम से चलाया है, अब आपके राजबयोस्था, भारतिया राजबयोस्था से संबंधित प्रशन आपकी स्क्रीन पर, संपत्त के मूल अधिकार को किस समिधान संसोधन के द्वारा समाप्त किया गया, बैली शाह में, चोली शाह में, पैतिली शाह में या बाउनामे में, कौन सा जवाब इसमें सही है, राइट टू प्रपर्टी किस के द्वारा समाप्त हुआ, बी विकल पा रहा है, बी विकल अमरें जी, लक्षमन जी, ये विकल आपका आ रहा है है जो लोग बिकलब भी चुन्ने एकदम राइट है ठीक है बिकलब वी जो लोग चुन्ने एकदम राइट है यहाई wowless tonson के द्वारा क्या किया गया था 1979 की बात है संपत्त Imagen ali sw लिगैन को संपन्दिक आखार को मौलीक sadikar से ठाया गया पहले सामे संविधान संसोधन के बाद में ताकि सरकार डेपलपिंग से संबंदित कर चुके अच्छा संपत्य का अधिकार अब क्या रह गया है किस अनुछेद में है और क्या रह गया है मलब आपका ये कैसा राइट है मूल अधिकार है या सामानी अधिकार है किस अधिकारों के अ एक बार भी नहीं, सही जबाब बताएं, बहुत बढ़ी हैं, क्रिस कान जी, 300A, बेरी गुड, दीपक मौरे प्रेमी जी, 47A, मैंग जी, बेरी गुड, बी विकल पार आए, नाम निवास जी, शबराती अंशारी जी, बेरी गुड, लिगल हो चुका है, 300A में है, अब ये, ज लिए देखते हैं, सही जबाब, 47 नंबर का सही जबाब आपका होगा विकल्प, ए, भारती संविधान की प्रस्तावना आज तक एक बार संसोधित हुई है, और वो भी 1976 की बात है, एमेरेंटमेंट का नंबर था आपका बैलिशाहमा, बैलिशाहमा संविधान संसोधन जब लाया गया, तो संविधान की प्रस्तावना में तीन आपके नए सब्द जोड़े गये, एक आपका था समाजवादी, सोसलेष्ट जिसको आप बोलते हैं, इंगलेस में, दूसरा आपका था धर्म निरपेच, ठीक है, सेकुलर जिसको आपका बिगल्प है, तीसरा जो महावयोग चलाने के प्रस्ताव पर सदन के कितने सदस्यों के हस्ताचर होने चाहिए, एक चाहिए, चलिए बताइए भई, आगे बढ़िए भई, 48 नमबर प्रश्ण पर हूँ, बीविकल्प आ रहा है, अमिज जी, ममता जी, ए, बी, उपेन जी, सही जवाब देखते हैं, और 40 नमबर प्रश्ण काया, जो लोग बिकल्प, ए, चुन नेना, एक बटे चार बला, ठीक, ये आपके एकदम सही हैं, क्योंकि वो सदन के कम से कम, जब प्रस्ताव लाना है महावयोग का, तो एक 24 सदस्यों का हमें समर्थन चाहिए, लेकिन अगर सदन से पारित कराना है जिस सदन में पेस हुआ, तो वहाँ दोती है, बहुमत चाहिए, दोनों चीजे देहान रखिएगा, 49 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है, निर्वाचन आयू का कारिकाल कितना रख्या गया है, छे वर्स तक, 6 वर्स या 62 वर्स की आयू तक, 6 वर्स या 65 वर्स की आयू चलिए, जबाब दीजिए, अमरें जी बहुत बढ़ी हाँ, अब इस पर आईए, 49 नमबर पर, C विकल पा रहा है, B बहुत बढ़ी हाँ, C विकल, C विकल, चलिए देखते हैं भाई, C विकल पा रहा है, मादमें जी, अगर 49 नमबर प्रश्ण का सही जबाब देखें, तो जो लोग विकल, C चुनने हैं, एकदम राइट है, बेरी गुड, 6 वर्स या 65 वर्स आयू, जो भी इनमें से पहले कंप्लीट होती है, उतने दिन इनका कारिकाल होता है, सिरीज का आज आपका आखरी प्रश्ण, कहरा है, 24 शामा संभिधान संसोधन अत्यंत प्रशिद्ध ह क्यों, मुयाबजे की दर तथा धन्दास निश्चित करने का अधिकार नियाईपालिका के हाथों सौब दिया गया, B बोला, गोपालनाथ केस की प्रतकिरिया में, संसद ने मौलिक अधिकारों में संसोधन या बिलोपन करने का अधिकार वापस स्वयम को दे दिया, C विकल को प्रधान मंतरी की सला मानने के लिए बात भी कर दिया गया, चारो में विकल्ब ममता जी, शी, महाजिन जी भी विकल्ब पा रहे हैं, जया जी आपने भी विकल्ब को चुना हैं, देखते हैं भाई, सही जबाब क्या है, पचास नमबर प्रशन का जो लोग विकल्ब बी बिलोपन का अधिकार वापस किसको संसद ने अपने आपको ले लिया था, इसलिए ये थोड़ा सा important है, अब भाई, सिरीज आपकी समाप्त हो चुकी है,